बड़ा जी यह जो marathon है अगर आपको देखना है और इसा बड़ा benefit आपको लेना है तो कुछ step बताऊंगो उसो follow करना है बच्छो इस marathon में मैंने module में से theory discuss किया तो जब भी आप यह marathon देखोगे यह to make it sure that आपके सामने institute का module होना है पर इस marathon में मैंने बहुत detail में बेटा अच्छे से theory discuss किया तो वहाँ पर जो जो चीज़ें मैंने underline किये आपको you have to make it sure that हर चीज बेटाज आप underline करोगे तो module अपने साथ में रखना है साथ में बच्छो वहाँ पे theory आपको module में underline करने है next बच्छो जो important point मुझे बताना में चाहता हूँ यह marathon मेटा है जी आराम से समझ के देखे इसको बिल्कुल भी जादा speed से बगा के मत देखे कि जितना भी theory बहुत important concept है कि समझ चलना एक भी marathon दो बार अपके देखे होने चे और यहाँ पे जितने भी बाते बच्छो हम underline करवाएंगे exam के एक दिन पहले बस आपको कुछ नहीं करना बच्छो exam के एक दिन पहले आपको बस और बस बेटा जी आपको जितना मैंने underline करवा के दिया है उसको बस पढ़ना है अगर वो तीन से चार घंटे में पूरा का पूरा आपका CMA revise होगा और दो से तीन घंटे में पूरा पूरा आपका FM revise होगा तो exam के एक दिन पले आप दोड़ उसके लिए बच्छो तयार होगे और उसके बेटा अलावा इसके बेटा अलावा मैं इस वीडियो के description box में CMA और FM का जो hand formula revise help होगी तो this is just small help from my side to CS बचा लोग आपसे इतना जरू बच्छो रिक्वेस्ट से कि जितने भी आपके दोस्ते जो CS executive exam देने वाले प्लीज बेटा उनके साथ ये video share करना because आपको पता ये theory marathon का कितना importance है ये इंडिया में first time बच्छो इंडिया में बेटा जी first time ऐसा marathon आ रहा है ये launch बेटा हो रहा है तो this is the most life changing moment for the all CS student तो मैं चाहता हूँ यार इस video को जितने भी आपके दोस्ते maximum बच्छे तेरी में अच्छा score पर पाएंगे और बच्छे exemption लाके अपना module 2 या even both module clear कर पाएंगे बस इतनी में इच्छा है और इसके बाद में बच्छो आपको lecture कैसे लगता है जरूर इस video के बच्छो तो रिजल्ट मेरे साथ में शेर करना मत बूला I'm waiting for your beautiful beautiful result अभी भी समय अच्छे से पढ़ना आप आराम से अभी भी पढ़के अच्छा score कर सकते हो बहुत सारे best wishes मेरे तरफ से ओके टेक कियर टटा बाइबाई चलो बच्छा लोग शुरू करते है नाव नेग्स शाप्टर इस अक्पवन्टीं स्तैंडर अब बच्छो नएखना आपका सिलाबवस पिशह पिक हे एक बेटा टॉपीक है आपका account इस शार्ट बज़ एस का topic है बच्छो रहे ना और next बच्छो topic है that is international standard बेटा जी जैसे ind AS हो गए बेटा जी और IFRS बेटा इन next topic है देखो बेटा accounting standard शुरू करने इस पहले कुछ बाते बताना चाहूंगा बेटा जी accounting standard एक बहुत वास्ट चीज है यह इसा नहीं बच्छो रहता है कि जैसे बच्छो बुलो के बटा अपने बटा मॉडूल में मानलों बेटा 30 पेज में अपने इस पेटा कवर कियें बच्छो अकाउंट शुरू ऐसी चीज नहीं बच्छो तीस पेज में क्या करेंगे देखो बच्छो ICSI का intention यह नहीं है कि आप हर स्टैंडर्ड डेफ्ट में पढ़ो ICSI आपको accounting standard का introduction देना चाहती है तो basic बटा ICSI आपसे expect करें आपको यह पताना चाहिए कि भाया जी accounting standard क्या होते उन्हें कैसे implement किया जाता है उन्हें कैसे state किया जाता है उनका purpose क्या होता है वो किसके लिए applicable है किसके लिए applicable नहीं है और कौन-कौन से accounting standard है उनके नाम क्या क्या है और ICSI ने इस बात का ध्यान भी रखा है कि जो भी accounting standard आपको depth में पढ़ना ज़रूर है वो आपके syllabus में उन्हें अलड़ी include किया जैसे AS3 cash flow statement आपके syllabus में अलग से बेटा AS3 मतल़ cash flow अलग से topic है AS21 consolidation आपके syllabus में अलग से topic है इस आपके syllabus में अलग से topic है और इसमेंसे जो भी AS आपको इंट्रॉक्शन पढ़ना है सभी AS का आपको Almost list बेटा आपको बह्याट करना है आपको ES का भी लीस के भाईड करना है आपको तुकि एक्जाम में पूछ सकते AS1 क्या है AS2 क्या है आपको लीस आपको बढ़ा बाहट होना चीए आपको बढ़ा बाहट होना चीए ओके सब्सक्राइब नुमेरिकल भी करवा होगे न बैटा कौन से नुमेरिकल AS में कहाँ पर नुमेरिकल बैटा थे AS अलजा बिखरे हो बैटा जी आपके पूरे बैटा सलब पर दिखे बच्छो 6 से बढ़ा AS हम दो-तीन दिन पहले जो रिगली बाच्ची के बच्ची हमें टॉपी बढ़ा पढ़ रहेते फाइनाइन्शल स्टेट्मेंट इंटरप्रेशन वहाँ पर लगांस हो कमेंतर ऊच्ची के बच्चो तो हर युआ का जो भी ऐटेल्ड डिसकेशन है जो आपके से शिलाबस हैं आपलीकेबल है वह हमने पर्टिकलो बैटा टॉपिक में हमने कवर किया था, ऐसे बेटा अभी तक बच्छो, अगर आपको पता भी नहीं होगा, अभी तम अल्रेड़ी अपना रेगुलो बेटा सिलाबस में, साथ से लेकर 8 AS हम लोग, डेफ में पड़ चुके बेटा, साथ से बेटा, 8 AS बेटा, जो डेफ में पड़ चुके हैं, अखे तो यहां पे strictly बैटा में थेरी पड़नी है। जो प्रयक्याल बैटा ज़ो बच्छे में रेगुला भैच पढ़ता है पढ़ए जुटे चुके मैंने आल्मोस बैटा उन चाप्टर के प्रयक्याल मैंने आलडी वहां पर पढ़ा दिया बैटा जी। यहां पे मैं again practical cover नहीं करूगा कर कोई बच्चा बोलेगा sir हम ASC cash flow का practical भाई साब जब मैं ASC cash flow के 10 lecture लिए वहाँ पने practical वापिस में क्यों लूँगा अगर मैं consultation बेटा मैं 8 lecture लिए वहाँ पर आप भी वापिस लिए नहीं सकता समझा क्या तो यहाँ पर बेटा जी जो चाप्टर बेटा हम आज पढ़ने वाले कल और परसो बेटा अगले तीन दीन बेटा जी हम लोग जो accounting standard और जो international part पढ़ेंगे यह सभी मिला के exam में उसके उपर कम से कम 10 मार का थिरी एक्सपेटेड़ है ओके तो बच्चो समझा बच्चो अभी जो बच्चों पढ़ने वाले उसके उपर exam में बेटा जी 10 मार का बच्चो थिरी एक्सपेटेड़ है तो यह अगले तीन लेक्चर आज का कल का और परसो का तीन लेक्चर आपको दिलाएंगे 10 मार दिलाएंगे बेटा जी और मैं बेटा कोशिश करूँगा कि मेरे साथ ही क्लास में ये सारी के सारी थेरी बेटा आपकी बाहर करा करा करूँगा मैं बेटा आपके पास ये पुरा थेरी बेटा पढ़ा करा करूँगा साथ बच जिसके में MC की भी करा कि लूँगा तो एकदम perfect हो जाएगा perfect हो जाएगा बेटा जी ठीक है चले चलो शुरू करना लाएग चलो ओके तो without wasting time let me start the accounting setup बस मैंने आपको intro बता दिया कि आमें क्या expector में बता रहे है बेटा जी अब बच्चों देखो yes yes बेटा 10 मार बेटा जी पिछले बेटा एक्जाम में ये दो चाप्टर मिला है कि almost 10 से 12 बेटा कोशन आता आस एक्जाम 10 से 12 कोशन आता बेटा जी और कुछ नहीं थे simple time pass question था ये AS किसका है ये IS किसका है ये IS किसका है ये इसमें क्या include time pass question थे देखके बता थे मतला बच्चों दो क्या within 5 minutes you can score 10 mark इतना easy question था बेटा जी बस आपको पता होना चीए ठीके शले चल बेटा तो सबसे पहले बच्चों में लोग शुरू करते accounting standard यार नाम में ची लिखा है accounting standard इसको break करें दो पाड में पहला पाड accounting दूसरा standard बच्चों इसमें से हमने जो chapter 1 जो पढ़ाता बेटा जी introduction to financial accounting उसे मैं आपको accounting क्या मैंने बताया था बेटा सर accounting क्या आता है accounting मतलब जहांपे हम transaction record करते हैं जहांपे बेटाम transaction बेटाम लोग click करते हैं record करते हैं उसको summarize करते हैं present करते हैं और analyze करते हैं यह सब करने का बच्चों टिक्नीक क्या आता है accounting होता है फॉच्झनद सातर्ण गया होते है और भया जी जब आप accounting करते हों मान लिजी मान लिजी चार accountant है शार accountant है मुझे आता है क्या हर accountant का बेटा और अगो मम्मी बेटा खाना बनाते है, एक बेट डिश है, मुझे तो बच्चो वही डिश अगर आप नहीं बने, और वही डिश मम्मी नहीं बने, कि दोनों का तरीका सेम होगा, कि दोनों के खाने का टेस बेटा सेम होगा, नहीं ना बेटा, अलग लगना बेटा जी, ओके, तो कहने का बेटा मतलब क्या रिका बेटा जी इन्हीं सबका बेटा अगर हर बंदे का बेटा कर खाना बने का तरीका बेटा अलग होता है उसी तरह से बच्छों हर अकाउंटन का हर बच्छों अकाउंटन का काम तरीका अलग होता है हर accountant का हो सकता है कि accounting का तरीक बहुत हो सकता है तो हमारे इंडाय ने सोचा भाई साब अगर हर एक बंदा अपने वेश से अगर accounting करते बेटेंगे आप ये शेक करना कितना बड़ा है कि बहुत तकलीफ है मतलग कोई क्या बोलेगा कोई बोलेगा ये सूरज है कोई बोलेगा ये चांद ने सूरज है चांद है कोई बोलेगा ये profit दूसरे उसको loss बोलेगा क्या चल रहा है कोई बोलेगा building कि मत 10 लाग कोई 10 लाग नहीं रहे उसकी मत 1 लागी नहीं चलेगा बेटा ची तो there should be some uniformity तो accounting करते वक ठीक हर आदमी अलग लग वेसे अकाउंटिंग कर सकता है बढ़ हरे को accounting करते होग कुछ common policy follow करने चाहिए जैसे बेटा खाना बेटा बना तो सबका खाना बेटा बनाने का तरीका अलग हो सकता है बढ़ सबको खाने में नमक डालना ही चाहिए बेटा जी यह common policy है जो फॉलो करना पड़ता है तो उसी तरह से accounting करते वाग कुछ common policy जो में follow करने चाहिए तो accounting करते वाग जो policy हमें follow करने चाहिए they are called as accounting standard बास समझाब चलो तो what is accounting standard these are nothing but the certain set of policies और certain set of principle the policy and principle which should be followed while doing accounting accounting करते वाग जो policy या principle follow करने चाहिए उन्हें हम लोग बोलते accounting standard हा बेटा अचार भूल गे पापड भूल गे नालेक अब मैं cooking सिखा रहा हूं क्या यह cooking video चल रहा है बस तुमके example दिया बेटा ठीक है ने example दिया तुम तक्तम serious होगे नालेक तुम लोग अब बच्चो देखो अब देखो what is the definition of accounting standard अब बच्चो देख सकते हो इसको mark कीजिए इसको mark कीजिए इसको mark कीजिए समने मौडर रखा ना बच्चो अब बच्चो अब बच्चो definition देखे क्या है accounting standard may be defined as written policy document क्या बच्चो देखो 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 अब बच्चो देखो देखो अब बच्चो देखो अब बच्चो अब बच्चो अब आन expert accounting body or government or other regularity bodies covering the aspect of recognition measurement presentation disclosure of the transaction and other event in the financial statement जर्ण ठीक से पड़के निकालो कुछ समझ मार देखो कुछ समझ मार के देखो बच्चो कुछ समझा अब एक काम कर देखो अब जो definition है बच्चो इस बच्चो definition हम लोग तीन पार्ट में break accounting standards are the return policy document, आपको accounting करते वग क्या-क्या policy follow करने ची, उसका return document is accounted, बच्छो accounting standard कोई औरोली नहीं बताता बेटा, ये सारे बाते लिखी हुए, ये सारे बच्छो return बेटा पॉल डोक्युमेंट है, तो ये definition पहला बच्छो point क्या बता रहा है, accounting standard is nothing but the policy, policy, ऐसे policy accounting करते वग, जो policy बेटा follow करने ची, policy मतलग क्या है, जो course of action आपको follow करना ची, accounting कैसे करना ची, उसका जो return document है, उसे हम बोलते है, accounted, बच्छो लिखावा क्यों आरे बाइसा बगर लिखेंगे, तभी सबको समझेगे न, मानलो अपने से ओरली बता दिया, लेकि सबको प पता है, कुछ को नहीं पता है, गलते बेटा है जी, ऐसा हो नो बेटा, और वही बच्छो देखो, अगर यहाँ पे चीजे बेटा अगर, प्रापर बच्छो अगर लिखेंगे, तो सभी enterprise को इसके बारे में idea आ जाएगा, तो they are nothing but the return policy document, यह पहला point है, second बच्छो accounting standard, issue कोन करता है, they are issued by the expert accounting body, और government और other regulatory body, एक्जाम में कुशन आसकता है, accounting standard are issued by whom, याद रको बच्छो, accounting standard are issued by expert accounting body, बच्छो अपने इंडिया में सबसे best, सबसे expert accounting body है, issue to drop chartered accountancy of India, तो बच्छो इंडिया में बटा accounting standard, mostly issue बटा कोन करेगा, ICA, ICA is a accounting body, जो बटा standard issue करते है, इंडिया में account issue करेगा, ICA issue करेगा, कैसे only ICA issue करेगा, ना बटा जी, ICA के बटा साथ में कभी कभी government भी issue करता है, बच्छो, इंडिया में बच्छो, ICA तो issue करेगा जो बटा, साथ बच्छो कोन करेगा, government में issue करेगा, और कभी कभी, RBI, एक मीट, एक मीट, बफर हो रहा है, रुख जा, रुख जा, रुख जा, रुख जा, बफर हो रहा है, वेट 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 देखो अभी क्लियर के देखो अभी क्लियर के देखो अरे हाँ हाँ ठीक है भफरिंग गया अभी ठीक है भफरिंग गया अभी ठीक है नालाइक अभी ठीक है नालाइक अभी ठीक है नालाइक हो जाओ जाओ तुम्हारा उदा दो बफरिंग का स और वह बैसे काला कला सिंबॉल डलते हैं कुछ colorful होगा तो अच्छा लगता है दो अच्छा लगता है यार चलो पढ़ाता हमें बैट टोपिक मैं अबमका बता हुआ बच्छो बता रहा था बच्छो इंडिया में Accounting Standard issue, बटा कोन करता है, बच्छों, इंडिया में, बटा AS, मैं इसे पर AS भूल चल्ट बच्छों, AS for Accounting Standard, बच्छों, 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 इंडिया में, बच्छों, रिखो, बेटा अधर रेगूर्ड बच्छों बड़ी में को आएगा सर्ज उसमें को मतों आता है आरी बैए आता है बार में कोण आता है IRDA आएगा Insurance and Regulatory Development Authority of India IRDA यह भी इशु करता है तो बता मुझे बच्चा लोग इंडिया में Account Issue कोन करेगा सबसे पहला कोने Expert Accounting Body मत आइसी है इसके में इशु बटा कोन करेगा Government बच्चो इशु करेगा ओके और नेक्स बच्चो इशु बटा कोन करेगा Other Regulatory Authority लाइक RBI, IRDA यह एक्जामपल इसके लोग और भी ऑथोर्टी बटा होते जो अकाउंट इशु कर सकते बड़े मेजर इशु बटा कोन करेगा ICI इशु करता है तिसरा बच्चो इस डेफिनेशन अबड़ा Point है Accounting Standard deals with सुनो बच्चो Accounting Standard चार बातों में deal करता है पहला क्या है Recognition दुसरा Measurement तिसरा Presentation और चोटा Disclosure of Transaction and Event इस डेफिनेशन क्या बता रहे Accounting Standard किसी भी Transaction या किसी भी Event का Recognition Measurement Presentation और Disclosure में deal करता है इसका मतलब क्या है What is the meaning of recognition बच्चो आप सबको पता है छोड़ा एक्जाम्बल दूँगा बच्चो आप सबको रहता है Income और Expense के दो टाइप होते Revenue और Capital Revenue Income और Expense जाएगा Penal में Capital Income और Capital Expense जाएगा Balans Sheet में मान लो बेटा एक Accountant ते उस Accountant को Accounting करने का है Accounting करते हैं वो Confuse है आड़े कोन से करचे Balans Sheet में डालू कोन से करचे Penal Medal तो Accounting सेंड उसको बता रहा है कि भाई साब Expense को Recognize कैसे करना है Recognition ऐसे करचे जिनका Profit Within Year आ रहा है उन्हें हम Recognize करेंगे As the Revenue In Expenditure Recognize को पैचानो और उसको डाल दो Penal में ऐसे खर्चे जिनका Benefit सालो साल मिलेगा उनको Recognize करो As a Capital Expenditure और उनको डालो Balance Sheet में इसका मतलब खचो खर्चे उनको Show करने के लिए पर उनको Recognize करना ज़रू है तो खर्चे कैसे Recognize करना है कोन Revenue, कोन Capital एक मेने एकसामपल दिया बिटाजी ऐसे बहुत सारे बाती होती ही बिटाजी जिनको Recognize करने के लिए As लगता है बच्चो तो As का बच्चो पहला काम क्या होता है Recognize करना ये क्या होगया Page कैसे बढ़ प्रड़ गया रहे चलो मिल गया बच्चो एस काब Mostly fond गया बच्चोट काम ओटा है Major कना азывается मतलग क्या है मानलो मानलो मेंने बिल्डिंग लिया मेंने बिलिंग लिए बच्चो 10 saat में बच्चो बिल्ड़़़। 10 lat का में बिल्ड gesch Gift बिल्डिंग मेरा Capital expenditure. Recognize किया Capital expenditure ए Okay में किस amount पर लिखूँ स्टार्टिंग में building लिखूँगा 10 लाग माइनस depression पर लिखूँगा में third year में building पर किस पर लिखूँगा बटा जी again cause my depression तो हर साल किस amount पर लिखना चे उसका amount major करना भी आना चे बटा तो AS क्या बताएगा पहले चीजों को manage करना सिखाता है फिर उसको major उसका amount निकालना सिखाएगा amount निकालना सिखाएगा बच्छो accounting पैटा संड़र की हिसाब सही बटा आप पीलन बच्छों बनाते हो और जो पीलन बटा बनाते हो तब या profit और loss का amount major कर सकते हो तो amount major करना भी जिखाता है next बच्छों ये प्रेजेंटेशन सिखाता है, मतलब भाई साथ, आपने इसको प्रेजेंट कैसे कहना अच्छे, मान लीजिए, मान लीजिए, आपके सपोच एक लाग के डेटर से, और आपको शक है कि डेटर में से कुछ डाउटफूल है, कुछ कमीनी भी हो सकते, तो एस पहले आपको क्या स कितना कितना पसे डुबारे, मेजर करो, ये डुबारा दसार, ये डुबारा दसार, ये डुबारा दसार, मेजर किया, रिकनाइस किया, कमीन लोगों, फिर उसको मेजर किया, अब उसको प्रेजेंट करो, इससे कैसे करेंगे, बेटा जी, बैलनशीर में क्या शो करेंगे, यह ब्स लिखएंगे एक लाग और लेटरर में से जो करेंगे लेटरर्स लेस प्रोवीजन फार डाउट फुल लेप इसाघ प्रॉपर रमलोग प्रेजंटकरेंगे तो कैसे प्रेजेंट करना चाहिए, यह भी आपको AS बता रहा है, और यह प्रेजेंट करने के बाद में उसको disclose करो, और यह सब जो दिखा है आपने क्या दिखा है, च्यू दिखा है, यह प्रॉपर बच्चो disclose करो, समझा के पटाजी, जी ओके, ओके, सबको जेपा, सबको जेपा, सबको जेपा नालाएक, सब बेटा से comfortable है, सब इसे comfortable है, बेटा शुरूती, एक बोलू बेटा, एक request बेटा जी, और बेटा जी आप जो बात करें, आप को थोड़ा भी नॉलेजि होगा, अगर आप बेटा बुष्टो में लेक्ट्र में आप अगर अटेंड कर रहे होँगे, मैंने clearly बोला है, working capital कभ होने वाला है मनें बढ़ा बने बता दिया बटा जी तो प्लिज एट रिक्वेट से ड़ूंट डिश्टर बटा जी at least बेटाव ऊईः एट ले रहा है बहुत जो बच्छे बेटा को लेक्षे अफॉर्ड करने सकते बेटा बहुत से बच्छे बेटा ऐसे भी किया मतलता है क्या कि जिनको यार मतलब कि डिश्टर बेटा मतलब किजिए और वो भी अन्ने सी इन्वेल बेटा पॉइंट बता कि डिश्टर बेटा कर रहे हूँ वर्किंग कापिटल कल होने वाला में बता चुका हो मैंने कल से बेटा अनौस कर दिया है और अब ये टॉपिक चल रहा है ये भी चल रहा है उस पर पर बुरा आते हैं मैं अपने जो कर रहे किसकी ले कर रहे हैं तो बेटा इसा मत करना प्लीज ओके ठीक हैं तो प्लीज जस फोकोस ओन्टो लेक्छे बेटा जी डॉंट ऑरी मैं सब बाते कवर कर रहेंगा डॉंट ऑरी चलेगा येस और क्या था बढ़ा बुलू क्या अगर मैं जो चाप्टर बढ़ा पढ़ा रहा है उसमें कुछ डाउट है पूछे ना मना नहीं करूँगा बढ़ा अरे सर आपने एक कंसे पढ़ा है सर नहीं समझा पूछो इट्स ओके लेकि मैं पढ़ा रहा है यार अकॉण्ट स्टैंडर्ड और आप बात करो वरकिंग आपको बात करें का पर सेंस बनता है यार इस पर डाउट बिंदास पूछो मैं मना नहीं करूँगा बढ़ा जी चलो बढ़ा ठीक है चलो बढ़ा जी अब आम वापी सम डेफिनेशन परते अब बेटा डेफिनेशन आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी बेटाजी अब देखो क्या बोला है अखांटिंग स् punya आउट यह करे अखांटिंग करते होंका पॉलिसी वे करने खेख उसके रिटन पडेटा जो टोकुमेंट है वह कांट इसी कोन बढ़ाएगगा इशू कोन करेगा तहार figured र ऐफ्पॉस्पाउटिंग बोड्थी मिन आईसी है और government और other regulatory body मतलब IRDA और RBI इनने issue क्या होगा ये कोने बेटा जी they are nothing but the written policy document issued by ICA government and other regulatory body और ये क्या cover करते they cover recognition, measurement, presentation and disclosure of transaction, financial statement में transaction को और event को कैसे recognize करना चीए, कैसे measure करना चीए, कैसे present करना चीए और कैसे disclose करना चीए इन सब के जो written policy document जो ICA ने या government ने या जो other body ने जो issue क्या है उसे हम बोलते accounting standard बोलते है धेंटा डायन अब बताओ कैसे नालायक लोगों को भी accounting standard का बच्चो definition सहुझ में आरा बिटाजी आपको, समझा बिटाजी तो कैसे सब को बिटा नालायक मुझे होता हूँ, इस क्या होता बड़े उसको definition पूरी सहुझ में आरे बिटाजी पका 100% एकदम depth में हमने अच्छे से बड़ा पड़ा definition चलो अगर बच्चो आपको definition बच्चो पूरी बटा क्लेर हम आगे भड़ते अभी आपली केवलीटी ओप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किसके विए अपली का बड़े होता हूँ, ऐक छोट है कउम पूरीनिजे civah यह अपना profit and loss account बनाते वग, क्या Inspire Academy को accounting center follow करना ची है, yes follow करना ची है, चल बड़े में आपकी बात करता हूँ, सर चुह हमें follow करना ची है, सर देखो, Inspire Academy सर बच्चों से fees लेती है, कुछ खर्चे भी करती है सर, कुछ profit भी कमाती है सर, सर मतलब देखे सर, आप पैसा कमा भी रहो, सर खर्चा भी करो, सर टाक्स भी आप पे करो सर, यह सब चीजे, सर इसके लिए आपको सर, आपको accounting center follow करना पड़ेगा, ओके, तो बड़े एक काम का नालेक में तुमारी बात करो, तुमारी बात करो नालेक, तुमारी बात करो, चल चला पैसे दो, ममी ने मयुरेश को, बैटा मयुरेश को सो रुपे का पत्ती दिया, मयुरेश ने सो का पत्ती लिया, और दुकान में चला गया, दुकान दार से उसने असी रुपे का शकर लिया, 80 रुपे का शक्कर लिया 100 का पत्ती था 80 का उसने शक्कर लिया और 20 रुपे अपने जेब में डाला बोलता है this is the business यह business है ऐसा करने का आपन फेमो सकते हैं आपन बहुत पैसा कमा सकते हैं आपन बड़े बन जाते हैं 100 रुपे लिये थे पैसा आया था 100 रुपे खर्श कितने के 80 प्रोफिट कम है 20 का अब बता बच्चो मुझे क्या मयूरेश को अपना अकाउंटिंग करते वर क्या मयूरेश को अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करना चाहिए क्या ना च्यू सिंपल सी बाते बेटा सिंपल सी बाते आई सी है या गवर्मेंट ऐसा बोलता है कि भाई साब अगर आप कोई भी टाइप का ऐसा बिजनेस कर रहे हो या ऐसा कोई व्यवहार कर रहे हो जो purely commercial nature का है या आपके व्यवहार में या आपके transaction में अगर थोड़ा भी commercial चीज है थोड़ा भी commercial एंगल है तो आपको accounting standard follow करना पड़ेगा राज सर जो यहाँ पे मुझे आता हो बच्छे मुझे आता हो जो इनस्पार बटा academy बटा जी यह commercial बटा चीज है यस बट भी से बटा जी हम बटा यहाँ पे बटा जी पढ़ा भी रहे बटा जी हम फीज भी बच्चों ले रहे हम बटा प्रॉफिट भी कमा रहे बटा जी उससे बटा हम हमारे खर्चे भी चला रहे हम गवर्वर्ट टैक्स भी पे करे तो we are doing some commercial activity बड़ मुझे बताओ यह बिचारा नालाइक मयूरेश कुछ commercial कर रहा है क्या नहीं सर वो सर कमीना गिरी कर रहा है सर कमीना गिरी कर रहा है वो commercial नहीं कर रहा है सर सर पता कैसा वो पता कैसा इग्दम बहुर कमीना था है सर सर पईदैशी कमीना है सर वो अपने नेचवे से कमिनागीरी कर रहा है सर, कुछ कमरशल नहीं कर रहा है सर, होता रहता है सर, कोई दिक्कत नहीं, तो उसके लिए AS applicable नहीं है, मुझे रहा बच्चों, क्या किसी trust के लिए AS applicable है, अब कुछ दो बुलेंगे सर, सर, trust तो सर समास सिवा कर रहा है, सर, trust तो सर सोशल कर रहा है, मैं मानता हो, trust सोशल कर रहा है, बड़ भाई साब, trust जो सोशल कर रहा है, मान दो trust ने, सोशल वर्ग के लिए, पाच लाक रुपे लिए, पर उसमें सिर पूने, दो लाक खर्च किये तो, trust ने, तीन लाक रुपे खाये तो, तो there can be some commercial angle, बच्चों उसमें बटा जी, commercial बटा angle आ सकता है, तो जहाँ पे commercial angle आने की थोड़ी भी संभावना बनती है, वहाँ पे आपको AS फॉलो करना पड़ेगा, बच्चों आपको AS फॉलो करना पड़ेगा, okay, सबको जेपार नाला है, अब back to question देखो क्या बोला है, as per the paragraph 3.3 of the preface to the statement of accounting standard, okay बच्चों यह क्या बता रहा है, accounting standards are intended to be applied to the enterprise, accounting standard, किस के लिए बच्चों आपकोस करना बच्चों, अभी धान सुना, accounting standard is applicable to all the enterprises, whether they are corporate or cooperative or other, मतलब बच्चों, आप corporate का मतलब क्या है, आप कोई business करों, आप कोई company हो, आप कोई corporate society हो, या other हो, फिर भी बच्चों आपके लिए अपलाय करना पड़ेगा, जो भी कोई commercial या industrial या business activity में involved है, अगर आपका ऐसा कोई भी enterprises, जो किसी भी commercial या industrial या business activity में involved है, भले फिर आपका intention, profit कमाना होगा, या भी नहीं कमाना होगा, फरक नहीं पड़ता है, भले आप profit के लिए काम करे होगे, या भले बेटा, आप charity के लिए काम करे होगे, या रलीजर बच्चों काम के लिए काम कर making organization also, and non profit making, तेक जा मचे कोशन आ सकता है, क्या charitable trust को, और क्या religious, क्या बोलते है, religious चीज़ों को, क्या ace applicable, हम बोलेंगे हाँ, it is applicable, क्योंकि charitable trust या भी किसी भी किसी टाइप का commercial, industrial, और business activity करे, भले आप profit making काम करे होगे, आप सब के लिए बेटा, आप अपली करे होगे, बर किस standard, will not apply to the enterprises, which carry on only, those activity, which are not of commercial, ऐसी कोई साउस्ता है, जो non commercial बाते कर रहे है, non commercial बाते, मतला simple सी बाते, बच्चों, simple सी बाते, मानलो बेटा जी, मानलो बेटा जी, अब बच्चों देखो, बेटा भी COVID बहुत बढ़ रहे है, COVID बहुत बढ़ बढ़ रहे है, मानली जी बेटा Inspire Academy, Inspire Academy आई डीसों लिया, चले काम करते हैं, हम सब लोग, Inspire Academy के सब faculty, और हम सब बच्चे थोसके Contribution लेते, हम तो बच्चे करते, और Contribution करके हम एक काम करते, PM Care में, या फिर बच्चों बता क्या, जहां पे COVID बच्चों प्रशन जरूर तो बेटा जी, वहां पे हम लोग Fund donate पीछ करते हैं हमने पैसा इक ता किया और डोनेशन किया ठीक इस अपल के बहिए न ही सर सब सब साथ में मिल के दोंेशन करें और किसी नेक रख्स करें हमारा इस पर कोई भी कमर्शल परपस ने कुसते नहीं से की लिच going स Wonka Marship सक्षार रैंगा सर्थ वहीज का में पैसा लेना और पैसा लोगों को देना बेटा हमने अपे शौट टर्म बेटा परपस के लिए कोई activity कीए समझा क्या हमने ये जो बेटा हमने ये हम जो साथ में बेटा आये थे हमारा साथ में आने के बड़ा उद्देश कोई long term बेटा इवेंट नहीं है हमारा उद्देश बच्चों के लिए बेटा हमें कुछ अच्छा बेटा काम करना था उसके बड़ायते हमारा कोई भी commercial एंगल हमारा दिमाग में नहीं था तो बेटा जी ओके तो उन्हेंने क्लियरली बच्चों बूले exclusion of enterprises from the applicate of the AS बच्चों AS के बेटा applicate से आपको exclude तभी किया जाएगा if no part of the activity आपके activity का अगर कोई भी part अगर commercial, industrial, business nature का नहीं अगर आपके activity का अगर आपके काम का थोड़ा सा भी part 1%, 2% बच्चों पाट भी अगर commercial, industrial या फिर बच्चों कोन सा बेटा क्या था वो business type का था तो यहाँ पर आपके AS अपके लिए अपके लिए मैं दुबार बता रहा बच्चों हम पढ़ क्या रहे AS किसके लोग अपके बच्चों simple भाशा में AS is applicable to all the enterprises profit making ओ या non profit making ऐसे कोई भी enterprise जो commercial, industrial और business activity में deal करें उन्हें सब के लिए AS applicable है simple भाशा में AS एंटरपाजेस जो commercial या business या industrial ऐसे कोई भी activity नहीं करें या उनके activity में से कोई भी थोड़ा सा भी पार इस type का नहीं है उनके लिए AS applicable नहीं है simple से बाटे बेटा जी normally बेटा ऐसा कहलता है AS is applicable to everyone अगर बच्चों कोई soul proprietor कोई अकेला बंदा काम कर रहा है कोई partnership firm है कोई society है कोई trust है कोई HUFA कोई AOPA association of person कोई B.O.I body of individual कोई cooperative society और कोई LLP इन्हें सब के लिए बेटा इन्हें सब के लिए AS applicable है तो तो कि ये सब ही लोग बेटा कोई ना कोई टाइप का commercial या business काम कर रहे बेटा जी इन्हें सब के लिए AS applicable होगा सर अब जब बोलते हो सर accounting applicable होगा मतलब क्या होगा ये जो भी accounting करते ये लोग जो भी accounting के statement बनाते ये लोग जो भी financial statement बनाते उन्हें सब के लिए AS applicable होगा सर जी ऐसे कौन-कौन से statement है जिनके लिए AS applicable होगा अब तक हमने कहा देखा कौन-कौन से लोगों को AS applicable होगा अब हम देखेंगे कौन से statement का applicable होगा तो बच्छो accounting standards are applicable to all the financial statements such as balance sheet statement of penal उसके बार explanatory note ओके बटा जी यह जितने भी बड़ा financial statement है इन्हें सब के लिए AS applicable है बड़ा financial statement के chapter में मैंने proper बटा जी statement के type क्या-क्या होते इस पर क्या-क्या बाते cover की थी हमने बहुत depth में उसकी थेरी बड़ा पड़े थी इन्हें सब के लिए AS applicable है पर बस मुझे बस एक मिन कैसे नोच दीजे बस में एक मिन में camera की battery बड़ा change कर रहा पर हम continue करते है बंदी हो गया बस पर एक मिन है बस एक मिन जासे एक मिन दिए गष्प्पटबर कि बस्ताइं आपे हो! झाल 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 चली, I am back चली, अब ये तो clear है बच्छो, अभी देखो, अभी तो अभी तो मने क्या पड़ा, accounting center क्या होते, सबको समझा, definition बच्छो clear है, next बच्छो, accounting center, issue कोन का तो बच्छो, next बच्छों हमने discuss क्या, बच्छो, account center, किसके लिए बच्छो, applicable हो डिसक्रस किया, और किसके लिए applicable, नहीं बच्छी, next हमने discuss क्या, कोन कोन से statement के लिए applicable होगा, अब हम discuss करेंगे, अरे भाई साब, आच्छोल में जो accounting standard बनता कैसे, था आपधा कि हमने भी बोला सर अकाउंटिंग सेटर और इस्यु डवाइश इवेश कैसे को टैसे चैनल ये अपड़ी करने कने कोई भी आकाउंटिंग में इस्यु बेटा इस आप मेन बड़ी करने के लिए प्रापर Аपार बच्छो डिसकेस करएंगे , A इश्यू करने का C performed चनलबstudy का ilिख इशू करनेका समलजनाच निए अ इस मेंूतिवड है कि accounting standard are issued by the ICI, बच्छो, ICI, accounting standard issue बेटा करने के लिए, सबसे पिले एक board बनाती है, जिसका नाम होता है, accounting standard board, बच्छो, ICI ने बेटा, एक board बना है, उसका नाम क्या है, accounting standard board, सबसे बोड का काम क्या था मान लो, मान लो, यह ICI ने बेटा, एक board बना के रखा, यह committee, यह committee के बच्छो, लोग है, इनके, उनके दो सिंगों थे, ऐसे हम करेंगे, एक बेटा, यह account standard board है, यह चार लोगे, आपका अपने के सबसे बना होता है, यह चार लोगे, कुछ भी करोगे, चार लोग क्या बोलेंगे बेटा, यह चार लोगे, हर चीज़ के बारें बता क्या, टांग अड़ा थे, बीच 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 बार करता थे, यह चार लोग लोगे, यह चार लोगे, एकजांबल दरा बच्चो, उसमें बहुसा लोग बेटा हो सकते, यह चार लोगे बेटा जीज़ किए, वह सरवे करेंगे, यहाँ पर जाकेंगे, फार जाकेंगे, देखेंगे, और देख के वह सोचेंगे, आरे कोनसे एरिया में standard लाने की जरॉत तो ASB के लोग सब जगा पर देखेंगे, वो कभी बच्छो holding company जाकेंगे, कभी बच्छो subsidy में जाकेंगे बिटा, कभी associated company जाकेंगे बिटा, कभी कभी क्या करेंगे, किसी company के foreign branch पर जाकेंगे, और वहां से उनका idea जाएगा, और यहां पर कुछ ना कुछ जो ले, तो अपने क पता क्या, accounting करने के लिए कुछ standard लाना पड़ेगा, तो ASB determines the broad area in which accounting standard need to be formulated, तो कोन से एरिया में accounting standard issue करना चे, तो कोन करेगा बच्छो, ASB decide करेगा, जह पार ना लाएगा, तो सबसे पहले हम बनाएंगे accounting standard board, उनका बच्छो काम क्या था, अकाउंटिंग standard board सबसे पहले देखेगा, चेक करेगा कि कोन से एरिया में standard issue करना चाहिए, वो area decide करेगा, okay, ASB ने area decide क्या, क्या standard भी वही बनाएंगे, ना, जैसे ASB ने ASB को पता चल गया, चाहिए, मान लो, ASB को मान लो बेटा, cash flow statement का standard आया चींदा, तो ASB ने सबसे पहले क्या, किया, सोचा, अरे यार, यह लोग balance sheet तो बनाते हैं, लोग penal तो बनाते हैं, बट actual में कितना cash आ रहा है, कितना cash जा रहा है, इसके ओपर भी standard बनाने चींद, अरे यह लोग से ASB ने सोचा, फिर ASB ने क्या क्या, ASB ने उसके लिए कुछ study group बना है, research बना है, तो ASB ने क्या क्या, कुछ study group बना है, उनको बला, भाई सब तो उस study करो, हमको ना पता है क्या, कितना cash आ रहा है, कितना cash आ रहा है, उसपे हमें accounting जैनम को बनाने का है, तो जितने भी research group है, इन सब से, इन सब ने क्या क्या, सड़ी क्या, और research group ने सड़ी करके, research group ने सड़ी करके, एक basic draft बना के दिया, तो research group में बोला कि भाई साब, हमने सबी cash flow को analyze कि है, हमको पता चला है, कि देखो, business में, तीन टाइप के cash होते, कुछ पैसा operating से आता है, कुछ पैसा investment से आता है, और कुछ पैसा financial से आता है, आप इन सबी area पे proper AS बनाओ, तो सबसे पहले हमने क्या बना है, account channel board बना है, उस board ने, किसका help लेप, board ने क्या क्या क्या, पहले सोचा, कोन से area में AS बनाने चीए, फिर उस board ने, किसको upon क्या, study group को, study group से consult किया, और study group से consult करने के बाद में, board ने एक basic draft प्रपोस किया, और वो जो draft बेटा प्रपोस किया, उस draft में उन्हें क्या लिखा, कि भाई साब, हमें standard क्यू बना, उसका objective क्या है, उस standard क्या बाते कवर कर रहें, उसमें क्या-क्या term कवर होंगे, उन सब की definition, उन्हें बताई, ओके, और फिर बच्चों क्या रिके, accounting standard board के पास, ओके, बच्चों रिको, study group ने, ड्राफ बनाया बैटा जी, study group ने, जो basic draft बनाया, वो किसको बच्चों दिया, accounting standard board को दिया, तो बाद में बच्चों क्या होगा, account standard board क्या करेगा, उस draft को देखीगा, चेक क करेगा, और एक बारों, ड्राफ अच्छे से बन गया, फिर accounting standard board, वो ड्राफ किसको देगा, ICI के members को, और पेसे body को, तो ASB क्या करेगा, ICI के member, तो chartered accountant, फिर MCA, GAC, CBT, ICI, ICSI, इन सभी के member मत्तब, simply बच्चों बताऊ क्या, उस standard से related, जितने भी main main bodies है, उन सबके members को, उसका ड्राफ बेजा, बेजा, और इन सबसे सुझाओ लिए, उसके क्या करें, बताऊ क्या, उस सभी body के जो representative, बच्चों, देखो, ICI के बच्चों, देखो यार, ICI के बेटा, लाखो member है, हर एक से सुझाओ लेनी सकते बेटा जी, तो ICI के जो representative, सुझाओ बाद में, एक final exposure draft बनाएगा, एक final draft बनाएगा, और वो सभी public के लिए open करेगा, वो exposure draft है, वो सबको दिखा देगा, सभी public, सभी members के लिए, वो draft दिखाई देगा, और इन सभी public, ये सभी के लिए बटा issue करेगा, और उसके बाद में, और और बी कुछ बेटा, अगर suggestion आते, उसको वो accept करेगा, उसको accept करेगा, और suggestion accept करने के बाद में, जो final draft होगा, वो किसको देगा, ICI के council को देगा बेटा, और ICI के council पर draft आ गया, फिर ICI का council वो draft को accept करेगा, और accept करने के बाद में, उसके अपर वो लोग AS issue करेंगे, ये क्या था बेटा जी, procedure to issue accounting शड़ एक बार accounting standard, issue करने के लिए, सबसे पर बोर्ड बनाते हैं, चोर कोन बताएगा, account issue करने के लिए, जो बोर्ड बना उसका नाम क्या है, accounting standard, ASB, बोर्ड का काम क्या होता है, बोर्ड का सबसे पहले काम क्या होता है, कोन से area में AS बनाना ची, वो देखना बोर्ड का काम है, तो सबसे पहल the areas in which accounting standards need to be should, एक पर area decide हो गया, फिर board क्या बनाएगा, study group बनाएगा, study group सर्वे करेगा, research करेगा, वो क्या बनाएगे, basic draft बनाएगे, study group, draft किसको देगा, ASB को देगा, ASB उसको check करेगा, ASB चेक करने के बाद में, उस draft को किसको भीजेगा, ICA के members को, यह other members को, MCA, ICI, ICSI, RBI, इन सब को member को भीजेगा, इन सभी, उसके बाद में ASB क्या करेगा, इन सभी bodies के representative की meeting लेगा, और ASB, और इन सब करेगा, इनके मिटिंग होगी, और meeting के बाद कुछ और changes होंगे, वो changes के बाद में बनाएगे, exposure draft बनाएगे, and this exposure draft is available for checking to everyone, public, सभी member, सब के लिए अवेलेबल है, एक बाद सभी suggestion हमने accept कर दिये, उसके बाद जो draft final होगा, final draft is given to the ICI, और ICI की council member, उसको check करके, उसके अपर, वो actual में AS issue करेंगे, जेपा ना लाएक, कोई तकलिफ इसमें, कोई तकलिफ इसमें अपने को, सब को जेपा बचलो, it is all about the procedure to issue accounting standard, अग्दम आराम चिल मारके बचलो, आराम चिल मारके, सर, ठीक इस issue तो हो गया, अब सर मुझे बताओ, कोई भी company accounting standard follow करी, या पर नहीं करी, चेक कैसे करेंगे, बच्छो, it is duty of the auditor, it is duty of the auditor to check whether company is following accounting standard or not, तो बच्छो, auditor को बेटा, section 143.3 के अनुसार, section 143.3 के अनुसार, it is duty of the auditor to check whether company is following accounting standard or not, और बच्छो, auditor को बेटा जी, ये बेटा, ये proper बेटा, उसका reporting करना पड़ेगा, ये कब reporting करना पड़ेगा, ओके, और साथ में बच्छो, बोड अपना जब report बनाता है, बोड मतलग क्या, बोड आरेटर बेटा, बोड के report में भी ये बोड ये mention करेगा, कि भाई साब हमने accounting standard, हमने follow किया, या पर नहीं क्या, ये बोड भी बताएगा बेटाजी, इसका मतलग क्या बेटाजी, accounting standard follow हो रहा है, पर नहीं हो रहा है, इसका बच्छो, disclosure बच्छो कोन देगा, auditor अपने report में, disclosure बच्छो देगा, और साथ में board भी अपने बच्छो report disclosure देगा, सर, सर, हम ये जो AS issue करें, कुछ उसका use होता है क्या, हाँ होता नहीं यार, सर, बताएं सर, accounting standard के use क्या, उसके benefit क्या, बच्छो, account standard के सबसे benefit होता है, improvement of credibility and reliability of the statement, भाई साब, अगर ICNA जो accounting standard issue किये, उसके हिसाब से, अगर आप financial statement, balance sheet बनाऊगे, तो हम बोलेंगे, भाई साब, तुमारी balance sheet बढ़िया है, मान लो, किसी बंदे ने, AS follow नहीं किया, आपने मन से, कुछ भी balance sheet बना दिया, हम बोलेंगे, भाई साब, कुछ भरोसा नहीं है, तुम कुछ भी कर सकता है, तुम कुछ नाला या कर के, कुछ भी जोल कर सकता है, लेकिन अगर आपने, ICI के सारे guideline, सारे AS follow करके, balance sheet बना बेटा बना है, हम बोलेंगे, यार, ये भरोसे मन हो सकता है, इससे बच्छ आपके statement क्या है, credibility, उसकी बेटा, reliability, उसका भरोसा बढ़ेगा, लोगों से भरोसे मन मानेंगे बेटा जी, ये पहला बच्छ आडवांटेजे, सेकंड बच्छ आडवांटेजे, कमपेरबिलिटी ऑफ दा स्टेटमेंट मेड इजी, मान लो, अगर AS नहीं होते थे, मान लो बच्छ आइस नहीं होते होते, एक कमपनी बैलेंशिव बनाएगी अलग तरीके से, दूसरी कमपनी बैलेंशिव बनाएगी अलग तरीके से, अगर दोनों बेटा कमपनी कर अलग अलग तरीके से, अलग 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 बच्छ आडवांटेजे बैलेंशिव बनाए, तो कमपेर कैसे करेंगे, कोन सी company अच्छे कोन सी बड़ी company के से करें तो जब सभी company एक ही type का standard फॉलो करें तो सब का accounting बच्छो तरीका बटा सेम होगा उससे हमें अलग-अलग company को compare करना possible होगा तो AS का बच्छो benefit क्या होता है अकांट फॉलो करने से आपके financial statement की reliability उस security बढ़ती है आपके statement को आप दूसरे company से compare कर सकते हो तिसा बच्छा बच्छो benefit क्या होता है accountant and auditor बच्छो अकांटन का बच्छो काम बटा आसान होता है बच्छो और auditor को भी ये clear रहेगा कि कोनसी एरिया में चेक करना है कहाँ पे चेक नहीं करना बच्छो उनके लिए इजी पढ़ता बच्छो बाद में क्या है additional disclosure बाइसाब जब आप accounting चैनल बटा फॉलो करते हो ता आइडिया मिलेगी तो accounting channel के तहत आप कुछ additional बाते भी disclose करनी पड़ेगी इसे लोगों को जैसे मैं बुलू कि बटा जी जैसे मतलग है आपका बच्छे manager efficient है अगर भाई साब manager AS को fulfill नहीं कर रहा है इसका मतलग है वो अपने गल्दी छुपाने के लिए AS को दिखा नहीं रहा है इसका मतलग है आपका manager inefficient है वो नालायक है तो इसके efficient बटा चलिए बटा जी helpful to the government अरे भाई साब government को watch रखना है कोंसी company ज्यादा पैसा कमारे कोंसी company कम पैसा कमारे क्या company कुछ जोलते नहीं कर रहे न यह सब के लिए अगर company AS follow करेगी तो government को यह assurity आ जाएगी अरे company भी जोल कर नहीं सकते मुझे मेरा tax proper मिलेगा तो government को उस help मिलती है next picture करें के reforms in the accounting तरी yes यह AS आने के बार में आपके accounting में reform आगे बदला बेटा आगे उसे accounting perfect हो गया इस समझा क्या यह सारे बचों AS के advantage थी यार्याद रखना दुनिया में known is a perfect अगर मान लोगा सो में से अगर निन्याने बच्च लोग अगर आपको अच्छा बोलता हो एक ना एक तो होगा जो गाले आपको देगा इतना गाले देगा बटा जी वैसे बच्चों रेको सो में से निन्यान बे अगर AS के advantage जैसे या निन्याने बे लोग पड़ी डिफीकल्ट चोईस अरे इतने AS बना करके इतने AS बना करके हमारी कंपनी के लिए क्या applicable है क्या applicable नहीं है यह चेक करना है बहुत मुश्किल बेटा इस वह डिफीकल चोईस दूस्ता मेकानिकल चोईस मतलब क्या है बहुत बार क्या आता है कुछ लोग गधिया होते उनको कुछ खोनगों कुछ आतक़ होती है AS कौनसा follow करें कौनसा follow ना करूंका अकल नहीं होती है फिर हो क्या करते? इंडश्टि में सो लोग जो तरीका follow करें वोलत हम भी वही follow करेंगे उनको यह नहीं पता रता है AS मेंसे क्या applicable क्या applicable नहीं है? करें बज़ें कि अर्य में ऐसा कर रहा है रहे हों कि यहां चैनल me app झार्य विशा गाकल तु कसे बैट रहे हिए लोग जो जा रहे हो है कि लोग मतलब कि लुता बाकी यह चै पर Cheese दियह बाते है na सबसे बड़ा बच्छो डिस अर्वन्टेज बड़ा जी एस लौ से बढ़ाने मान लो आपके अकाउंटिंग संडर में कुछ दिया है और कंपनी एक्ट में कुछ प्रोविजन दिया है एस में जो लिखा है और कंपनी एक्ट में जो प्रोविजन है उनमें सब्सक्राइश होगा दूरा उल्टा बोल रहे है एस यह बोल रहा है कंपनी उसका उल्टा बोल रहा है तो क्या करेंगे किसकी बात सुनेंगे इस बच्छो केस में हमेरे एक्ट की बात सुनेंगे गा, सब को जीपान ना लीक, सब को जीपान नालेकिशन जैस बेटा, तो A.S इस के बेटा, कुछ अच्छाई बेए, कुछ बुरा है बेटा जी, A.S शूर्स करें ना डिफिकल्ट है, A.S के बेटा, मेंचेनिकल मत्लग है, सब के तरीके का अचिछिन कन बन सकता है जी और AS law से बढ़ा नहीं बढ़ा नहीं बढ़ा है तो यह बढ़ा सब बचो AS के limitation है अब हम discuss करेंगे how many accounting standards are there प्राम मुझे आता हूँ यह ASC भारत में है यह पुरदेश में बढ़ा मैं जब भी बढ़ा बात करता हूँ accounting standard की मैं उनी Sunday के बच्चों बात कर रहा हूँ जो India ने इशू करें हम India के बच्चों बात करें इसका मत्तल सर अपने AS और बाकी देश के AS अलग होते हाँ बेटाजी अपने AS और बाकी देश के AS अलग होते तो सर यह तो सर गरबर हो जागा सर सागर मुझे बता सर पूरे दुनिया में सर इतनी सारी कंट्री है सर कर हर कंट्री का सर अकाउंटिंग का तरीका सर अगर अलग अलग है तो तकलिफ आईगी सर मानलो कोई foreign company इंडाय में business करें foreign company का खुद का accounting का तरीका बेटा अलग होगा और इंडिया का तरीका बच्चा लगे confusion का बेटा तरीका बच्चो इनिशली तो अपने ICI ने क्या क्या अपने खुद के बेटा एस इशू के बड़ आईसे को खुद को पता चला हम इंडिया में जो एस यूस करें और इंडिया के बाहर का जो अकाउंट तो अलग था तो अकाउंटिंग के policy issue के गेते उनकों अमने बोला accounting standard देखो बच्चो ये बेटा अपना भारत देश है और ये दुनिया है बच्चो इंडिया में बेटा अकाउंट अमने यूस क्या क्या एस यूस के इशू किया पूरे दुनिया में पूरे दुनिया में अकाउंटिंग का एक तरीका चलता है इसे हम बोलते आय फारेस इंटर्नाशनल फाइनशल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड इंटर्नाशनल स्टैंडर्ड बच्चो पूरे दुनिया में चलता है फिर ये तो गोलते है आपने इंडिया में एस चल रहा है पूरे दिनया में क्या चल आय फारेस तो फिर अपने ICI ने बोले काम करते अपुन भी भारी बनते अपुन भी ऐसे AS इशू करते जो इंटरनेशनल संडर के बराबर हो तो इंटरनेशनल मतलब क्या था? IFRS के बराबर के जो AS इशू के उन्हें बोला गया INDAS, उन्हें बोला गया INDAS, अरे समझ में आ रहा है क्या? क्या सबको अकाउंटिंग स्टैंडर, IFRS और INDAS का फर्रसमझा बच्छो, दुबार बता रहो, आपने इंडिया में सालों साल अकाउंटिंग करने के लिए जो पॉ इनिया भर के मेजोरिटी कंट्री में जो अकाउंटिंग का तरीका था, that was IFRS, International Financial Reporting Center, तो common sense की बाते, इंडिया के जो स्टैंडर्ड है, और जो इंट्रेंशनल स्टैंडर्ड है, दोनों में डिफरेंस बिट आ सकता है, दोनों का अकाउंटिंग का तरीका बच्छो अलग हो स इसके लिए अपने देश ने डिसाड किया, ICI ने डिसाड किया, चुना हम लोग IFRS मतलग का है, इंट्रेंशनल लेवल पर जो अकाउंटिंग होता है, वो तरीका अपने देश में अपना है जाए, तो हमने क्या-क्या, इंडिया के AS लिए, और इंट्रेंशनल पॉलिसी लि इंडिया और IFRS मिले, उसको मिला के, इंडिया ने एक इंट्रेंशनल टाइप का, एक AS इश्यू का उसका नाम कहता है, इंड-AS, तो इंड-AS is the combination of accounting standard and IFRS, यह दोनों का जो combination है, वो इंड-AS कहलाता है, सबको जहिपार ना लाएक, सबको जहिपार ना लाएक, हम सबसे पहले शर्चा करेंगे AS की, accounting standard, जो पहले इश्यू के थे, यह भारत देश के है, इसमें कोई भी international role नहीं बेटा जिए, बच्छों, हमारी ICI ने, हमारी बच्छों ICI ने, actual में अभी तक 32 standard इश्यू किये, बट, दुख की बात यह बेटा, 32 standard में से, अभी सिर्फ 27 standard जिवी थे, बाकी गए, एक्जाम में अगर पूचा है, ICI ने, अब तक कितने AS इश्यू क्या है बोलेंगे, सर जी, ICI ने सर अभी तक 32 AS चुके, कुछ लोग बोलेंगे सर यह इंड-AS क्या होता है, IFRS क्या होता है, टेंशा मतला बेटा, उसका अलग से topic के बेटा, मैं तब अच्छे से बता हूँगा बेटा जी, IFRS क्या होता है, इंड-AS क्या है, मैं अच्छे से बता हूँगा, उसका अलग से topic के बेटा जी, अब हम सिर्फ बेटा जी, अपने इसके बात करें, बता बच्छो, हमारे ICI ने, कितने इश्यू के थे, 32, उसमें से, कितने जिन्दा है, 27, पाच ग देखो भाई सा, टोटल 32S इश्यू के थे, उसमें से, एक था बेटा, इंड- एक था बच्छो था, AS-8, AS-8 को था, Accounting for Research and Development, पहले बच्छो, AS-8 था बेटा, AS-8 मतलग को था, Accounting for Research and Development, तो हमने बच्छो, क्या-क्या, AS-8 को मने हटाया, और उसके बड़ले, हमने बच्छो, क्या इश्यू किया, AS-26, Intangible Acid, इसका मतलब बच्छो, क्या रेखिए, AS-26 आने के बार में, AS-8 को हटाया गया, टोटल 32S इश्यू किये थे, उसमें से, कितना हटाया, एक, 32S पर एक गया, कौन सा, AS-8, कुछ ओने सार, एक गया ना, सा 32S इश्यू किया, अब तक जो इश्यू के थे, सब के सब 32 में कवर है, पुराने, नए, सब मिला के 32S इश्यू किये, उसमें से, कितना गया, AS-8, बता बच्छो, AS-8 कोन था, जाम पूछ रकते हैं, AS-8 कोन है, AS-8 is accounting for research and development, वो निकाला, किसके आने के बाद, AH-26 के आने के बाद में, AH-26 का नाम क्या था, intangible asset, बाहेट करो बच्छो, AH-26 को ने, intangible asset, AH-26 के आने के बाद में, AS-8 को हटाया गया, AS-8 मतलग कोन था, accounting for research and development, इसको हटाया गया, तो 32 में से एक तो गया, AS-8 गया, फिर, AS-10, अब सुनो बच्छो, AS-10, बच्छो, initial बच्छो, रेखो, AS-10 था, accounting for fixed asset, बच्छो, AS-10 था, accounting for fixed asset, कोन था, बच्छो, accounting for fixed asset, और AS-6 था, accounting for depreciation, बच्छो, AS-6 था, depreciation accounting, और AS-10 था, accounting for fixed asset, यह दोनों AS चलेगे, कब, revise AS-10 आने के बार में, revise AS-10 का नाम क्या था, property, plant and equipment, प्रोपर्टी, plant and equipment, अब बता बच्छो, revise AS-10 कोने, सर, revise AS-10 कोने, property, plant and equipment, revise AS-10 आने के बार में, कोन कोन चला गया, AS-6 चला गया, depreciation accounting, AS-10, पुराना AS-10 चला गया, कोन था, accounting for fixed asset, तो नया AS-10 आने के बार में, कितने गए, दो, AS-6 भी गया, और AS-10 भी गया, AS-6 भी गया, और पुराना AS-10 भी गया, देखो बच्छो, AS-8 गया, फिर, AS-10 गया, फिर, AS-10 गया, बच्चों, AS-10 गया, उसके 10 उसके बार में वापिस आने बेटा जी, तो आच्छले लिए एक इच गया ना, समझा के बेटा जी, यहाँ पर AS-8 गया था, यहाँ पर AS-6 गया, फिर, जो AS-10 गया था, उसके वापिस बड़ा AS-10 निचाने बेटा जी, AS-10 नलिफा गया बेटा जी, तो AS-8 पूरा चला गया, AS-6 भी पूरा गया, हम बच्चों बात क्या करें, कितने पूरे गया, परमन लिगे, AS-8 परमन लिगया, AS-6 परमन लिगया, AS-10 गया था, पर नया नाम लेकि वापिस आ गया, और साथ में बच्चों, AS-30, 31, 32 जो financial instrument के बेटा, वो तीन भी गया, बच्चों अभी रूख कितने गया बच्चों, तो पाच गया, AS-8 गया, AS-6 गया, और AS-30, 32, पाच गया, तो 32 में से 5 मर गया, तो कितने बच्चे सर, 27 जिंदा बच्चे, there are only 27 accounting standards at present, रिवाइस करते हैं, बता बच्चों, टोटल AS थे कितने, सर, जी टोटल AS, 32, सब पे MCQ आते हैं, ना लागा आपको बहाइट होना ची, सर, टोटल AS 32 थे, 32 में से, कितने गया, पाच, पर ला AS-8 गया, फिर AS-6 गया, फिर AS-30 गया, AS-31 और AS-32 गया, अब बता, AS-8 कुन था, Research and Development, AS-8 कब गया, जब AS-26 आया, Intentional Asset, AS-6, Depreciation कब गया, कौन आया, AS-10, Property, Plan, Equipment, और AS-10 पुराना भी गया था, वो ना AS आ गया बता ची, साथ में फिर AS-30, 31, 32, Financial बच्चो, ये भी गया बच्चो, तो 32 में से 5 गया, कितने बच्चे, 27 बच्चे, तो बच्चो देखना बच्चा लोग, अभी बच्चो हमने, अभी तक बच्चो देखे, हमने कुछ नाम बाहेड भी कर ले बच्चा लोग, बोलो, सब नालग बताएंगे, AS-8 क्या, बोल Accounting for Fixed Asset, New AS-10, Property, Plant, Equipment, तो 25 हमारे बाहेट होगे हमारे, 30, 31, 32 कोंता, Accounting for Finance Insurance, बाद में देखेंगें बच्चे, यह सिद्धी, AS निक्लिड़ी, बेटा, AS, सिद्धी, बेटा ची, ओके बच्चो, AS-30, 30, 32, यह 3, बेटा, AS, आईसेय ने कब निकाले बेटा, 2,000, 2016 मेन, 2016 में पुछा, आईसेय निकाले, 2016 में अईसेय निकाले, सबको जेपा यह क्लिए बच्छो काउंटिंग क्लिए बच्छो अभी नेक्स हम देखेंगे ली स्टॉप अक्क अरे यार यार यह क्या हो गया ओके यह कुछ साला दीजिए लेसें टेन ना लेसें टेन बेटा जिए लेसे नंबर कुण सा क्या चल रहा है यह कुण सा पिजोपन और अभी बच्छो रहे अब हम देखेंगे बच्छो लीस्स्टॉप अकाउंटिंग साने इस्टॉप अब आईसी यह अब चुर्ण बच्छो बढ़ा मुझा आता हुआ अभी तक कितने एस बड़े इस्टॉप के 32 देखो बच्छो चुर्ण के 32 बच्छों बच्छों रिकना इस्ट रेंटीन क्यूप की ग्यूप एस्टं घरटी तर्टी वन थर्टी तु यह तो डिस्काड किये इस्टॉप गटांचों तो बटीस में से आपधिन और इस्टॉप अपको दिखरेंगे बटांचों इसी अग्रटां इसकां वीजा दुब्शों डिको आफ दीकर आप लिस में नहीं बेटा जीए सात में भच़ों रिको A.S.S.S.S其實 का आपको जिकर नहीं मिलेगा हुआ एपको और beटा वैठ आपको साथ में बच्चों के A.S.S.S Когда ळिक देता तो जो हटाए उसको निकाल दिया जो एस अभी प्रिजेंट है अब एक काम करेंगे अब बच्चों रिखो यह जितने बच्चों एस से बिटा हमें almost भूलू के बिटा पहले 20 एस तो बाहर ची नंबर याथ ची नंबर सा बाहर ची पहले 20 एस बिटा अब एक काम करतें आप मे जाता बच्चों पहले एक काम करो आप इसमें से पहले दस बेटा एस पड़ की निकालो फरे दस एस सके नाम पड़ो पड़ो बच्चो दोबर पड़ो 10 एस दोबर पड़ो 10 एस, पड़ो पड़ो हम सात में याद करेंगे बच्चों और आद pseudon झाल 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 पॉलिसी फॉलो के डिस्क्लोजर और अगर मानलो कोई पॉलिसी फॉलो नहीं किया है तो वो तब पक्का डिस्क्लोजर करना बच्चो एस बच्चो बता रहा है इन्वेंटरी बच्चो मैं की बच्चो पॉल्ण बच्चो मार कर देगा बच्चो एस थ्री कैश फिलो एस वोर कंटींजनसी एड इवेंस ओक्रिंग आफ्टर बैलंशी डेड मानलो बेटा 31 मार्च को आपका एर का एंड हो गया एंड हो गया और उसके बाद बेटा एक एप बैलंशीर को बेटा उलत प्लो बेटा कर सकती है तो ऐसी कंटीजनसी, ऐसे एफेक्ट जो बैलंशीर के डेट के बाद बन रहें मतलब इयर एंड होने के बाद घट रहें बड़ बैलंशीर बनाने से पहले हो रहें अब तक बैलंशीर नहीं है यहर का एंड हो चुका है प्रायर पिरेड आइटम मतलग क्या है, बिजनेस के पहले, बिजनेस के शुरुवात के पहले जो आइटम थे, वो प्रायर बेटा पिराइटम बच्छो, एयस सेवन, कंस्ट्रक्शन कॉंट्राइब, एयस नाइन, रिवीन्यू कैसे पहचाने जाए बच्छो, प्रापर्टी प्लाइन, बच्छो, यह दस प्राइड के पिटाईग, बड़िवास काते, बोले आर, ऐस वन को ने, सजी, ऐस वन को ने, डिस्कलोजर अपकॉन, ऐस वन डिस्कलोजर, ऐस तु, इन्वेंटरी, accounting for inventory या valuation inventory AS3 में क्या है cash flow AS4 में क्या है events occurring after date of balance sheet AS5 में AS5 में क्या है prior period item AS7 में कोने construction contract AS9 में कोने revenue recognition AS10 में कोने property plan equipment चलो बैटा जे सब नालायक मुझे सब नालायक के काम करेंगे बिना देखे मुझे आटाइगे AS1 क्या है फट्टाउट बच्छो कमेंड करो AS1 AS1 disclosure AC2 inventory AS3 cash flow AS4 AS4 क्या होता है AS4 event occurring after date of balance sheet AS5 prior period AS5 prior period AS7 construction contract AS9 revenue recognition or AS10 property plan equipment क्या थोड़ा बहुत याद होगा जी अमीत अनन्द पूछेश सर इसको याद करने का कोई तरी का बता बटा बुलू क्या बेटा अगर इसके कोई बेटा बेटा आप कुछ में memory trick बता होगा बेटा कुछ बना के दूंगा ना बढ़ा memory trick बेटा जी एक्सप्रेंड कुरेंगे, एक्साम्स क्या बोलेंगे, कुछ नाम देंगे, बोलेंगे पता क्या, वैलुशन अप इन्वेंटरी, यह कौन सा एक्स है, एक्सटू, बस इतना आपको पता होना चुछ बटाईजिए, अब एक्स 11 से कर बच्चो 20, एक्स बच्चो 20, अब चलो एक्स कर एक्स 11 से कर 20 बच्चो पड़ेंगे, आपका इस एक बिन का समय, एक्स 11 से 20 पड़ेंगे लोटे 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 designers, झाल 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 चलो बेटा जी नालाइक पढ़ा अपने चलो अब आता बच्छो ऐस इलेवन के है तो बचो फॉरन के बैटा फॉरन के अमाउन में सारा बदला बैटा रहा है तो किस अमाउन पर लिखना चाहे किस पर लिखना नहीं चाहे बैटा यह सारा गर्मेंट गर्यंड एस 12 गर्मेंट गर्यंट एस टेरा इंवेस्टमेंड पैसा इनवेस्ट करें एस शोळा अमाल गमेशन Muslim तीन बच्चों कमपनी की अरे मर्ज हो रे एस 15 एंप्लॉई बेनिफेट एस 16 बोरेंग कॉस्ट एस 16 बोरेंग कॉस्ट उधारी पर लिया बेटा इंट्रेस को कैसे रिधा करना ची एस 17 सेग्मेंटर रिपोर्टिंग हमने पढ़ाता बेटा जी कर कमपनी अगर अलगल अज़ ये भी पढ़ाना बच्चों आपने यादे क्या section 180 related party बटा जी तो related party के साथ में कर कोई भी आप transaction कर रहे हो उसको कैसे disclose करना ची ओकी AS 19 leases अगर आप कोई भी machine कोई भी building lease पे rent पे ले रहे हो उसा accounting कैसे करना ची और AS 20 बटा को ने earning per share चर बच्चों रिवाइस बच्चों करते हैं AS 11 क्या Forex AS 12 क्या Government Grant AS 13 देखके बथा investment AS 16 Amalgamation AS 15 Employee Benefit AS 16 Boring Cost Interest के लिए AS 17 Segment Reporting AS 18 Related Party AS 19 lease और AS 20 EPS थोड़ा बच्चों बहाइट हो गया यह कम से कम दो से तीन बार बेटा जी पढ़ो याद करो आपके बच्चों आपको एक्जाम में सिर्फ बेटा जी यहाँ पे इनके नाम बच्चों expected है नंबर बच्चों नाम बच्चों नाम बच्चों इनका डेफ में एक्स्प्चों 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 बच्चों फ्रम में सिर्फ को पॉन्ट पॉन्ट आपको से AS 11 कोने Forex है AS 12 कोने Government Grant है AS 13 कोने Investment है AS 16 बटा कोने Amalgamation है AS 15 Employee AS 16 Boring Cost AS 17 Segment Reporting AS 18 Related Party AS 19 Leasing और AS 20 EPS अर्निंग परिशेर बाकी के ठीक है बाकी बच्चों पढ़के निकाले बच्चों बाकी के बड़ा पढ़के निकाले बस इसमें से बच्चों बता हो क्या AS 26 और AS 28 याद करो बटा यह जरूरी बटा जी यह 26 बटा कोने Intangible AS 18 और AS 28 Impairment of AS 18 यह क्या होते छोड़ो बटा बस नाम याद रकना बटा जी 26 बटा कोने Intangible AS 18 और AS 28 कोने बटा जी Impairment of AS 18 क्या बात है क्या अल्मोस सब याद हो कि बटा जी वेरी गुर वेरी गुर वेरी गुर वेरी गुर बटा जी वेरी गुर अगला बेटा concept है applicability of the accounting standard बच्चों हमने इतने सारे AS पड़े और यह सब 32 AS ते सर 32 में से 5 गए 27 बचे यार मुझे बताओ अगर क्या हर business को business करते वक यह सभी के सभी 27 AS फॉलो करने चे अरे बाबा businessman क्या बोलेगा मैं business करते बैटूंगा यह AS फॉलो करते बैटूंगा यह सबके 27 AS कहाँ पर मुझे आद रहेंगे तो नाला तुम लोग पढ़ रहें तुमको याद नहीं रहेंगे मैं तो businessman हूँ मैं को पैसा कमाने का है मुझे कहाँ से याद रहेंगे तो government ने बोला भाई साब यह सबके सभ AS सबके लिए mandatory नहीं है government ने क्या क्या कुछ लोगों को कुछ AS से relaxation दिया उन्हें बोला भाई साब कुछ AS में आप कभी डिलीश नहीं करने वाले हो जैसे मान लो बेटा मान लो एक बंदा है जो बंदा बेटा मुझे सिप इंडिया में बेटा बिजनेस कर रहा है वो कभी फॉरें में बेटा मुझे वो बंदा कभी फॉरें में बेटा जी वो कभी एक्सपोर्ट करने जी नहीं वाला है तो बढ़ा उसके लिए AS11 कैसे होगा अप्लीकेबल बेटा जी हां कि नहीं आपलिक है और नहीं जी अप्लिकेबल ट्यार का अकांटिंग पढ़ने के हम ने बच्वों क्या क्या जितने भी इंटिटव लेक्टिंग इंट्यावर्ट वह दो इनकांटिंग संदर्ण नहीं हमने पहलीं क्या क्या इंटिथ जितने business थे उनको बच्छों अमने डिवाड इन कया दो पाट में। Corporate Entity and Non-Corporeate Entity, बच्छों हमने Entity को बच्छों बच्छों दो पाट में। Corporate मतलब जो बैटा profit के लिए काम करे। और यह नौन प्रोफिट साउस्थाय उनको हमने बूला non-corporate entity बच्चों दो बड़ा बच्चों दिवाड क्या corporate entity and non-corporate entity एक दम चिल मार के बटा जी अरे आराम से 10 मिमें हो जाएगा 10 मिमें हो जाएगा concept आरे क्यों रुख ने गया ठीक है बच्चों दो बटा entity बोलो कुन सा बच्च बच्च बटा जी corporate entity and अब बच्चों देखो corporate entity के भी तीन पाड बनाया है SMC, small and medium company सा बड़ा बच्चों SMC, small and medium company and non-SMC non-corporate में तीन पाड बनाया level 1, level 2 और level 3 बटा पहले बता रहा हूँ यहाँ पर बच्चों देखो हर टाइब के बच्चों कंपरे कुछ limits दे बच्चों यह limit बच्चों अभी रट्टा मारना बैटा पॉसल नहीं बटाजी इसको एक बार बच्चों पढ़ के लिए बच्चों बस exam के एक दिन पहले बच्चों पढ़ लिजी बच्छो एक बार पढ़ लिजी तो आपको याद रहेगा नेक्ज दे मतलब आज पढ़ने का कल लिखने का इसे बटा काम करने का पास अब बच्छो में की पॉण बच्छो बता रहा हुआ जो आपको याद रखने है उतना बता रहा है आपको देखो बटा हम क्या पढ़ रहा है बच्छो एपलीकेबिलिटी ओप अकाउंटिंग सेंडर दो मने पाड बना है कॉर्पोर एंटीटी याद नॉन कॉर्पोर बच्छो एसे बटा कंपनी बच्छो कॉर्पोरेट जो एंटीटी ते जो कंपनी थे उनको बटा दो पाड में क्या था नौन एसेमसी अब सवाल उड़ता है ऐसे कौनकों से कंपनी जो स्मॉल एंड मिडिन कंपनी कहे जाते हैं समना बच्छो कौनकों से कंपनी जो स्मॉल एंड मिडिन कंपनी कहे जाते हैं पहले बच्छो एसी बेटा कोई भी कंपनी जिसके इक्वीटी या फिर बले इंडिया में या इंडिया के भार। सिंप्ल बच्छा भाषा में बूलूँगा तो अन लिस्टेड कमपनी Small and medium कोन आएगा बटा सबसेफल उचो कोन आएगा अनलिस्टेड अरे कॉमर्सेंस की बात है बच्छो जो लिस्टेड बटा कमपनी वो बड़े कमपनी होंगे बच्छो तो जो अनलिस्टेड बटा कमपनी बच्छो वो कोने वो बटा कहोने की Small or medium बटा होंगे कंडिशन नमबर टू वो कोई भी बैंक या फाइनाशल इंस्टेडिशन या इंस्चूरंस नहीं होने ची कमपनी होने चीए याद रगो बटा है जो मैं क्या बता रहा हूँ अगर आपको SMC में आना है Small या मिडियन कंपनी के बच्छो डेफिनेशन में आना है तो बच्छो आपके लिए 5 कंडिशन दिए आप ये 5 कंडिशन 5 कंडिशन अगर 5 में से एक भी कंडिशन आपने ब्रेक किया तो आप SMC में नहीं आऊँगे बता बच्छो SMC के लप्चो कितने बच्छो कंडिशन है 5 कंडिशन है first कंडिशन क्या है कि सर्जी कंडिशन बन क्या है कि सर्जी आपके कोई भी सिक्जिटि ओ equity हो या debt हो आपका कोई भी सिक्केरिटी किसी भी स्टाक एक्शेंज में लिस नहीं होना चे, मतलब आप अनलिस्टेड कमपनी हो चे, condition number 2, आप बैंकिंग कमपनी या इंशोरांस कमपनी या फाइनशल इंशोरांस नहीं होना चे, इसका simple बड़ा मतलब क्या है, all banking company, इंशोरांस कमपनी and financial are compulsory non-SMC, ओके बैटाची, next, आपका टर्नोर, आपका पिछले साल का टर्नोर 50 करोड के उपर नहीं होना चे, आपका टर्नोर 50 से नीचे होना चे, आपका पिछले साल का borrowing उधारी 10 करोड से नीचे होना चे, और बेटा आप किसी भी मानलो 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 मैं लिस्टर कंपनी नहीं हूँ मैं बैंकिंग कंपनी नहीं हूँ इंशुरेंस कंपनी नहीं हूँ कोई फाइनेश अंशुरेंट नहीं हूँ अच्छी बात हैं मेरा पिछले साल का टर्नोर पचास सेर के नीचे गरीब कमपनी हूँ, मेरा पबलीक अब मेरा बोरिंग दस सेर के नीचे गरीब कमपनी हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ, तो मैं SMC हूँ, हाँ, लेकिन, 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 आपने सारे कंडिशन सैटिस्फाइ के, लेकिन, अगर आप किसी non-SMC के holding हो, या आप किसी non-SMC के subsidiary हो, मतलब आप तो SMC में आ रहे हो, बर आपके holding company या आपकी subsidiary company, इनमें से कोई भी अगर non-SMC है, तो आप भी होंगे non-SMC, इतने सारे condition satisfied, लेकिन आपकी कोई गलती नहीं, आपकी holding या आपके subsidiary में से कोई भी बड़ा निकल गया तो आप भी बड़े बन जाओगे, और आपके holding या subsidy में से कोई भी बड़ा निया, करें सब लोग अगर SMC है, तो आप भी SMC में पाए जाओगे, सब को जेपार, सब को जेपार न आलाए, ओके, ठीक बच्छो अब बच्छो रेखना बच्छो, ये बच्छो लिमीट बच्छो रेखना बड़ा, देखो बच्छो, आपने बड़ा सिकुलों में चो अलग बुलिमिट पढ़े होंगे, मैं उनिक बच्छो बात कहाओ जो CME कोई बाद के वह देखे जी युई को आपके मॉडलो में जो दिये उसी पर उसी पर दिक्साइशन करना है चल्ली बाद आपको अश्यूरंस या फानिशन नहीं रहा हुआ हो आपका आप अची नमेर फोट नहीं कि आपका आपको यह बैंकींट या इंसूरंस या फानिशन न कि आपका टर्नोर 50 CR से कम होना चाहिए, कंडिशन नमबर 4 आपका बोरिंग 10 CR से बेटा कम होना चाहिए, और कंडिशन नमबर 5 आपका कोई भी holding या subsidy non-SMC नहीं होना चाहिए, करें 500 अबरा कंडिशन क्या आपने satisfy के, तो आप क्या हो SMC कमपनियों, धेंटे डेंट, तो सर अगर हम SMC है, सर हम small, medium, सर नन्ने से मुन्ने से कमपनियों, तो क्या सर हमें भी सारे AS follow करने पड़ेंगे, नहीं बेटा, अगर आप छोटे से नन्ने मुन्ने कमपनियों, तो हमने आपको कुछ AS में partial exemption दिये, partial मतलब, इन AS में से कुछ बाते आपको follow करनी पड़ेगी, और कुछ बाते नहीं follow के तुभी चलेगा, ये बेटा आपके लिए, complete exemption नहीं है, partial है, किस-किस में? AS 17, segment reporting, अबे छोटी कमपनियों, घंटा segment होंगे तुमारे, काई का reporting करोगे, employee benefit, अबे तुम छोटी कमपनियों, तुमारे खाने पिने के बान दे, तुम employer को तुम इस्वाप दे रहे हो, नहीं चलेगा भाई, नहीं कर चलेगा, leasing, अबे काई का lease पे लोगे, पहले जोए पहले वो संभालो, earning per share, कौन पूछा तुमारे, EPS को कौन भाव दे रहे हो तुमारे, okay, contingent liability, अबे पहले जो हाथ में, उसके पता नहीं, हम contingent बात करें, तो भाई साब, ICI ने ये बोला, भाई साब, अगर आप छोटी कमपनियो तो ये segment reporting AS 17, employee benefit AS 15, leasing AS 19, EPS AS 20, contingency AS 29, इनमें हम लोग आपको partial exemption देंगे, आपको इसके बारे में, ज़्यादा सोचने के ज़रत नहीं है, क्योंकि आप इतनी आपकी ओका दिछने हैं, और आपको, please समशना, SMC में, मान लो, अगर ऐसे कोई SMC, ऐसे कोई small median company, जो OPC है, 1% company है, या कोई dormant company, या small company, तो उनके लिए AS 3 applicable नहीं है, बिलकुल भी नहीं है, partial नहीं है, बिलकुल नहीं है, full exemption, बता बचो, SMC को, कोन-कोन से AS में, partial exemption है, segment reporting, leasing, earning पर share पे, ओके बेटा, ये सब में बचो partial exemption है, और कहाँ पे full exemption है, AS 3, cash flow में, कब, सभी SMC के लिए, ना सर, ऐसे SMC, जो एक तो अगर 1% company है, या अगर वो dormant company, या small company है, अईसे SMC, एक तो वो one OPC है, या dormant company, या small company, उनके लिए AS 3 applicable नहीं होगा, जेपा करना लाएक, तो एक जामें कुशन आसे था बेटा जी, AS 3 is not applicable to which SMC, OPC, dormant company, और small company, उन SMC के लिए AS 3 applicable नहीं है, और what a non SMC, आरे भाई साब, आपको exemption बेटा, नन्ने मुन्ने company को मिलता है, non SMC, अब तुम बड़े लोगों, तुमको सब follow करना पड़ेगा, non SMC के लिए, all standards are applicable, तो non SMC के लिए बेटा, ओके, non बेटा SMC के लिए, कोई भी बेटा, exemption नहीं बुले, यह तो बड़े लोगों, तुमको सब करना पड़ेगा, तुम्हें कोई छुटकार नहीं मिलेगा, तुमको सब follow करना पड़ेगा, यह तो कौन थे बच्चो, corporate entity, revise करते बता बच्चो, corporate entity में, दो पाट थे, SMC, non SMC, SMC के लिए, partial किसमें दिया गया बेटा जी, सेग्मन्ट रिपोर्टिंग में, EPS में, ओके EPS में, और क्या-का नाम थे ना बेटा, वो देख लो, जो भी नाम थे बेटा, ठीक ना, leasing में, okay बेटा, contingency में, इन सब में, employee benefit में, इनको exemption पर्चल दिया बेटा, और इनको बेटा, पूरा रिलेक्शन में, जो कहाँ परेटा, AS3 में, पूर रिलेक्शन दिया गया, AS3 में, दिया गया बेटा, और non SMC को, कोई relaxation नी बेटा, जो उनको सब में follow करना पड़ेगा, को cooperative society है, जो charitable काम करें बेटा जी, या कोई partnership firm है, या कोई sole proprietorship है, बेटा, partnership firm या sole proprietorship, company है क्या, नहीं है, अगर company नहीं है, वो corporate कहाँ पहेंगो, बच्छे, समझा के बेटा जी, company is a corporate entity, बड़ partnership firm या sole proprietorship, they are not the corporate entity, कोई company, बड़ चारिटेबल और cooperative काम कर रहे है, corporate society, वो भी बेटा कहाँ पहेंगे, ये बेटा सब बेटा कोने आपके, non-corporate entity है, बच्छे, बाद में, ऐसी society, बच्छे, रिश्टर अंडर society's ad, या कोई भी हो, या कोई भी association of person हो, ये सारे बेटा कोने, non-corporate entity है, बच्छे, पहले बतारो, non-corporate entity के definition में कोन आएगा, को कोई भी cooperative society, या charitable spouse था, partnership firm या soul proprietorship, और उसके बचाला, कोई भी होफ, कोई भी society, वो भी association of person, all are non-corporate entity, non-corporate entity को हमने डिवाइड किया, तीन पाट में, लेवल 1, लेवल 2, और लेवल 3, शोड़ बच्छों बतारो, लेवल 1 में, बच्छों, लेवल 1 में, ऐसे non-corporate entity आएंगे, जो बड़े है, जिनके equity या debt, listed है, या listing होने वाला है, जो listed है, या listing होने वाला है, या फिर कोई bank, कोई financial institution, या insurance company, या फिर ऐसे कोई भी commercial sounds था है, जिनका borrowing 10 CR के उपर है, या जिनका turnover 50 CR के उपर है, या उनमें इसे किसी का भी holding है, simple मतलब बच्छों, जो non-SMC के condition थे, non-corporate entity है, बड़ SMC के condition satisfy कर रहे है, मतलब क्या है, listed होंगा नकी equity, तो बच्छों कहा है, अगर वा bank, कोई financial sounds था है, या फिर कोई insurance बटा, sounds था है बटा जी, फिर क्या है, उनका borrowing बटा अगर 10 CR के उपर है, उनका turnover बच्छों अगर 50 CR के उपर है, या फिर वो किसी भी non-SMC के holding या फिर subsidy, इन में से कोई भी condition satisfy किया, तो आप लोग level 1 में आ जाओगे, और level 1 की जो बड़ी-बड़ी company, आपको पता बच्छों, लेलों ने को न आएगा, बड़ी-बड़ी बेटा company, तो बड़ी-बड़ी company के लिए, all AS applicable होंगे, except AS21, AS23 and AS21, will apply based on regulatory requirement, मतलब क्या है, AS21, consolidation, जरूर पड़ी-बड़ी करेंगे, बेटा मुझे बताओ, अगर मान लो, आप किसी की holding company हो चीने, अगर मान लो आपने, किसी को hold किया चीने, तो आप consolidation क्यों बनाओगे, समझा बेटा जी, AS23, associated company, अरे भाई साब, अगर आपकी कोई बेटा, असोड़ी company है चीने, तो क्यों accounting करेंगे, जेपा करना लागे, तो AS21, AS23 and AS26, ये लगेगा as per regulation, applicable होगा, तो use करो, ने तो use मत करो, तो level 1 company के लिए, सभी AS applicable, except AS21, 23 and 26, ये अपने कर नहीं है, क्या है, बड़, जरूर पड़ेगी तो, level 2 में, level 2 में, जो company level 1 में नहीं है, level 1 के company छोड़के, चो level 1 से नीचे, बड़, जिनका borrowing 1 CR के उपर है, जिनका borrowing 10 CR के उपर है, level 2 में गे, जिनका turnover 50 CR के उपर है, level 1 में गे, जिनका turnover 50 CR के नीचे, बड़, 10 CR के उपर है, वो level 2 में गे, और उनके holding, इसा level 2 है, level 2 बेटा company के लिए, सभी बेटा AS applicable होंगे, अगें एकसे बच्चों क्या देखे, 21, 23, 25, 27 में, आपको थोड़ा सा relaxation मिलेगा, और साथ में बच्चों आपको AS, 19, 20, 29, सिंपल बेटा बाशा में बोलूँगा बेटा जी, सिंपल बच्चों बाशा में बोलूँगा, तो जो exemption SMC को दियते बेटा जी, लेवल टू मत्ता बच्चों क्या है, छोटी छोटी कंपनी, रटा मत मारो बेटा, कंपेर करो, बता बच्चों बेटा मुझो आता हो, SMC को, रिलेक्शन कहां पिर आता बेटा जीरी को, SMC को, या दे रिलेक्शन में कहां पिर आता, SMC को, सार SMC क्यों क्या था, AS 19, Leisure, AS 20, E लेवल वन को 21, 23, 27 में दे आता, तो इनको भी मिलेगा बेटा जी, या दरहेगा बेटा जी, लेवल वन मतलब बड़ी कंपनी, सभी AS अप्लिक करोंगे, except 21, 23, 27, बस पढ़के निकाल अटा मत माना, लेवल टू मतलब छोटी कंपनी, जो रिलाक्स सेक्चन, SMC को, वो सभी म मिलेंगे, और जो लेवल वन को दिये थे, 21, 23, 27 वो भी मिलेगा बटा जी, और लेवल टू मतलब जो लेवल वन में भी नहीं है, और लेवल टू में भी नहीं है, मतलब और जोटी कंपनी, लेवल बेटा 3 में, बच्चों लेवल बच्चों 3 में क्या आता है, लेवल टू म जो थे वो थे exemption मिलेगा लेवल 3 में क्या था चो लेवल 2 में था ना वो थे exemption मिलेंगे और 7 में और क्या मिलेगा related party और discontinuing operation का भी exemption मिलेगा बच्चो लेवल बेटा 3 के लिए चो लेवल 2 में जो थे वो थे exemption मिलेंगे और साथ में और बच्चों क्या मिलेगा related party और dis country operation का relaxation मिलेगा रत्टा मत मारो बस पढ़के निकलाँ बैटाजी बस logicल बजिए कि क्या चलाई किसको चल रहा बैटाजी एक बारा शाम को बड़ा अच्छे से पढ़के निकाले आपको याद हो जाएगा कर ये बच्चो अगर आपको याद हो चुका होगा बैटा जी राइट ना कल बच्चो और इसमें अच्छे से बतार बटाजी कल बच्चो रेखना कल साड़े 9 से लेकर साड़े 11 में चापीटल बजेटिंग बच्चो एफेंट का सेशन है कल बच्छो उसका बच्छो देखना 11.40 से लेकर बच्छो 12.45 में Accounting Standard का बच्छो सेशन बच्छो लेकि मैं पहले बता रहा हूँ कल के सेशन बच्छो देखना बच्छो यूटूब पे दिखाई देंगे बच्छो यूटूब का होने के बाद में तुरंत प्राइवेट किया जाएगा कल के सेशन पब्लीक नहीं रहेंगे बच्छो पब्लीक दिखेंगे यूटूब पे सेशन होने के बार में तुरंत प्राइवेट किये जाएंगे यह इसे लेक्षे खतम प्राइवेट की जाएंगे बच्चों पहले बता रहा हूँ बारे बोलना मत सर कल का सेशन कहा पे गया और जो अपने नालाइक बटा भी आज भी नहीं आए बार में बड़ना होते हैं अपने बटा जी बुश्या नहीं का सकता ठीक ऐ चलब बटा जी चलो आज हो बेटा आज आगो बेटा आज आब को मज़ा होका पीटा जी बहुसा नहीं बड़ना होग बाट सर वहर क्याना गेट इस पीदिफ अरे बेटा मौडुल रे बेटा इससा मौडुल बेटा पिलीस कॉंटे ऑड इससे फॉर डेज़ पीदिफ फैल बेटा में खतम करना है chapter 10 पेंदिंग था अपना बच्यों टेंशन मा आगे सर इसमें chapter 11 ओपन करकर के रखाया चलो बच्चो अब बच्चो देखे आज रहाँ हमें पहले chapter 10 फ्रीक्टा भेशा हमें चीते चाप्टा में नुबर 11 हम लोग शुरू करेंगे चले लगा नारायक, चले बेटा जी, लेटा स्टार्ट, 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 चलो भाईया जी, हम बेटा, अकाउंट स्टार्ट कंट्र तमझाएगा अपना ठीके शलिये continue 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 देखे बच्छों क्या बोले बच्चों इसमें सब्सक्राइब जो मैं कलब को बता रहा था कलब बता रहा था जी दिको यह तक ना सब्सक्राइब बच्चों बड़ा हमने देखा था यार corporate entity, non corporate entity, smc, non smc, level 1, level 2, level 3 इसके लिए यह AS applicable है उसके लिए यह AS applicable नहीं है ऐसे सब्सक्राइब पढ़ाता बच्चों पढ़ाता बच्चों इसमें सब्सक्राइब की पॉइंट है AS 25 account 25 चाहते बच्चों entity shall comply with the AS 25 only if entity is required मतला सब्सक्राइब बच्चों यह simply क्या बता रहे देखो यह क्या बोला भाई सब देखो यह बाकी जो AS है ना तुम देख लो तुम SMC हो तो यह apply करो तुम non SMC है यह apply मत करो लेवल मन में हो तो यह apply कोई तुम्हारी वो कर लो कोई रही करती है उन्हें क्या बोला SMC non SMC लेवल लेवल टुकले कुछ कंपलेशन क्या यह तुमको follow करना अच पड़ेगा यह follow नहीं करना पड़ेगा but AS25 interim financial reporting यह बेटा optional रखा छूकियो बच्चो रेखो या रखना नॉर्मली हर company year के end में reporting करते interim reporting मतलब year के बीच में reporting करना year के बीच में reporting करना यह हर company के लिए mandator नहीं है जो company but obviously बटा जो company year के बीच में reporting करते हैं जो बटा company बच्चो year के बीच में reporting करते हैं but obviously वो interim financial reporting मतलब AS25 को comply करेगी और कोई company बोलते साब हमनों interim reporting कलिश नहीं रहे ठीक है अगर आप interim reporting नहीं कर रहो तो AS25 आपके लिए applicable नहीं होगा तो AS25 is voluntary entry अगर आप लोग उसको यूस करना चाहो तो करो नहीं तो इसको यूस मत करो कोई तरहली बात ने बीचाजी interim reporting करोगे AS25 applicable होगा interim reporting नहीं करोगे यह applicable नहीं होगा चिल मार के बीचाजी ठीक है तो यार दखना exam question आपके बीचाजी which AS is optional to the company कोईसा बच्चाज 25 interim financial reporting is optional because यह company को भी depend करते हैं और next बच्चा आड़कना बीचाजी in case of conflict between act and accounting मान लो बीचाजी कोई ऐसी बाते accounting center में अलग दिये और act में अलग दिये कर किसी बात को लेकर company act या कोई भी act हो company act हो income tax act हो या कोई भी act हो कर किसी बात को लेकर act और accounting center बीटा अगर यहाँ पर तक्रार हो जाता है और मतबेद हो जाता है हमेशा डिवड़ा है जीते को बच्चो act act is always better than AS जब यह act और AS में जगड़ा होगा तो हमेशा हम किसके बात सुनें बच्चो हम act की बात सुनेंगे act will always prevail the AS कोई तकलिवे अपने को सब को जेपा next बाकी यह सब टाइम पास से बच्चो आप देखो next क्या देखो जो यह सब टाइम पास से इसको कुछ जरूद निए बटाजी आप अगला बंसे कंसेप्ट है applicable of INDAS to specified company बच्चो आपने गौर्मेंट ने क्लेरी बोला कि आपने बताया था में लास्केशो बताया था INDAS क्या होते अपने ICI ने पहले बोला आप इंडिया मेना accounting प्रॉपर ना छिय ICI ने क्या बोला भाइसाब तो ICI ने इंडिया में accounting proper होने के लिए स्टैंडर्ड इशू के वो थे accounting standard short for AS पहले बटा को ना है AS आए फिर हुआ क्या बच्चो बात में हम लोगों ने जरह आपने देश के बहार निकल के देखा हमको पता भाईसा पला चला कि इंडिया में चल रहे थे accounting standard बहार की दुनिया में चल रहे थे फिर हमको लगा यार अपने को कहिने की इंडिया में चल रहे थे अपने जो accounting standard थे और जो international जो IFRS थे इन दोनों का combination करके अपने AS को international level पे लेके बेटाजी तो अपने accounting standard उनमें international IFRS mix करके जो नए standard बने they are called as INDAS INDAS are nothing but the Indian version of international मतलब देश में बेढके विदेशी तरका बेटाजी बेटाजी तो इंडिया के जो AS थे उसमें विदेशी तरका IFRS मिलाके जो बन कै वो करें INDAS तो बच्चों देखना अभी तक INDAS सभी बेटा company के लिए mentoring बच्चों नहीं है अभी बेटा company AS बेटा use करें कुछ कुछ बेटा company के बच्चों करवा दिये अब बच्चों देखना INDAS पेटाजी किसके लिए बच्चों देखना INDAS सार discuss detail in the lesson 12 बच्चों मौड़ू में clearly बोला कि बाइस आप INDAS हम लोग chapter number 12 में अब हम पढ़ के रहे chapter 10 बच्चों पढ़ रहे chapter number 12 में INDAS detail में बच्चों पढ़ने वाले तो इसके लिए अभी में INDAS का discussion नहीं करूंगा तो बच्चों देखो या पर जो भी INDAS है AS01, AS02 इन सबका में अभी discussion नहीं करूंगा बच्ची यह only बच्चों AS है यह only बच्चो AS लेकिं बच्चों मैंने पहले बता है AS basic knowledge मैंने बता रहे आपको समयना बच्चों आपके exam में यह नहीं बच्चों आगे बच्चों आगे बड़ा पढ़ने वाले इसके अभी यह सब discussion मैंने साइड में रख दिया है अगला बच्चा पाट दिया है बहुत टाइम पासे need for conversion with the international reporting IFRS हाँ भाया जी बच्चों उन्हें क्या बूला कि IFRS से meet करने के IFRS के साथ जाने के जरू क्यों मैस हुए बच्चों इंडिया ने जैसे बता क्या अपना बच्चों बिजनेस बढ़ा है तो इंडियान जो company थे बेटा foreign market में business करने लगे या foreign के बेटा बहुत सा बड़ा company बेटा जी इंडिया में आनने लगे जब एसा जब व्यवहार का लेंदें होना शुरू हो गया उस टाइम पे हमें यह जरू बड़ा मैसे होगी तो इंडियान company जब foreign बच्चों बिजनेस कर रहे थे तो इंडियान company को foreign के accounting के बारे में पता होना ची और भाई साब और जब foreign के बड़ा company जब इंडिया में आती थे बड़ाजी तो इंडिया का accounting foreign को बच्चा accounting बच्चा अलग होता था बड़ाजी इसके लिए इंडिया को यह जरू बड़ा मैसेस होई कि अपने को IFRS के level पे लेके जाना पड़े को जरू मैसेस होगी बड़ाजी ओके तो यह सारा बच्चो टाइम पास सारा बच्चो टाइम पास अब जैसे बच्चो समझना बड़े जैसे बच्चो देखू जैसे देखना बच्चो जैसे इंडिया में जैसे बच्चो इंडिया में accounting standard issue करने के लिए हमने बनाया था ASB, accounting सैन ने बच्चो बड़ बनाया था बच्चो इंडिया में बच्चो रेकना हमने बच्चो account issue करना अब क्या 바र ASB नहा था ऐसे बच्चो दुन्या में international level पे IFRS issue करने के लिए IFRS बटा issue करने के बच्चो दुन्या में बच्चो रिखना Accounting Standard Board इंडिया में AS इशू करने के लिए हमने क्या बना है ASB, Accounting Standard Board तो दुनिया लेवल पे IFRS इशू करने के लिए उन्हें क्या बना है International Accountation Board एक्जाम बड़ाइस का लॉंग फर्म पूछ सकते एक्जाम इसे कुछ आते बेटा जी IASB को लॉंग फर्म के पूछ सकते बेटा जी और साथ में बच्चों उन्होंने Committee बने जिसका नाम क्या था International Accounting Standard Committee IASE इन सबका बस आपको लॉंग फर्म बड़ाइस पता आना चीए और दुनिया के Almost बच्चों देखो 75 कंट्री के लोग Including बेटा इंडिया अपना भारत का जो ICI उसको पकड़ते इंडिया के 75 कंट्री के लोग ये IASC के बच बेंबर है International Accounting Standard Committee में आज के घड़ी में Almost दुनिया के 75 कंट्री के मेंबर उसका पाठ है सबको जेपाद ना लग, सबको जेपाद ना लग और एक बुलू के बटा जी जो बच्चे बड़ा बोलगे हो पता है किसा लेक्ष्य प्राइवेट होगा ये उन्हें का बटा मैं बुलू कहा है तीछे बड़ा पढ़ा पढ़ा है आपको ध्यान देना है बच्छों देश सकते इस यूर च्वाइस आपको प्राइवर प्रण रड़ा खेलती है बटाना है तो अब आपकी मर्जिई बटाजी और पढ़ना है ध्यान देना नौलज़ पर ध्यान देना है इस यूर च्वाईस सम्झा बटाजी और मैं कहलता बच्च अगर teacher बेटा अगर आपके लिए बिटा जी अगर इतना lecture बेटा आपके लिए ले रहे पब्लीक बेटा कर रहे है इतने lecture बेटा हम बता रहे है समझा बिटा जी तो कहने पर आपका बड़ा फर्स बनता है कि आर आपको बेटा जी रेगूलर हैना पड़ेगा आपको लेक्षाटिन करने पड़ेगे उतना थोड़ा बहुत तो common sense आपको रखना ही पड़ेगा करना है पड़ेगा डू टेक देफर्ट यह तो आप बोलेगे समल हमा ताम पे कभी भी रात को देखेंगे दो बड़ेगो बाई मना को लोगा फिर सेल्फ डेको बच्छो देखो देखो इसाग माया रूल्स में बताओ यह मेरा रूलस में बताओ बटाजी और इसमें आपक कुछ करने इसमें पहले बतार बच्छों रेको हम दुन्या में बटाजीक बच्छों रेको 100% सटिस्फफाइक करने सकते पर मैं कोशुरी बटा कर रहा बच्छों को अगर मैं help कर पाएगा इस रेली गूड फॉर मी इस अच्छा रहे बटा मिर ले एक पसंट बच्छे बोलो निया और क्या जा रहा है ओके नॉलेज भिल रहा है बटो रहा है ठीक है चलो बेटा यह सब टाइम पास है यह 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 वगर कुछ यान के यह याद मत करना बटाजी अब बच्चों दे काम के बाते बता रहा है देखो बच्चों International Accounting Standard Board IASB यह क्या इशू करेगा IFRS इशू करेगा अब देखो बच्चों जैसे बच्चों इंडिया के बेटा अपने इंडिया के बेटा Accounting Standard Board ने अभी तक 32 इशू किये अब हम डिस्कस करेंगे ऐसे दुन्या भर में अभी तक कितने बेटा IFRS इशू के अब बच्चों देखो IFRS कितने बच्चों ऐसे बच्चों कहा जाता है बच्चों देखो कितने बच्चों 2001 साल के बार में 2001 साल के बार में International Accounting Standard Board ने 2001 के बार लगबग 16 IFRS इशू के यह नंबर बेटा बाहरेट होना है जिस पर कुशन आसाता बच्चों 2001 साल के बार में अभी तक बच्चों 16 IFRS इशू के गए साथ में बच्चा 24 International Accounting इशू के कि IAS और 12 कुछ interpretation मतला देखो यह सारे जो IFRS थे यह सारे जो बच्चों IAS थे इनको समझने के लिए इनको understand करने के लिए कुछ interpretation इशू कितने बच्चों के 12 इशू के किसने इशू के बच्चा 12 इशू कितने इशू के IFRIC International Financial Reporting Interpretation Committee ने इशू के और साथ में बच्चा 4 Interpretation किसने इशू के Standing Interpretation Committee ने इशू के मैंने सिंपल से बात है बच्चा यह 2001 के पहले के 2001 के पहले के बच्चो 4 इंटर्पिडेशन है बच्चा 2001 के बाद कितने बारा में दुबारा बता रहो देखो बच्चो 2001 के पहले 2001 के पहले जो International Standard थे उसका नाम था International Accounting Standard 2001 साल के पहले जैसे बच्चों पहले इंड़ा में A.S. थे अब बच्चों नाम कहाई इंड A.S. हो गया बच्चों आब बच्चों रेखो 2001 के पहले 2021 के पहले इंटर्नैशनल Accounting Standard था बटा जी और हाँ, एक सुनो, एक बुलू के बिटा जी, सुनो बच्चों, जिन बच्चों को देख सुनो बच्चों, थोड़ा सा, जिनको टाइमिंग का कन्फुजन है, पर बहुत सरा बच्चे बटा मैसेग करते हैं, इससे हम लोग किसे वाटसाप गूर कूर पार्ट ने, देखो ब से नोटिशन मैं मिल सकता है, फर्स जागा, अपना यूटूब चानल इंस्पार का, सबस्क्राइब बच्चों कीजिए, इसके यूटूब चानल के बच्चों को कम्यूनुटी में, मैं इंफर्मेशन दे दूँगा, यह पहली चीज, और सेकंड बच्चों में बता, बता जाओंगा, छे लगा यार, ठीके चलो, लेट में कंटीनू, छे लगा यार से जानकर बिल जाएगी, यह जानकर बिल जाएगी, छे लगा नाले, यास, अब यह पढ़ाने जा रहा हूँ, अब बच्चों में आपको बता रहा था, 2001 के पहले, 2001 के बले, जो इंटरेशन अगांटिंग स्टैंडर्स और 2001 के बाद इनका नाम बदल के रखा गया, IFRS, वही चीज़े हैं, पर नाम बदल है, 2001 के पहले, नाम क्या था? International Accounting Standard और 2001 के बाद बच्छो नाम बेटा को ने? IFRS, ओके बच्छो 2001 के पहले 2001 के पहले लगबग 24 IAS इशू के थे 2001 के पहले लगबग बेटा जी 24 बेटा जी IS इशू के गे थे और 2001 के बाद 2001 के बाद लगबग 16 IFRS इशू के 2001 से पहले लगबग 24 बेटा जी IAS इशू के गे ओके और 2000 बेटा 2000 बेटा 16 बेटा IFRS इशू के गे ठीके नालाएग? अब देखो 2004 बेटा 2004 जो IS इशू के थे इसको समझने के लिए 4 interpretation इशू के गे थे या तो 2001 बेट 24 बच्चों IAS थे इनको समझने के लिए हमने इशू के 4 interpretation इशू के बेटा जी और 2001 के बाद 16 IFRS थे उनको समझने के लिए 12 interpretation इशू के गे अब इसमझ बारे बैटा जी का नहीं? दोबार बता रहा है बता मुझे IFRS इश्यू बटा कौन करता है International Accounting Standard Board वो कब से पिक्चर में आया है बच्चो 2001 से आया 2001 के पहले 2001 के पहले IFRS नहीं थे 2001 के पहले बच्चो कौन था International Accounting Standard था 2001 से क्या बनेगे IFRS वही चीज थी नाम बदला है 2001 के पहले कितने IS थे 24 IS थे और उनको समझने के लिए 4 Interpretation इश्यू केगे 2001 के बार में 16 IFRS इश्यू केगे उनको समझने के लिए बटाजी 12 Interpretation इश्यू केगे यह सब भी आपको बाहाइट करने बान नमबर बटाजी इनको भरोसने बटाजी Convergence with the IFRS इंडिया मतले देखा बच्चो अपना इंडिया IFRS लेटाजी बच्चो पहले बच्चो इंडिया बच्चो AS थे बटा जी और देरे बच्चो इंडिया बटा IFRS की तरब चला गया तो इंडिया ने इश्यू क्या क्या Ind-AS इश्यू के यह हम लोग chapter number तो ले पढ़ने आले कि भारत की IFRS की तरब जर्निक कैसे होई कहा से शुरू होई कबसे बड़ा शुरू होगे यह सब कुछ हम पढ़ने वाले Why IFRS? Why IFRS? आपको पताईए IFRS क्यो? उसकी feature क्या है? इस सिंगल स्टेट आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वुड एनेबल इंट्रेश है मतलब बच्चो रिखो IFRS 2 सिंपल सी बात है मान लो भारत के बच्चो अलग सी सैंडर्ड है अमेरिका के बच्चो अलग सी सैंडर्ड है यूरूप के अलग सी सैंडर्ड है तो मान लो यार कमपनी को अगर दुन्या बर बच्चो बिजनेस करना है तो कमपनी को हर देश के AS का नॉलेच रखने सकते कमपनी बेटा तो कमपनी बाइस साब आईस से करेंगे बिजनेस कैसे करेंगे आप एक काम करो सभी देश मिलके साथ में आजाओ और सभी लोग मिलके एक ही टाइप के आप स्टैंडर्ड बनाओ जिससे हमार आसान होगा तो वाई बेटा RFS टू गिवदा सिंगल सेट आप अकाउट रखन मतलब क्या सभी देशों के लिए एक ही टाइप का संडर्ड बच्चों देने के लिए RFS जरूरी है सबको जेपा ना लग सबको जेपा ना लग सबको जेपा चल बच आगे बड़ चलेगा पिटाई आगे बड़ चलेगा ठीक है इट वूड अलसो पर मेट इंट्रेस्ट्रेशनल कैपिटल तु फ्लो मौर फिर अभूसली बटाजी अब बच्चों IFRS कैने का पर बच्चों क्या होए बच्चों रिकों बच्चों ड़िखो जब हर एक देश का तो हर एक बच्छो देश क्या था, सेंडर बच्छो अलग अलग था बिटा, तो हर बेटा कंट्री के जो भी कंपनी से बिटा जी, वो कंपनी दुसरे देश में काम का डरते थी, बोलते यार काम करेंगे, फिर आपर सेंडर समझना पड़ेगा, सेंडर को कंप्लाइंस नहीं क करेंगे, तो पेनाल्टी लगेगा, फाइन लगेगा, उससे एक काम को अपने देश में बिजनेस करो, जब से बैटा IFRS आगे, उनिफॉर्मिटी हो गया, तो लोग मतलब बहार के बैटा कंट्री बिजनेस करने चले, उससे बच्छो होगा क्या, बहार के देश का जो पैसा अपने बच्छो देश में आना शुरूर, जब से बच्छो क्या हो गया, इट वुर अलसो परमेड, इंट्रेशनल कापिटल तो फ्लो मोर फिली, तो इंट्रेशनल कापिटल था, बहार के कंट्री ने अपने देश में बिटा, पैसा इन्वेस करना शुरू किया, फुरल इ इंडिया को कोई इंवेस्टर है, उसको पता क्या, इंडियन कंपनी के बेलेशिर अलक्सी पढ़नी पड़ेगी, अमेरिकन कंपनी के बेलेशिर अलक्सी पढ़नी पड़ेगी, जो इंवेस्टर है, वो एक ही टाइप का नॉलेज लेके वो चीजों का अनलाइस कर पाएगा तो investor के लिए बच्चो, financial statement को समझना उसके लिए easy हो गया और उसके साथ में बच्चो, it also benefits accounting professional simple सी बाते बाते बोलू क्या IFRS आने से क्या होगा, सभी company के लिए अच्छा हो गया सभी company के लिए, सभी standards से मिल गया देश का भला हो गया, देश पे बाहर का currency बेटा आना शुरू हो गया साथ में बच्चो देखो, IFRS के बच्चो आने से बच्चो investor का बच्चो भला हो गया, investor को statement को समझना easy पढ़ गया और उसके साथ में बच्चो जा accounting professional थे CA, CS और CA में, इनका बच्चो हो गया उनको मतलब पढ़ा चला, इतनी पढ़ाई करके पहले इंडिया के शनने पढ़ लिए, फिर इंट्रेंशनले पढ़ो, फिर जर्मानी के पढ़ो फिर अमेरिके पढ़ो, कितना पढ़ेंगे और जिन्दगी पढ़ पढ़ते चलेंगे क्या तो कमाएंगे कब हम लोग, हाके ने बटाजी इसके लिए, उनके लिए अच्छा हो गया उनको सब कुछ पढ़ने के बढ़े एक जगा से पूर नौलेज उनको मिल गया सब को जेपा ना लग, सब को जेपा ना लग, ओके अब बच्चो अगला बेटा कंसे बड़ा बहुती बढ़ा इंपोर्टर बच्छो इस, difference between IFRS और INDGAP बच्छो, इंडिया में इंडिया में जो accounting standard में इस्व करते इंडिया में हम जो AS इस्व करते या इंडिया में जो policy follow करते इंडिया में accounting की जो पॉलीसें follow करते we call it as we call it as general acceptable accounting policy या इंडिया बच्छो, principle बच्छो longfire का बच्छो, देखो, longfire इंडिया बच्छो, gap बटा, request को, रिक्वेस्ट को चलेगा रिक्वेस्ट को चलेगा बटा, रिक्वेस्ट को बच्छो, अगर बच्छो बटा, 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 इस इतना बटा बच्छो, अगर बाईचान बच्छो, डखो, कमेंट बॉक्स में बच्छो, अगर यह ज्यादा बटा, इसे बटा कमेंट आने शुरो होगे, मैं कल से बटा, कोई भी लेक्शर पब्लिक नहीं लोगा, फिर कोई बटा ने, लेक्षर तो प्राइवेट कास होंगे, लेक्षर नहीं होंगा तो ना पब्लिक ना प्राइवेट तो प्लीज यार मैं भूलू कर बिटा, यह जो पाच्छे बच्छे जो सिंसे नहीं है, आप आपके वाज़े से बिटा, पूरे बाकी बच्छे नुक्सा बिटा कर रहे हो, मत कर नुक्सा बिटा जी, मुझे पढ़ान दो बिटा जी और एक घंटी लेक्छे, मैं चार बार यह बता सकता कि बिटाजी बिटाजी क्योंकि मुझे लेक्छे बढ़ाना कंसे पतां देडा यार और बाकी से बच्चे पढ़ने के लिए बेटे, ब्लिज उनको पढ़ने दीजे बहुत महनच से बच्चे पढ़ाई करते हैं उनका नुकसार मत कर नुकसार मत कर यार यह बहुत चैड़ बैटा आफ काना सुलूशन ही ने बैटा जी क्योंकि समाझना बैटा जी कुछ जनुन बैटा डाउट भी रहते हैं उनको मुझे बताना पर देखना पड़ता है चुन डाउट रहते हैं समझा किया, वो देखना है पड़ता है बस समझ मैंना चाहिए कि जो बच्चे आनने से डिश्टर बटा करूं को समझ मैंना चाहिए ओके चलो बच्चो, मैं दुबारा बता हुआ बच्चो बच्चो, GAP का बच्चो कहा हुआ बच्चो, GAP का बच्चो, Generally Accepted Accounting principle इंडिया में जो accounting policy follow के जाते हैं, इंडिया में जो accounting strategy follow के जाते हैं या इंडिया में बच्छो जो accounting the principle follow के जाते हैं, we call them as a generally accepted accounting principle . आप इंडिया में ज्ञरली जो एकसेट करते हैं इंडिया में बचछों पता हैं नि बच्छों इंडिया रवी कॉइंग और फॉलोग करते यह शोवी चीज़ हम हमेशा फॉलोग रबस जबंड जरले एकसेप्टत एकंटिंग पृषप अब इंडिया में जो प्रिंसीपल फॉलो किये जाते और इंटरनेशनली जो फॉलो किया जाते उनमें डिफरेंस अब हम देखने होले डिफरेंस बिट्वीन इंडियन स्टैंडर मतला इंडियन गैप और इंटरनेशनल स्टैंडर में क्या डिफरेंस बच्छो IFRS और इंडियन गाप में क्या डिफरन बच्चो इसके डिफरन बच्चो की पॉइंट बच्चो बताऊंगा इस पे एक्जाम में कुश्ण में आ सकता है लेकिन मैं चाहूँगा सबसे पर बच्चो एक काम करो अब आपको टाइम देरा बच्चो दो से तीन मुंड का मैं चाहूँगा कि अब सबसे पहले आप सब पढ़के निकल बच्चो यहाँ से पढ़ो पढ़ी पढ़ओ पढ़ी पर बिच्छो, प्लीज परो प्लीज परीज परो फिर में समझातो प्लीज परो झाल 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 चलो बच्छो पढ़ा आप लोगों ने दिहां पढ़ा नाल है नहां पढ़ा पढ़ा अपलोगों ने धन देहंगे सबस्क्राइए अब दिखो भच्छो पढ़ाव भच्छो समाजना भच्छो अब हम भच्छो डिफरेंश हम देखनी वाले आये फारांस और इंड गैप में डिफरेंश हम लिवाले सुनो बच्चो, अब धान सुना, देखो मानलो बच्चो, मानलो बच्चो, मानलो, अगर कोई company, मानलो बच्चो, मानलो बच्चो, कोई company, जो first time, मानलो बच्चो, कोई company बच्चो, first time बेटा, ind gap फॉलो करें बच्चो, कोई company बच्चो, first time बेटा, ind gap फॉलो करें, कोई company बच् कोई तकलिफ की बातने, वो जब भी चाहेंगे, Ind gap को follow कर सकतें, और उसके हिसाब से अपने balance sheet और profit advice बना सकतें, कि बच्चो तो कि आपक या बोलता है कि बाइसाब DM बहुत ही अच्छा छी दिल का ही साफ है उसे तुमने पास में क्या-क्या प्रशे प्रहले तुमने क्या कांड किया उसों फरक नियुकिन पुदता है ंड प्राप जब गजागो तब सवेरा जब बी जागो मान लो किंपने, वो कम्तनी बोलता है, साभ हमको 2021 साल से हमको IFRS फॉलो करना है, साभ हमको 2021 साल से हमको सर IFRS फॉलो करना है, सहर भीerta है भीड़वास के साबसे शर मोग बेलंश्यजीद बनाएंगे, साभ इस वर decades एम भीदे पना वा कउयांगे, सर के सब से ढ dalणयां फिर IFRS चुपके से पूछता है, ठीक है, 2021 से IFRS फॉलो कर रहे हो, बोलते हैं, IFRS पूछता है, इसके पर तुम क्या करते थे, कंपन से बोलते हैं, सेर इसके पहले से को पहले हैं, ग्याप फॉलो करनाच चाहते। सब इंडन फॉलो करना चाहते हैं, अगर आपको IFRS को फॉलो करने का है, तो सबसे पहले ये तुमने पास में जो कांड किये सब को सुम सुधारों पहले, तुम 2021 से IFRS तो follow करो, बर सबसे पहले, वो तुम आज जो 2020 के balance sheet थी न, 2020 में जो balance sheet, P&L, as per ind gap बनाया तो उसको पहले हटाओ, सबसे पहले 2020 की जो balance sheet है, P&L उसको भी बनाओ as per IFRS, तो IFRS क्या बोलता है, जब भी आप IFRS बनाओगे, जब भी आप IFRS fulfill कर, sorry, जब भी आप IFRS का compliance लेके आना चाओगे, उसके पिछले साल को भी as per IFRS, modify करना पड़ेगा, और company को ये बताना पड़ेगा, पिछले साल, ind gap के हिसाब से, क्या status था, और अगर IFRS follow करते थे, क्या status होता था, ये बताना पड़ेगा, इसे हम बोलते, reconciliation बोलते, मैं बारा बता रहा हूँ, देखो बच्चो, IFRS क्या बोलता है, मालो कोई company बोलते है, हमें 2021 से हमें IFRS को comply करना है, हम shift होना चाहते है, IFRS पे, IFRS बोलता है, shift हो 21 से कोई रिखत नहीं, पड़े सबसे अपले 2020 मतलब, पिछले साल में, आपने ind gap के साब से accounting क्या था, पड़े काम कर उसको पला इस पर IFRS accounting करो, और ind gap और IFRS के accounting में, जो भी difference आ रहा है, मानलो depreciation, gap से अलगा रहा था, IFRS से अलगा रहा है, मानलो बच्चो, पता क्या, profit, IFRS से अलगा रहा है, ind gap से अलगा रहा है, ये दोनों पहले निकालो, दोनों को पहले बच्चो, check करो, compare करो, उस रीकन सा करोगे, उसके बाद ही, आप लोग, IFRS का comply कर सकते हो, तो बच्चो, IFRS क्या बोलता रहा है, जब या फर्स टाइम, आप IFRS अड़ाप करोगे, full retro speaking applicable for, बतला क्या है, आपको पिछले साल से भी, IFRS, जब भी आप बढ़ा IFRS यूज़ करना चाहोगे, उसके पिछले साल से, और पिछले साल का, आपको as per IFRS बनाना पड़ेगा, और दोनों को reconcile करना पड़ेगा, तो सबसे पहले previous year के लाप को, GAP और IFRS, यह दोनों का modify करके, reconcile करना पड़ेगा, बढ़ भाई साब, अगर आप directly, IND GAP फॉलो करना चाहते हो, तो IND GAP बहुत ही अच्छा है, वो बलता ह ऐसा कुछ ही नहीं करने का, IND GAP ने, there is no need for reconciliation, मतलब मान लो, कोई international company, जो पहले IFRS फॉलो करे थी, कोई international company, जो पहले IFRS फॉलो करे थी, उनको भी IND GAP फॉलो करने का है, तो IND GAP बोलता है, अच्छी बात है, आजाओ, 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 आजा साल का, हम रीकंसिलेशन, मत बताए, हमें हमारे आपके पास में, कोई interest नहीं है, समझाओ, बच्छा लो, तो simple बच्छो बाशा देखे ना, बच्छो, IFRS 1, ऐसी चुगली खुर आँटी है, जिसको पिछले साल में, interest होता है, बड़, एंड ग्याब, एक एकदम बढ़ा क्य बिंदास, broad-minded है, जिसको आपके पास से कोई भी लेना देना नहीं होता है, क्लिर बच्छो, तो इसका मतलब क्या, first time, जब भी adoption करेंगे, तो क्या करना पड़ेगा, फंडा क्लिर बच्छा लोग अपने को, yes, next, components of financial statement, जब भी कोई company, जब भी कोई company, IFRS follow करते है, तो company को IFRS के तहत, financial statement में, company को balance sheet, P&L, cash flow, changes in equity, accounting policy, notes to account, ये सब कुछ बनाना पड़ेगा, पाच बाते company बना है, क्या क्या, balance sheet, P&L, cash flow, changes in equity and policy, and notes to account, पाच बाते बनाएगे, बड़ भाई साब, जब भी आप इंड ग्याप पर follow करोगे, इंड ग्याप के तहट, changes in equity बनाना ज़रूरी नहीं है, बटा मुझे बताओ, आप बच्पन से बच्चों, account आप पढ़ते आ रहे हो, बच्चों, बच्चों, बच्पन से बच्चों, बच्चों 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 flow और notes बनाना पढ़ेगा, तो इंड ग्याप में से बच्चों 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 बच्चों, बच्चों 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 का बच्चों UP N. equity का statement, यह IFRS में बनाना ज़रूरी है, बड़ gap में बनाना ज़रूरी नहीं है, next balance sheet, IFRS में balance sheet का है, कोई format नहीं, IFRS simply क्या बोलता है, तुम balance sheet में current, non-current, current asset, non-current asset, current liability, non-current, इतना भी तुमने अगर किया तो भी चलेगा, हमारा कोई fix format नहीं, बड़ भाई साथ, in the gap में, in the gap में balance sheet का format नहीं हमने पढ़ा है, बच्छो, हमारे companies ad में balance sheet का format नहीं है, कहां पर नहीं, schedule 3, तो schedule 3 के part 1 में जो format नहीं है, वो in the gap नहीं दिया, same thing बच्छों को income statement, हमारे in the gap में, income नहीं पर नहीं है, वहां पर भी schedule 3 के part 2 में, बच्छों penal का format दिया है, बड़ भाई साथ, IFRS में penal का कोई format नहीं है, सब को जेपान ना लग, सब को जेपान ना लग, next, cash flow statement, IFRS ये बोलता है, आप कोई भी company हो, corporate, non-corporate, SMC, non-SMC, level 1, level 2, level 3, फरक नहीं परता है, IFRS बोलता है, सब को cash flow बनानाच पड़ेगा, बड़ अब भी हमने देखा था, as per in the gap, cash flow, किसके लिए management नहीं, बच्छों कर यादगा, बच्छों यादे क्या, small company, SMC में क्याता है, ऐसी कोई भी SMC, जो small company है, या 1-person company, या dormant company, all small company, dormant company, या 1-person company, या फिर, level 3 entity, these are exempted from cash flow, यादे बच्छों, IFRS में cash flow बच्छों mandatory है, बड़ यहाँ पे बच्छों, cash flow बच्छों mandatory नहीं है, बटाजी, सबको जी पाद नालाए, next, dividend, last का बच्छों, point बच्छों अदर, जो काम का बटाए जी, dividend, IFRS क्या बोलता है, हम dividend recognize कप करेंगे, जिस साल, आपने जिस साल dividend declare क्या है, आपने जिस साल dividend declare क्या है, बड़े पे को रहा पर ना पे करो, जिस साल आपने dividend declare क्या है, उस साल की dividend liability हो जाएगी, तो जिस साल बच्छों dividend आप declare करोगे, उस साल के balance sheet में dividend शोक किया जाएगा, पर यहाँ पे बच्छों देखना, इंड gap क्या बोलता है, आपने dividend कब declare क्या matter नहीं करता है, आपने बच्छों देखो, appropriation कब क्या, profit में से बटवारा कब क्या matter होता है, आपने जिस साल profit में से withdraw क्या, उसी साल हम dividend show करेंगे, जिस साल आपने profit में से बटवारा निकाला, उस साल show करेंगे, हमें, आपने declare कब क्या, उससे कोई मतलब नहीं है, बस इतना दाने क्या बच्छों इतना point देखे, It is all about the difference between ind gap and IFRS, बाकी बच्छों बेटा point आपके लिए ज्यादा बेटा काम में नहीं है, ज्यादा बच्छों काम में नहीं है, ठीक है बच्छों, बाकी वैसे जो point आप सुनों बच्छों, ये IFRS बच्छों इंड gap के उपर बच्छों रिकों, पर जो next year chapter 12 है, उसमें और भ IFRS का list बेटा जी मैं आपको next topic में करा के दूँगा, chapter 12 में करा के दूँगा, list of IFRS, ठीक है, चलो बच्छों, तो इसे end of the chapter, यहाँ पर बच्छों, chapter 10 बेटा खतम हो जाता बच्छों, ओके, अब हम पढ़ेंगे इसके MCQ, धेंटडएंड, अब MCQ करेंगे बच्छों, trust me guys, trust chapter बेटा पढ़ते होगे, जितना बच्छों आपको टेंशन बेटा आया होगा, MCQ इतने मुश्किल नहीं बटा जी, आपको MCQ आराम से बन जाएंगे, मुझे थुरा से बड़ा MCQ का फाइल मुझे ले ने दूँ, मेली पे लिया था कही है, अचप्रे 10, बराबन, YES YES YES, प्रफ कि ले टूँगती मुझे था कही है बश्के लिगतारा मुझे खाएंगे, पे लिए खाहा कही है, जैजरे बारा काम मेंने आएगेिए बढ़ा हातो भी चलेगा अरी कोज़ लो पेगले हमेने कुछ तो गलत अपनोगे कुछ तो गलत अपनोगे क्या है चाप्टर 6 कैसे का रहा है हर बार चाप्टर 10 के नाम पर बड़ेक मिंटर स्वरी चलो यहां पर लिखता है मैं का अगर टाइम हो गया क्या अगर टाइम हो गया क्या टाइम हो गया क्या 12.30 वा गया अगर लिक्षे बाभी इसल लिक्षे बड़े आपके इसल लिक्षे ना पुलोंगा इसल लिक्षे कितने बज़े बटा इसल कितने बज़े भी बोलो इसल कितने बज़े जरा बताएंगे को इसल कितने बज़े हो गया झाल कितने बज़ें लिक्षे ना पीज़े झाल कितने बड़े फिर एक चाइड का बहुता है जी कोई जी नियुकत नियुकत चाह्ट करें है कंदो जो बच्छो नाला का में कल चौन बच्छो पर अस जीम्लों की से टायम मिलते हैं थिके है Q4 the चले बेटभी शुरू करते यस चो नम्हालाग Let us start बड़ा जी रिखिए इसके पहले चापटर प्राहता Accounting Standard Chapter number 10 वहाँपे इंडिया में पहले accounting कैसे होते दिसकेशन क्या था अब बेटा जी अब हमको discuss करना है कि भाई साथ उस chapter के end में आते आते बड़ा account chapter के end में आते आते मैं आको बतायाते कि भाई साथ अपने इंडिया में अभी तक इंडिया में accounting करने के लिए इंडिया के ICI ने अपने government ने गार उथर्टी ने 32 AS इसू किये थे और उस 32 AS में से 27 मोजू थे और पाच गये थे बट धीरे धीरे अपने इंडिया को यह पता चलए कि भाई साब अगर अपने को पूरे अगर अपने को पूरे दुनिया के सार कॉम्पीट करना है अगर हमारे इंडियन कंपनी को दुनिया में जाके अगर बिजनेस करना है या दुनिया की अधर कंपनी को अगर हमारे इंडिया में आके अगर बिजनेस करना है तो हर एक देश का अकाउंटिंग अलग अलग होके नहीं चलेगा तो भाई साब इंडिया के पहले तो बहुत सा देशों ने, भहुत सारे देशों ने देखा रहा बच्छों, अल्मोस निन्तिटू गंट्रीज ने साथ में आके एक बोड बना है इसका नाम क्या था इंटर नैशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोड और इन सबने मिला के कुछ कॉमन स्टैंडर इश्जू के इसका नाम क यह आता IAF-ARS बढ़ भाई साब अपना देश भूते कुददार हैं अपने देश ने बोलब भाई साब देखो यार ठीक हम मानते हम मानते कि सभी कंट्रीज का हम मानते कि सभी कंट्रीज का accounting यूनिफोर्म होना चाहे हैं He goes now, business growth में अच्छा रहता है हार हम उसको as it is अपने देश में implement करने सकते हैं because the By coaching जी वो अधर कंट्रीज के अलग अलग कंट्रीज के कंडिशन को देखते हुए बनाए गे थे बड़ भाई साब सभी के सभी आया फैरेस अगर आज इस इंडिया में अगर अपलाय करेंगे तो इंडियन कंपनी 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 को तो तकलीफ हो सकता था भाई समझा बटा जी अभी इंडिया में जो एस शल रहे थे वो एस इंट्रेशन लेवल से बहुत दूर थे तो एस तो यूस करनी सकते थे फिर बच्चों बाद में अगर हम आए फरस के बच्चों बात करेंगे तो आए फरस जो इंट्रेशन चल रहे थे अगर हम आए फरस को बच्चों आए फ पुराना जो AS था और नया जो IFRS थे उन्न सब को मिला के एक सिंपले नया बन इसका नाम होता है INDAS तो INDAS is a combination of the old accounting standard and international standard IFRS दोनों combination is INDAS simple बात बता हो बच्छो simple example दो बच्छो मानलो बटा कल शाम की कोई सब्जी बच्छी है सब्जी बच्छी ऐस ओनो वून की सब्जी सब्ची के नाम हो जो भ Gibbs न एक ममो की सब्ची से अच आटा गुंती ऑस सब्जी और मिला के मस पराथा बनाते बटा जी तो कल की सब्जी Неफयाबबना के आज का आटामिला के पराथा बनाते बटा जी यही अपना IND-ASA, तो कल की सबजी मतलग कोन था, अपना AS था, और नयावाला कोने, IFRSA, यह दोनों मिला के, जो पराठा बन गया है, वही तो अपना कोने, IND-ASA, समझाएं के बिटा जी, क्लियर है, तो IND-AS में, कल का तड़का भी था, और आज का तड़का भी है, दोनों मि पोर्टिंग स्टैंडर्ड, और अकाउंटिंग संडर्स इन इंडिया, मतलग चाप्टर के बच्छे नाम में चलिखा है, अपने देश ने, अपने देश ने, IFRS को अड़का कब किया, इंटरेशन को प्रकब अड़का, अपने देश में, IFRS के लो पे, कनुवर्जन का जर्नी, A.S. से लेकर IFRS तक जाने का जर्नी, ये कनुवर्जन कैसे हुआ, और उसको हमने कैसे इंटरपीट करना शुरू किया, इंडिया का, मतलब इंडिया से लेकर, ग्लोबल स्टैंडर्ड तक का जो जर्नी था, वो शुरू कहा से हुआ, और ये कैसे जर्नी चल रहा है, इन्हें सबका discussion हमें यहाँ पर पढ़ना है बैटा जी सबको जेपान नालेग, सबको जेपान नालेग, यस यस तो ये इंडिया का journey बैटा शुरू होता है towards IFRS तो सबसे पहले बच्चो इस चाप्टर में क्या बहुत है इंडिया का journey बार में समझ के लो, पर ये तो समझा, IFRS क्या थे किस को बता है, हमको पता है, IFRS पता हमको पर चलो मेरे सब बच्चे मुझे बताएंगे, जिनको सब knowledge है मेरे बच्चे मुझे बताएंगे, IFRS के लिए IFRS कौनसा board इशू काता है IFRS के लिए कौनसा board बनाया गया था, बताओ, बताओ, बताओ कौनसा board बनाया गया था International Accounting Standard Board, कौन था बच्चो IASB, यहाँ देखिया, उसके पहले कौन था International Accounting Committee थी, यहाँ देखिया International Accounting Committee ने पर चोबीस International Standard Issue के थे जबसे यह IASB आया, इसने 16 IFRS इशू के याँ देखिया, याँ देखिया, पहले कौन था International Accounting Committee थी, उसने क्या इशू के थे International Standard Issue, कितने के थे, चोबीस इशू के थे और उसको समझने के लिए याँ देखिया, चार Interpretation भी थे, बाद में कौन आया International Accounting Standard Board Okay, International Accounting Standard Board ने क्या लेके आया, IFRS, कितने IFRS, 16 IFRS हमने बोला भाई साब, IFRS क्या होते हैं, उन्हें बोला भाई साब बहुत सिंपल है, दुनिया के हरे कंट्री का जो अलग-अलग accounting चल रहा है, इसको uniform करने के लिए सभी country को uniform level पे लेके आने के लिए सबका accounting uniform करने के लिए, सबका accounting uniform करने के लिए, जो common set of principle issue के, they are called as international financial आप बच्चों देख सकते हैं, बच्चों, what is IFRS, इस objective के, objective of general purpose financial reporting मतला क्या है, general purpose मतला क्या है, जो सबके लिए suitable है, ऐसा financial reporting करना चे, उसे बच्चों क्या बढ़ा क्या, उसे जो भी financial information मिलेगी, वो सभी investor के लिए, lenders के लिए, other creditors के लिए, decision making issue लोगी, तो simply बच्चों, IFRS का main purpose क्या था, इस type का reporting होना चे, जिसे investor, lender, other creator, इनको decision making में आसानी हो, और भाई साब, सबके, और भाई साब, सबका accounting proper होना चे, बेटा जी, ये हमारा IFRS का main purpose था, ओके, अब बच्चों को IFRS में, देखो, अलग अलग country, बच्चों को अलग बड़ा country, बच्चों को अलग अ सरेगा, बच्चों को याद होगा, मैंने पिछले चाप्टर में बताया था बच्चों, इंडिया में accounting करने के लिए, इंडिया में accounting करने के लिए, हमने क्या इशू के थे, accounting standard, इंडिया के जो accounting standard है, उन्ही का बच्चों एक नाम था, इंडियान ग्यापया देखिया, general acceptable accounting principle, General acceptable accounting principle, जा데 nothing but the AS, इंडिया ने जो accounting restrictive पर इस पर इस पर के लिए, इंडिया में जो policy, जो principle बड़ फॉलो थे वो gap था, इंडियान अब बच्चो देखो तो इंडिया ने इन्ड गैब से लेकर IFRS तक का जर्णी शुरू कैसे किया तो बच्चो दिया दिखो क्या बोला है इंड्या ने इन्ड गाप से लेकर IFRS का जर्नी एक टाइम में डिसाइड ने है, इंड्या ने क्या बोला हम इसको फेज मैनर में करते हम इसको एक-एक फेज में करेंग़ बच्चे से बच्चों ढट्राइखो ओके अब बच्चों ढट्राइखो इंडियाने बच्चों क्या है? इंडियाने बच्चों क्या है? इंडियाने बच्चों क्या है? इंडियाने बच्चों क्या है? इंडियान गैप से लेकर आपड़ेगा वैसे इंडिया ने भी अपना IFRS तक का जर्ने बेटा जी फेज वाइज, स्टेप वाइज, स्टेप वाइज, स्टेप थे, हमने बोला क्या क्या स्टेप थे, शुरुवात कैसे होई, देखो भाई साथ, आपने इंडिया ने सबसे पहले डिसीजन लिया, एप् तारा बच्चों, यह सभी डेट इयर बड़ इंपोरेंट है, भाई साथ, एक्जाम में इंशूट का भुरोसा ने, कुछ भी पूछ सकते है, आपको यह सभी थेरी, कम से कम तीन बार पढ़ने है, मैं तो याद करवा के दूंगा, बड़ एक बार आप भी तीन बार पढ़ अब बच्चों देखो क्या बूलें, बच्चों इंडिया ने डिसेन लिया था, लेट आस मूट वर आएफरेंट, चलो कुछ तूफान ही करते है, अब अपने को आएफरेंट लेकर बहुत भारी कुछ करने का है, इंडिया ने डिसेन लिया था, एप्रिल 2011 में, इंडिया दिसेन लिया था और इंडिया ने डिसेन लिया कि भाई साब, हम कहा पर जाएंगे, अप्रिल 2014 तक, अप्रिल 2014 तक, ये जनलित हैं कि सोचा था, अप्रिल 2011 में, इंडिया ने डिसेन किया, और तीन फेज में, 2011, sorry, एप symmet, 2011, April 2012, April 2013, ऐसे बेटा, मतलब तीन फेज है ने बेटा, जैसे बोल सकते है, 11, 12, sorry, 11, 12, 12, 13, 14, ये तीन financial year में, हम जरनी तहे करें, क्यों बच्छो, अगर आपने बोल दिया, सभी countries को बोल दिया, April 2011 में, अनॉंस किया, ना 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 मोरी जैसे, मोरी जब तो नहीं आये, मोरी तो ये थे न अपने, कुछ थे, मनमोई सिंग्ते, शाय से मनमोई सिंग्ते, अगर मैं करेंट हो बेटा जी, तो यार, मोरी जी तरह उन्हें इसे नहीं बोला, भाईयों और बहनों, आज रात 12 बजे के बाद में, आज रात 12 बजे के बाद में, पुराने सारे AS, बरबाद हो ज जाएंगे, और सब को फॉलो करना पड़ेगा, IFRS फॉलो करना पड़ेगा, सब कंट्री के वाट लगगे, अभी करना क्या है, सारे AS पता क्या, खतम होगे, और आज को बाद में, आज रात 12 बजे के बाद में, जो भी IFRS फॉलो नहीं करेगा, उसको जेल में डाला जाएगा उस कंपने को पैनल्ट लगा जाएगा, वाट लग जाएगे न, इसे बोलेंगे तो, हाकी ने बेटा, तो इंडिया ने बोला, भाई साब इसे जुलम नहीं करते हैं, हमें काम करते हैं, हम धीरे दीरे ग्रैजूली, तीन साल में लेके आते, हम पहले फेस में, कुछ कंट्र इसको बोलेंगे, company को बोलेंगे, और last phase में हम सब को इसमें लेकर आएंगे, ऐसे इंडिया ने तीन साल का बच्चो रोड में प्रलगा था, ओके, तो एप्रिल 2011 से लेकर, एप्रिल 2014 में, इंडिया ने करें ऐसा कहता है, लेकिन यार, ऐसे होता है क्या, इंडिया ने तीन साल का सोचा तीन साल में सब होता है कर नहीं होता है, टाइम लगता है, टाइम लगता है, सोचा तीन साल में ऐसा होगा, इसके लिए बच्चो रोड़ तो फोर दिया श्री गनेश हो चुका है अब खतम कब वह देखते हैं तो उसके बेड़ा अनुसार फेबरॉरी 2011 में फेबरॉरी 2011 में अपने MCA ने Ministry of Corporate Affairs ने MCA ने ये डिसाइड किया कि भाई साथ अभी अपने को अपने AS को IFRS के लेवल पर लेके जाना है उसके लिए हमें INDAS लाना पड़ेगा उसका decision लिया गया issue नहीं किये decision लिया गया कि अपने को IFRS लेवल पर जाने के लिए INDAS लाना पड़ेगा उसके लिए एक committee बनाएगी जिसका नाम बच्छों क्या था NACAS National Committee on Accounting Standard ये हमने committee बनाएगी तो ये committee और ICNA दोनों न मिला के 35 INDAS notify के दुबारा बता रहो दुबारा बता रहो बच्छों accounting standard से IFRS का journey conversion के लिए हमने decision कब लिया April में sorry April 2011 में हमें जाना था उसके लिए सबसे पहले फेब 2011 में फेब 2011 में एमसे ने क्या क्या एमसे ने क्या क्या नासक नाशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाशनल कमीटी और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ICI इन दोनों को बोला के भाई साब तुम इन इस इशू करो इशू करो तुम इन इस बनाओ तो नाशनल कमीटी और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ICI यह दोनों ने मिला के भाई साब उनों ने दोनों इस इशू करो तो ICI ने ने नाशनल कमीटे दोनों मिला के फेब 2011 में 35 इंडेस इशू के उन्हें अपना काम किया अब MCA ने बोला भाई साब हम इसको इंप्लेमेंट करना शुरू करेंगे एप्रिल 2011 फेब में इशू किया थे फेब मार्च दो महिना उन्हें अनलाइस किया और कमपने को गाइडलाइन जाना शुरू किया बोला कि भाई साब एप्रिल 2011 से अपने को इसको फॉलो करने का है तो इक मिंटे बिटेए सॉरी एक मिंटा गलेटे गलिवे कली फेग मिद मैं एक मिटे झाल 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 करना था बच्चो एप्रिल 2011 से यूज करना था दो चोड़ा तक बट हुआ क्या बच्चो यह हो नहीं पाया था ओके तो फिर बच्चो क्या देखो फिर बच्चो क्या हो गया मार्च मार्च 2014 में मार्च 2014 में हमारे ICA ने हमारे ICA ने एक रोड में बताए कि इंड एस को कैसे कैसे हम यूज कर सकते हैं बच्चो समझ ना मार्च 2014 में ICA ने आपको रोड में बताए कि हमें इंड एस कैसे यूज करना चाहिए अभी यह रोड में बेटा फाइनल बेटा जी फाइनल है इसको जान से देखना बच्चो मार्च 2014 में हमारे ICA ने क्या बला कि भाई साब हम इंड एस यूज करना शुरू करेंगे एक एप्रिल 2016 से हम तीन साल में धीरे धीरे इंड एस यूज करना स्टार्ट करेंगे तीन साल में धैन सुना बच्चो अभी डाग्राम ड्रॉक करना बच्चो धैन सुना देखो एक एप्रिल 2016 यह फर्स सेरी शुरू हो गया खतम बच्चो कहा पर होगा बच्चो रेखो इक एप्रिल 2017 नेक्सर बच्चो शुरू होगा एक एप्रिल 2017 में धीर खतम बच्चो शुरू कब होगा एक एप्रिल 2017 यह फर्स यह रे शत्रा अट्रा यह और अट्रा उन्नीस यह थर्ड यह हमरे आईसेया ने क्या बोला एक एप्रिल 2016 से लेटर स्टार्ट अप्लाइंग बच्चो शुरू हमने कब से करना चाहा एक एप्रिल 2016 इसका मतलब आईसेया ने क्या बोला एक एप्रिल 2016 को जो फाइनश शुरू हो रहा है जो फाइनश यह तो 2016 सत्रा यह ऐसा फर्स फाइनशल यह जिसके लिए हम लोग इंड एस फॉलो करेंगे प्ली सुनना बिटा 2016 सत्रा यह फर्स फाइनशल यह था जिसके लिए हमने इंड एस शुरू किया इसका मतलब सर जी 2015 सोला साल के लिए हमने यूज क्या क्या था इस यूज क्या था 2015 सोला साल में इंडियन कंपने इस यूज क्या था दोज़र 16-17 साल के लिए यूज करेंगे इंड एस अब बता बच्चो अचानक से अगर आप एस से इंड एस पर शिफ्ट होगे अचानक से बच्चो रेखो अचानक से बच्चो रेखो ठीक है नए तो बच्चो रेखो मैं बता रहा था कि भाई साब 2016-17 में 2016-17 इस financial year के लिए हमने सोचा कि let us apply in डियस 2015-16 इस financial में एस था अब यार जो इन्वेस्टर है जो नॉर्मल पब्लीक है उन्हें क्या परना चलेगा मानलो आपने 15-16 में AS यूज करके आपने बने बैलेंस शीट और 2016-17 में आपने इंडी AS यूज करके बैलेंस शीट बनेगी तो पब्लीक तो कन्फीज होगी ना रहे चल के आ रहा भाई हमक कोई कुछ पताओ इसके लिए बेटा इसके लिए बेटा जी आईसे आई ने बोला भाई काम करो आप भले 2016-17 प्लीस समझें में टाग्राम बचो डॉक करो सुनो लेकिन आईसे आई ने बोला भाई साब ठीक है आप मले 2016-17 से आप इंडेस यूज करें हो बड़े काम करो जब आप 2016-17 की बैलेंस शीट बनाओगी जब 2017 बनाओगी लेटस प्रिपेर कमपेरेटिव बैलेंस शीट मतलब क्या करो आप 2016-17 की तो बैलेंस शीट एस पर इंड एस उन्हें बोला भाई साब हम 2015-16 की बैलेंस शीट बना चुके एस पर एस आईसे ने बोले वापिस करो उसको 2015-16 एस पर एस बनाया था उसको रिवाइस करो फिर एक काम करो 2016-17 और 15-16 इन दोनों को भी बनाओ एस पर इंडेस बनाओ सबको जीपा कहना लाए क्या चल रहा है क्यों चल रहा है आप अंडेसरेंड कर पा रहे हो क्या वापिस मुझे बता बच्छों इंडिया में फर्स टाइम इंडेस यूज करना कब से शुरू हो गया एक एपने 2016-16 से यूज करना शुरू हो गया 2015-16 साल के लिए उसके बच्छों 2015-16 साल के लिए आपको यहां पे कन वर्जन उसके लिए आपको रट्रस इफेड से आपको इंडेस फॉलू करना पड़ेगा मतलब क्या होता है आपको यहां पे कंपेरिट्व बैलेंश यूज बनाने पड़ेगी इसकी 2016-17 की और 15-16 की बै बच्छे लॉजिक लिए समझो क्या चल रहा है क्यों तो इजी पड़ेगा बच्छ आप लोगे के लिए तो बता नाल अल्यक बता नाले बटा मुझ आत हूं इंडए मुझ आत हूं सबसे है बेटा ईंडे स यूस करने कप शुरू किया एक के लिए और आपने थो सुला साल के लिए शुरू Mullay looking सब्सक्राइब करने के बाद में उसको प्रॉपर यूज करने के लिए कुछ एक्ट रिगुलिशन बनाना पड़ेगा आईसिया ने इंड एस इशु किये थे बड़ पब्लीक ने या कंपने उसको फॉलो करने के लिए एंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल या पर इंड एस रूल लाया और उसके अनुसार एंड एस इंड एस इंप्लीमेंट करेंगे कब कब 2016, 2017, 2018 और 2018 उसको इंप्लीमेंट करेंगे और लेकिन MCA ने यह फेज वाइस किया बच्छो दुबारा बतारा बच्छो यह जो अमीत अनन्दन ने बटा, एक बुलू के बटा, अमीत अनन्दन मैं आपका देखे बटा आप लेक्छर दो दिखते ने बटा जी लेकिन मैं बूलू क्या आप हर लेक्छर में यह बोलतों के सर लेक्छर पब्लीक करो बहाए साँ इतना रिक्वेस्ट करूँगा आप लेक्छर पब्लीक के मेसेज करने आप लेक्छर देखो चाल बेटार के बटा ने और आएक बुल के बटाजी नौत अनली फॉटी छांतर बैटा ज्ट बुलू कि जो बच्ची बच्ची महीं बुलू क Let us do YouTube इसक्राइफे छॉपटर के लिप ढबो ही आप दीक्र हो YouTube ने उ पचणते इसको बठा पहले बैटा ज्य करulated मैंने हर चाप्टर का मैंने मोरल बच्ची दिसकेशन के है हर Chapter के हमने भुक नहीं करिंगे भी और जननो बचा जननोे लेका लिकन आर्फ किया लेकिन ओके लेकिन आपके रिक्षोड लेकिन आपके रिक्वेस्ट पेढा गला तो मैं बोल्रा जादा हो प्लीस लेक्यर पेढा घीड़ा है लिंक ने ब्रेक लिंक ने ब्रेक करते हैं सबका ठीक ही रिक्वेस है बिटाँ जी थबस इतना बड़ा बलाँ चाहिए यार नॉलेज मिल रहा है बटो रहा है क्यों टेंशन ले रहा है चलो बिटाँ जी लेकिन ऑप्षण ही इस पर एक्जामे कुछ भी गड़ा कोशन आ सकता है बड़ा चलो मुझे पहले मुझे आता हूँ बड़ा मुझे आता हूँ बड़ा मुझे आता हूँ इंडिया ने एस यूस करने का बच्छों मुझे आता है इंडिया ने इंडियास यूस करने का या IFRS के साथ तन्वर्जन करने का फैसला कब लिया 2011 2011 साल में फेब 2011 साल में इंडिया ने बच्छों डिसिन लिया उसके बटा अनुसार 2011 साल में 2011 साल में अपना ICAI और नैशनल national committee of accounting standard बटाजी उन दोनों ने मिला के 35 इंडियास इश्यू के कब के 2011 में इन्होंने सोचा था कि अगले 3 साल में इसको हम इंप्लिमेंट करेंगे बच्छों अगले बच्छों तीन बटा साल में हम इंप्लिमेंट करेंगे इस सोचा कि एक एपरे 2016 से हम इंपलेवेंट करेंगे इसके लिए उसके लिए MCA ने MCA ने सबसे पर रूल लेकिया है INDAS 2015 INDAS 2015 रूल लेके बढ़ाईजे 2015 का जो रूल था बच्छो आपने इशू कब के थे 2011 इशू के थे उसको इंप्लिमेंट कब से करना था और इंप्लिमेंट कब से करना है कोन सी कंपन निकल करना है फो तो बताना पड़ेगा बच्छी, समझाय sekarang ये बुलकल नहीं चले है यूस करना है बढ़ किसको यूस करना च्छी किसके लिए बच्छी उसके लिए बच्छी आपको रूल निकला पड़ेगा तो MCA ने एक रूल जारी किया इंड एयस रूल 2015 एयस रूल 2015 एयस रूल 2015 में MCA ने क्लियरली बोला कि एक अपरे 2016 से लेकर हम लोग इंड एयस को फॉलो करना शुरू करेंगी तो सबसे प्ले MCA ने 2015 में जो रूल आया था उसके अनुसार कुछ कंपनी को MCA ने मैंडिटरी क्या कौन सी कंपनी बच्चो आगे हम पढ़ेंगे आगे हम देखें बच्चो तो 2015 के रूल में MCA ने बोला कुछ कंपनी के लिए हम अभी मैंडिटरी करें कब से 2016 सता साल के मैंडिटरी करें उसके बाद MCA ने समय समय पे नया रूल आया पहलो बच्चो कि मानलो MCA ने बोला प्रिसे बता रहो, 2015 में MCA रूल आया, 2015 में मानलो MCA ने बोला, मानलो MCA ने बोला कि बाई साब, इस कंपणी ये कंपणी के लिए अभी इंडेस एप्लिक होगा, 2016-2017 साल के लिए, 2016 में उन्हें और रूल आया, बोला कि बाई साब अभी उसके अगले साल, 17-18 में, हम और पर चानल,ंतों हूने क्या, सभी कंपनी को, इंडेस में लाया, बर थीरे थीरे, 2015 में थोड़े कंपनी को लाया, 2016 में और भी अत्रेस का जानल, dan 2017 तो गोला कि उसमें और एमेड़ी में की and as को implement करने का पहला rule कब आया बच्छो पहला बच्छ रूर बच्छ कब है? मैं कटा मेंहीं मुझे बता सबसे पर चानर चुरू किया 1 साल के इंड इएस बना है और साथ में पिछले साल के लिए भी हमने रिवाइज हमने AS, रिवाइज हमने बैलेंशीड बनाई है सब को जेपा कोई तकली पच्चस में, कोई तकली पड़ेस में अपने को, सब इसे comfortable है तो सब को ये year समझ में आ रहे किया अब ये तो समझ में आ रहा ये तो समझ में आ रहा कि भाई, सब ये तो समझ आ गया कि MCA ने सभी company को एक साथ इंड एस follow करने का compilation नहीं किया 2015 में कुछ company के लिए compilation किया, फिर बाद में कुछ company के लिए compilation किया बटा जी, हर बार amendment लाके, नएने company को compilation किया, अब हम discuss करते कि शुरूबात में कौन सी company को compilation किया, फिर बाद में किसको compilation किया बटा जी, ये step by step में discussion बटा करना है अब तक हमने सिर्फ इन सभी rule के amendment का हमने year पड़े, अब हम देखने के लिए, ये हर साल जो rule आया, हर साल जो amendment आया, उसमें कौन कौन से company को हमने खुपचे में लिया, वो हमको पढ़ना है बिटा जी ओके, गाने के सब लोग अब बता बच्चो बिटा मुझा आता हूँ, सबसे पिला rule कब आया था, 2015 में तो 2015 में जो rule बिटा आया था, AS 2015 लो, AS 2015 उस rule ने क्या बता है, उस rule में बता है, सबसे पिले उस rule के तहट हमने इंड एयर्स applicable किया, कौन से company बच्चो दिको, rule 2015 क्या बोलता है, the following company, following company should apply इंड एयर्स, 2015 के rule ने क्या बोला, following company should apply इंड एयर्स from 1 April 2016 हमने बढ़ा, कौन से company तो Rule 2015 में बोला, सभी company except banking company, non banking, MBFC और insurance company, तो ये तो बड़ा clear है कि Rule 2015 से banking company, MBFC और insurance company को, Rule 2015 में banking company, MBFC और insurance company को exempt दिया, उनको बोला कि आपको इंडेस फुलफिल नहीं करना है, फिर किसको लिया गया? एसी company, एसी listed company, जिनका network पासो कोड़ के उपर है, एसी unlisted company, जिनका network पासो कोड़ के उपर हूँ, मतलब, listed company, बच्च, हम क्या देख रहे है? Rule 2015 में, बच्चों देखो, Rule 2015 में किसकी स्कॉप चपटे मिलिया? Rule 2015 में क्या बोला? देखो, Rule 2015 में कहला, हम सबसे पहले, banking company, NBFC और insurance company को हटाते हैं. पिच्चे लेंगे चिनी, banking, NBFC, insurance company छोड़ के, Rule 2015 में कहला, banking, NBFC, insurance company, आप निकल जाओ, यह से निकल जाओ, निकल जाओ. पिच्चे जितने company बचे, उनको बोला, आप में से भी, जो company बचे ना, उसमें से भी, जो अगर आप listed company हो, और आपका network पासोगोड के ऊपर है, और अगर आप unlisted company हो, और आपका network पासोगोड के ऊपर है, या फिर, आपकी कोई holding company है, या आपकी कोई subsidiary company है, या आपका कोई joint venture है या आपकी associate company आप लोग रुख जाओ तो rule 2015 में क्या बुला banking company NBFC और इंचे company निकल जाओ हटो यहाँ से फिर बुला जो company बच्चे उसमें से जिनका network पासोगड के उपर है listed हो या unlisted हो उनकी holding, उनकी subsidy उनका joint venture, उनका associate उनको रुका के लिया, बाके लोगों को बुला टाटा बाई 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 तुम निकलो फिर जो company बच्चे कौन से company बच्चे, जिनका network पासोगड के उपर है और उनकी holding associated, subsidiary joint venture, यह company बच्चे इननी सब को क्या किया, इननी सब को खुपचे में बुलाए, बाला इधर आजाओ, इधर आजाओ उनको छुपके से बला भाई साब, अब तुम्हारी वाट लगने हो ले, तुमने बहुत एश कर लिया, तुमने अभी तक AS apply कहना, अब छुपचाप तुमको इंडे AS apply करना पड़ेगा, यह कब बोला, 2015 में उन्हें बोला, कल से apply करेंगे, अरे बोला, कल से नहीं नी बाबा एक financial पर खतम होने, दो 2015 में उनको बोला गया, पर हमने बोला, भाई साब एक काम करो, एक केपिल 2016 से, एक केपिल 2016 से, जो नया financial शुरोगा, तब से आपको apply करना है, समझा क्या बीटा जी दुबार बता रहा हूँ, बता बच्चो इंडे AS apply करने के लिए, सबसे पर रूल कब लाए गया, 2015 में 2015 के रूल के तेद, कौनको इसे company को छुटकार दिया गया banking, NBFC इंशुर कब चुटकार दिया गया तो क्या बाकि सभी company के लिए compilation के आगया, नहीं सर, उसमें भी से बड़ी-बड़ी company listed company, जिनका network पासो से र के उपर है, unlisted company, जिनका network पासो से र के उपर है, उनका holding उनका subsidiary, उनका associated, उनका joint venture इन सब को बोला, कि आपको INDAS follow करना है, कबसे लेकिन, एक अपर 2016 से, ओके जैसे MCA ने इससा बोला, बाकी company खुश होगे, अरे ये लोग फजगे ये लोग फजगे, ये बड़े लोग फजगे अब उन तो बच गे, पिर MCA ने लाया, amendment rule, 2016, ये 2015 था, पिर 2016 में 2016 में, फर्स तेम amendment किया, तो MCA ने 2016 में जो amendment लाया, amendment इन 2016, उसके बात आए amendment इन 2016, 2016 में जो amendment आए, तब MCA ने बोला, भाई साब अब हम और company को चपेटे मिलेंगे, कौन से? ऐसी listed company, जिनका network पासो करके नीचे अरे, जिनका network पासो करके ऊपर है उनको तो इंडेस में अपने पहलेश लिया आता अब किसको लेंगे? ऐसी listed company, जिनका network पासो CR के नीचे सब को लिया, 400 CR, 300 CR, 200, 100 अगा listed होना, सब को खुपशेम लिया अनलिस्टेड में बोला, अनलिस्टेड में लेकिन थोड़ा सा उन्होंने कॉम्परमेंस किया, उन्हों अनलिस्टेड में क्या क्या? जिनका network 200 CR, 500 CR, 500 CR, लिस्टेड के सब लिया listard में, जिसका turner पासो CR, जिसका network 500 CR के नीचे सब को लिस्टेर में से लिया अनलिस्टेर में से उन्हीं को लिया जिनका network 200 CR, 500 CR के बीच में और अगें, उनकी holding, उनकी subsidy, उनकी joint venture, उनकी असो CR इन सब को खुपचें बोला बाई साब खुशी के दिन खतम होगे अब तुमको भी INDAS apply करना पड़ेगा कब से एक एप्रिल 2017 से अब उचे एक्जाम कुशन कैसा बोलेंगे which of the following companies are required to comply INDAS from A.K.P.R. 2016 से कोन सी कमपनी के लिए INDAS का compliance मेंडरी किया गया A.K.P.R. 2016 से किसको मेंडरी किया गया listed company network more than passosier, unlimited company network more than passosier और उनके holding, subsidy, associate joint, पर इस पर किसको हटा आए गया except banking, NBFC insurance को हटा गया बिटा जी मतलब कोई banking company insurance ए पर उनका network passosier के ऊपर होगा तो अभी उनके लिए INDAS applicable नहीं होगा फिर कोशन आ सकता है A.K.P.R. 2017 से कोन से कमपनी के लिए INDAS mandatory किया गया 2017 से AC listed company जिनका network passosier के नीचे AC unlisted company जिनका network 500 पासो के बीच में और उनके holding, subsidiary, associated, joint region इन सबको भी खुपचे में लिया गया ओके बिटा जी सबको जेपान ना लेक, सबको जेपान ना लेक अब बच्चो देखे, अब देखे बच्चो अब समझदा इसमें और एक condition क्या डाले, MC ने क्या बोला देखो भाई साब कुछ company मानलो, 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 मानलो एक unlisted company जिसका टर्ण 300 CR एक unlisted company जिसका दो हजार सोला का टर्ण जिसका दो हजार सोला का टर्ण 300 CR उनको बला भाई साब अगर अगर अंग्लिश सेरी company हो, आपका दो हजार सोला का टर्ण अगर 300 CR आपका टर्ण धाईसो और पसो के बीच में आ रहा है आपको एक अपर 2017 से इंडेस अपलाई करना पड़ेगा, चंपने, company छुचा बोला ठीक है सर, हमें काम करते हैं, एक अपर 2017 से हम इंडेस अपलाई करते हैं अगले साल हुआ गया, अगले साल company का turnor कम हो गया, अगले साल company का turnor 200 CR हो गया अब company खुश, company बोलते हैं, भाई साब, अभी अपना turnor 200 CR है, अभी मेरा turnor 200 CR के नीचे, अब किसी का पपा भी मुझे, इंडेस के लिए फोर्स करने से था, हमने बोला भाई से नहीं चलेगा एक बार तुम इंडेस में फस गे ना, इंडेस ये ऐसा पता कि बच्छो, ये ऐसा एक जेल है, जिए एक बार चलेगा अंदर वापर इस नहीं सकते बिटाजी, कैसी जगए वापर फस गे तो फस गे बिटाजी, फस गे तो फस गे, इसका मतलब कि अगर मान लो, कोई company कर कि उसी साल लिमिट में फसने को वाज़े से इंडेस में चली गора पते तो ईनको इंडेस कर आपड़ेगा, इंडेस एक बार आपड़ाय किया, तो बार बार आपड़ाय करहagne का, उसे छुटका अगरा पार मतलब 2016, 47, आप जबी ऑगर एक बार इंडेस के चपाटे में आगे, आपको वापीस फुलफिल करना पड़ेगा, बने आपका लिमिट कम होँआ तो भी, इसके अलावा, इसके अलावा, कुछ कमपनी में बहुत मश्ती थी, बोलते हैं भाई साब, यह बड़े-बड़े इस कमपनी इंडेस क्यों अपले करेंगे, हम क्यों नहीं करेंगे, हम भी क आपकत नहीं है, लेकर में बहुत नालक याद अखना, तुमने वालेंटरी, तुमने कमप्लाइस करना शुरू किया, बाद में पिछे मत बढ़ना, बाद में डर लगा ना, पिछे ने अटने का, बाद में बोलना सा डर लग रहा करके हमको, एक बार इंडेस में आगे ना, तुम वापिस हट नहीं सकते, फॉलो करना पड़ेगा, इसका मतलग क्या, एक तो लो ने तुमका कमप्लाइस करना पड़ेगा, और तुमने तुमने तुमारे मर्जी से, तुमारे अपने कल नहीं थारे बाबा, तुम छोटे कमपनी थे, फिर भी तुमने वालेंटरी, एक बार बेटा इंडेस पेट अपलाए करना शुरू कर रहो, हाँ बेटाजी, और सुनो बेटाजी, एक बार बेटा इंडेस अपलाए करना शुरू करना तो तुमारी कमपनी बैलेंटरी हो, जो तुमारा जो बैलेंटरी उसके तो अपलाए होगा, साथ में जो तुमारे Consultated Statement है, जो Combined Statement है, उसको भी apply करना पड़ेगा. Once you are applying in the Indias, Indias are required to be applied to your own statement also, और Consultated, जो Combined Statement है, उसको भी apply करना पड़ेगा. सबको जेपा, सबको जेपा. और Sir, मानलो Sir, मानलो, अगर कोई कमपनी पर नहीं फस रहे, उसके लिए क्या? अपने नॉर्मल पुराने account apply करते हैं बैटेंगे, कब तक जब तक नया amendment नहीं आता है, जब तक नया bum नहीं फूटता है, तब तक वो सिर्फ अपना normal AS apply करते हैंगे. जैसे बम फूटेगा, जैसे उनको भी compression किया जाएगा, उनको छुप चाप index follow करना पड़ेगा. अब बच्चो, पिछले जो दो साल थे ना, जो दो rule थे, उसमें हमने banking, NBFC और insurance company को हमने छूट दी थी. अब हम लोग फसाएंगे NBFC को, NBFC को सबसे प्ले कबसे फसाए, एक पर 2018 मतलब क्या है, 2016-2017, 2017-2018, ये दो साल NBFC, banking, insurance है, bank का रहिश की, उनने सिर्फ AS apply किया, इंड AS apply किया, वो सभी company पर हसते थे, इंड AS हाँ, इंड AS हाँ, इंड AS हाँ, सहते, तुम इंड AS apply करे हो, क्या रहिए, कैसे लोगे, देखो हम लोग देखो, हम वही AS use करे, जिंदगी हो तो ऐसी एकदम खुश मिसाज, बड़ गौर्मेंट को, उनकी खुशी देखी नेग कि, किसे गौर्मेंट को चुग ली की, बोला साब यह जो NBFC ना, यह banking company बहुत जलते, बहुत जलते, हम पर हसते यार, बोला तुम इंड AS use करे हो, हम तो use ने करे, तो गौर्मेंट ने बलो, अच्छा, यह हसते तुमारे उपर, रुको, अब इनको वाट लगाते, मैं तु तु, रुको, तो गौर्मेंट ने क्या-क्या, बोला NBFC, अब तुमको भी खुप्चे मिलेते, कब से, एक एपरिल 2018 से, एक एपरिल 2018 से, तुमको भी, आएफा, तुमको भी, इंडे से अपला करा, बहुत लोगों भसते थे थे न, अरे यार, अरे घाटला किया, झाल झाल लट गया लट गया लट गया चल लट ख़र ख़र को करते। चल नालक शुरू करते हैं। लट स्टार्ट लट स्टार्ट लट स्टार्ट आ शुरू करते। बच्चों रेके अब बच्चों समय नालेक हमनों बटा जी मौडू का चप्टर बटा बटा पढ़ रहे थे चप्टर नमबर 12 जहां पर बच्वों आयफरस का डिसकेशन था और अपना भारत देश बेटा जी अपना बाहरदेश ने बच्चों आयफरस मतलब इन डेस को कैसे हम में एंडब किया उसके बार हम चार्चा बटा कर ले थे हम पर तो चार्चा को हम आगे बढ़ाते है चलो बजह डिसकेशन को आगे बढ़ाते हैं लेटस कंटूनल डिसकेशन हम जरा डिसकिशन को आगे बढ़ाते हे 4 offense斯स किसमों को तो बह्याजी यहेंस चätt छाप्टन 12 आपके सामने, देखते, किसको कितना यादे, अब देखते, अब देखते, अब देखते, अब देखते, किसको कितना यादे, शालो, बड़ा मुझे आता, बच्छो, IFRS कोन सी बोड़ी इस्यू करता है, बता बच्छो, ऐसा कोन सा बोड़े, जो IFRS इस्यू करता है, बोलो IASB. IASB. इशू करगा IAS. बच्चो, इंडिया ने आपने Indian gap से IFRS में जाने का फ़ैसला कोन से साल में किया था? बोलो ना लग. इंडिया ने IFRS, sorry, इंडिया ने Indian gap से IFRS जाने का फ़ैसला कोन से साल में किया था? 2011 में. सब बच्चे comment करेंगे मैं सब कर वेट क हुआ रहा बोलो बोलेंगे कब सेश्री 2011 में और कब तक रिम रखा था 2000-14 तक रिम रखा था बड़ हुआ क्या नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ तो अपना इंडिया सिरियस कब हुआ 2015 में, देखो वैसे तो बच्छो 2011 में, वैसे 2011 में, ICI और National Committee of Accounting Standards, इन दोनों ने मिला के 35 इंडेस इशू के, कब 2011 में? 2011 में, ICI और National Committee of Accounting Standards, दोनों मिला के बैटा जी, 35 इंडेस इशू के, इंडेस, इशू के, क्यों इशू करने से क्या होता है? लोग यूज भी करने चीव, हागे बैटा, इसको इंप्लिमेंट करने के लिए, इसको बच्छो इंप्लिमेंट करने के लिए, इंप्लिमेंट करने क कि कोन बता है कि मुझे INDAS की शुरुवात सबसे परे, इंडAS के इंप्लिमेट करना शुरू क्या। किस तारिक से हमने INDAS इंप्लिमेट करना शुरू किया। आरे भाई साब इंड एस हमने इंप्लिमेंट करना शुरू किया 1 एप्रिल 2016 और 1 एप्रिल 2016 में इंड एस इंप्लिमेंट करवाने के लिए MCA ने 2015 में एक रूल जारी किया इंड एस रूल 2015 इंड एस रूल कब आया है 2015 में 2015 के रूल ने क्या बोला कि 1 एप्रिल 2016 से आपको इंड एस अप्लिमेंट करना है बड़ किया इंड एस के लपेटे में सबी कमपने को लिया गया है किया नहीं 2015 में रूल जो आया था उसमें कुछी कमपनी को लिस्टेड और अनलिस्टे को लिपेटे में लिया गया फिर उसके बाद अमेंड मेंड रूल कितनी बार आए बोलो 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 अमेंड मेंड कितनी बार आए चार बार कब है 2016, 2017, 2018, 2019, चार बार वो सुलुक का अमेन किया गया याद नालाग सबको, याद नालाग सबको, यस अब बता बच्छो, बेटा मुझे आता हूँ बच्छो, गॉर्मेंट आफ इंडिया ने बेटा जी सबसे पले बढ़ा इंडिया बेटा जी, उसके लिए अपरलुक कब दिया बेटा जी 16 फेब 2015 को दिया, अब देखो बच्छो, 16 फेब 2015 को, 16 फेब 2015 को जो इंड एस रूल आया था, 16 फेब 2015 को जो इंड एस रूल नोटिफाई वा था, उसने क्या बोला अगले साल, एक एप्रिल 2016 से, एक एप्रिल 2016 से, इंड एस अपलाई करना पना है, किसको, सभी कंपनी को नहीं, कोन बता है अमरे को, एक एप्रिल 2016 से, इंड एस सबसे पले, किसको अपली करना है, सबसे पहले है, लिस्टेड कंपनी, ऐसे लिस्टेड कंपनी, जिसका टर्न OCR के उपर है यह पर जिनके holding या उनके subsidiary या उनके associated या उनके joint venture उनके लिए इंडेस apply किया गया तो फिर से सब लोग बताएंगे बच्छो सबसे पहले इंडेस apply कब से शुरुआ एक April 2016 से और एक April 2016 से इंडेस किसको apply करने के लिए बो ला मुझे पहले बता, इंडे से किसको हटाए गया, पहले बोलो किसको हटाए गया बैंकिंग कंपनी, इंशूरंस कंपनी, या दे बच्चों, बैंकिंग कंपनी, इंशूरंस कंपनी इन सबको इंडेस से हटाए गया इनको छोड़के बाकी सभी में ऐसी लिस्टेड कंपने जिनका नेट वर्थ, बैंकिंग एन बी एपसी या दे क्या और इंशूरंस कंपनी ये छोड़के बाकी कंपनी में अगर आप लिस्टेड हो जिनका नेट वर्थ पासो सेयर से जादा है अगर आप अनलिस्टेड हो जिनका नेट वर्थ पासो सेयर जादा है या आपकी होल्डिंग सबसीडरी या फिर आपके जॉइंड आपके जॉइंड आपके इंडेस अपलाई किया गया इसमें एक हमने बुला भाई साब एक केपर 2016 से इंडेस सो बनाना पड़ेगा पर साथ में प्रीविएस येर के लिए आपको एयस और इंडेस दोनों से बैलेंशीर बनाना पड़ेगी और साथ में हमने क्या बोला एक बार आप इंडेस के लपेटे में आगे पीछे मूर्ड नहीं सकते एक बार बेटा अपलाई किया तो जिन्दगी बर के लिए अपलिकेबल हो जाएगा फिर अपने वुफन है भी ऑ्पलाई किया जाएगा उसके बाद नेट्स लपेटे में कब से लिया एक एप्रिल 2017 से हमने किस्प को लपेटे में लिया एक इपर 2017 से हमने बच्चे शार लिश्टेड कंपणे पहले कोन से ते ऐसे लिश्टेड कंपणे जिनका नेट्व manager पास्व शेषे से उपर था अब बोला सबका नमर करा सबका नम्बर से वह अपर राई Sam से लिश्टेड कंपणे जिनका ट्रेन पासो सेर के नीचे भी उनको भी लपेटे में लिया, ऐसे लिस्टेर कमपनी जिनका नेटवर पासो सेर के नीचे है, अनलिस्टेर में जिनका नेटवर टू फिफ्टी से लेकर पासो सेर है, लिस्टेर में जिनका नेटवर पासो सेर के नीचे है, मतलब जीरो सी पासो सेर, औ और अनलिस्टेट में, जिनका नेटवर्ट 255 से लेकर पास्वी है, सहीं सभी कंपनी को, हमने लपेटे मिलिया, और उनके जो भी होल्दिंग है, उनके जो सबसीडरी है, और उनके जो असोसेट है, उनके जोईन ट्वेंचर है इन सबको लपेटे मिलिया और हमने बोला भाया जी आपको एक एप्रिल 2017 से इंडेस अप्लाई करना पड़ेगा उसके बाद नेक्स हमने बंड कब डाला और हमने उनको यह भी बोला एक बार इंडेस अप्लाई किया रिवर्ड बैकर नहीं सकते और स्टेट्मेंट के लिए भी किया गया ओके यह सब हमने पढ़ा था उसके बार बच्छा यहां तक आके थोड़ा सा बैटा जम लोग रूग गेते यहां पे डिसके अभी इसके बाद डिसकेशन हैं पर चुरा सा नेट्वर्क गया था लाइड गेती उस्तों हुआ था ओके बेटाजी अब डिसकेशन करेंगे अब अगली वाट लगेगी अभी NBFC यादे क्या NBFC बहुत खुश हो रहे थे सब पो चुड़ा थे अरे इंडेस तुम इंडेस अप्लाई करो अरे हम तो अप्लाई नहीं करते हम तो यह सप्लाई करते NBFC सब को हुसते थे लोगों ने NBFC इदर आजाओ इदर आजाओ इदर आजाओ बहुत हस्ती आती हैं तुमको बहुत हस्ती आती हैं अब 1 एप्रिल 2018 से तुमको भी इंडेस अप्लाई करना पड़ेगा बड़ किसको ऐसे NBFC ऐसे NBFC जिनका नेटवर पासो करोड से जादा है या उनकी होल्डिंग उनकी सबसीडरी उनकी जॉइन ट्वेंचर और उनके असोसेटर इन सबको हमने लपेटे मिल लिया NBFC जो बहुत लोगों पे हसते थे उनको बोला भाई साब अगर आपका आप NBFC हो आपका नेटवर पासो से जाद बहुत है या आपके जो भी होल्डिंग आपके जो सबसेडरी है आपके जो असोसेटर है जो जॉइन टेंटर है हम सबको हम इंडियाएस अप्लिकर करने को लगाएंगे कब से एक पर गोजार आट्रा जेखो पहले कब था एक इपर 126 था फिर तीसरा पढ़ाओ एक हपर द तिसरे पढ़ाव में हमने उनी एन्बीएपसी को लिया आता जिनका नेटवर पासो से आर से जादा था, अब इवी छोटी छोटी ननी ननी से एन्बीएपसी जिनका टर्नर पासो से आर के निचे था, वो हसते ही ते लोगों पे, आरे इंडिये से अपलाई कर रहे हो, क्या भलतु लोगों तुम लोगों, गौवर्मेंट ननी निकलो है, उठो, आजाओ, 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 तो गौवर्मेंट ने क्या बोला, भाई साब, अगर आप अन्बीएपसी हो, आप भले लिस्टेड अन्बीएपसी हो, फर्ग नहीं पड़ता है, अगर आपका नेटवर पसो सेर के निचे है, आप लिस्टेड हो, आपका नेटवर्ड पसो सेर के निचे है, और आप अन्लिस्टेड हो, लेकिन आपका नेटवर्ड भाई सो से लेकर पसो के बीच में, वही लिमीट है, वही लिमीट है, जो पहले ते ना, लिस्टेड के लिए क्या होगा, पसो से 2019 से तो 1 April 2018 में हमने बड़ी बड़ी NBFC को लिया था जिनका नेटवर पासो से अपर था 1 April 2019 से हमने सभी NBFC लिये लिस्टेड में जिनका नेटवर पासो से निचे होआ तो भी चलेगा अनलिस्टेड में जिनका नेटवर्ड धाई सो सो और पसो के बीच में और उनके सभी होल्डिंग सबसीडिय इन सबको लपेटे में लिया गया तो उनको भी किया उसके बाद में उसके बाद में उसके अलावाना बच्चो गौर्मेंट ने क्या क्या पता है क्या जब गौर्मेंट ने NBFC खुपचे में लिया न बेटा तो गौर्मेंट को पता चला भाई साब ये NBFC के साथ में न ये बैंकिंग कमपनी बहुत हसते है ये बैंकिंग बहुत कमीन है तो गौर्मेंट ने क्या बुला एक एपने 2018 से हम NBFC को लेते रहे और एक नेक काम करते है और एक नेक काम करते है गौर्मेंट ने क्या ला बैंकिंग कमपनी आ जाओ बहुत हसते हो ना बहुत हसते हो अब तुमको हम लोग सदा देंगे तो गौर्मेंट ने बोला भाई साब बैंकिंग कमपनी पहुत हसते हो ना गरूड पुरान ने बोला है गरूड पुरान में बोला है कि जो भी बैंकिंग कमपनी लोगों पर हसेंगे उनको एक केपर 2018 से इंडेयस अप्लाइ करना पड़ेगा नहीं तो अप्राचित आएग और तुम्हारा मढर करतेंगा आएसे एक्जेम्बल ना या से इसमात होना ठीक मेटा तो गौर्मेंट ने क्या बोला भाई साब अगरों तुम बैंकिंग कंपनी हों तो को न वैंकिंग कंपनी कैसे अगरों शेडियूल कमर्शल बैंक को उसमें गौर्मेंट ने छोटे-छ बड़े बड़े लोग थे पबाबा एक्जीम बैंक एनेच बी नाबाड यह बड़े बड़े बैंक थे फिर इंशूरंस कंपनी को भी खुपचे मिल लिया गौर्मेंट ने क्या बोला अगर आप शेडूल कमर्शल बैंक को अगर आप अल इंडिया टर्म लेंडिंग इंशू इन सब कोम खुपचे मिलेंगे और एक एप्रिल 2018 से हम इंड एस लगाएंगे तो बच्छों गरुडपुरान के तहट एक एप्रिल 2018 से सजा किसको मिली तो गरुडपुरान ने बोला कि एक एप्रिल 2018 से सजा मिलेगी पहले NBFC को एसे NBFC जिनका नेटवर्ड पासोसियर के उपर है और उनके होल्डिंग सबसेडरी असोसियर जेवी होता इंगेज और साथ में किसको खुपचे मिलिया और शडू कमरिशल बैंक रूलर छोड़ के फिर जब फाइनशल सवस्तात है वो फिर इंशूरंस कंपनी फिर उनके ह इनके भल डी अशोसियर जिए इने सबको लिया और इन सबक्ते हिर यह इंपर 2018 में खुप्चे में है और छूट औच चुटे नबसी उनक Camley,हने सबको जर्फा ना लाएक च्पा सबको र depends कि यतेम को स्राइब तुर्ड पुरा यू को सेंगे पीका सेंगवा नेग सुताय आजित पताना हम पो मुझे रंभिर को ने रंभिर वो committee कर रहा है वो प्रिकर हे न हां और नाए साहरी उसारी ब्ड़ारी नाए साहरी को अपने पुरवार में की वाई साथ जो सीए विचे पढ़ाया नहीं कते ना लेक जो पढ़ाया नहीं करते उनको भी सजा मिलेगी उनको वो ऐसे गरम का तेल में पता क्या तलने वाले गरम का तेल में ऐसे उल्टा लटका के मारेंगे हां तो नालाइक पढ़ो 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 सबको जेपा के बच्छो तो चार बार में इंडेस लगा है एक है पर 12, 16, 17, 18, 19 सबको लिमिट क्लियर है क्या 16 में किसको खुपचे मिलिया, 17 में किसको लिया, 18 में किसको लिया, उन्हें किसको लिया, बसे दो बार बेटा पढ़के निकाले, बाहाट हो जाएगा सबको जेपा नालाएक, सबको जेपा नालाएक, यस, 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 क्लियर है, ठीक है क्यों भूंए आरे बहुत असिरे तुमारी नंबर आएगा तुमारबे नंबर आएगा हस्त लोह स्वीं नीजिस जितना नहाए अभी तो सबमडुर इंडेश में आगे बस कुछ युदॉ बचवर इंडेश से चलो अब तक हमने क्या डिस्क्यास क्या, इंडेयस किसकीष के लिए कलीए किया बुलिए और कब कब से अब ज़न्द देखते हैं, जारत देखते हैं, इंडेयस में क्या-क्या है, आप बच्चो के लिट्रि बुलीए कreyटा जी, तो इंडेयस न जी यह सभी नाम्यार बाहर कर सुर बच्छोए एक काम करते है, इ täll यौशं मैं सबसे बच्चों क्या त्रमत रहते हैं? इंडेस पर quiz दूँगा और बच्छो एक बेटा में quiz दूँगा आपके IFRS के उपर उस quiz के थुरू बेटा जी आपका पुरा बाहड कराकर दूँगा तो सबसे पर बच्छों क्या करेंगे बाहड करेंगे फिर quiz देंगे और quiz में जो भी सबसे fastest होगा उसको price मिलेगा चला बच करना अंदर content कोन देखता है content कोई दिखता है निंशूड में समझा क्या इतना content पढ़ने के ना लाइक लोग उधा सीए के बच्छे पता क्या सीए के बच्छे पूरा पास पास ओपेच्छ content पढ़ते फिर जेपता ने उनको तुम समझेव 10 पेच्छे content तो समझेवे ऐसे नहीं हो दो बिटाइजी समझा क्या आप चलो अब अच्छे देखो बस सबसे बहुत अच्छे देखो इंडेस क्या है 101 इंडेस 10101 फर्स्टाइम अडॉप्शन ओप देखो बच्छो जो मेंन मुझे रगते बच्छो उसको बेटा जी मैं मार्किंग कर गए यह तो रटने ची बटाई बाकी तो आपको याद करने है पड़े बाकी आपकी मर्जी इंडेस 101 फर्स्टाइम अडॉप्शन ओप इंडियन अकाउंटिंग स्टेंडर्ड जब भी कोई भी कंपनी फर्स्टाइम इंडेस अप्लाय करना चाहती है तो कंपनी थोड़े शर्माती है कंपनी तो शर्माती है अरे फर्स्टाइम इंडेस को देख रही कंपनी कंपनी शर्माती है अरे इंडेस ओकी इंडेस क्या बाते कंपनी शर्माती है हम कंपनी बोले भाई साब तुम फर्स्टाइम इंडेस यूज कर रहे हो बिल्कुर शर्माती है बेशर्म होके यूज कर जो भी तुम्हारे इंट्रिम स्टेटमेंटे सब में इंडेस तुम यूज करो और इस तरह से इंडेस यूज करो कि तुम्हारे सभी स्टेटमेंट प्रॉपर ट्रांस्परंट होने चाहिए प्रॉपर तुम्हारा स्टार्टिंग पर प्रॉपर बताओ तुम्हें कब से अप करने में इतना खर्चा हो गया यूज कुछ नहीं था इंडेस का समझा क्या तो आप इंडेस को इस तरह पच्छ यूज करो कि भाई साब वो यूजर के लिए ट्रांस्पर्ण होना जी सबको प्रॉपर समय आना चाहिए कि उसका प्रॉपर स्टर्टींग प्रॉपर कोई कब से उपलया करना श्रू हो बताना पड़ेगा और इंडेस को आ प्लेकरने से कुछ थो कि बनेुफिट होने चेट, पता चला,還有 a-point कि रहे ilوم में खर्टाच बहुत होगा, benefit कुछ रहे 이상 नहीं होने चे बड़ेु इस तरह से apply कि जरेगे जिए तो इंडेस 10 क्या बता रहें? फर्स टाइम एड़ॉप्शन ऑप इंडेस फर्स टाइम इंडेस अपलाई करते हैं वग पूरा अपलाई करने का सभी स्टेट्मेंड को इंटरिम को सबको अपलाई करने का ऐसा कौन बोलता है? इंडेस 109 बोलता है ओके, next इंडेस 102 शेर बेस पेमेंड अब अब अजे शेर बेस पेमेंड क्या होता है? इसके ओपर आपके मॉडूलों बच्चो एक सेपरेट चाप्टर बच्चो इंडेस 102 के ओपर चाप्टर नमबर जहा तक यादे चाप्टर नमबर 21 बच्चो चाप्टर में लेने आला बच्छो वो थोरा सा इसॉप का बढ़ भर्जन बच्छो बस फरक बढ़ा ये था इसॉप बेटा था अश्पर एस के सबसे पच्छे था हमने इसॉप बढ़ या दिहा इसॉप पढ़ाता कुछ आदे इसॉप भूले ना इसॉप Employee Stock Option Plan हमने ESOP को बच्छो Accounting बढ़ाता समझा क्या हमने ESOP का जो Accounting बढ़ाता बच्छो Chapter No. 5 में जो ESOP को बच्छो Accounting बढ़ाता That was as per Accountation बच्छो तो और Chapter 21 में हम ESOP पढ़ेंगे Share Based Payment पढ़ेंगे as per Ind-AS तो मैं कल आपको शाम को बताऊंगा कि as per Ind-AS 102 Share Based Payment में क्या-क्या Condition होता है मैं इसे बताऊंगा बच्छो एकदम Depth में बच्छो पढ़ेंगे Proper 2 घंटे में दिल से जान से बढ़ा पढ़ेंगे तो दिल जान से बच्छो पढ़ेंगे खल जान से पढ़ेंगे बच्छो अगर दो कंपर बच्छो मर जो हो रहें बच्छो एक कंपर किसे बच्छो अक्वार बच्छो करें Amalgamation ओके इस सम्में बच्छो क्या आगा इंडेस 103 बच्छो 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 इंडेस 104 इंशुरंस कॉंट्राक्क एंडेस 102 का है इनडेस 104 केई इंडेस 103 क्या ता मैं भूल गया इंडेस 103 क्या ता बिजनेस कॉंबीनेशन इंडेस 104 को था इंशुरंस कन्ट्राक्ट है आप इसके बाद देखो बच्छों में काम की बाते बता रहा हूँ इंडियस 116 यार रखो बच्छों लीजेस इंडियस 116 के बारे मैं इसको मार्क करो ये एक्जाम के एक दिन पले पढ़ने का ये नंबर रट्टा बाने का एक्जाम ऐसे आता है इंडियस 116 किसके बारे मैं इसे पुछते ये नहीं पुछे उसके अंदर क्या है कोई नहीं पुछते बच्छु इंडियस 116 लीज के बारे मैं बच्छों INDAS1 Presentation of Statement INDAS101 अलगता यह INDAS1 है INDAS1 क्या बता रहे Financial Statement किस सरा से बनाने जी Balance Sheet, PNL किस सरा से बनाने जी उसका format क्या आने जी यह बता रहे INDAS1 बच्चे बता रहे INDAS1 क्या बताएगा Presentation of Statement INDAS2, Inventory यादे पहले भी था न AS2 कोन था inventory था अब INDAS2 भी कोने inventory याद रहेगा बच्छो फिर वाँ पे AS3 कोन था cash flow AS3 कोन था cash flow अब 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 cash flow कोने INDAS7 याद करना पड़ेगा बलो चो INDAS1 कोने Presentation of Financial Statement INDAS2 कोने inventory वाँ पे inventory को था AS2 अब inventory कोने INDAS2 ओके फिर वाँ पे रहेगा cash flow वहाँ पे कोन था AS3 था बच्छो अब cash flow यहाँ पे का पे INDAS7 बच्छो cash flow का बच्छो INDAS7 में cash flow ना लाग फिर बच्छो next देखो काम की बाते बता जो याद करने पड़ेगा बच्छा लोग अपको AS19 बच्छो याद करो INDAS19 Employee Benefit INDAS19 Employee Benefit फिर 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 काम की बाते बच्छो करेंगा बच्छो INDAS26 Related Party बच्छा देक्या AS18 क्या आता Related Party याद क्या AS18 क्या आता Related Party बच्छो INDAS-26 क्या रिलेटर पाटी INDAS24 क्या बच्छो Related Party बच्छो इंड-स23 INDAS33 EARNING परिशेर EPS वह आपर EARNING परिशेर था AS21 था यहां पर कोने बच्छों इंडेस 33 यह इंडेस 33 इंडेस 33 और्लीघ परशेर रहे ? याद रखे ना लाएक याद रखे ना लाएक ? ऑप्शन ने उसके लवा ? next इंडेस 36 इंप्रेमेंट आफ ऐसेड ? इंप्रेमेंट आफ ऐसेड ? इन्डेस 36 इंपेरमेंट बच्छो ऐसे टे next इन्डेस पेटा 41 अग्रिकल्चर बच्छो इन्डेस 41 बच्छो एएस में बटा अग्रिकल्चर ले कुश्य नहीं परचाई आचो का बच्छो अब बच्चो अब बच्चो अब बच्चो अब बच्चो अब हम डिफरेंस पढ़ेंगे देखो इंडाय में सबसे पहले बच्चो एस थी एस मतलब इंडेन ुवस्ट आपप इंट्रेश्चिन लिए से और अभी कुन ने इंडेक्ष से पर चैसे मतलब इंडेन गाप इस मानं एलिए बूलने का इंट्रेश्चिन बूलक़कर और अभी को ने इंडेस बंथो इन में डिफरेंस गया है मतलग कि एक ही concept देखेंगे बच्छो एक ही concept देखेंगे जैसे cash flow, cash flow में indice में क्या बुला गया, ace में बच्छो क्या बुला गया था और IFRS में क्या बुला गया बच्छो एक बुलू कि बच्छो आपके बटा model बच्छो रिखो इतने भरबर के difference दिये ना नाला कि यह पढ़ पुरा का पुरा इतना पढ़ना पढ़ना it's next impossible मैं पढ़ा दो लेकिन तुम याद नहीं कर पाऊगे क्या रट्टा मारोगे और दो से तीन माल कर इतना पढ़ना impossible बच्छो उन्जा क्या बच्छो देखिए इसके लिए क्या करता बच्छो मैं आपको दो से तीन बच्छो बाते बता दूँगा इसमें से और बाकी हम लोग जैसे से एमसी को बच्छो आयेंगे इसको याद कर लेंगे चलो नाला करो तो युक काम करो मैं आपना जालो को सबसे पहले नहीं पर लें इसको पर लिई यह पर लीड़ा जी देखो कुछ समझ में आता है कि यह पढ़ो आपको बड़ा पता चले लगे कि खुट से कितना पढ़ सकते हो कितने याद रख पाऊगे बच्चों झाल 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 चो ना लेक पड़ा चो ना लेक पढ़ाप लोगोने yes अब देखो क्या पूले बच्च पूले बच्च Sut. च्चत. क्या पूले बच्च पूले बच्च operation of ind AS with existing ind GAP ना लेक बच्च सबस souvent AS1 के ले बच्चल connected पर बच्छो, AS-1 और INDAS-1 में कमपरिज देन दिया बच्छो, AS-1 या थ है बच्छो, क्या था? AS-1 क्या था? Disclosure of Accounting Policy. और INDAS-1 को ने? Presentation of Financial Statement. अब ये दोनों में क्या डिफरेंस बच्छो, बच्छो, AS-1 में और INDAS-1 में, पहले बच्छो फरक बच्छो क्या बोले दिए अभी जो हमारा AS1 है इंडियन गैप जो अभी जो बच्छो अकाउंट रा बच्छो बच्छो 1 है AS1 क्या बोलता है कि जब भी आप जब भी आप financial statement आप बनाओगे तो extraordinary item अलग से शो करो अगर आपको याद होगा बच्छ यहाँ पर अगर आपको याद होगा जब हमने पढ़ा था income statement उसके format क्या था income from operation उसमें add करोगे other income उससे मिलेगा total income उसमें से less करोगे expense आपको मिलेगा profit before tax फिर less करेंगे provision for tax उससे मिलेगा profit after tax और उसके आगे जाके था adjustment for extraordinary item उससे मिलेगा profit after extraordinary item और extraordinary item होने के बार में जो profit बचेगा वो जाएगा resort and surprise इसका मतलब पुराने AS के अनुसार इंड एस के अनुसार हम financial statement में extraordinary item जो कभी तो होते हैं कभी तो होते बच्छों हम शो बेटा करते थे लेकिन भाई साब इंड एस वन ने क्या बोला कि भाई साब आपको profit and loss account में आपे notes में ऐसा extraordinary item दिखाने की जरूरत नहीं है ऐसा अलग से show मत करो उ पुसी में show करो समझा बच्छों पर आपको क्या बता है existing AS1 के अनुसार extraordinary item अलग से दिखाना जरूरत था पर ind AS1 क्या बोलता है extraordinary item को अलग से disclose मत करो यह पहला difference है बच्छों next ठीक है next बच्छे रेखो यह जो इंड AS1 है जो नया इंड AS है वह क्या बोलता भाई साब अगर ऐसी कोई भी चीजे अगर ऐसी बेटा कोई भी चीजे future की एसी कोई भी critical चीजे future की एसी कोई critical चीजे जो अभी आपके balance sheet में asset or liability को impact अगर ऐसी कोई future घटना है जिसमे current में फरक पड़ सकता है तो उनको disclose करो इंड AS1 बोलता है बड़ AS1 Indian gap बोलता है आप future की बातों का मत सोचोँ वो बाद में रीखेंगे दुबार बच्छो बता हो इंड AS1 बच्छो क्या बता है बच्छो बच्छो बच्चो रेखो, future का बच्चो रेखना बच्चो, Ind AS1 क्या बोलता है, Ind AS1 क्या बोलता है, कर future में कोई AC घटना है घटरे, जिससे आपके balance sheet के asset level की इंपर पढ़ने वाला होगा, तो अभी says उसको note में disclose करो, बच्चो अभी says उसको note में disclose करो, Next, Ind AS1 में हम expense को classify करे, on the basis of nature of expense, Ind AS1 में expense का जो nature है, उससे properly classify करना था, पर AS1 में ऐसा कुछ भी नहीं था बटाजी, ऐसा कुछ नहीं था, और last or the least, अगर आप याद में पहले बताया था, बच्चो में last time भी, हमने last time पर बटाता था बटाजी, As per Ind Gap या पिर As per AS1, हम सिर्फ क्या दिखाते, balance sheet, P&L, cash flow और notes दिखाते थे, changes in equity जरूरी नहीं था, यादे क्या, difference between Ind Gap और IFR साथ है क्या बच्चो, Ind Gap यह मतलब AS के अनुसार, changes in equity दिखाना जरूरी नहीं था, बट Ind AS1 में, changes in equity दिखाना पड़ेगा, पुराने AS में, सिर्फ balance sheet, P&L, notes to account और cash flow, यह बनाया तो भी चलता था, as a financial statement, बट नए Ind AS1 में, इनके साथ में, changes in equity भी बनाना पड़ेगा, यह difference किसका बच्चो, Ind AS और बच्चो, Ind Gap का बच्चो difference है, Ind AS or IFRS में, क्या करना बट आपने को, यह बच्चो कुछ बच्चो काम कारें, छोड़े कुछ काम कारें बट आजी, बच्चो एक मेने बता रहे, बच्चो एक मेने बता रहे, बाकी यह इतना load मतलो, बाकी के लोड ले नहीं सकते, बच्चो एक बच्चो इसे बटा देखो, उन्हें हर AS के लिए कंपरें दिये, अब हर AS को इतना कंपरें पढ़ते बटेंगे, तो क्या घंडा याद रहेगा, क्या घंडा समझेगे बटा जम लोग, तो मैं क्या बोलता हो, यह सब समझने के लिए डालेक काम करते हैं, लेटा साथ दे MCQ, और MCQ के साथ में जो भी आएगा उसको मैं डिसक्स करेंगे, चलेगा नालायक, उतना कर लो, उतना भी काफ़ी है, उतना काफ़ी है, टरस में, टरस में उतना काफ़ी है, तो अभी हम लोग, ढ़न्टड अब नालायक हम लोग, इसके MCQ के शुरू करेंगे, जिसके पाद नोर्स है, बच्चों नोर्स में देखे, जहाँ पर नोर्स ने बच्चों, आप बोल्ड पर देखें, बच्चों, लेटा स्टार्ट दए MCQ, आप चाप्ट नमबर 12, बच्चों नोर्स नोर्स में देखें, एक मीटर, बच्चों नोर्स में देखें, बच्चों नोर्स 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 यह कर अचा है चलो बच्चो अब बेटाजी क्वेश्चन वन को पढ़ेंगा लाएक क्वेश्चन वन को पढ़ेंगे जो नुए, ठीक है लेटास स्तार्ट लेटास सदाल लेक है चलो बच्चो वर्ल्म थ्री में के अपने मोड स्पर लूट्री में के विएतर चरप्ट्न में ट्वएल देखलो इंडेक्स पहले को प्रेजेंटेशन आब प्रेजल meantime नियुक्त लिए डैंटेशन अप्रेजल words इस पर इस वन में एक्स्ट ओर्ड अइटम हम दिखाते थे बढ़ इंड एस वन ने एक्स्ट ओर्ड अइटम दिखाने के लिए मना के ना बिटा तो ऐस पर इंड एस वन प्रेजेंटेशन ओब एक्स्ट ओर्ड अइटम दिखाने के लिए बोला था बर इंड एस वन में एक्स्ट ओर्ड अइटम दिखाने के लिए सीधा सीधा मना किया है इट इस प्रोहिबिटेड सबको जीपाइक ना लाएक सबको जीपाइक ना लाएक यास अब क्लियरे बच्छों एकदम आरां चिल मारके अब कोश्चन इंबर टू इंड एस 115 रिक्वार्स रिविनियू टू बी मेज़र डैड इंड एस 115 मतलब रिविनियू को निगिशन बिटा है बस इसको याद लगना बिटा जी इंडे 615 क्या वलता है रिविनियू कमें बतलब क्या है रिविनियू मतलब किसी भी जीस से जो consideration मिलेगा उसका fair value से why fair value? सुनना बटा, why fair value? मानलो, मानलो मैंने आपको पढ़ा दिया मैं आपको पढ़ा रहा हूँ क्यों बच्चा होता है? सब मुझे आपको class join करने का है सब मुझे आपको class join करने का है कितना consideration लोगे? मानलो, बटा, अगर तुझे मेरा class join करने का है आपको 8,000 रुपीज fees pay करने पढ़ेगी ठीक है? वो बच्चा मुझे 8,000 fees pay करता है और मेरा class join करता है दुस्तरा बच्चा आता है बोलता है, सर मुझे आपको class join करने का कितना fees लोगे? मेरे class fee 8,000 रुपी चाही न, सर, तो सर एक काम करो सर अभी-अभी, मेरे पापा ने खेच से गेहु निकाला, सर सर मैं आपको गेहु के सर 2 बोरी लाकी दूगा सर सर 2 बोरी का प्रैस 8 हारे सर 2 बोरी का प्रैस 8 हारे सब दो बोरी सर गेहू लेलो और मुझे क्लास्माट बिशु देदो अब बताओ उस बच्छे ने consideration क्या दिया है दो बोरी गेहू बिकोर दो बोरी गेहू की nearly value कितनी 8 अरे उसका fair value कितनी 8 अरे तिसरा बच्छा आता है तो बोलता सब मेरे पास सर ना सब मेरे पास भी पैसे नहीं है लगे मेरे पपा की सर मुबल की दुकाने सर में सर आपको लगबग आठ हजार की कीमत का मुबल लाके दूंगा तो इसका मतलग है मैं इसका consideration है एक ने मुझे गेहू की बौणी की फार्मिल लाके दीया और एकने बच्चो मुझे मुबल की फार्मिल लाके Character बड़ेन सभी Consideration का Approx Value सबका फेर वैल्य कितना बच्चो 8000 तो मुझे जो मिल रहा है जो मुझे झो मिल रहा है जो मुझे Consideration मिल रहा है उसका जो fair value होगा मेरे books में जब मैं इस show करूँगा मेरे book में ये लिखूंगा निए गेहू मेरे book में बिटा गेहू कितने में शो करूँगा 8000 जितना उसका fair value है जितना उसका market value है उसके show करूँगा मेरे book में बिटा जी मुबल कितने में शग करूँगा 8 रर उसे जो fail value है ओके क्योंके बच्छो लिखो मुबल मैंने क्योलीया इक class के बडले class था कितने का 8 का तो mobile भी लिखूँगा मैं 8 का अरे गेहू मैंने किसके बडले लिए class के बडले class कितने का 8 का तो गेहू की मुझे तो जो भी consideration मुझे मिल रहा है उस जो फेर value है उस पर लिखें बिटाजी तो बच्छे क्या बता रहा है तो revenue revenue कितना revenue मिला जितना उसका fair value है सब को जी पाद नाला है बच्छ option B है बच्छ option B है इसका question 3 यह पास आपको याद करना पड़े इस पर कुछ नहीं पेड़ा इस पर दिमाग मतलगा बिटाजी इंडेस 20 एक पढ़लो इंडेस 20 requires government grant of the nature of promoters contribution बच्छो प्रमोटर कोंट्रिबिशन के फॉर में कोई इस पर दिमाट बच्छो ब्राइं इंडेस सिंपली क्या बोलता है उसे recognize कि मत किजिए क्योंकि government बच्छो क्या होगा जो government ने जो grant उसी को लेंगे बिटाजी अगर प्रमोटर ने कुछ contribution दिया प्रमोटर कॉंट्रिबिशन इस नौट गॉर्मेंट ग्रैंट उससे करेंगे बिट्चो हम उसे नहीं लेंगे बिटाई उसे नहीं लेंगे question no.4 question 4 बेट आपको आता है please ध्यान से पड़िये question 4 बेट आपको आता है please question 4 द्यान से पड़िये अच्छे से बढ़े, कुछन फुर्कों अच्छे से बढ़ेंगे प्लीज अंडशान को फुर्कों फुर्कों अंडशान को बढ़ेंगे पढ़ा कुछन फूर्कों क्या बोलें है इंडेस थ्रटीफूर्कों क्या होता चिल मारो दिमांग को दान मलनू कुछन पड़ों आपको दिमांग चलेगा बच्छों हर बार बेटा जी कुछन पशॉल करनेंगे लिए इंडेस के नाज़ी बड़ होना नीचे, लॉजिक लगा बचे, क्रेशन में क्या बूले है, इंडेस 34 requires that following in the contents of interim financial report in addition to what was required under previous AS25, देखो चो, त्या रहे क्या, AS25 को उन था, interim reporting या दे क्या, साल के बीच में reporting, उन्हें क्या बूले, AS25, जो old interim reporting था, उसके compare में, इंडेस 34 में, जो नी reporting कर रहे हैं, उसमें क्या फरक है, बच्चों, AS25 में हम लोग बनाते थे, condensed मतलब compressed, पीलन बनाते थे, हम compressed बेटा, बैलेंशी में बनाते थे, और compressed क्या बनाते थे, अब क्या बूला है, इंडेस 34 में, इसके अलावा, और क्या बना पड़ेग मतलब AS25 में, जो बना, AS25 क्या बना रहा था, condensed balance sheet, AS25 में क्या था, condensed penal था, और condensed cash flow होता, तो क्या बला है, इंडेस 34 में, इसके addition में, और क्या बना पड़ेगा, यारे हमको पता है न, AS के compare में, इंडेस क्या बोलता है, कि भाई साब, ऐसी कोजी चीज थी, जो AS में नहीं थी, पर इंडेस में, याद है क्या, changes in equity, changes in equity, AS में नहीं था, वो compare ind seems, तो indes में क्या करना पड़ेगा, changes in equity बनाना पड़ेगा, logical बच्चों, सबको जह ना लाइक, सबको जह ना लाइक, अब हम पढ़ेंगे question number 5 अब सब नाला question 5 को पढ़ेंगे please question 5 को पढ़ेंगे आराम चिल मारके अब यह धान से देख रहा है देखे बच्चो chapter का नाम इचके है adoption conversion of IFRS अब इसका मतलब के है देखे बच्चो सिंबल बता रहा बच्चो इंडिया पर ASUS कर रहा था फिर आए IFRS अब इंडिया को decide करना था हमें IFRS के लिए क्या करना चाहिए बच्चो इंडिया के पास दो प्चन थे अगर इंडिया चाहता था जो international standard थे IFRS as it is देता था अगर इंडिया अगर अपना भारत देश IFRS को international standard को अगर as it is इंपल करता था वो हता था IFRS बड़ इंडिया ने क्या क्या IFRS को as it is use क्या यह modify करके इंडिया ने क्या क्या अपने पुराने AS और IFRS मिला के INDAS बनाए that is convergence okay बच्चो दे बच्चो उन्हें वही तो बला बच्चो देको adoption का दो क्या adoption means application of IFRS as issued by IASB as entirely IASB International Accounts Underboard ने जो IFRS इशू के उसको as it is पूरा का परा यूज करना यह adoption है हा सर यह adoption है और IFRS जो use किये ते उसे with some car in car out मतलग क्या है उसे थोड़ा अंदर भार करके उसको थोड़ा adjust करके car in car in का मतलग क्या है उस पर इसे कुछ पार्ट निकाल दो और कुछ पार्ट जोड़ो car in कुछ नया पार्ट लो और कुछ पुराना पार्ट निकाल दो तो IFRS के साथ question 6 बेट आपको आता है ना लग पढ़ा क्या बोले एक बार इंडेस यूज किया एक बार इंडेस के लपेटे में आगे वापिस मुन्डे से बच्चों उन्हें क्या बोला है इंडेस वनस अडाप्टेर आइदर वोलंटरी कुछ से यूज करके लो या फिर मैंडेटरी गवर्मेंट ने बोला अप्लेक करना वाट लगाए दो बारे अगर आपको एक बार इंडेस अप्लाइ हो गया आप इंडेस रिवोक करने सकते आप इंडेस को हटने सकते हाँ सही है सर हाँ सही है सर मतलब एक बार इंडेस अप्लाइ किया उसे हम हटा नहीं सकते एक बार अपने कमिटमेंट दे दिया पिर अपने आपके भी नहीं सुनने का बेटा नेटवर्क कम हुआ तो फरक नहीं पड़ता है हम इसको यूज करना चीपड़ेगा option बच्छों यह आएगा question 7, total number of indies, कौन बताएगा 2011 में 2011 में ICAI ने कितने indies उश्र केते हैं सरजी, 2011 में ICAI ने notify केते 34 indies 2011 में ICAI ने notify केते 34 indies और अभी कितने होगे, और बढ़ते हैं बढ़ते हैं कितने होगे, 39 होगे पहले कितने हैं थे, 34 indies थे अभी कितने होगे, 39 at present there are 13 indies, पहले कितने हैं उटफाई केते हैं 34, अभी कितने हैं, 39 हैं बच्छों question 8 में क्या बूला है global key professional accounting body भाई साब global मतलग है international body को ने international accounting standard board और international body को ने बच्छो international accounting board IASB क्या देने बच्छो, 8 का बच्छो यह आएगा अभी काम को नाला काम को ने बच्छो, माससलिक सफॉन, आप 2 मिन का आ इबाद का आ इस आफ ट्रायको ने ना इकाला इस इब्सक्रीनलो ने do यह 14 और 15 चलो बच्छो फटार बच्छे काम करने का यह 8 से लेकर 15 बच्छे आपको ट्राय करने का आपका टाइम में दो मिंड का ट्राय करो 9 से लेकर 15 साथ कुशन ट्राय करो फटार फ़ले आप ट्राय करो ट्राय कुदना ले बैसि दो मिन में है फिर ट्राइ को ना लए लाति लातिए को ना मा लेचा को लाति है, अग को लाति पिर टे चाला ले खाला है कर दो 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 बा कर दो कर दो दो पर सा नारक न आजा हूआ है अग्यां आमार भी करना औ mentally घूीड़ा मैं घूले भी अाया इस क Powder P हम यिद हैंजा सो अगयर अभ्ण का अपरिए क्ड़िण से लिग्याओ लोंग गुण भ्टी сумesta प्चारी ये बेंडने पीक अरप типа मज़ा ये ऊपे अरेवार में ये साइब है साइब ये अरेवार, में ये नपे नप प्रिये साइब चुछित किस्ट अरेवार झाल झाल चल नालैक ट्राई किया किया ट्राई चल अभी चेक करना है चल बड़ा अभी चेक करते नालैक चेक करते चेक करते नालैक पर को घ्राई किया बड़ाई चल इस नाल बड़ाई कि अप्श्ट्रिक्ल चेक करते भी चेक करते हैं इंतर्नाशणल एक पूटी टंडड कमिटी, I think 1976 इंतर्नाशणल डॉंड 2016 असेल थि और सब historically ुंस समकमी你們 इंतर्नाशणल अकांटिंग स्तंडर कमिटी, A flexibility, जहात मेरा आंदा बच्छों 1976 में बनाता बिटा जहात मेरा आंदा जहें 10 का बच्छ ऑप्षिन ही या तेक बच चेक करो यार बच चेक करो 1973 है Google 1973 बता रहा है ठीक है चले यार मैं क्या लता हूं 1973 के नजदिक 1976 से उतना जोल कर लेते कोई दिकते हैं बिटा जी Google 1973 बेटा जी लेकिन जहात मुझे याद दे बड़ा मौडवे 1973 मुझे याद आ रहा है मेरेको चलता है एट इस कर लेगा तीन साल चलेगा कोई रिकत नी चलो बेटा 1970 लिखना है 73 तुमको जो लिखना लिखो एको टिक मार करो बच्छों में 1973 करकर एको टिक मार करो बच्छों क्वेशन क्या रहा अकाउंटिंग इंडिया इंडिया में अकाउंटिंग गवर्ण कोर करेगा ICI क्या बाद क्वेशन बटा इंडिया में कोर करेगा ICI option D चलो रहे П եो भीच इंडिया इस एप लिकेबल फ़ृ तो यहां को बूति आपाडीर होगे है आपको घेदेगा अ यहां करना पर टाःगा इंवेस्मेंट प्रोपर्टी के लिए इंवेस्मेंट प्रोपर्टी के लिए इंडेस्चालिस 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 इंडेस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चालिस्चाल 36 के बारे में, देख के बताओ, देख के बताओ, इंडे 36, इंडे एस 36 is regarding impairment of asset, मैंने बुरा तो याद करना पड़ेगा, बच्चे याद करना पड़ेगा, इंडे एस 38, किसका है, इंडे एस 38, it is for intangible asset, अभी हम देख को tick mark करें, अभी बच्चों देख के tick mark करें, बच्चों आप अनसर पर धान दो बटाजी, क्वीज के टाइम पर मिसको देख के याद करेंगे, पुरे याद करेंगे, अब कोशन मचों पंद्रा, बिजनेस कम्मिनिक्शन आदे क्या, वो इंडे एस 103 था, मुझे याद है, मुझे याद है, एक तो मुझे याद हो गया, पिर शेर बेस प्रेमेंट याद है क्या, इंडे एस 102 याद है क्या, इंशूरंस कॉंट्रा क्या याद है क्या, इंडे एस 104, पहले का D, दूसरे का C, तीसरे का A, कौन सौ अप्शन है, अप्शन A में आ रहा है क्या, इंडे एस 108 देखना पड़ेगा, इंडे एस 108 देखना पड़ेगा, बोलो इंडे एस 108 किसका है, ओप रेटींग सेग्मेंट, इंडे एस 108 किसका है, ओप रेटींग सेग्मेंट का है, नेक्स, next which IndeAS is applicable on share based payment या डे बच्छो share based payment IndeAS 102 या डे क्या share based payment IndeAS 102 ये या डे अपने को related party हमने याद किया related party या डे क्या AS 18 और IndeAS 26 त बच्छे को IndeAS 26 मैंने याद करने बोला था, wow check करते हैं, check करते हैं, देखो AS showbst recbat है, OS 18 में 10-26 इलीन फार्फंद इंडेस छो बीच सहाथ ils ऐनग याद करने बोला था, इंट्रेश्थीन जॉइंट vet Arc core achieve жить inness श्हच рассказ, क् convention दिखो, को ज्बे जो एक च्रोइंट venverse, क्या? dreamt venture, joint venture joint venture अर्य कहा पर क्या joint venture है हाई इधर है joint venture joint venture joint venture बच्छो कहा पर देखो INDAOS 28 joint venture is INDAOS 28 नन आईगा बच्छो INDAOS 28 INDAOS 28 INDAOS 19 19 को ने इंडेस 19 को देखके बताएंगे इंडेस 19 सची इंडेस 19 को ने employee benefit याद करने मदर बोला था इंडेस 19 को ने employee benefit employee benefit इंट्रीम फाइनेश अभी तो पड़ाता है question ता यादे बच्छो इंट्रीम फाइनेश बढ़ा दे क्या इंडेस 25 और इंडेस 34 मुझे तो यादे बच्छे यादे इंट्रीम रिपोर्टिंग यादे क्या एस को ने बच्छो को ने इंडेस 24 नालाएक गिसाम में तुम देखने सकते इंडेस 24 नालाएक तुमको नवा पर दुक अप्ष्ण नहीं है cities याद करने पड़ेगा अब 23 इंडेस 47 आप में आगा नन आ इंडेस थर्टीवन क्या इंडेस थर्टीवन इंडेस थर्टीवन इस नहीं है यह क्या चमतकार हो गया चमतकार हो गया इंडेस थर्टीवन गाय फोचू का इंडेस थर्टीवन इदर है इंडेस थर्टीवन इस नहीं है इंडेस थर्टीवन इस आपके मौडू में दिया शी बेटा, नन अब देज, हो गया, चलो, it is end of the MCQ, और चाप्टर बेटा, खतम, चाप्टर बेटा, खतम, तो नालाएक, हम यही पर रुखते दुखते, बेटा, चाट्टा, बाई-बाई, कल बेटा, हम लोग नया बच्छो, टौप बच्छो पढ़ने आले, कल बच्छो हम लो टौपिक हम पढ़ने वाले, चाप्टर नंबर 21, शेर बेस पेमेंट, कल बेटा, शाम को, हम चाप्टर 20 बच्छो पढ़ेंगे, शेर बेस पेमेंट, और साथ में हम लोग पढ़ने वाले, चाप्टर, MIS, Management, Information, System, ताइम पाच आट रहाचो, तो कल बेटा, शाम को, हम गज़ुआ, शेर बेस पेमेंट, शाप्टर, MIS शाप्टर, बोत रहाट, बच्छो, तो कल का लिक्चर बच्छो, कल का लिक्चर होगा, खे मार के लिए, कल शाम को, शे मार का सुषभा में हम पढ़ने, ठीक है? चलबता, शाम को मिलते, टॉटा, बाई-बाई-बाई-बा काम करें बच्चों, CA में का बच्चों मड़ो उपन कीजिए में एकदम बढ़ी हो बेटा, आप लोग एकदम अच्छे होंगे मस्त एकदम, क्या बात है, क्या बात है, बहुत शांदा, बहुत शांदार यस, सब लोग पढ़ने के लिए, आज हम बहुत कुछ पढ़ना बेटा जी, दो चाप्टर है, एक चाप्टर बेटा बहुत ही टेकनिकल है, जिसमें बहुत सा चीज़ा आपको याद करने पड़ेगी, बहुत से बात है याद करने पड़ेगी, और दूसरा चाप्टर है, बह अजैने के टेंशन, मतलो बेटा, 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 नेशनल बेटा और थर्ड़ी चर्टर बेटा पहले पढ़ने आ ले, उसके बाद में मैं एफम का टौपिक शुरू करूंगा, प्रोजेट फॉन शूरू करूंगा, और एफम भी होगा, एफम भी होगा, चल बार आ एफ CMA के topic में शुरू करने जारा जिसका नाम है National and International Accounting Authority यह अगेन बच्चो ठीरी chapter है एक बोलू कि बटा CMA करें सिलाब है ना बटा जी उन्हें इन्शूट ने बहुत मस करके रखा उन्हें कुछ एकदम बहुत डेंजर चाप्टर भी देखे रखे और कुछ-कुछ ना बच्चो ठीर टॉपिक देखे रखे जो आपका स्कोर बढ़ाते हैं जैसे बुलू क्या जैसे आपके पार्ट A में पार्ट A में ना Introduction to Financial Accounting Introduction to Corporate Accounting उसके बार में National Authorities Accounting Standard हागे ने बटा उसका रहे IFRS अपने जो पढ़ाता बेटा ये पाथ शाप्टर बहुत थेरी बेशते हैं उसके बेटा अलावा ना पार्ट B में MIS बोलो, Cost Record बोलो, Valuation, Principle बोलो ये थेरी बेशते समझ चलना बेटा आपके सिलाबस में ना अल्मोस 22 में से 8 से 9 चाप्टर पूरे थेरी के पूरे थेरी के Simple है छोट रोपिक है बेटा जी तो बेटा जी एक्जाम के लिए कि स्टाटीज बेटार बच्चों कर किसी बच्चे के एक्जाम के लिए कि अच्छाट स्कोर करना है प्रैतिकल तो बेटा पको करना है लेकिन जो ठीरी के Aww अबहात ड्यफ्ट में प्रैक्टिज अपना करें से निष्ट में अइक चैप्टर आपको करें लोग एक चैप्टर करांगगा निष्ट बच्चों केтом्टर करें एक छोटष्ट बतार क्या होगा बत्सुमेन आ, अलमोस अलम अजड़्ेस आपटर के दोंगा, इसे बीस बेडिक thing रेगा, इसे लिए इसे बीसचारगा कि दोंगा और भीसचारगा इञे के आफिक ayरित हो आफिकrics में आफिक पडहाँ गाओ गा historic 25 mc को दोंगा target test की तरह होगा तो जो भी पढ़ान पुने daily perfect होगा अज जो पढ़ा उस पर कल टेस कल जो पढ़ा उस पर सोटेस पर सोटेस पर सोटेस तो बहना ऐसे पढ़ने का टेस देने का एसे बढ़ने का टेस को करके ना 15 दिन में मक्षन में खतम करेंगे सेम एफो टेंशन गैच तो ग्रूप 2 का 200 मार का बढ़न गया 15 दिन में ऐसे करेंगे बेटाजी ओके चला का नाला कि इस अब लोग पढ़ने के लिए चलो अभी इसको पहले काम करते हैं अब मैं पढ़ने जा रहाँ चाप्टर नेशनल ओंठी क्या है दिन में बढ़ने चाप्तार बढ़ने चाप्तारrendre on भूरma देख बच्चो इस ट्वराम में क्या है वाई साब बैटा, आपने CS बनने जा रहे, CS बनने, बैटा, मुझा आता हो, CS का कोर्स है ICS N डिजाइन कहा है, जसानो, ऐसे CS की तरह, अपने देश में, या अपने पूरे बैटा, दुनिया में, अपने देश में बूले, पूरे दुनिया में, इतनी सारी बैटा, और अर्गनेशन है, जैसे अपने आपे C.S.A.C.A. में अमेरिका में कुछ तो होता होगा जी या सवन बेटा जी आपको इन सभी बेटा ऑथोरिटी का एक बेसिक नौलेज होना जी तो कोई अगर बंदा आता है कोई बंदा आता हो बोलता भाई साप मेने ऑस्ट्रेलन C.A. क्या बोलता अस्ट्र के बारे में आपको एक बेसिक नौलेज तो पता होना जी इसी बेटा परपस से इनिश्यूट ने चाप्टर डॉराफ किया है तवहर बच्चेAKा बार दुनिया में क्या चल रहा है कोन काम कर रहा है कैसे काम कर रहा है उसका बेसिक नौलेज होना जी बढ़ाज जी र absorbed समी इस शाप्टर में थोड़ा सा कनिसेप्टें और बहुत सारे short form जो याद करने पड़ेंगे short form फे long form याद करने पड़ेंगे कुछ बड़ा year से याद करने पड़ेंगे कुछ committee के structure से आपको याद करने पड़ेंगे तो समझ चलना बेटा यहाँ पेश चाप्टन बेटा जी धोरा सा ज़ादा आपको मेमरी बेस पढ़ना पड़ेगा आपको ठीक है चले चलो भाई साब तो शुरू करते तो पहले बता रहा हो इस शाप्टन में जितने पर और सबके शॉर्ट फॉर्ट फॉर्ट करने अपने को ठीक है चलो बटा जी एक दम आराम से चिल मारके चिल मारके बच्छो अब देखो बच्छो सबसे प्ले बड़ा सोस्ता का नाम है आपको पता यार अईसी ए लोग फॉर्म के बोला लोग फॉर्म के लाइस से लोग फॉर्म के ए इन्शी टुटो अप शार्टर्ड अकाउंट अनुसाप इंडिया हमको क्यू बता रहे बढ़ा हम को पता है हम पिछने दो टॉपिक्स वही पढ़ते आ रहे एककाउंटिशन रहो weights IFRSO सब में पड़ते आरे अब बच्चों रहे को यहाँ पर कया बोला उन्हें क्या बोला हमको क्या बोला है इंड़े में ऐकाउंटिंग का काम गवं करनें पर इसमार बेरा हम आइसे करता है बच्चो अब देखो उन्हें क्या-क्या फैट दिया है सबसे बले हुच रहे हो आइसी ए याइ की स्थाफणा बटा कैसे होई थे बच्छो आइसी एक बेटा आइसी एए इस स्टैटुटरी बॉर्डि अरे यह क्या हो गया गयात गयाप, हाँ, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, तो असा पेन का क्रटा चेंच करता हूं, ऊके, बच्छों, ICI के बेटा सथाप्न होती, ऐस पर, Charlotty Accountancy Act, 1949, Charlotty Accountancy Act, 1949 के तेथ, ICI को मैं बेटा, इस्टाबलिष गया था बेटा, कौन सा बच्छो, Chartered Accountancy Act 1949, मैंने पहले बता है, सभी यर बाहएड करने पड़ेंगे, कौन सा बच्छो, Chartered Accountancy Act 1949, सब नालाग, पेन लेके बेटेंगे, मेरे साथ में अंडरलाने करेंगे, और बाहएड करेंगे, ओके, बच्छो, ICA का काम बेटा पता है, कि भाईस, आप इंडिया में बच्छे रिको, CA की बड़े, Chartered Accountancy Course को बेटा, रेगुलर्ड करना, यह बड़े, ICA का काम में, तेको, बच्छो, नेक्स्ट काम के बाद देखो, Institute Functions Under the Administrative Control of the Ministry of Corporate Affairs, ICA जो काम करते है, that is, under the MCA, Ministry of Corporate Affairs, तो बच्छो, पूच सकते हैं, ICA यह गवर्मेंट के कोन से, ओके बेटा, गवर्मेंट के बच्छो, कोन से, डिपार्ट में अंडर काम करते है, उसको बच्छो, वो काम करते हैं, MCA का अंडर करते है, Minister of Corporate Affairs के अंडर बेटा काम करते हैं, ओके, और ICA के बच्छो, काम का चलता है, दो एड के तेर, पहला होता है, Chartered Accountancy Act, CA Act, 1949, और दुसा बच्छो होता है, Chartered Accountant Regulation, 1988, पहला कोन हो बच्छो, CA Act, कब का, 1949 का, दुसा बच्छो क्या है, Chartered Regulations, कब के, 1988 के, इसके तहर, बच्छो, ICA का काम चलता है, ओके, बाकि, ICA का अपजीर्टों को पता हिए, बच्छो, क्या अपजीर्टी बेटा जी, इंडिया में बच्छो रेको, Accountancy के Profession को, रेगुलर करना, भाईसाब, इंडिया में, Accountancy Profession, Properly Streamline कराना, फिर बच्छो रेको, कि भाईसाब, CA जो कोर से, Chartered Accountancy करना, exam लेना, उसके बच्छों को educate करना, उसके member को educate करना, मतला कि जो भी CA बन चुके, उन्हें बटा educate करना, guidelines देना बटा जी, राइट ना, बादे बच्छों लेको, उसके बटा, आलावा, CA बनने की बाद में, कुछ बटा, post qualification course होते हैं बच्छों, कि किसी को करना होगा, वो course अवेले करके देना, आप सबको बच्छों पता है, आप सबको पता है, CA, CS and CA में, ये तीनों बेटा course अपने आप में, their equivalent to the post graduation, ये सोनों बेटा, और इसके आगे भी अगर आपको कुछ पढ़ना होगा, कुछ validation करना होगा, तो वो भी वो अवेले कराके देते हैं, इं CA हो, या ICSI हो, या ICAI हो, या ICAI या ICMI बोलो बेटा जी, ये तीनों बेटा इनिशिटूट, आपने members के लिए कुछ guidelines देते, ICAI ने, जितने भी practicing CA है, उन सबको बोला कि भाई साब, CA बनने के बाद में, कुछ आपको ethically behave करना पड़ेगा, उसके लिए ICAI ने, कुछ ethical standards शुके, सेम या ICAI है, बेटा जी, आपने CS के बाद इनिशिट ने भी, CS बनने के बाद में भी, आपको कुछ ethically behave करने के लिए, कुछ standard बच्चो दे, ये सारे बच्चो standards बेटा जी, आपको CS बेटा, professional पड़ने को मिलेगा, in the subject of ethics बेटा, CS बेटा, professional में, model 1 में, subject of ethics से, वह आपको पड़ने को मिलेगा, कि CS बनने के बाद में, आपको किस सरा से बीएव करना चीए, अगर ऐसा बीएव नहीं करोगे, तो as a professional misconduct, आपके खिलाप, क्या action लिया जाएगा, बेटा, अभी तो होता है, आप तो CS कोर्स कर रहे हो, आप स्टुएंट हो, किसी के मर्जी है, तो कभ बाद बार क्या होता, कि भाइस साअब, एक्जाम हो गया नहीं होगी, एक्जाम हो गया नहीं होगी, होगी तो कैसे होगी, पोस्मय हो गया, इस पे अनाप्शना वीडियो बनते है, तेना शो वीडियो बनते हैं, PINS Un screenshot ने क्या क्या, डिसीप्लिनरी action लिया, तो इस बार द discipline action लेंगे ना आपके वाट लगा देगी इसका देखो ना CAKWD इंशुट ने बढ़ाचा, ICI ने भी बहुत सारे बच्चों के फिजर होल पर रखे थे बहुत सा बैटा मेंबर्स के नोटीस भीजा ICI से ने भी किया, अरे मैं एक बलता हूँ देखो, प्रोटेस करना गलत नहीं है बढ़ एक अच्छे वेसे एक discipline वेसे अपना point रखना सही है देखो, ICI या ICI से क्या बोलते इंशुट पर क्या बोलते है, भाई साब तुम अपने point रख रहे हो, तुम ethical रखो तुमको अगर concern है, आप directly इंशुट से बात करो ना तो इंशुट से बढ़ बात करो लेकिन आप गलत प्लैटफॉर्म पे, गलत जगा पे अगर कोई भी इशुट रेज करोगे हम आपके साथ खिलाप action लेंगे और उसके लिए आपको, इसके लिए इंशुट कुछ ethical standard इशु करने पड़ते हैं, यह ethical standard इशु करना भी यह ICI का काम है बाकी सब टाइम पासे बाकी पढ़ लो यार को उच फर्म पड़ता है members के बाड़ा standard बताना, performance standard बताना financial reporting को छेक करना यह सब टाइम पासे बिटा है, यह सब टाइम पासे और government को policy बनाने में help करना इस सब डाइसे का काम है बच्चो देखा है, मैं सिब काम की बाते बताओ, देखो बच्चो मैं बता बोलू क्या, इस शाप्टर में बहुत सारे authorities, बहुत सारे bodies दिये मैं की वर्ड बतार, की पॉइंट बतार, चलो पहला की पॉइंट, ICI का long form वो long form बच्चो कहें, Institute of Chartered Accountants of India फिर बता, ICI कोन से एट के तहित इस्टाबलिश हुआ था ICI Act 1949 सेकंड बच्चो काम की बाते बज़ मुझ जाता ICI कोन कोन से एट के तहित काम करता है पहला, CA Act 1949 और दुसरा बच्चो कोन सा बच्चो, कोन सा था Chartered Accountancy Regulation 1988 इनके तहर काम करता है ICI बेटा, कोन से Ministry को रिपोर्टिंग करता है MCA, Ministry of Corporate Affairs और ICI काम क्या होता है, कि स्टोंस को प्रॉपर गाइडन्स देना मेंबर्स को गाइडन्स देना Accountancy इशू करना Ethics maintain करना यह सारा बच्चो ICI का काम होता है यह सब आपको पता है एकदम चिल मार के, एकदम चिल मार के बेटा ओके ओके यह होगा बच्चो तो First Body हो चुकिए First Body हो चुकिए अब Second Authority Issue to Top Cost Accountant of India जैसे बच्चो CS का बटा कोर से वैसे CA का बटा कोर से वैसे CMA का बटा कोर से CMA Cost and Management Accountant यह CWA जिसका पहले बटा नाम CWA था बच्चो अभी नाम बटा CMA हो चुका है पहले बच्चो नाम क्या था Cost and Works Accountant बच्चो अभी हम क्या बोलते हैं उनको CMA बोलते पहले लोग उन्हें बोलते थे CWA बोलते थे Institute of Cost Accountant of India Short form क्या है? I.C.A.I. उसका भी short form क्या है? I.C.A.I. वहाँ पर I.C.A.I. मतलग क्या है? Institute of Chartered Accountants of India यहाँ पर I.C.A.I. क्या है? Institute of Cost Accountant अभी आज के बड़ा घड़ी में दोनों बड़ा Institute में जहड़ा चल रहा है कि I.C.A. किसका नाम है? जहड़ा चल रहा है बेटा यह अभी भी बेटा यह केस बुलो किया? Code के अंडर चल रहा है बेटा केस है इसका बच्छो पहले बेटा नाम क्या था? Institute of Cause Work Accountant of India पहले बच्छो नाम था उनका क्या नाम था? Institute of Cause Work Accountant India I.C.W.A.I. यह पहले नाम था बेटा अभी इसका नाम क्या हो चुका है? I.C.A. Institute of Cause Accountant of India ओके नेक्स बच्छो देखें अब देखो काम करते हैं बच्छो I.C.A.I. sorry I.C.A.I. मतलब Institute of Cause Accountant of India इसको इसको इस्टैबलिष किया गया था 1944 में As a registered company under company's ad मतलब भाई साब पहले यह जो था ना जो कॉस का इस्टैबलिष ता बेटा जी I.C.A. था वो पहले professional body नहीं था वो पहले क्या था? Company था इसना बूसकते बेटा जी initially ICA was established as a क्या था बच्छो register company था बटा as per companies act उसको established क्या गया था कब क्या था 1944 में क्या था क्यू कि cause accountancy के profession को cause accountancy बतला क्या है CMA के बटा profession को promote करने के लिए उसको regulate करने के लिए उसे develop करने के लिए क्या था ये बटा कब हो था independence के पहले 1944 बहुत पुरान बटा इनिशुटूट बटा उसका 28 में 1959 को Parliament के special act के तेथ इसके institute को हमने बनाए गया बटा जी उसका act का बटा नाम क्या था Cost and Works Accountant Act 1959 C.A. का बच्छा act कोन सा है Chartered Accountancy Act 1949 और यहाँ पर बटा Act कोन सा है Cost and Works Accountant Act ICW Sorry, मतलब C.W.A. Act Simply बोले C.W.A. Act नाए Cost and Works Accountant Act वहाँ पर का C.A.B.A. Act था यहाँ पर C.W.A. Act है C.A.B.A. Act का है? 1949 का है और C.W.A. Act का है? 1959 का है 10 साल के बादा आए था उसके तहर हमने इस इस इनिश्ट की स्थापना किये इक बाद रिवाइस करते है बता बच्छो ICA सबसे पले इस्टबलिश कब क्या था? 1944 में As a रिजिश्टर कमपनी पहले कमपनी था As a professional body As a professional Okay बेटा As a professional institute इसको हमने कब बनाए 1959 में 1959 ने अपने पार्लीमेंट ने एक आड़ पास किया C.W.A. Act 1959 उस आड़ के तहद C.W.A. Institute Establish किया गया Okay बेटा जी Clear है? Next बच्चों रेको इसमें काम के बात है जो बाकी सब ठीक है सभी में वही दिया हर बड़ इंशूर्ट आपने बच्चों के लिए काम करता है आपने मेंबर्स के लिए काम करता है Okay ये सब time pass है बेटा जी कुछ काम के ने बेटा जी इसको objective बेटा पता Okay अब next बच्चों रहा IFRS Foundation अब देखा बच्चों ICA हो गया ICWA हो गया अब इंडिया के बाहर निकलते बेटा मुझे आता हूँ इंडिया के बाहर worldwide accounting standard issue बेटा कोन करता है यादे बच्चों कोन होता है issue to top यादे क्या कोन करता बेटा IASB यादे क्या International Accounting Standard Board बेटा क्या issue करेगा बच्चों IFRS issue करेगा अब इस IFRS के बच्चों regarding कुछ और भी संस्था है पहला बच्चों IFRS Foundation फर्स ये भाईसाब IFRS Foundation next बच्चों IFRS Advisory Council next बच्चों IFRS Advisory Council ये दो संस्था बच्चों पढ़ेंगे पहला IFRS Foundation दूसरा बच्चों IFRS Advisory Council प्लीज ध्यान से देखना जो पॉइंट बच्चों बच्चों बता रहा हूँ पहला बच्चों IFRS Foundation देखो नाम में इसलिए का IFRS Foundation बच्चों IFRS बेटा Foundation काम क्या होगा दुनिया भर में IFRS issue करना IFRS मतलब क्या है International Financial Reporting Standard इनको बटा issue करना इसको develop करना यह काम किसका बच्चों IFRS बेटा Foundation का बटा काम है IFRS Foundation is a non-profit पेन हे ना चलता है ना साथ में marking करने का IFRS Foundation is a non-profit making international organization responsible for developing a single set of high quality global accounting standard known as IFRS standard तुने क्या बता है IFRS Foundation is a non-profit making organization यह NPO इसका simply काम क्या है कि भाई साथ दुनिया में worldwide level पे कुछ global standard issue करना हर country के अपने-अपने standard तो है पर ऐसे standard जो global level पे कुछ common standard issue करना सभी country के मिला के common standard issue करना common IFRS issue करना इसका बेटा काम है हमको पता है वैसे भी इसका बच्छो mission देखे बच्छो इनका बच्छो mission देखे mission of this foundation is to develop standard इनका बच्छो mission के हम अइसे standard हम अइसे IFRS बनाना चाहते जिससे दुनिया बरके financial market में transparency हर कंट्री के लोग दुसरे कंट्री के में क्या चल रहा है प्रपर समझ सके फिर accountability भाई साब एक कंपनी दुसरे बच्छो देश के लिए अकाउंटेबल बने बच्छो नेक्स क्या है उनकी efficiency बढ़े बच्छो ये उनका बच्छो का में ट्रांस्परंसी लाना अकाउंटे efficiency लाना उनका काम है ये सब टाइम प्राइस है अब देखा बच्छो यार ये जो IFRS foundation इसको support करता है कुछ अले से इसको कौन भाव देता है बहुत भाव देता है उन्हें वही ने बोला है ये क्या बोला है IFRS को बहुत लग support करते है दुनिया बर की ऐसी international sounds आए जो economics में काम करें जो economy में finance में काम करें वो सभी IFRS को support करते है including G20 Financial Stability Board और World Bank there are many organizations which support IFRS वो बोलते कि IFRS अच्छा है IFRS foundation अच्छा है हमारा तुमको support है IFRS foundation तुम आगे बढ़ो हम तुमारे साथ है यह सब लोग IFRS foundation के काम को support करते है और बैटा आज के बैटा घड़ी में खुशी के बत्तों बाज है बच्छो आज गड़ी को IFRS बैटा स्टैंडर आज गड़ी में almost 150 जगा पे काम करें very good keep it up keep it up keep it up अब यह तो बच्छों आपड़ा IFRS foundation बढ़ा IFRS बैटा foundation का काम क्या होता है दुनिया भर में ऐसे standard issue करना जो सब के लिए अक्सेप्ट होने मतलग क्या है IFRS issue करनों का काम होता है इस IFRS बढ़ा foundation को support बच्छों कोन करेगा many organization including G20, IFB और World Bank यह सब लोग बैटा है जुसको support करते हैं अब हम समझेंगे यह IFRS foundation क्या है और यह कैसे काम काता है बच्छों basically IFRS foundation तीन लेवल पर काम काता है मतलब IFRS foundation में तीन member से यह तीन वहाँ पर लेवल से ओके धानने बच्छों इस फिर कुशन में आ सकता है IFRS foundation as a three-tier governance structure जैसे बच्छों अपने इंडिया में देखें बच्छों इंडिया का गवर्मेंट काम करता है इंडिया में governance काम करता है वैसे बच्छों IFRS foundation में जो काम चलता है वो जो governance चलता बच्छों वो तीन लेयर में governance चलता है पहला बच्छों रिखो फ़र्स बच्छों रिखो फस होता है standard setting board पहला बच्छों होता है IASP मैं दूबारा सुन न बता रहा हौ IFRS Foundation, तीन बच्चे लेवल पर काम काता है, पहला होता है International Accounting Standard Board, तो International Accounting Standard Board is one of the part of IFRS Foundation, तो सबसे बड़ा कोने IFRS Foundation है, उसमें first part कोने IASB, International Accounting Standard Board, सेकंड बच्चे होता है, IFRS Foundation Trustee, और तिसरा बच्चे होता है, IFRS Foundation Monitoring Board, यह बच्चे देख सकते हो, इसको बच्चे मारक कीजिए, चल बताओ, चल बताओ, सब नालाक मुझे बता हैंगे, IFRS Foundation में कितने structure हैं, कितने level हैं, सर जी, IFRS Foundation में 3 level हैं, बोलो क्या-क्या, मैं आपर लिख रहा हूँ, पहला बच्चे कोने, IASB, International Accounting Standard Board, यह पहला बच्चे level हैं, सेकंड बच्चे लिवल बैटा कोन देखें, IFRS Foundation के ट्रस्टी, IFRS Foundation के ट्रस्टीज, और तीसरा बच्चे होता है, IFRS Monitoring Board, IFRS Foundation Monitoring Board, International Accounting Standard Board, ट्रस्टीज और Monitoring Board, यह तीन लेवल पर काम चलता हैं, फिसरा बच्चो, IFRS Foundation में कितने लेवल हैं, तीन, फिर्स कोने, IASB, International Accounting Standard Board, दुसरा कोने, IFRS Foundation Trustees, तिसरा कोने, IFRS Foundation Monitoring Board, यह तीन लोग मिला के, यह तीन बड़ी मिला के, IFRS Foundation काम चलता है, अब हम एक के चीज़ को हम लोग अच्छे से बच्चों डिसकस करेंगे, और इसके बेटा अलावा, इसके बेटा अलावा, और एक बेटा संसा होते हैं, जो बाहर से होते हैं, that is, IFRS Advisory Council, प्लीज समझना, IFRS Advisory Council अलग है, यह हम क्या पढ़ रहे हैं? IFRS Foundation पढ़ रहे हैं, इसके बेटा अलावा, और इक बेटा क्या होता, IFRS Advisory Council, इसके बेटा क्या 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 करते हैं, आइडवाईज देगे, किसको बच्छो रहे को, ट्रस्टीज और बोर्ड को, बच्छो, IFRS के जो ट्रस्टीज है, उनका जो बोर्ड है, उन्हें सब को, बच्छो, गाइड़न्स देने का, उन्हें काउंसली करने, बच्छो, काम एड़ा कौन करता है, IFRS Advisory Council करता है, ओके, ह बच्छो, मने बेसिक बता है, चलो मुझे बता हौ, बच्छो, बेसिक मुझे बता हौ, फिर से बता हौ, IFRS Foundation, कितने लेर पे काम करता है, तीन, बच्छो, मैं सभी आपसे बासा याद करा के लूँगा, मेरे साथ सब लो बोलेंगे, सब लो बोलेंगे, याद करेंगे बटा layer कोने, third layer कोने, IFRS foundation, monitoring board, ये जो trustees है, ये जो board है, उन्हें कोन guideline करता है, उन्हें कोन counseling करता है, IFRS council, IFRS advisory council, ये और एक सवंस्ता है, इनको guidelines देती है, छोले बैटा, अब हम सबसे पहले बच्चों रेखेंगे, trustees, So why not IASB, IASB हम अलड़ी पढ़ चुके, chapter number 10 में हमने international accounting standard board क्या होता है, उसको हमने अलड़ी अच्छे से पढ़ा था बैटा, इसके लिए institute ने इस chapter में वापिस नहीं दिया बैटा जी, IFRS foundation के 3 layer थे, पहला था international accounting standard board, हम पहले पढ़ चुके, वापिस नहीं पढ़ने का, हमको क् बच्छा लोग, सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, IFRS foundation trustee हमको पढ़ना है, इनका काम क्या होता है, देख बच्छो, क्या दिये, trustees, मतलब, IFRS foundation trustee, short form हम उने प्यारसे trustee बुलाएंगे, इतना बड़ा नाम कोन लेगा, IFRS foundation trustee कोन बुलेगा, हम प्यारसे बुलेंगे, trustee बुले of the IASB, आपका जो IASB है, International Accounting Standard Board, जो IFRS issue करता है, उसका काम क्या होता है, IFRS issue करना, वो International Accounting Standard Board अच्छे से काम कर रहा है कि ने कर रहा है, उसके काम को देखना, उसे गवर करना, और ओवर साइट करना, उस पे ध्यान देना, ये बच्छो काम है, उसको चलाना और उस पे ध्या सर, इसका मतलब, उसको चला, मतलब सर, IASB को चलाना, इसका मतलब मान लो, इसका मतलब मान लो सर, अगर IASB को को standard issue करना है, तो क्या सर, ट्रस्टी उस पे, ट्रस्टी से कंसल करेंगे, ना बेटा, पास समझ ना बेटा, ट्रस्टी से पुसे काम को गवर्न करते, ट्रस्टी technical matter में interfere नहीं करते है उन्हें clearly बच्छो लाए trustees are not involved in any technical matter लेटे है IFRS, IFRS standard के regarding दोको IASB का बेटा काम क्या होता है IFRS issue करना IFRS पर जो technical चीजे उस पर trustee involved नहीं होते है ओके ये काम पूरा का पूरा किसका बच्छो बोर का होता है कुछन आ सकता है कि भाई साब IFRS का technical काम दुकों देखता है तो technical work of IFRS is responsibility of तो technical work of IFRS is only responsibility of IASB International Accountant Board वो trustees की जिम्मेदारी नहीं है पर trustees करते हैं क्या है trustees करते हैं trustees are accountable to the monitoring board a body of publicly accounting markets भाई साब trustees जोते हैं न trustees are accountable to the monitoring board आपको पता होगा तीन लेवल है IASB trustee और monitoring board IASB पे ध्यान कोन रख रहा है trustee और अब बच्छो trustee reporting किसको करेंगे monitoring board को तो trustee बेटा अगर monitoring board को report कर रहे तो trustees are accountable to monitoring board अब बेसे बेटा IASB is accountable to the trustee वो trustee को reporting करेगा and trustees are accountable accountable मतलगा है अरे किसी को जवाब देना पड़ेगा ना तो trustee जवाब किसको देंगे monitoring board को जवाब देंगे बेटा जी ठीके ये जो trustee होता ना बच्छो ये trustee बेटा हम appoint कर तीन साल के लिए हर trustee को हम तीन साल के अपड़ना चाहिए इसे क्यों पढ़ना चाहिए सरी हमाँ जिन्दगे में से use कहा इसका कुछ use नहीं बेटा कुछ use नहीं एक यूजे marks मिलेंगे हे syllabus में knowledge लो इसको story की तरह बढ़ पढ़ लो बेटा मुझे रहता आप उन वैसे भी मैं बुलू कह बेटा चो लो बोलता है तो ना सरी क्यू पढ़ रहे क्या करके बढ़ रहे बुलू क्या social media पे इतने सारी जान करें थे आपने कुछ काम की नहीं होते है फिर भी बेटा फल्दो दिमाख लगाते शे ना हाँ की नहीं social media पे आता है अमेरिका में ऐसा हो गया बच्चे पोस्चर करते है अब है अमेरिका में ऐसा हो गया ट्रम्प के लोगों ने ट्रम्प के लोगों ने पार्लिमेंट पे अटाक कर वा है एकदम social media पे trend बनता है ट्रम हाई हाई ट्रम हाई हाई वहाँ पे बिदेन जीत गया congregation बिदेन अब तुमें क्या करना है वह जीते है पे हालत में कुछ घंटा फरक पड़ता है तुम्हा यहां फरक पढ़ना है नहीं ना फिर भी पता क्या वहाँ पे धान देतो ना फिर उंगली बड़गा करते हो नो तो यह पढ़ने का वैटा यह अपने सलास का पाट है पढ़ा दे सरम को, ओके, अब चो रिखो, ट्रस्टी का अपण करें तीन साल के लिए, क्या करने का, पढ़ने का, तीन साल का अपण करेंगे, इच ट्रस्टी, इस एक्सपेक्टेट तो हैव, अंडरस्टैंडिंग, और बी सेंसीटिव तो इंटरेशनल इशू, बैटा हर ट्रस्टी को, इंटरेशनल इशू का, नौलेज होना ची, उसके लिए सेंसीट होना ची, अरे भाईसा, जब तक बच्छो ट्रस्टी इसको, सब्सक्राइब, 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 सब्सक्राइ प्रस्ती के चार जिम्मेदार दिये, इसके लग बहुत कुछ काम हो करते हैं, हम सब बताने सकते हैं, हम चार काम बता रहें, ट्रस्ती के बच्चो पहला बच्चो काम करें कि बूड, साथ मच्च रहें को, IFRS, Interpretation Committee और IFRS, Advarsy Council इन सभी के मेंबर को अपोइंड करना ट्रस्ती का बच्चो काम हैं, फिर से बता रहें, ट्रस्ती के बच्चो काम क्या होता हैं, किस-किस के मेंबर को चापोइंड करना, बूड की मेंबर अपोइंड करना, IFRS, Interpretation Committee के मेंब नुए प्रस्ती का बच्चो काम क्या होता है, to appoint the members, सेकन बच्चो काम क्या हैं था बच्चो इखो, बूड के जो Operative Procedure है, बूड जिस सरा से काम करता है, उसका का का structure क्या है, उसके Consult, बूड लोगों से कैसे Consult करता है, उसकी Procedure क्या है, ओके, इन सबको Monitor करना, बोड का जो काम का operating procedure है, बोड के जो consulting steps है, जो process है, इन सब को establish करना, और सब को change करना है, उसका बटा काम है, और भाई साब trustee का next बच्चो काम क्या आता है, हर साल बोड की strategy check करना, हर साल बोड क्या strategy अपना आ रहा है, इस साल बोड क्या strategy बोड के technical मामलों में धानी देगा, बोड का काम कैसे चलता है, किस से interact करता है, बोड पता बच्चो क्या बोड बच्चो क्या strategy बच्चो बना रहा है, वो कितने effective है, यह सब check करना बेटा, trustee का बच्चो काम है, और साथ में भाई साब, सबसे main चीज, सबसे main चीज, पैसा, अब यह सब काम करने के लिए पैसा लगता है, बच्चो, यह आपका IFRS foundation है, यह IASB, trustee, monitoring board, इन सब को चलाने के लिए पैसा मंगता है, बाई साब, तो यह सारा finance manage करना, और पूरा का, पूरा IFRS foundation का budget approve करने का काम trustee का होता है, समझ दो, तो इधाम कुछ ना सकता है बच्चो, IFRS foundation का finance यह budget approve कोन करता है, trustee करते है, फ्री से बताओ नाले, IFRS foundation में, कितने level होते हैं, 3, IASB, trustee और monitoring board, trustee, okay बच्चो, trustee के बच्चो काम बटाँ क्या होता है, IASB को govern करना, trustee बच्चो काम होता है, trustee के बच्चो member से, हम अपउण करेंगे, 3 साल के लिए, वो ऐसे बच्चो members होते, जो इंट्राइश इश्य को बारे में knowledge होता है, प्रता बच्चो, IFRS trustee का basic काम क्या आता है, board के member appoint करना, board का procedure part check करना, okay बच्चो, board का, मतला था क्या, board के काम को बच्चो, review करना बच्चो, और साथ में, IFRS जो foundation है, IFRS जो foundation है बच्चो, उसका finance manage करना, और उसका budget decide करना, ये सभी trustee का बच्चो काम होता है, अब इसमें देखो क्या बोला है, इसमें देखो ये point देखना, In exercising their governance responsibility, trustees may reconsider or amend, board's due process or recommend, for example, improvement to board's outreach activity, मतला बच्चो क्या देखिए, sometime trustee govern करते वग, कर trustees को ये लगता है, कि board के कुछ operative procedure, board के कुछ procedure में खराब ये, तो trustee board के procedure को, reconsider करने के लिए, या उसको amend करने के लिए बता सकती है, इसका मतला खिआ रहे कि, board के बच्चो के बच्चो करना, प्रोसिजर में कुछ भी गडबड लगता है, तो trustee board को ये guidance दे सकता है, कि hey board आपके प्रोशेर में हमें कुछ गडबर लग रहा है प्लीज आप उसो reconsider किजे या पर उसको amend किजे ये भी बोलने का trustees का बच्चा अधिकार होता है and trustees are accountable to monitoring board trustee बच्चो किसको report करेंगे monitoring board को IASB is accountable to trustee and trustees are accountable to monitoring board trustee अपना report submit करेंगे monitoring board को submit करेंगे ठीक है भाइसा तो ensure बच्चों हमने क्या पढ़ा बच्चों रेको IASB फाउंडेशन पढ़ा तो बच्चों IASB बच्चों फाउंडेशन में जो तीन लेयर थे बटा बस तीन मेंसे बटा अपने काम का बच्चों को बच्चों गों था इफाउरेस फाउंडेशन में तीन परतें IASB टरस्टीज और monetary board अब लेयर भाइसी ओनाने वाले नाम में इस लिखा है IASamm भाइस काम में एडवाइसे काउंचीली जो बयसाब IFRS Advisory Council is a formal advisory body एक advisory body एक advisory body माले जो body advisor दिये to the IASB to the IASB and trustees of the IFRS Foundation, please समझना board का काम govern करने के लिए board मतलब IASB का काम कैसे चलना चे, उसके member कोन होने चे, उसके काम का structure क्या होना चे, यह decide trustee करेगा IFRS Advisory Council board के member appoint नहीं कर रहा है, देखो advisory council मान लो बेटा, मैं IFRS advisory council हो, क्या मैं board के member अपड़ करूँगा, ना वो मेरा काम नहीं है, क्या मैं board का काम कास देखूँँगा, वो मेरा काम नहीं क्या मैं बच्चो, board के structure को change करूँगा, अरे वो मेरा काम नहीं है, वो काम trustees का काम तो मेरा काम के है, मेरा simply बच्चो काम के है, इस IASB मतलब board को और trustees को कुछ advice देना, कर मुझे लगता है, किसी भी मामले में, कुछ भी गड़बड लगते है, या कुछ अच्छी चीज मुझे नजर आती है, इनको सिर्फ advice देना मेरा काम है, IFRS advisory council, ना कुछ appoint कर सकता है, ना कोई procedure बदल सकता है, ना बीच में बच्च दा क्या, टांग आडा सकता है, वो सिर्फ advice दे सकता है, he can only give the advice, किसो बच्चो देने का advice बच्चो, IASB को और trustees को इनको advice देने का बच्चो उनका काम होता है, और भाई साब इसमें होते कोन है, इसमें होते कोन advice देने के लोग कोन होते रहे, चार लोग, आरे भाई समको पता है, हम जब भी कुछ करेंगे, चार लोग हमको advice देने बटा जी, वही चार लोग यह होते है, बोलते हैं, कुछ करने जाएंगे, चार लोग क्या बोलेंगी, चार लोग क्या सोचेंगे, यह भाई चार लोग है, करते हैं कुछ निए, कुछ appointment ने करनें, कुछ निए करते हैं, सिप advice यह आच्छाँ, तुम ऐसा कर रे हो, ऐसा मत करो, बैटा, ऐसा करोगे न, बहुत वाद लगेगी, यह करने हो, नहीं करने का, ऐसा है, बेटा, एडिभाईस ही लोग करते है, कुछ नहीं, हिसमें होता कोने, यह होता कोने, सर, इसमें, कुछ पता, गल्दी के आंटी क्या? गल्दी के आंटी होते हैं, मतलब कु Señor ? It consists of wider range of representative from the groups that are affected by and in the functioning of board आरे ऐसे लोग जो board के काम से affect होते हैं ऐसे लोग जिनको board के काम में interest होता है ये सभी के representative तो board के काम के आपका जो IASB board है ना उसका परचे काम बेटा क्या था IFRS issue करना उसे affect कोन हो रहा है आरे आप जो IFRS issue करना बेटा जी उसे दुनिया बर के investor दुनिया बर के financial analyst दुनिया बर के statement के user auditors regulator other professional body आरे दुनिया बर में जितने भी लोग finance में काम करना ये सब लोग affect होते हैं इन सब के representative इसमें काम करते हैं मनले जो भी लोग board के काम से affect हो रहे या जो भी लोगों लगता है कि board के काम में उनको interest होता है ये सभी लोग IFRS advisory काँसे member बच्चों बनते हैं ओके तो समझ चलना बच्चों IFRS foundation एक छोटी चीज़ थी बड़ IFRS advisory committee में दुनिया भर के लोग आएंगे रहे दुनिया भर के लोग आएंगे जिसको भी interest है हर आदमे उसमें आएगा तांग लड़ाने के लिए बोले मुझे interest है ये board के हमसे मुझे फरक पट रहा है मैं advice दूँगा हर आदमे अपना अपना पता क्या advice देगा अभी तो बच्चों ऐसे बच्चों का जाता है almost दुनिया भर के दुनिया भर के 43 organization लगभग 43 organization जैसे अपना ICA हो गया अमरिका बच्चों बच्चों का अपना अमरिका जो board बटा हो गया फिर बच्चों UK का जो board हो गया बटा जी अस्ता का बच्चों board हो गया जी राइट ना इन सभी board के representative क्योंकि बच्चों IFRS जो भी बोलेगा IASB ने जो IFRS issue के उसे बटा अपने ICA को फरक पढ़ने के वाला है IASB ने जो बटा IASB issue के बटा उसे बच्चों बच्चों के अस्तान बोर को फरक पढ़ने के वाला है तो जो भी लोग इसे अफेट हो रहे इन सब के representative बटाएंगे अभी तब बच्चों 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 दुनिया में 43 organization के रिप्रेज़री इसमें बच्चों है और साथ में बच्चों 49 individual member जो किसी के भी रिप्रेज़र नहीं है बच्चों पर जो एक्जाम कर्शन आसकता है IFRS advisory council में कोन-कोन लोगे तो IFRS advisory council में दुनिया भरके 43 organization के representatives है और 49 individual members है इन्हीं सबसे बच्चों आपका IFRS advisory council बनता है और क्या बोला है member shop advisory council are appointed by trustee हमने अभी पढ़ा था यारे trustee का बच्चों काम या दे क्या trustee का काम क्या था to appoint a member shop board बोड हो या advisory committee हो इनके member अप delicious patty बच्चो बोड या पिर advisory committee के member अप BRAND कोन करेगा trustee करेगा यार रखना बच्चो और या advisory committee ने बच्चों advisory council है बच्चों वो साल भर में दो बार मिलती कितने दिन के लिए दो दिन में कहाँ पे लंडन में ऐशे चैशे री बेटा, मतलब बोलू क्या, कुछ नहीं करने का, IFRS अड़र्जे काउंसी मिटिंग लेने का, लोगों ने डिसाइड किया, चलो बहुत दिन हो गयार, घुमे नहीं, बहुत बूर हो रहा है, चलो मिटिंग लेते हैं, तो उने क्या-क्या, फटा बड़, अरे काप लेंगे, लंडन में लेंगे, लंडन में बड़े लोगे, बड़े लोगे, लंडन मिटिंग करेंगे, मिटिंग काप लंडन में होती है, अर इससे से सब्सक्राइब है कितनी बार साल में कम से Com 2 बार मिटिंग होती motorcycle होती है, वो भी 2-2 दिन के होती है ce क्थी मिटिंगने कौन बच्छ आता है इस बैटा इस मिटिंग म焮ल आता है इस बैटा Training रेक्टर का रिसर्डम बच्छ राता है और implicit director ये सभी बच्छों डालेक्टर ये सब बेटा उसमें आते और उस मिटिंग में अपना-पना अजेंडा बोलते है और भाई साहब ये जो advisory बच्छों committee की मिटिंग होते हैं बच्छों उस मिटिंग में IASB के staff को आके update देना पड़ता है मतलग है जब भी एडवाइजर काउंसिल की बेटा लंडन में जब भी मिटिंग होगी उस मिटिंग में IASB के स्टाफ आएगा वो इसे हाँ जोड़के खड़ा रहेगा बुलेगा साब हम IASB से हमने इस साल यह हमने काम के है हमने इस साल यह है IFA रिश्यू के साब हम रिपोर्टिंग कर रहे है तो बचो IASB का स्टाफ आके रिपोर्टिंग करके जाएगा और वो साथ में बचो काउंसिल मेंबर से कुश्चन भी लेगा और जैसे वो रिपोर्टिंग करेगे ना काउणसिल मेंबर उसे दुन्हावर कोशन पूचेंगे, क्या काम किया? कैसे काम किया? क्यू किया? और लोग तब फचेंगें बताया क्या? लोगों के- कमेंट दना चुरू किया अच्छा बुरा comment लेंगे तो इस सारे question comment लेके वो stop चला जाएगा वो stop बार में आके अपने board को बताएगा और board उसके उपर सोच उचार करेगा ठीक है फिर बार मच्छो क्या आता है जब board है बच्छो बोर मतलब को ने जब भी board बच्छो बुलेंगे बच्छो टेक्निक के मतलब क्या आता है बच्छो किसी IFRS में कोई दिक्करते है बटाजी प्रोजेटर प्रायरिटी बटा board के सामने बहुत सा बटा काम है कौनसा काम पहले करना चे कौनसा काम बार में करना चे उसके बारे में भी एक मिन टेक मिन डिक मिन इक पिपिट एज एक में रुक जाँ बटरी शें जो एक में रुक जा। झाल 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 चले आगया आगया बैटरी चेंज बैटरी गई थी कैमेर के बैटरी खरतम हो गई थी I am back, I am back, I am back चलो बच्चा हम क्या देखेरें बच्चों बच्चों बेखो Advisory Council से बोर्ड क्या-क्या बाते करता है ये दोनों गपए माते हैं बहुत गपए माते हैं किस पर बच्पे माते हैं बदार इनके गपपों का subject देखो topics देखो topic यह गपूंगा हमने पूचा भाई सब क्या बाते करते हैं इतना सारे गपशप करते हो क्या gossip करते हो तो बोड़ बलते हैं हम कुछ gossip नहीं करते हैं हम advise इक उनसे से बात करते हैं हम एक तो उनसे बात करते technical agenda पे अगर हमें कुछ technical अगर problem लगता है हम उनसे बात करते हैं अच्छा ये बात करते हो साथ में अगर हमें कुछ project है अगर हमारे पास बहुत सारे project है कौनसा project पहले करना चे कौनसा project बार में करना चे उसकी priority decide करने के लिए हम council से हम लोग advice मांगते है अगर हमें project करकर कुछ issue आ रहा है उसे कैसे apply करना चे उसे कैसे apply करना उसे implement करना चे या कोई भी IFRS हमें कैसे issue करना चे उसे कैसे implement करना चे इसमें कोई भी दिक्कत अगर हमें लगते है हम advisory council से हम discuss करते हैं और साथ में हम जो भी proposal देते उस proposal भी चे कितना खर्चा आएगा और कितना benefit मिलेगा वो भी हम discuss करते हैं यह सारा बच्चों के discussion का topic होता बच्चों मतला समझ चलना board और advisory council में जो गपे होते बच्चों क्या topic बच्चों क्या होता है technical discussion करते project के बच्चों priority वो लो decide करते कोई भी IFRS कभ इशू करना चे कभ इंप्लिमेंट करना चे उसका discussion करते और उससे क्या-क्या benefit होगा और कितना खर्चा आएगा उसका भी discussion करते है ओके और इसके बच्चा अलावा advisory council क्या सिर बच्चों group of project के advice करेगी ना बच्चा advisory council single project के उपर भी advice देती है वो group के उपर भी देती है और single project के बच्चा देती है okay advise बच्चों council बच्चों काम बच्चा क्या advice देना काम होता बच्चों final बच्चों der 2016 बच्चों कोन board लेगा बच्चा किसी भी चीज़ बच्चों इसे लोग जो IASB के काम से अफेट होते जिनको भी IASB के काम में इंट्रेस होता है इन सभी लोगों को कुछ advice देने के लिए हमने advisory council बनाए इस council में कितने लोग होते है सर इस council में अभी तक दुनिया बर के 43 organization के member है और साथ में 49 individual members भी है इसके अलावा यह जो council है इसकी meeting बेटा टाप होते है वो लंडन में होते है साल में कम से कम दो बार होते है वो भी दो दिन के लिए इसकी meeting होती है और इस meeting में होता है क्या इस meeting में क्या आता है IASB board का एक member आता है वो member reporting करता है और वो उनसे कुछ question लेता है उनसे कुछ advice भी लेता है उसके बेटा अलावा इनके बता क्या यह IASBO advisory council में कुछ discussion होता है बहुत सरे मामरे में यह अपने विचार पता क्या विचार पता क्या आपे discuss करते है यह simple बेटा है इसके अलाव ज़्यादा इसमें कुछ काम करें बेटा है ठीक है चले और हाँ लास्ट बेटा काम करें इतना बच्चो काम की बात है बागी ज़्यादा काम की बात है ठीक है खेशाम में बच्चो डेफिनल बेटा स्कोर होगा देखो याँ चाप्टर ड्रा है चाप्टर में बढ़ा कुछ अलगी कंटेंट है बेटा जी बड़ ट्रस्मी काई जे स्कोरिंग वाला पार्ट है इस चाप्टर बढ़ा बुलू क्या इस टॉपी में कैसा है अच्छी बात क्या आप जो पढ़ोगे न एक्जाम में इस पर कुछ नहीं आएगा बाके डॉपी में कैसा होता है मान लो आपने टॉपी पढ़ा इश्व अश्यर पढ़ा इश्व अश्यर में कैए आपने बढ़ी सो सम्सॉल के एक्जाम में 101 वाट लग सकते बेटा जी आपने क्याश फ़लो के बहुत सरे कुष्ण के अलग से वाट लग लगे बदले इस चात्र में कैए थेरी में जो पढ़ाना वही चाने वाला है इसके बार कुछी नहीं आएगा बस आपको थेरी अच्छे से पढ़ना पड़ेगा आपको थेरी अच्छे से करना पड़ेगा ओके बेटा है सब कुछी जे बेटा जी चलो भाई साब अप नेक्स बच्छो देखे अगली बेटा संस्था अभी ते कितने होगे बोलो अभी ते कितने संस्था होगे चार होगे ना बच्छार आईसी है फिर अगें कॉस वाला अब हम पड़ेंगे पाच्छवी संस्था फिफ्थ और्गनेशन नाम से बेटा काम का बचाइड़ा होगा नाम से बेटा काम का बचाइड़ा होगा ओके इंटरनेशनल पब्लीक सेक्टर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड जार लॉंग फाम जा देखो क्या बोला बच्छरी क्या बोला देखो इंटरनेशनल पब्लीक सेक्टर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड ये कुन है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड इसका मतलब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू करेगा बढ़ कैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ना अपने जो, अपना जो ICI, ICI पेटा, basic बोलो का बच्चो, ICI पेटा जी, AS नॉर्मली, किसके बेगद जो इस्यू करेगा? प्राइवेट के लिए इस्यू करेगा, नॉर्मली, पबलीक लिब होता है पेटा, समझा क्या, यह जो IFRS बोलो के बता क्या, यह सब लोग बोलो क्या, क्या यह जो IASB, यह सब लोग भाई साब सिर्फ ना जो प्राइवेट संस्ता है, जो प्राइवेट कंपनीज है, इन सब के लिए सने शुकते हैं, बड़ दुनिया भर में जो पता क्या जो पब्लीक सेक्टर संस्ता है, अरे जो लोगों के बच्चों काम हो रहा है, पब्लीक सेक्टर का भी Accounting Proper ना जय है, तो पब्लीक सेक्टर का Accounting Proper होने के लिए एक board बनाये गया जिसका नाम कहा है International Public Sector Accounting Board तो नाम में इस लिखा बच्छो Public Sector में अच्छे से पैसा यूज हो Public Sector में कुछ जोल ना हो Public Sector में भी Public Sector भी proper accountable रहे उसके लिए कुछ standard issue करने थे उसके लिए ये board बनाया गया बच्छो नाम कहा था International Public Sector Accounting Board इसके बच्छे काम कहा रहे है It develops accounting standards and guidance for the use by Public Sector Entity ये क्या बता रहा है ऐसे standard बता रहा है या ऐसे guidelines बता रहा है ज़े use कोन करेगा Public Sector Entity तो Public Sector Entity को क्या standard फॉल्यो करने चे और क्या guidelines फॉल्यो करने चे ये board बताता है अब अच्छे देखो, यह जो बोर्ड बेटा जो काम काता है, बच्छे बोर्ड काम काता है, मुझे बताओ, दुनिया भर के पब्लिक बेटा सेक्टर के लिए बोर्ड काम करता है, अब इसको फंडिंग को देता है, यार यह बोर्ड बेटा काम तो बेटा करता है, पर इसको उसको पैसा कुन दते, इतना पैसा आता कासे इतना काम करने के लिए, बच्छो, इस बोड को बहुत लग फंडिंग बच्छो देते, बेसिकर बच्छो देखो, एशन डेवलप्मेंट बैंक, शार्टर्ड प्रोफेशनल अकाउंटंट आप कैनडा, यह सब लोग उसको फंड पब्लीक सेक्टर अकाउंटिंग बोड, पब्लीक सेक्टर में अकाउंटिंग करने के लिए, या पब्लीक सेक्टर में स्टैंडर्ड इशू करने के लिए, जो इंटरेशनल बोड बनाता, उसको फंडिंग को दे रहा है, उसको पैसा को दे रहा है, एक तो एशन डेवलप Swizer land इनके भी government इसको funding दे रहे है शुरी वच्छो बच्छो देख हो यह जो बोर्ड करें बोर्ड कबसे काव करें 2015 से बच्छों बच्छों बोर्ड काम करें और इस बोर्ड का इक ही objective बच्छों बच्छों जिससे क्या हो रहा क्या है ऐसे इस्टेंड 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 इस्टे इसे बच्छो क्या का बता क्या संदर में इसे कर रहा है by developing the high quality public sector standard उसके बच्छो high quality public sector standard issue कर रहा है उसके बैटा अलावा वो कुछ publication में डेवलप कर रहा है बाई साब इन्होंने standard तो issue के पसंद लोगों पता चलने चे बैटा जी standard पता चलने के लिए उन्हें कुछ book shop है पब्लीक इसे मतलब book चापके लोगों में awareness लाके ये public standard implement करने को लगाना और उसे public financial management improve करना इसका काम है simple बच्छो, simple बच्छो का मतलब बच्छो, public में awareness लेके आना और public का पैसा properly accountable करना इनका बच्छो काम है next यार बाकी कुछ काम की बाते है बच्छो बाकी कुछ काम की बाते हैं बच्छो इस बच्छो बोड ने बच्छो अभी तक बच्छो देखो 38 accrial standard दिये बच्छो इस बोड का बच्छो में काम बता हूँ, ये बोड का में काम का दे, बोड सिंपल ही क्या बोलता है, दुनिया में जितने भी पबलिक सेक्टर एंटिटी इन जपने आक्रुल सिस्टीम यूज करना चीए, शुड नोत यूज ऐड चैसाब बहुत बार क्या था यि उसको योजी नहीं होता है, पैसा कुछ ग्याज दे, पैसा बड़े-बड़े खराब हो गया, तो यह क्या बोलता है, आप cash basis के बले, आप accrual system use करो, इसके बड़े इस board ने बच्चो कि अभीता बच्चो 38 accrual standard बच्चो इशू किये और उसमें से 4 अभी निकलने के मूड में इस board ने बच्चो 38 standard बच्चो इशू के और उसमें से अभीता बच्चो 4 standard निकल च्चू के या फिर निकलने के मूड में है, ओके बच्चो बाकी यह वही दिया बच्चो बाकी सब time pass है, बाकी सब time pass है बटाजी यह बास धान में गरा बटाजी अभी बच्चो दो हजार पंदरा में, इस बोड का जो report आया बच्चो 2015 बच्चो इस बोड ने जो report भीजा बच्चो हमने कुछ बेटा और sound ताय बने, कुछ बच्चो बच्चो गवर्नांस रिवी ग्रूप और पब्लीक इंट्रेस कमीटी इनकी स्थापना बच्छों, तो 2015 में बोर्ड के रिपोर्ड के बार में गवर्नांस रिवी ग्रूप और पब्लीक इंट्रेस कमीटी की स्थापना बच्छों कीगे बच्छों, ओके बच्छो PIC काम बच्छों क्या आता है? पब्लीक के इंट्रेस्ट कमीटी का यह लोगों को अशुरस देना कि भाई साप इस बोड का जो काम है यह बच्छों लोगों के भलाई के लिए इस बोड का बच्छों काम है इस बोड के जो एक्तिविटी ये पब्लीक के इंट्रेस में पब्लीक को समझाना और बोर्ड के जो मतलब काम है उनका वेटा काम होता है इंटरनेशनल पब्लीक सेक्टर अकाउंटिंग बोर इस बोर का काम क्या होता है इंटरनेशनली पब्लीक सेक्टर के काम को ठीक से चेक करना और पब्लीक सेक्टर के अकाउंटिंग ले को स्टैंडर्ड इशू करना इसका बटा काम होता है और इसका बच्चो मेन बड़ा परपस बच्चो क्या आता है? पबिक सेक्टर के अकाउंट इक लिए कुछ स्टैंडर इशू करना, लोगों बड़ा उसका अवरनेस क्रियेट करना, और कुछ उसके लिए पबिक केशन बनाना, इसका बच्चो काम होता बच्चो, रैट न? इसने बच्छो अभी तो बच्छो 38 बच्छो अक्रिवल संडेट बच्छो इशू किये उसमे चार अभी निकलने के तादार पे है और जो 2015 ने जो रिपोर्ट दिया था उसके बाद में हमने दो सवस्ताय बच्छो और बनाए कौन सी गवर्नांस रिवी ग्रूप और पब्लीक इंटरेस्स कमीट हमने बनाए और पब्लीक इंटरेस्स कमीट हमने बनाए और पब्लीक इंटरेस्स कमीट बच्छो काम क्या आता है इस बोर्ड का काम लोगों को समझाना लोगों में अवर्नेस क्रेड करना इस कमीट काम होता है ओक दिमाग चल रहा है या हीवी हो गया दिमाग चल रहा है हीवी हो गया और एक कमीटी बताओ और एक कमीटी बताओ और एक कमीटी बताओ और एक कमीटी बताओ चाहिए जी और एक कमीटी बताओ हुँआ है भी हो गया हुआ हुआ है बहुत सा आ रहा नीए बहुत सा चीज़ा है है हुआ 5 पेटा गमिटी हो चूके ये बड़े-बड़े थे अगे के छोड़े मिटी और खरला सुद्धाद है चल एक काम काते है दो मिन्य कमेटिस कातो thought भी एफए हम शुरू करते है अगली बच्चो बैटा देखो अगली बच्रह्ता बच्छो देखो FRC UK Financial Reporting Council Financial Reporting Council of UK UK के बच्चों को ने FRC FRC मतलो कह है Financial Reporting Council Financial Reporting Council बतलो FRC Is an independent regulator In the UK and Ireland बच्चों देखो UK और Ireland में UK United Kingdom और बच्चों Ireland में जो auditor से जो accountant से और जो actuary से इन सबके कामकाज को देखने के लिए UK और बच्चों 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 देने के लिए जो board बना जो committee बने उसका बच्चों नाम क्या आता है Financial Reporting Council ओक बच्चों तो Financial Reporting Council ये कहा कि बच्चों UK की बटा सहुस्ता है और ये UK और Ireland के auditor, accountant और actuary को यहाँ पर उनको guidance देने का बटा काम करती है ओके और इसका बच्चों और बटा काम बच्चों बच्चों देखो UK में corporate governance लेकर आना UK के company में proper बच्चों governance बच्चों लेकर आना बच्चों इनका बटा काम होता है ठीक है ने बच्चों काम बच्चों देखो FRC का बच्चों काम देखो FRC is the UK's regulator for the accounting, audit or actually professional UK में जो auditor से UK में जो accountant, UK में जो actuaries लोग है बटाजी उन्हें सब के काम को regulate करें के बच्चों काम यह करता है हमको बटा पता ही है राइट ना हमको पता ही है और यह साथ बच्चों UK का यह corporate governance भी यह moderate करता है ठीक है बटा actuary मतलब बटा ऐसे है बच्चों लोग जो इन्शूर्न बटा काम करते आप देखो बच्चों इन्शूर्न बटा policy बटा बनाते इफारसी इफार्सी इफार्सी इफ़नडेड भय लिमड बटा गैरंट्टीट इस पार्ट्ली फंडेड गवर्मेंट अग पार्ट्ली इंडस्टिग भच्छों इफार्सी बच्चों कोने company limited by the guarantee और FRC को आदा funding बच्छो गवर्मेंट करेगा और आदा बच्छो funding industry मतलब क्या है बाकी company funding करेंगे इसके जो board of director प्रीस बच्छो इसको अपना बच्छो को बच्छो को बच्छो को बच्छो करेगा FRC के जो board of director they are appointed by secretary of state for business प्रीस की बच्तो करेगा FRC के board director प्रीस बच्छो को बच्छो को बच्छो करेगा the secretary of state for business and innovation वो प्रेटा appoint करेगा बार में काम की बच्छो बच्छो अब यह जो FRC बच्छो बच्छो FRC बच्छो board के लिए तीन committee से प्रोड करते बच्चों देखे, बटेटा समझ दा अब बच्चों देखना पर अब समझना बटाजी FRC UK का जो FRC UK का जो बटा FRC जो है, एटना, वो क्या करता बच्चों देखंगो, UK और Ireland में, UK और बटा Ireland में, UK और बटा Ireland के, UK और बच्चों करते हैं, उके, साथ में बच्छो, UK में corporate governance maintaining करने बच्छो, काम करते हैं, उके, FRC के board और बच्छो, director, अपने बच्छो, कौन करता है, बच्छो, secretary of state और business करता है, FRC का जो board, जो FRC बच्छो, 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 FRC board को support करने के लिए, 3 governance committee, प्लिज, देखना बच्छो, FRC board को support करने के लिए, 3 governance committee, FRC board is supported by 3 governance committee, पहले बच्छो को ने audit committee, second बच्छो को ने nomination committee, और third बच्छो को ने remuneration committee, दुबार बता बच्छो, FRC board को help करने के लिए, कितने committee, 3 committee, कोन कोई से सर, कुन कोई सर, audit committee, nomination committee और remuneration committee, ये तीनों बच्चों committee बेटा, FRC board को support करते, और साथ में, ये बच्चों तीन बेटा को ने, governance committee, और साथ में दो business committee भी, जैसे code and standard committee and conduct committee, मैं दुबार बता रहूं, FRC बच्चों board को help करने के लिए, तीन governance committee और दो business committee हैं, बता बच्चों, FRC बच्चों board को कितने committee support करते, पाच, पाच में से तीन कोने, governance committee, और दो बेटा कोने हमारे business committee, तीन बच्चों कोने, governance committee, गवर्नस committee में कोन आएगा, बच्चों कोन आएगे, इसमें, old committee आएगी, nomination committee आएगी, और बेटा कोन आएगा, remission committee, सारे governance committee, और बच्चों मुझे आता हो, business committee में बच्चों कोन आएगा, code and standard committee, code and standard committee, and conductor committee, ये सारे बच्चों business committee, आपको नाम याद रखने पड़ेंगे बटाजी, उसके आगे जाके, उस business committee कोन से, code and standard committee, and conductor committee, ये बेटा हमारे business committee, इसमें से, पहला बच्चों कोने, code and standard committee, इसको अगेन, तीन council सपोड करे, code and, बस याद रखने बटाजी, इना बस पड़के निकालो, code and standard committee, ये जो business committee, उसको तीन बेटा council सपोड करे, बच्चों कोन देखो, corporate reporting, audit and assurance, or actual matter, मतलब दे code and standard committee, ये तीन मैटर में advice देती है, बच्चों कोन से, corporate reporting, audit and assurance, actual matter, बस धान रखना बटाजी, और ये चंडड जो committee, पहला बच्चों कोन था, code and standard committee, दुसा बच्चों कोने, कंडड बच्चों कोने, कंडड बच्चों committee, इस कंडड बच्चों committee को, सपड़के कोन करेगा, CRR committee AQR committee and case management committee, they support the conduct committee, बाकी दिमाग मत लगा, बस पढ़के निकाल, बटाजी, पढ़के निकाल, इवार रिवाइस करते हैं, बता बच्चों, FRC board, बता बच्चों, FRC board के लिए, कितने committee है, तीन है, पाच committee, तीन कोने, governance committee, दो बच्चों कोने, business committee, governance committee कोने, nomination committee, audit committee, और कोन बेटा जी, nomination committee, audit committee, और remuneration committee, यह बटा governance committee है, और business बच्चों कोने, standard committee, और code and standard committee, आइंड कोने बच्चों अपना, कोन था, कंडग बच्छों कमीटी, okay, कोड़ और बटा संडग बटा कमीटी को बटा, तीन बटा गवर्नास हेल्प करते, और भाई साब, कंडग बच्छों कमीटी को भी तीन लोग मेटा हेल्प करते, बस धार नहीं करते, पढ़की निकाला, बाकी निमाग पन लगा रहे हैं, इसमें आज बच्छों, आज बच्छों कमीटी करते, यह सब बड़े बड़े थे, कल से यह सब छोटे बटा, और कितने पंडिंग देखें, एक पंडिंग हे साथ, फिर आट, फिर नुँँँट, दस, ग्यारा, डर्नामत, डर्नामत, बारा, और तेरा, बस, तेरा मैंसे बच्छों, 6 बेटा हो चुके, 7 बच्छे, साथ में कल करेंगे, कल टोपिक आराम से, चीर मार खतम हो जाए बटा जी, ठीके, चल बटा, अब काम करतें, नाला के काम करतें, अब बच्छों, बेक लेते, कल बेटा आमने टोपिक शुरू किया था, नाशनल एट इन्टरनेशनल आकाउंटिंग अठरिटी, यह टोपिक बेटा अमने शुरू किया था, यस, अब इस टोपिक को आम लोग और इंड करतें, आज के बटा सेशन में टोपिक खतम हो जाएगा, आज शेशन में पर जो टॉपीग है न आइट न इसमहें के अरे बहुत सा दुन्या आंबर बढ़ा ऑर से में यूस जो सा अर्टत में काम कर रहे जू पंटिंग में完全 करें में governance में काम करें उसमें से कुछ इंश्यूट की बारे में हमने कल जानकर लिया था जैसे इंडिया में बेटा कौन था अपना इसके बच्चों इसके बच्चों इसके बारे में हमने कल डिसकेशन किया था और उसके साथ में बेटा जी इंटरेशनल पे पबलिक सेक्टर अकाउंटिंग के लिए एक बेड़ा बोड था रहे ना यह हमने कल डिसकेस किये थे आयो बेटा कल जितना पढ़ाता समझाओगा मैं यह नहीं बोल रहा कि तुरन आपको मेमराइज होना चीए इसको कम से कम 2-3 बार पढ़ेंगे तो याद होगा 2-3 बार पढ़ना ही पढ़ेंगा 2-3 पढ़ना ही पढ़ेंगा एक्जाम में जब बेटा कोशन आएगा चार एमसी को जब आएंगे तो एक नाग बेटा अप्शन आपको जाना पहचान पुछ रगगगा तो आराम से टिक मार कर पाऊगे तो रटा मारने के पर इसको अगर आपने बार बार पढ़ा ना तो डेफिरिनल बेटा जी एक्ज अब बच्चों रेखें अब इस चाप्टर में नेक्स समय सहुस्ता बढ़ा पढ़ने है अपने को अगला जो कल बढ़ा यहाद तक अपना हो चुका आता एफारसी बेकल हो आता छे बेटा होए थे ओके आज बेटा हमको पढ़ना है साथवी इनिश्यू बढ़ा पढ़ने सेवन देश्यों में पढ़ने है सेवन देश्यू दो अब बटा चिए अब बच्चों रेको सात्वी बच्चों कमीटी बच्चों रेकेए सात्वी बच्चों यहाँ पर है इनिश्यू बटाजी युडोपियन फाइनाइन्शल रिपोर्टिंग एडवाईजिग रूप न नाम में बच्चों क्या लिखे पुपट नाम मइ बटा लिखे ए? European Financial Reporting Advisor Group E.F.R.A.G. नाम में क्या देखो? European Financial Reporting Advisor Group मतला, इन सिंप्लेज बात है बटा European countries को इसका बड़े नाम में शिलिखे European countries को Financial Report में Advise करने के लिए European countries को अपना Financial Reporting कैसा करना चिएbedra European countries को accounting के तर प्रह लिए एडवाइजरी ग्रूप गुझ इशक नहीं कररें यह कोई どう is that यह कोई accounting standard board नहीं है यह इडवाइजरी गूप यह सिंपली क्या बता रहा है European countries को effective reporting Effective Accounting कैसे करना चे उसमें को तकलीफ आईगी तो Advise देना हमारा काम है इनका बच्चो काम है अब बच्चो देखो अब इसके Key Point दो जो काम के बाते बच्च आपने हो पता हम काम के बाते पढ़ते हैं देखो क्या बोले European Financial Reporting Advisory Group बच्च याद रखना इस शाप्टर में जितने भी संस्था है इनके Long Form बहाइड होने ची इस Long Form पर एक्जाम में एक दो कोशन आते मतलब आते ची Simple Scoring यार European Financial Reporting Advising Group ये कोने बच्च ये Private Association है ये कोई Government Association है ये बच्च प्राइवेट आसोशन है बच्च ये और इसकी बच्च सापना कब रहे है 2001 में इसे सापना हुई थी और ये कब हुई थी With the Encouragement of European Commission European Commission ने बोलाता भाई कुछ करो यार कुछ करो European Commission ने उनको उच्च काया क्या तुम खाली वल्ले बहटे हो कुछ तो काम करो कुछए आडवाईस का काम करो तो European Commission के Encourage करने के बार में European Commission के encouragement उनके मतला उनको बोला क्या चलो कुछ तो करो तुफानी करो वो बोलने के बार में इस बेटा साउस्था के सापना हुई क्यों ही पर चलो Public Interest में हुई थी और इस साउस्था के बेटा जी, मेंबर को ने, इसके मेंबर को ने, अरे कुछ ने बता क्या है, European Stakeholders और National Organization, यूरोप के जो इन्वेस्टर थे, यूरोप के बेटा जी, बहुत सारे बेटा जी, औरगनेशन थे, वहां के लोग इसके मेंबर थे, इनका काम क्या है, इनका बच European Public Interest by developing and promising European views in the field of financial reporting and ensuring these views are properly considered in the IASB standard setting process and related to the international debate, simple भाशन बूले क्या बोलना चाहते हैं, इस बच और व्यूस के है, आप सबको बच्चों पता है, आप सबको बता है, दुनिया भर में standard बेटा सेट कोन का था, IASB, International Accounting Standard Board, IASB, क्या इशू करता है बच्चों, IFRS, भाई साब IASB, दुनिया भर के सभी countries के लिए, IFRS इशू करता है, अब common sense की बात है, आप सबको पता है बेटा जी, IFRS इशू करने के लिए, हमने IASB की सापने की थी बेटा जी, बड़ा IASB is a part of the IFRS Foundation, यह सोनो बेटा ज और आपको पता है, IFRS Foundation जब काम करता है, तो उसे बहुत सा लोग उसे आडवाईस देते हैं बेटा जी, उसे एक बच्चों करता है, IFRS Advisory Council, उसे आडवाईस देते हैं, उसी तरह से बेटा जी, IFRS Foundation बोलो, यह IFRS Board बोलो, यह IASB बोलो, जब IFRS इशू करता है, तो जब I IFRS इशू करता है, तो IFRS इशू करते वग, उसे European countries का structure ध्यान रखना पड़ेगा, बेटा common sense की बात्यार, हर देश का, हर बेटा देश का system अलग होता है, हर बच्चों देश के बेटा कानून बेटा अलग होते हैं, हर देश के लोगों का approach अलग होता है, उनकी सोच बेटा पड़ेगा, यही तो उसका काम बेटा जी, यह बेटा काउंसली क्या करता भाई साब, वो IASB को जाके बताता है, कि आप जो IFRS इशू कर रहे हो, करो कोई दिकरत ने, लेकिन भाई साब, यह European लोगों का यह कहना है, European लोग ऐसा कहते हैं, कि ऐसा होना जहें, तो प्लीज IASB and European people, युरोप के जो लोगे, युरोप के जो अलग अलग जो देश है बेटा, उनके व्यूज और IASB, इनके बिचा कनेक्टिंग ब्रीज हैं, यहां से व्यूज जो को युरोप का हर बंदा बेटा जाके, IASB को बोलने सकता बेटा जी, तो यह बेटा ओर्गनेशन, य कोई अगर कंपने बोलते हैं, साफ ऐसा, अइसा, अइसा अइसा होना ची, हो सकता है, किसी कोई देश बेटा बोलता है, अइसा नहीं होना ची, यह सारे व्यूज आए, एस बी को जाके बताता है, और इसको पर IASB, अपने IASB में कुछ बाती इंप्लिमेंट करेंगे, नही का बोले है, European Financial Reporting Advisory Group, Financial Advisory Group, इसका बटा काम क्या होता है, तुस सर, इसका काम क्या है, European Public का इंट्रेस सर करना, European Public का का काम होना ची, European Public का जो इंट्रेस है, उनका जो ओपन है, वो सर होना ची, by developing and promoting European View, यह क्या कहता है बच्चो, European View डेवलप करता है, और उसको प्रमोट करता है, in the field of Financial Reporting, European लोगों के Financial Reporting बारे में क्या व्यूज है, उनके क्या सोचे, वो बताना, और यह बेड़ा व्यूज बेटा, किसको बताना बच्चो, IASB को बताना, और उनको बोलना कि यह व्यूज आप, IFRS बनाते हैं, उसको यूज कीजे, यह सब बताना बच्चो, इसका बताना बेटा बच्चो बारे में क्या व्यूज बोला है, IFRASE का ultimate aim क्या होता है, इसको बेटा क्या करता है, यह बेटा क्या करता है, European Commission को एडवाइस देता है, whether newly issued or revised IFRS meet the criteria in the IAS regulation, बाले सिंपल बच्चो बेटा बच्चा में, देखो यह जो सवस्था यह बेटा क्या क्या क European views IASB को जाकर बता दिए IASB ने उसके उपर IFRS इशू के बड़ जो IFRS इशू के वो European लोगों के लिए अच्छा है या बुरा है या उस IFRS को as it is accept करना चे या modify करके accept करना चे उसके बारे में European Commission को ये guidelines देते हैं ठीक है इनका simple बच्चों काम कहाता है advice देना IASB को advice देंगे और European Commission को advice देंगे और भाई साब देखो क्या बुला है ये संस्था बेटा जी ये संस्था member है किसका European delegation to the IASB board बेटा जी आपको पता हमने कल पढ़ा था IASB International Accounts board काम अच्छे से बड़ा चलने के लिए बहुत सारे संस्था बेटा उसे advice देते हैं यादे बेटा जी उसके बड़े advice है बड़े council भी था यादे क्या आप बच्चों ऐसे जो भी संस्था advice देते उनका एक member है बेटा European लोगों का जो डेलीकेट है European लोगों के view जो बताता है उसका one of two member को न बच्चों ये तो ये बेटा जी European लोगों के बिहाब पे ये IASB को बताता है कि European लोगों क्या view जे ये तो हमें पता ही है चलो और किस-किस के बस द्यान रखना बढ़े है ये किस-किस के बच्चों मेंबर है ये सोस्ता बच्चों देखो पहले किसका बच्चों मेंबर है IASB मतलब इसका तो मेंबर है साथ में बच्चों देखो Accounting Standard Advisory Forum का मेंबर है ये Account Advisory Forum का मेंबर है और साथ में बच्चों देखो International Forum of Accounting Standard Setters International Forum of Accounting Standard Setters इसका मेंबर से अच्छी बात है बैटा, क्या फॉरा पड़ रहा है? अब बच्छो इस पर देखो, काम के बात है बता रहा है, बच्छो काम के बात है बता रहा हूँ इस Board का, इस Advisory Council जो Board बटा, इसका जो President है इसका जो President है, is a Member of IFRS Advisory Council अगर आपको याद होगा मैंने कल बता आता, IFRS Advisory Council में दुनिया भर के 43 organization के member होते हैं, और 49 individual member भी होते हैं, याद है बिटा जी, तो IFRS Advisory Council में दुनिया भर के 43 organization member हैं, तो उस 43 में one of the organization यह हैं, तो इस organization का member भी advisory council पे रहता है, इस में से कोन है बच्चो, इस organization जो president है, इसका जो president है, he is a member of the IFRS Advisory Council, तो IFRS Advisory Council में जो 43 संस्थाओं के member है, उसमें से एक संस्था यह है, इसका president उसका member है, ओक बेटा जी, बाकी बेटा जाले इसका काम की बात हैं नहीं, एक बार short में, revise कर इसका बेटा purpose, एक बार revise करते हैं, द काम में लिका है, European Financial Advisory Group, इसका बच्चो में बेटा काम क्या आता है, European लोगों के financial reporting पे जो भी views है, यह views, IASB तक पोचाना, और IASB को IFRS issue करते हो, उसके बार में ध्यान रखने को लगाना इनका काम है, एक बार IASB ने IFRS issue के, उसके बार में, वो IFRS, European countries ने as it is follow करने चाहिए, यह उसको modify करने चे, उसके बार में European Commission को guidance देना भी इसका काम है, बेसिकल बच्चो इस साउस्ता की स्तापना हुई थी, European Commission के advice के बार में, European Commission ने जब उसको encourage किया, तब यह साउस्ता की साउस्ता बनी थी, और यह साउस्ता बेटा, बहुत लोगों की member है, उस पर से एक बच सब को समझ में आ रहा है, सब को समझ में आ रहा है बेटाजी, सब इसे comfortable है, यह अपने यार पढ़ाता कल, एकदम chill मार के, sorry, याद हो कि इसमें से ज्यादा इसमें दिमाग लगाने के बात नहीं है, अब बच्चो रेखो, यह जो EFRAG, इसके general assembly भी है, इसके general assembly बेटा, इस Financial Reporting Advisory Group का जो एक assembly, उसका बच्चो काम के है, उसके बच्चो assembly के तीन kwa में, पहला बच्चो काम बच्चो रेखो, इस administrations group का budget fix करना और उसके financial center बच्चो, असे बच्चो का बेटा काम क्या हता है बच्चो, इस बच्चो रेखो, असे बच्चो रेखो, असे बच्चो का EFRAG का जो General Assembly, इसका बैटा काम क्या होता है, कि भाई साथ, इस Advisory Group का Budget बनाना, इसके Financial Statement बनाता है, और इसके Financial Statement भी Approve करता है, Okay, और इसका काम क्या होता है, अरे भाई साथ, आपका जो EFRAG का जो Board है इस Board के President को Appoint करना, इसके Vice President को Appoint करना और इसके Members को Appoint करना भी इसका काम है, तो General Assembly का पहला बैटा काम क्या होता है, budget को अप्रूब करना और इसके financial पो अप्रूब करना से काम है second बच्च उसका काम क्या है इसके president, vice president इसके members को appoint करना इसका काम होता है और इसका president, इसका president कोन recommend करता है European Commission देखो बेटा president appoint कोन करेगा general assembly EFRAG European Financial Reporting Advisory Group Board का president appoint कोन करेगा general assembly, but ओप president कोन होना चीए, उसका नाम कोन बताएगा, European Commission European Commission नाम सजेस करता है और उस नाम को बेटा approve कोन करता है, advisory council उसको approve करता है sorry, general assembly उसको approve करता है, clear है बेटा जी और बाद बेटा इसके बेटा और बेटा काम क्या होता है, कि बाद साब board पे काम के नज़र रखना, it exercising general oversight of board बाद साब इसका जो board है, उस board के काम पे नज़र रखना, board अपना काम अच्छे से कर रहा है पर नहीं कर रहा है इसका काम है, तो बता बच्चो general assembly के काम कितने, तीन पेला बच्चो काम क्या है, बज़र बनाना financial statement को अपरू करना इसका काम है, सेकंड बच्चो काम क्या है, सेकंड काम क्या होता है सर जी, इसके president, vice president member को अपउइंड करना president basically recommend कोन करेगा, European commission appointed general assembly करेगी, और तिसरा बच्चो काम क्या आता है, इसके board को over side करना मतलग क्या, board के काम पे उपर ध्यान रखना बटा इसका काम है, एकदम chill मार के ठीक है, सब से comfort है बटा जी, ये कोन था, European financial reporting advisory group European लोगों के views बताने का ये काम करता है clear है भाई साब अप next बच्चो और्गनेशन है ये बहुत इंपोर्ड बच्चो बहुत इंपोर्ड बटा जी, इसको श्तारमार करना है financial accounting standard board financial accounting standard board अरे अभी तक बटा पुने इंडिया की बात की यूरोप की बात की ओके यूरोप की बात की UK की बात की, सब की बात के अभी अमेरिका के बात करते ना बेटा जी अमेरिका के बात करते तो ये जो बोर्ड बेटा ये अमेरिका में काम में आता है अमेरिका में ओके बच्छो अमेरिका में देखो बच्छो बेटा जी अमेरिका में मतलब युनाइटेड स्टेट्स में financial United States में accounting standard issue करना इसका काम होता अब देखसे तो बच्चों क्या देखो financial accounting standard board long form क्या है financial accounting standard board short form is FASB ये private sounds था है non profit making sounds था है इसका बच्चों क्या होता है इसका बच्चों क्या होता है कि भाई साब United States में generally accepted accounting principle issue करना या United States में accounting standard issue करना इसका बच्चों क्या देखसे तो इसका बच्चों क्या होता है और बटा जी ये जो organization बच्चों क्या है न उसको किसकी permission है एसी की security and exchange commission बटा US में security and exchange commission है इसने संस्ता को permission दिये और एक बोलू बटा जी ये संस्ता अभी बनी इसके पहले इसके पहले बटा अमेरिका में होता था accounting principle board APB बच्चों पहले बटा कोन था APB accounting principle board पहले बच्चों US में accounting standard issue बटा कोन का था APB accounting principle board था और 1973 में accounting principle board को replace किया FASB ने सबको जेपा सबको जेपा मैं दुबार बता दुबार बता तो बता मैं दुबार बता रहा है पटा मुझे आता ये financial financial account standard board ये बटा कब से बना 1973 में बना इसके पहले बटा काम इसका नाम कहाता बच्चों रेको accounting principle boards का नाम था पहले बच्चों नाम क्या था अकाउंट प्रिसे बोर एपी भी नाम था ये इसका नाम चेंज बटा कब हुआ 1973 में इसका बच्चों नाम क्या बना FASB का नाम है कोई तकलीफ है कोई तकलीफ है मैं दिख रहा हूं ना यार अरे एक में टुक जाओ जाओ एक में टुक जाओ एक में टुक जाओ झाल जैंने लुटंट कर दो को दो डिए तोको कर दोग। झाल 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 तक तक पुछाएं खुछाएं सर, Aicp और Aicp अलग है क्या है, बढ़ा, Aicp और Aicp, वेटा, अलग है, मैं Aicp पीटा आता हूँ, Aicp का ही, एक पार्ड A.P. भी है, जैसे बुलू, जैसे बुलू, बढ़ा, इंडा में बुलू का, बढ़ा, जी, इंडा में देखो, इंडिया में देखो, इंडिया में बेटा अपना ICI, right ना बेटा, ICI को ने Institute of Shattered Accountants of India, तो इंडिया में CA course run ICI करता है, right ना, ICI का एक काम बेटा क्या आता है, CA course run करना ICI का काम है, second बेटा उसका काम क्या होता है accounting standard issue करना उसका बेटा काम है एक बेटा काम बेटा क्या होता है एक बेटा काम बच्छो क्या देखे बच्छो ICA बच्छो एक बेटा काम क्या होता है CA बेटा course को रन करना उसका बेटा काम है इशू करने के लिए ICA बेटा उसने एक बोड बनाया था आपको याद होगा वो क्या था Accounting Standard Board वैसे ज़ अमेरिका में जो Chartered Accountancy उनकी जो सवस्ता है वो AICPA जैसे अपने बस ICA बेटा जी AICPA AICP का एक काम क्या होता है अमेरिका में Chartered Accountancy Course को परमोट करना उसका नाम में बताऊंगा बेटा जी उसका नाम में बताऊंगा रहिट ना और साथ में बेटा जी उसका और एक बेटा काम क्या होता है कि अमेरिका में Accounting Standard इशू करना तो AICP ने Accounting Standard इशू करने के लिए जो Board बना आया है वो था EPP जैसे बच्चों को आपने ICA ने हमने बेटा चाप्टर बेट 10 में पढ़ा था ICA ने Accounting Standard इशू करने के लिए एक Board बना आता जिसका बच्चों नाम क्या आता है ASB Accounting Standard बोड था वैसे AICPA यह जो अमेरिका का जो Chartered Accountants का सौंसता है इसने Accounting Standard बनाने के लिए एक Board बना है उसी Kendrick Board बना है इसका बच्चों नाम क्या आता है APB था अकाउंटिंग प्रिंसेप बोड था और बाद में 1973 में उसी का बच्चों नाम क्या हो गया FASB हो गया समझ बारा कि बेटा जी are you getting this point तो AICPA एक बहुत बड़ी सौंसता है और उसी का एक पार्ट यह है उसी का पार्ट है क्लेरे बेटा जी जिससे में डाउट बेटा पुछा था सबको जेपा गना शाम AICPA को रिप्लेस नहीं किया था ठीक से पढ़ो ठीक से पढ़ो AICPA का जो accounting principle बोर्ट था उसको रिप्लेस किया है बात समझा क्या देख भाई जैसे इंडाएं बेटा ICA ICA ने account ICA के बहुत सारे काम है उसमें इसे one of the come क्या है AS issue करना ICA ने AS issue करने के लिए बोर्ड कोन सा बना है ASB accounting standard बोर्ड बना है ओके बेटा जी फिर बच्चों देखो IFRS issue करने के लिए हमने क्या बना है ASSB बोर्ड बना है वैसे बच्चों अमेरिका की सांस्ता बच्चों को ने AICPA और AICPA ने account issue करने के लिए क्या बना आता APB बना आता और इस APB का भी नाम हो चुका है I A I F AB हो चुका है जी पा करना लाएक तो ये बेटा सांस्ता अभी भी है Clear A clear A clear A is a clear to everyone समझ मारा बटाजी पका ठीक है एकदम चिल मारके मैं आगे बढ़ी चलेगा बटाजी कोई बटाजी कोई confusion इस पर कोई confusion चलो चलो बटाजी अब देखो next देखे next देखे next देखो next देखो बटा next देखो चलो अब बच्छो इसका mission क्या है सिंपल से बात है यार financial account report को mission बटा क्या होगा कि America में अच्छे standard लेका ना ऐसे standard जो global level से complete करे global level के accounting के बराबर के सड़ी शुक्राइबर से काम होगा बटा वही तो दिया देखो बच्छो F.A.S. बच्छो mission क्या है to establish and improve standards of financial accounting and reporting अमेरिका में financial accounting का और reporting का standard improve करना और उसके लिए उसके लिए बच्छों देखो और इन्वेस्टर को और अदर यूजर्स को decision making के data प्रोईड करना उसका बटा काम है सिंपल बात है इसका main बटा काम क्या होता है account and issue करके अमेरिका में accounting का और reporting का standard improve करना उसका काम है यह तो बटा common sense की बटा common sense की बड़ा बात है राइट ना इसका mission की कोई ज़रूद निए टाइम पास है अब मुझे रता हूँ FASB ने काम बड़ा शुरू किया बच्छों रेको उसने काम बड़ा शुरू किया 1973 में आमको पता है बटा इससे बड़ा काम बड़ा शुरू किया US में accounting standard develop करने का उन्होंने काम शुरू किया UK US में बटा जी accounting standard issue करने का उन्होंने काम किया क्या सर इस इसा काम इतना से सर इसमें से सक्षाई इसका और वी काम है नहीं यह लिए सर लेशनेशनेफ रहे सक आ काम क्या था, account issues करने बड़ा काम था, 1984 में इसने और काम हाथ में लिया, क्या काम हाथ में लिया, 1984 में इसने क्या क्या, एक task force बनाया, क्या बनाया, देखो, emerging issues task force, इसने क्या बनाया, emerging issues task force बनाया, अब इसमें होता क्या था? क्या होता था देखेयार अमेरिका में बहुत सारी कमपनिस थी वो जब भी बैटा accounting करेतें बहुत बैठा एसा होता था कि accounting करते होंग उन्हें कुछ दिक्कोति है थी यह भै डिक्कोति हाती थी अर्वि एक task force बना है, उसका नाम इच क्या रिखा, emerging issues task force, अमेरिका में accounting करते वग, जो emerging issue आते थे, जो नए-ने issue आते थे, उसके लिए, जो task force बच्चो बना है, उसका बच्चो नाम क्या है, emerging issues task force, बच्चो क्या रिखे, emerging issues task force, इसका बटा काम है, इसका नाम बटा है, अब देखो, ये ग्रूप बच्चों क्यों बनाए बच्चों इस ग्रूप क्यों बनाए इस ग्रूप वास फॉर्म इन ओर्डर तु प्रोवाइड टाइमली रिस्पॉंस टु दो फाइनशल इशू एस दे इमर्ज मतलब भाई साब अमेरिका में कोई भी जब भी कोई फाइनशल इशू अता है उस इशू को तुरंट इस इशू तो बहुत आते बिटाजी इशू समय पर इशू पर सॉल होना चे है टाइमली इस अमेरिका में जो भी फाइनशल इश्व आते थे जो अकाउंट इम इशू आते थे उसको समय पर उसी समय पर सॉल करने के लिए यह टास्फोर बना और इस task force में FASB के लोग भी रहेंगे, इस task force में FASB के लोग भी रहेंगे, इसे 15 बेटा member रहेंगे, कुछ public sector से रहेंगे, कुछ private sector से रहेंगे, मतलब public हो, private हो, किसी भी sector में, किसी को भी financial issue अगर आता है, ये solve करने के लिए task force बनाया गया, क्लिर भाई साब, मतलब simple से बात है, उसके बच्चों काम कहा रहें, जब भी कोई issue बटा आता है, ये task force बटा, issue को solve करता था, तो लोगों को IAFB के पास जाने के ज़रो, sorry, लोगों को FASB के पास ज़रो नहीं पड़ेगे, बटा, अरे पहले FASB कितना काम बढ़ रहा था, FASB बोल रहा था, भाई साब, हम standard issue करें, ये लोगों की बात सुनते बेटे, और फिर क्या होता था, प्वेरी टीक से handle बेटा नहीं होते थे, तकलिफा देती, लोगों ने चिल्लाने शुरू किया, तो FASB ने बोला, यार मेरे पास मतने जाओ, मेरे बाद टाइम नहीं है, मैं और नेक्स बच्चे देखो, नेक्स सुने क्या बहले, नेक्स सुने पॉइंट क्या, काम के बाते बाता रहो, EITF, okay, emerging issue, task force issue, is considered just as valid as FASB pro announcement, and is included in the gap, इसका मतलब क्या है, देखो, FASB ने clearly बोला, कि भाई साथ, हमने जो task force बना है, यह task force जो बोलेगा, यह हमारा बोलना है, task force जो बोलेगा, समझा क्या बेटा, बोल रहा है task force, पर शब्द हमारे, तो उन्हें क्या बोला बाई साथ, emerging issue task force बेटा जी, emerging issue task force ने, अगर किसी चीज़ में कुछ बोला, किसी भी issue पे, task force में, अगर कुछ अपना comment दिया, task force ने, अपना कोई opinion दिया, तो यह माना जाएगा, यह FASB का opinion है, जो भी opinion, task force की task force को हमने इच बना है, तो task force को यह authority, task force, तुम बिंदास तुम opinion दो, तुम जो opinion दोगे, वो FASB का opinion है, वो FASB का statement है, ऐसा कहा जाएगा, और आपने बहुत ही बारी कोई opinion दिया, तो उसे हम लोग, उसे हम लोग, अमेरिका के general acceptable accounting principle में उसको add करेंगे, क्लिए बेटा जी, ओके, next बच्चों क्या देखें, next बच्चों देखा, अगला बच्चों ने क्या बोले, अगला बच्चों क्या देखो, पहले इसने क्या क्या A.S. बना शुरू का अमेरिका में फिर उसने बच्चो फिर उसने 1984 में क्या क्या टास्फोर्स बना टास्फोर्स बना के अमेरिका के financial issue स्वाल करने शुरू क्या उसके बाद में जो F.A.S.B. था ना वो जाके मिला I.A.S.B. अब देखो दो यार मिल रहे तशन्त होगा बिटा जी तशन्त होगा बिटा जी आरे एक अमेरिका का बच्चो बोड था और एक दुनिया का बोड है International Accounting Standard Board और दुसरा क्या था Financial Accounting Standard Board तो भाई साब 2002 में 2002 में यह जब F.A.S.B. घूम रहा था नौर्वाक में गुम रहा था 2002 में जब F.A.S.B. नौर्वाक ऐसे चलते जा रहा था न उसको रस्ते पे मिला I.A.S.B. मिला तो F.A.S.B. ने बोला हाई क्या मैं आपको जानता हूँ क्या क्या आप I.A.S.B. हो बोला हाई यार तुम कर जानते हो तो F.A.S.B. तुम को कौन जाता नहीं आरे तुम तो वर्ल वरोकरेशन हो मैं F.A.S.B. हूँ मैं अमेरिका से हूँ और आप दुनिया भर से हो पिरे दोनों के जो बड़ा मुलाकात हुई ना मुलाकात रंग लाई और दोनों ने मिला के दोनों ने मिला के कसम कही दोनों ने मिला के बेटा एक Memorandum of Understanding Issue क्या दोनों ने मिला के कसम कही और बोला भाई साब हम लोग ऐसे I.A.F.R.S. बनाएंगे ऐसे I.A.F.R.S. बनाएंगे जो पूरे दुनिया का बला होगा और F.A.S.B. ने Promise क्या F.A.S.B. ने I.A.S.B. को Promise क्या I.A.S.B. तुम I.A.F.R.S. इश्यू करो Tension मतो तुमारे I.A.F.R.S. को हमारे अमेरिका के Standard से Match कराना हमारा काम है Match करना मतलब क्या होता है Convergence 2002 में F.A.S.B. ने I.A.S.B. को Promise क्या क्या Promise क्या आपके जो International Standard है I.A.F.R.S. से उसको हम अमेरिका के Standard से Match कराएंगे हम उसका Convergence करेंगे ऐसा Promise क्या सबको जेपा क्या बच्चो सबको जेपा क्या बटाजी उन्हें क्या बुला I.A.F.R.S. और US का जो G.A.P. ता बटाजी I.A.F.R.S. और US G.A.P. का मतलग है US के Standard को Match करेंगे ऐसा उन्हेंने Promise किया क्या बात है क्या बात है और बटाजी यह जो F.A.S.B. ने है F.A.S.B. ने है F.A.S.B. था Financial Account Standard Board इसे कोई धानत रखना ची आपका पता यार हर Board के उपर कोई तो Watch रखता है बटाजी तो F.A.S.B. कोई बच्चो Watch कों रखता है Financial Accounting Foundation इसे बच्चो Financial Accounting Foundation जेसे बच्चो IFRS के लिए कोई खोनता IFRS Foundation यहाँ पर बच्चो को है Financial Accounting Foundation या जो Financial Accounting Foundation है वो F.A.S.B. पे OK F.A.S.B. के काम पे धान रखता है FASB के काम पे धान रखता है ओके बाकी सब टाइम पास है यार पाकी सब टाइम पास है ओके उन्हें क्या बढ़ लगा बच्छों जो FASB है ना बटा जो FASB बटा जी Financial Accounting Foundation उसके Member कोन तो उसके Trustee बटा कोन तो Financial Accounting Foundation जो FASB पे धान रखता बटा इस Financial Accounting Foundation के Member कोन तो ट्रस्टी बटा कोन तो बच्छों देखो एक तो अमेरिका का जो Accounting Association बटा जी अमेरिका जो AICPA बटा जी CFA का जो इन्शूट बटा जी Financial Accounting Foundation ये सभी जितने भी लोग बटा ये सभी लोग FAS के Member होते बच्छों तो FAS के Member ये FAS के ट्रस्टी बच्छों कोन तो बच्छों अमेरिका का जो इन्शूट बटा जी AICPA बटा जी CFA इन्शूट बटा जी अमेरिका का जो Accounting Association बटा जी Government के जो Finance Officer है ये सभ लोग बटा जी FAS के Member होते और ये सभी लोग मिलाके FASB के उपर Watch रखते है जी पार ना लाइक जी पार ना लाइक क्लीरे बटा जी ओके ठीक है बाकी तो जारा कुछ काम करें बटा जी बटार रिवाइस करते है हम पढ़ क्या रहे FASB Financial Accounting Standard Board बता बच्छो FASB कब बना अअगल में 1973 में पहले उसका नाम क्या था APB पहले नाम APB था AICPA केंडर APB था और APB का नाम क्या हो गया FASB कब ह existe 1973 में तबसे FASB ने क्या काम शुरू किया अमेरिका में बढ़िया Standard Issues करने का American Gap, US Gap का काम उसने शुरू किया FASP ने अपना काम कब बढ़ा है 1984 में 1984 में उसने क्या इश्च बना है Emergency Issue Task Force बना है बच्चो EITF उसने बना है और Task Force का काम क्या था अमेरिका में जो भी Financial Issue आते थे यह Financial Issue FASP के पास आना देने का नहीं है आने नहीं देने का और इसको यह Task Force रे सॉल्ट करता था और Task Force ने एक बार बोल दिया तो बोल दिया जो Task Force बोलेगा वही FASP ने बोला इसे माना जाता था और उसी को अमेरिका में जाप बोला जाता था Task Force ने बोला हमने जो बोला ना वह स्टैंडर है और वही ग्याप कहा जाएगा उसके बार में 2002 में घुमते घुमते FASP को कौन मिला IASB मिला कहा पे मिला Norwalk में मिला और Norwalk में जब दोनों की मुलाकात होई तो चाई पीते पीते चाई का सिप लेते FASB ने प्रॉमिस किया चाई की कसम है चाई की कसम खाके बोलता बार साब तुम जो IFR बोला तुमारे IFR को हमारे अमेरिका के GAP से मैच कराउंगा मैं अमेरिका के यू एस यू एस के जो GAP उससे IFR से मैच करना दोनों को कन्वरजंस करना ये मेरा प्रॉमिस रहा उसने प्रामिस तो किया लेकिन वो काम अपना ठीक से कर रहा है के ने कर रहा है वो ध्यान को नगेगा F.A.F. F.A.F. ने क्या बोला बाई साब हम तुमारे उपर ध्यान रगेंगे और इसके बच्चों मेंबर बच्चों को थे अमेरिका जो A.I.C.P.A था जो C.A.F.A. बोड़ था अमेरिका के जो फाइनेशल बेटा गवर्मेंट को आफिस रहते ये सबी लोग बेटा उसके मेंबर थे और ये सबी लोग मिलके F.A.F.A. क्या बोलते F.A.S.B. पे दान रगते थे ठीके बेटा जी एकदम चिल मारके सबको कंसेलरी है बच्छा है लोग सबको कंसेलरी है क्लियर भाई साब एकदम चिल मारके एकदम चिल मारके पे ये साई हो जाता है चलो भाई साब अगला आरा है AICPR है अमेरिका का मेन अकाउंटिंग ये एकप गज़न dec snap अपना IC है वैसे अमेरिका में को ने American Insure to Top Certified Public Accountant AICPA अरे जो FASB थे ना वो छिलू पिलू थे यह सब इसी के लिए काम करते है FASB को बोला भाई तरह बोस को ने किसके लिए काम करता है FASB ने बोला मैं काम करता हूँ AICP के लिए AICP के लिए American Insure to Top Certified Public Accountant अरे कब बना पता है बहुत पुराना रहे बहुत पुराना है यह कब बना था 1887 में देखो कितने साल पुरान है बना 1887 में यह बना था और भाई साब के 1887 उसका नाम वहीच था क्या नहीं रहे बाबाबा उसका पहले बच्चो नाम अरफ नाम कहा पे गया उसका रहे कहा नाम पेया नाम JOSH I C P A सबसे परब कर बना था 1887 में 1887 में उसका नाम क्या था AAPA, American Association of Public Accountants, और भाई साप, फिर इसका नाम बदला गया 1916 में, 1916 में उसका बच्छो नाम बना, उसका बच्छो नाम बना, Institute of Public Accountants, बच्छो नाम क्या बना बच्छो, इसका बच्छो नाम बना, और बाद में, यह जो अभी का नाम है बच्छो, इसका बच्छो कब मिला, 1957 में, 1957 में, इसका बच्छो नाम क्या बना, AICPA, इसका नाम बना, जीपा का नालाइक, तो पहले बच्छो उसका नाम बच्छो क्या था, AAPA, अपा नाम था, कब 1887 में, 1967 में, इसका नाम रखा गया, EEPA, ओके बच्छो, और 1957 में, इसका नाम हो गया, AICPA, American Institute of Certified Public Accountant, नाम में बच्छ लिखा है, American Institute of Certified Public Accountant, यार, अपना जो AIC, सॉरी, अपना जो IC है, Institute of Chartered Accountant, इंडिया, किसको मैंच करता है, CA को बच्छो मैंच करता है, वो क्या CA बनाते बेटाजी, ICSI, CS बनाते, तो AICPA क्या बनाएगा, CPA, वो क्यों मैंच CPA बनाएगा, Certified Public Accountant, जैसे इंडिया में बच्छो चार्टर अकाउंटर होते हैं, वो जैसे अमेरिका बच्छो कोन बच्छो कोन होते हैं, Certified Public Accountant बच्छो होते हैं, सब को जैपान ना लाएग, कोई तकलिप बच्छो इसमें, कोई तकलिप बच्छो इसमें, ठीक हैं, ओके, इनका बच्छो काम बटा क्या होता है, CPA बनाना है, CPA मतलब Certified Public Accountant, इंडिया में जो CPA बनाते हैं, वहाँ पे CPA डिग्री बटा होता है, तो CPA बनानों का बटा काम होता है, और भाई साफ, आज के अगड़े में, अल्मोस 143 कंट्री में काम करते हैं, एक बार तुमको CPA का मेंबर्शिप बन गया, You can work in the almost 143 countries in the world, CPA का जो डिग्री बटा ना, दुनिया के 143 कंट्री में चलता बटाजी, और लगभग 4,8,000 लोग अब तक CPA बन चुके, क्या बाते, बड़े लोगे, बाकी बटा मैं पढ़ा बच्छो, पहले बच्छो रेको, 1987 में इसका बच्छो नाम क्या था, आपा, इसका नाम क्या गया, इनिश्यू टू टॉटॉप, पबलीक अकाउंटर, इपा बेटा इसका नाम किया गया, और तब इसके मेंबर थे कितने, 1115, पहले इपा भी कोई नाम होता है, क्या, इपा नाम इतना फिमस नहीं था, सिर 1115 ते रे, बोले हैं नाम बहुत खराब है, लोगों पसंद नहीं आ रहा है, अब नाम बदलते, उन्हें क्या क्या, 1957 में नाम बदल दिया, क्या नाम क्या, AICPA, जैसे 1957 में, AICPA नाम कर दिया, नाम चेंज किया, और इससे मेंबर बड़े ना, 4,8,000 मेंबर बन गे बिटा जी, एकदम जननत, clear बेटा जी, समझा क्या, सबको कहा ने समझे is, पच्यों, इसकी बड़्य हिस्टरी थे बड़े जी, ओके, प्लेर है भाई साब और हाँ बेटा इसके बेटा साथ में बुलू इसके साथ में बुलू अमेरिका में ना 1921 में 1921 में एक और एक सांस्था बना थी अमेरिकान सोसाइटी ओब सर्टीफाइड पब्लिक अकाउंटर अमेरिकान सोसाइटी ओब मतल़ यह सीपे लोग थे ना उन्हें अपना और एक सांस्था बना था अमेरिकान सोसाइटी ओब सर्टीफाइड पब्लिक अकाउंटर ना 1921 में बाद में 1936 में हमने बोला यह तु मर जोगे बिटा जी सब को जेपा ना लाइक क्लिर भाई साब क्लिरे भाई साब क्लिरे नेक्स देखो अब ध्यांदो अभी कहाने सुनो बिटा अब AICPA जैसे बचो AICPA कैसे लाक्कों में मर बनेगे न एसे फुल फॉर्म है फिर AICPA ने क्या क्या जानेवरी 2012 में अब सुनो बिटा जानेवरी 2012 में AICPA ने फोन किया सीमा को किसको सीमा को जानेवरी 2012 में AICPA ने काम किया सीमा को फोन के ला हाई सीमा कैसे हो नालाइक सीमा मतलब लड़की नहीं है सीमा मतलब को ने चार्टर इंस्ट्यू टू टॉ टॉट अब मैनेश्मेंट अकाउंटर्ण को ने चार्टर इंस्ट्यू में लंड़न में होता बेटा सीमा लंड़न में थी पता है कि तुम लोग नालाइक ओके लंड़न का जो सीमा उनको फोन किया बोला भाई साप AICP ने बोला सीमा चलो साथ में कुछ काम करते हैं सीमा यार कब तक तो अकिली काम करेगी मैं अकिली काम करूँगा दोनों मिलके साथ में कुछ काम करते हैं और भाई साप दोनों ने जब साथ में काम क्या ना तो कमाल हो गया कमाल हो गया और दोनों ने बेटा partnership करके एक नए पता क्या profession बना है जिसका नाम था Chartered Global Management Accountant CGMA इतने बेटा profession कम थे क्या और बना है काई के लिए फोन किया इतने profession थे तुम और profession बना रहे हो कि देखो कहाने दुबार बता रहा हूं 19 2012 में 2012 में AI CPI से बोर रहा था कुछ तूफानी करते हैं उसने किसको फोन किया SEMA लंडन के सोस्ता बचो थी Chartered Institute of Management Accountant वो सारे बच्चों देखो simple बच्चों बच्चों यह क्या होता बता हो बच्चों कि इंडायमेखे सासा से लुपलिषा रहे हो बता कोष्ट अ lot शीव्चा वैसे दुनिया भरके CMA को दुनिया बरके से मेता से में को बच्चों मानेज करने के लिए सीमा होता है CIMA is a Chartered Institute of Management Accountant ये दुनिया भर के CMA का बच्चो इनिशू टे बच्चो AICPA, अमेरिका के CPA, Chartered Accountant ते और वो कोन था, दुनिया के कोन ते, CMA, Management Accountant तो दोनों मिले कोर्स पर, दोनों मिले क्योंने काम करे Chartered Accountant और Management Accountant Chartered Accountant और Management Accountant CA और CA में इन दोनों को मिला के एक नया प्रोफेशनल बनाते तेसा बच्चो नाम क्या था? Chartered Global Management Accountant ये Chartered भी थे और ये Management Accountant भी थे बच्चा जो AICPA बच्चो इखो AICPA बच्चो बनाता बच्चो कोन था? Chartered Accountant बच्चो बनाते थे CPA बच्चो बनाते थे और SEMA बच्चो बनाता कोन था? Management Accountant बनाता और दोनों ने मिला के क्या बना है? Chartered Global Management Accountant बना है Chartered भी था और Management था दोनों का भी combination था बच्चो इस दोनों का भी combination था ठीक बच्चो ये उन्होंने बीस देशों ने और पाच बटा कॉंटेन इस बटा कोर्स को अपरोल दे दिया और बात में बच्चो बताओ क्या? June 2016 में ये वापीस मिले मिलते जिगे? June 2016 बच्चो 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 रेको AICPA बटा और SEMA बटा दोनों बच्चो वापीस मिले और दोनों ने promise किया कि भाई साब हम लोग public accounting और manager accounting पर एक बढ़िया काम करेंगे और भाई साब हम दुनिया के लोग अच्छा काम करेंगे इतना बोलने के अपिस मिले इतना इस बोलना तो तो फोन करके बोलना था नो अपिस क्यों मिलने का बहाने जिए उनको मिलने के बहाने जिए ठीक है ना अच्छा काम करना तो ठीक है नमको पता है यार सब अच्छा काम करते है ठीक है समझा बच्छो ये कहानी किसके बच्चो थी AICPA की बच्चो कहानी थी ओके AICPA कहानी रासा की जुबानी ओके चलो बिटा, एक बाद देखते हैं वापर से रिवाइस कहते हैं बच्छो, AICPA, American Institute of Certified Public Account, AICPA किसके लिए काम, यह क्या करता है, भाई साब, अमेरिका में CPA कोर्स को और्गनाइस करता है, और भाई साब, इसका सबसे पहले बच्छो, नाम क्या था, आपा, यह बना कब था, 1887 में, 1887 में आपा नाम बन लोगों को पसंद नहीं है, उसका 1916 में नाम किया गया, इपा, इपा बच्छो नाम किया गया, और बाद में यह भी नाम इतना फेमस था, तो फिर बच्छो, उमने क्या किया, इसका बच्छो नाम नाम रखा, AICPA नाम रखा, इसके बड़ा साथ म उसमें मर जोगी, ताइम पासे बच्छो, और बाद में बच्छो रेखना बच्छो यह दो हजार बारा में, यह AICP किसको मिला, SEMA को मिला, और SEMA को मिलके इसने नया कोश डेवलप किया, उनसा किया, Chartered Global Management Accountant, CGA में एक नया बच्छो प्रोफिजन डेवलप किया, और अभी हमें दुसरे कसम खाई बोलते हैं, हम दुनिया के लिगो अच्छा काम करेंगे, अच्छे Accountantant बनाएंगे, और अच्छे Management Accountant बनाएंगे, एम प्रॉमिस करते हैं, यह दोने मिले कसम खाई बच्छी, ओके, तुम को जल रहे हैं, तुम को जल ना लाएं कि इनको मिलना था, भगवाड ने, चाहता है इनकी किसमत मिलने की, तुम को कही मिलता है से तुम जलते हो ठीके न, देखो भई, हर एक कर घोती है, जिसको मिलनी मिलता रहता है, ठीके न बचा, हाँ, सब तुमारे तरह किसमत लेके नई आते, ठीके, चलो, अब आगे बढ़ी है, अब आगे बढ़े मि-अब या अगे बढ़ी है जल बढ़ी, आप दसवी बेटा से शावंगी क्या सुना है, पार काम को दो मैं है, ओनी है कि अफ में सुनू ढूना है, पूर्आ हो, बरस सुनू आज FM का लिख्षर नहीं है, पुछो क्यूं, पुछो क्यूं? अब इंप लौशर नहीं रहे मैं लौशर नहीं हैं, तुम कुछ भी करें लौशर नहीं है, ठीक है ना? तुमको याद रकनी है बता रहा है, तुमको लोशर भी बना गया नालाय को तुम बदणाम करोगे कैसे कमिन लोगे क्यों बोलो क्यों ऱपने मासुम सर माहुर सर मासुम सर सेटिंग अप का SBEC का amendment session, आप सबको पता है, जो बच्चे बटा भी June में module 1 के बच्च एक्जाम दे रहे बटा जी और module 1 में जो SBE के subject बटा जी, उसमें कुछ amendment दे बटा उसके उपर मासूम सरकाज लेक्चेर बटा मासूम के लेक्चेर बटा जी, 9 बजे Yes बटा जी तो जितने बच्चे यहाँ पर ग्रूप पन दे रहे जितने बच्चे बटा दो ग्रूप दे रहे ज़रू बटा अटेंद करना आपको एक amendment का बच्चे बेसिक बटा आइडिया आजाएगा आपको रईट चले, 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 चले तीके न याईस बैटा ची और लेक्षर के बार में महुरू सर सबको पार्टी देने वाले हैं महुरू सर पार्टी मांगने का बार्टी मांगने का बारी ही से ठीके जो यूटुबपे जुड़े चिए, आज के लेक्ष्य हश्टे मासूमसर पार्टी हश्टाइग मासूमसभ पार्टी एकदम आग लगा देने का ठीके बेटाजी चलो प्रोजेट बेटा फाइनास में कल कराऊं कल बेटा कराऊंगा प्रोपीक बेटा इसे भी आज खतम हो जाएगा कल बेटाजी दाइगंट आम लोग पड़ेंगे कल दोनों बेटा सेशन में मैं साथ बजापी सेशन में और तरक्एं ल कंप्रमाइस नौ कॉंपरमाइस जालो अगला बेटा आता है Australian Board, Australian Accounting Standard Board, Australian Accounting Standard Board, बाहे साथ, इंडिया और ऐश्राल में बहुत ब्ला रिष्टा बेटा, आपने latest ही देगाओ बेटा जी, अरे इंडिया के पोटे ईंडिया के बेटा बेटा पोटे, आस्टरा में जाके ऐस्टे लड़ी के बढदा पता रहे बेटा, नहीं परिए बढ़रे तुमने लिखा हो बेटाजी राइट ऐसा नू? अगर पतार रहा रहा एंट अगर किसी पता नहीं होगा तो वही यह बता अच्छे लड़का याट ना साथ बेठाजी इन्साब बेठा अच्छो ये कब बनाते ब популяр हो इस्टेलियन गौर्में इजनसी आई यह कोई ौरच्छ के ब करें नहींट हरे जी और एब दिक्टा में चौरा को जे सहरी हिए ब्र्सक्री एक ता कितना गंदा नाम है बेटा, कितना गंदा नाम है, इंडिया में क्या आता, CA Act था बेटा, CA Act के तेर, ICA बना था, कितना छोटा Act का नाम बेटा, यहाँ पर नाम क्या है? Australian Securities and Investment Commission Act, इस आड के तहट, AASB बनाया था, बहुत छिला रहे, इसका काम क्या रहता है, AASB बनाया कीश काम होता है, काम बेटा क्या होता है, बाइस आप, इंडिया में क्या रहता है, inadequate standard issue नहीं का बैटा का होगा austral में report improve करना austral account improve करना हमकोbi क्ता है सब के काम पता है हम भुले हमको मत सिखाऊ हमको सब के काम पता है ओकी हाँ चल बैटा जी छल बैटा जी थीकर ला अब बच्छा रेखो उनका पच्छो काम कार रेखो under this act इसका बच्छो काम करें देखो to develop the conceptual framework for the purpose of evaluating proposed standard मतलब बच्छो देखो Australia में standard develop करने के लिए conceptual framework बनाना उसका base बनाना बच्छो Australia में section 334 के तहट account issue करना उटका बच्छो काम है और AS को other purpose के लिए भी बनाना उटका बच्छो काम होता है और Australia बच्छो रिको और बच्छो और बड़े काम करें बच्छो रिको Australian standard बच्छो बनाना बड़ वर्ल्डवाइज जो IFRS थे उनके साथ में मिला के कुछ वर्ल्डवाइज standard डेवलप करना बच्छो काम होता है सब काम तो हमको पता है बच्छो काम होता है और इसका बच्छो और बड़े काम क्या रता है यह सभी बच्छ चंडर बनागी यह क्या करना चाहते है Australia का cost of capital कम करना Australia में बड़े efficiency बढ़ाना इन्वेस्टर को confidence दिलाना उनका बड़े काम हमको पता है ऐसी टाइम पास रिया बता बच्छो AASP बच्छो को ने यह government सहुस्था बच्छो यह किसके अंडर बच्छो बनी थी यह बड़ा बनी थी Australian Securities Investment Commission अड के थेड़ बनी थी 2001 में बनी थी इसके बच्छो काम बड़े क्या देखे Australia में बड़े जी standard बनाना उसके लिए फ्रेमर बच्छो करना और अच्छा बड़ा काम करना इन्वेस्टो कॉंफरेंस दिलाना इस सब इसका बच्छो काम होता है इसके विजयन मिशन में क्या करना वहीत हो रहेंगे कुछ काम करने बटा जी सब इसके विजयन में की बसके बच्छे के बूलू क्या इसके काम करना बच्छा रहा हूँ AASB ने बच्छो AASB ने जो standard issue का बच्छो AASB ने जो standard बच्छो issue के बच्छो issue के एते दो टाइर में दो लेवल पर issue किते बटा जी पहला tire 1 ता रिसो tire ता, tire मतलब वो लेवल है बच्चो, रइट ना बच्चो तो AASB ने दो type के बच्चो, standard बच्चो issue के, एक ता tire 1 ता रिसो बच्चो ता, पहला बच्चो क्या tire 1 में क्या था, Australian account standard बच्चो थे, और tire 2 में क्या था, Australian account standard but for reduced disclosure इतना था बच्ची, बाकि समय दिमाग मत लगा, बाकि आपने नहीं पढ़ा तो भी चलेगा, बाकि समय नहीं पढ़ा तो भी चलेगा, नहीं पढ़ा तो भी चलेगा, Auchay, सब को वचे पा, Jesus, अगे बढ़ी चलेगा, नेक्स, ASP board, बच्छो, इस ASP के बच्छो काम के लिए बच्छो बच्छो, काम के लिए बच्छो कोन करेगा? इतने बच्छो काम की बात है बटाजी जो में जो ऐसे चार्टर बच्छो का में जो आपाउंटिंग पच्छो के आएश्यु करना बड़ ऑस्टेलिया में जो अकाउंटिंग स्टेंडर था इनका बच्छो अले सांस्टा बच्छो थी उसे क्या थे Chartered Accountants of Australia और बच्छो कोन था चरकां बच्छो नीउजन बटा जी अब देखो बच्छो सिंपल बच्छो काम की बच्छो बाते बाते बता रहो ओके देखो यार दो हजार चोदा में बच्छो काम की बाते बता रहो दो हजार चोदा में Institute of Chartered Accountants of Australia और न्यूजिलंड का जो इनिश्यू था बच्छो रहेट ना कोन था बच्छो रहेखो चार्टर इनिश्यू टूटॉटॉप Chartered Accountant of Australia और न्यूजिलंड इनिश्यू टूटॉप Chartered Accountant ये दोनों बेटा मर्ज होगे कितने अच्छे थे पेटा, दोने बोला दो संस्ता क्यों बनाने का, हम दोनों अलगल संस्ता बनाएंगे, बच्चों को दोनों बारें पढ़ना पड़ेगा, हम बच्चों का भाले के सोचते, हम दो दो संस्ता रखते नहीं है, हम दोनों को मर्च करते और merge करके उन्हें क्या बनाए Chartered Accountants Australia and New Zealand सिंपल बेटा CA Australia and New Zealand Chartered Accountants और ये संस्था बनी बेटा जी समझा बेटा जी तो 2014 में Australia का जो CA बोर था और जो New Zealand का बेटा CA था ये दोनों बच्चों merge होगे और दोनों मिला के बच्चों क्या बना Chartered Accountants Australia बच्चों बना बेटा जी और इन दोनों ने Australia बच्चों न्यूजरेंड में Chartered Accountants इसी कोर्स को ने प्रमोट किया चिल्लर था बेटा चिल्लर था बच्चों आगला बच्चों बच्चों कोन था बच्चों रेखो FRAC Canada Financial Reporting and Assurance Standard in the Canada Simple बेटा हमको बच्चों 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 काम है चाहदा मत दिखना में बच्चों को कुछ काम की बात होंगा बाकी दिमाग को तान मत लेना बेटा ओके बेटा जी नेक्स बच्चों रेखो अगला कोने यार Canadian Initiative to Top Chartered Accountant CICC क्या निकलेक बोलनेगा उसको सीसा बोलेंगे चलेगा सीसा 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 Canadian Institute of Chartered Accountant CICC कब बनाता बच्चों बच्चों रेको यह बटा Canada के बच्चों Parliament ने एक Act बनाया था उसके बच्चों तहर बच्चों को 1902 कब बनाता बटा जी 1902 में बनाता अच्छी बात है बटा यह बच्चों रेको यह नौन प्रोफिल बटा सांसा बटा यह Canada में Accounting बच्चों प्रोफेशन को डेवलप करता है यह साथ में बच्चों रेको Canada के जो gap है Canada के जो standard बटा उसको बटा issue करता है बच्चों कुछ काम की बात के इसा कुछ काम की बात निये बच्चों कि बटा निये जपान में जन्रल अकाउट, अक्सेट अकाउट शैट अकाम होता है। जपाने बच्चो बढ़ेको अच्छा सिस्टीम बढ़ेको शाया बड़े काम होता है। सब टाइम पासे है। फिर बच्चो देखो, external reporting board इंद निज्रम बच्चो देखो, बच्चो निज्रम बच्चो देखो, बड़ा board था, XRB, यह board था बड़ा जी, कुछ काम के बाते हैं, सब time passे, सब time passे बच्चो ठीक है, last के तिंचा बोर सब time pass से बच्च पढ़ना तो पढ़लो, लेकिन कुछ जादा कुछ काम खास बाते हैं, नहीं मिलेगी, ओके, छोलो बच्चो देखो, इसके बच्चो देखना, यह सभी आपके जो भी सौस्था है, इनके long form बच्चो चाहिए, इक पढ़ पढ़ के इनके बच्चो और एक बच्च लोगफार बच्चो कोण था, institute of cause accounts of India, बच्चो, नेक्स बच्चो रहेकिए, बच्चो, IASB मतलग कोण था, international account रेड़ पढ़ था, IPSAB, international public sector account रेड़ पढ़ था, FRC मतलग कोण था, financial reporting council, EFRAG, European financial reporting advisory group, FASB, financial account रेड़ अड़ था, बच्च या AICPA, American Institute of Certified Public Accountant, AASB, Australian Accountant Board, A for America, ICA, Institute of Chartered Accountants of Australia, FRAC, Financial Reporting and Assurance Standard of Canada, आपको long-form बच्चो याद करने पड़ेंगे, okay, CISA, Canadian Institute of Chartered Accountant, AASBJ, Accounting Standard Board of Japan, okay, पीटा जी, होगे, एकदम चिल्लर था, अब सब नाला के काम कर इसके MC को पढ़ते, MCQ, MCQ, MCQ तो बनते छे, एक मिल्ट रुक जा, एक मिल्ट रुक जा, MC के तो मंगते छे बबाबा, तू छोडने का, यह चप्टर नमबर क्या था, चप्टर नमबर के उनसा था रहे, चप्टर नमबर 11 था ना, बस वत ता, बच्चो, पाची मुन में MC को पर हो जाएंगे, फाइमिट सो एमिट सो जाएंगे बच्चो बस पाच बच्च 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 6 पाच मून दी फाइमिट्स, उनलि पड़ाesi मिंट्स हम MCQ घजिश्र कारेंई, फाच म một सिक्तम करते हैं, चलिए, जी आग आपका PDF चले चलरे चलरे सब चलरे बिटाजी सब इदम चलरे बिटाजी देखियां अरे क्या होगी है अरे दादा आगया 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 FRRP क्या है FRRP क्या है अभी यह नया लॉंग फर्म आगया बता ओरे बेटा एक बाग गूगल पर सरच करो जो कुछ नहीं बेटा गूगल पर सरच करो तो बच्छो बाग यह चेक करो यह फर्म फर्म अगया देखा बच्छो अप्शन बी अप्शन बेटा बी है एक डम एक्सपर्ट है गूगल में एक्सपर्ट है पटा फाइनाशल रिपोर्टिंग रिवीव पैनल फाइनाशल रिपोर्टिंग रिवीव पैनल चलो बच्छो नेक्स अगला बच्छो कुछन बटा आता आपको इमर्जिंग इश्यू टास्फोर्स वार फार्म बाए बोलो EATF किसने बनाया था किसने बनाया था FASB ने बच्छो यादे क्या फाइनाशल अकाउंटन संड़ बच्छो बोर्ड ने क्या बनाया था बच्छो Emerging Issue Task Force बच्छो किसने बच्छो बनाया था यह FASB ने बनाया था हमको पता है Q3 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 आई था मताई जी एक जस एक मिन का टाइम दो मुझे एक मिन का टाम दो यहसे एक मिन्टा Q3 Q4 Q4 Q2 Q4 झाल झाल पर पूरान बच्छो मोडुल में था यह जो बोड था बच्छो मैं वही बोला एक कुछ बड़ा मॉडुल के शुका बच्छो यह बटा आपकी इस पर अप्रिकल नहीं बच्छी अब जो नया जो मॉडुल है यह बच्छो नया बच्छु नया मॉडुलो यह बच्छो यह बेटा इसमें कुछ सांसना बडाए कट किये बटाजी अभी जितना में पढ़ाए बडाए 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 में हटा दिया गया है, इस हो कट करेंगे, कोशन कट करेंगे, कोशन कट करो बैठा जी, question 4, which or the following does not fall under the scope of Indeux AS102, हमने last of the option पड़ा दे है, बैठा जी, Indeux AS102 या दे क्या है, share base payment, बता बच्चो, इन में इसे कोईसा Indeux AS102 मतलग क्या है, Share base पर मैं नहीं आता बच्व, नहीं आता है Equity का Fair Value उसमें आता है यहा था sir मुझे आता बच्व, Ind AS में, क्या Cash पर Settile होता है? हाच, सब होता है Share में होता है बच्व, Settile? यहाँ होता है sir गडिध बेस कैसे कुछ नहीं होता है इसा बच्व, Fair Value बेटा है cash इटल बच्छ आता है, share बेस आता है, अब नम सब पढ़ाता है, Indies 102 में पढ़ाता है बटाजी अब question number 5 में, चलना आला है, question 5 को पढ़ेंगे, question 5 को पढ़ेंगे please इन में से कोन सा disclosure Indies 102 में लगता है, Indies 102 में क्या क्या लगता है बच्छो, Indies 102 में आप जिससे बेटा अग्रीमेंट बटा कर रहे हैं, Indies 102 में या थे क्या आमने पढ़ाता है, एक बेटा क्या आता है, रिपोर्टिंग एक बेटा पार्टी होती है, बच्छ अमझा क्या, Indies 102 के अनुसार, आप जो अग्रीमेंट बटा पार्टी को जो अग्रीमेंट बटाना पड़ेगा, यह से बताना पड़ेगा, और भाई साब यह शेर प्राइस निकालने के लिए, उसकी फेर वल्यू निकालने के लिए, क्या वाल्योशन में यूसके बताना पड़ेगा, हा आप आपने देखो, कोई भी एंटीटी, जब किसी पार्टे से कोई अग्रीमेंट करती है, तो अग्रीमेंट में क्या कंडिशन है, बताने पड़ेगे, अगर आप कंसिर बटा जी, शेर के फॉर्में देरो, तो शेर का प्राइस क्या होगा, बताना पड़ेगा, और यह श सब्सक्रा का बच्चो नाम एक कॉशन गलत है, इसे कट करो बच्चो, एक कॉशन गलत है, कॉशन चे कट कर दो, अब बच्चो एक कॉशन 7 को देखे, रोल लॉप CS, एक बोलू की बटा है, चेक बोलू क्या, CS के बटा बारे में न, बटा यह ओल मॉडूल में था, बड़ नए मॉडूल पइर, CS ही निकल दिया, मैं लिए, ICS है, इसकी जानकर बच्चो ओड उड मॉडूल में थी, पर new model, ICS को ऩाटा दिया, क्या बात है, अब हमको पतले के हमको पता, इसे काम करोईब, बोलो क्या प्याultural के काम करोगे, क्या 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 तुम, अकाउंट मॉ बोलो क्या होता, ऐसे काम क्या होता, बोलो, To ensure compliance of Relative Relations, बटा, कमझे रहता है, क्या company बटा, तुम सेकरेटर बल के काम करते हो, नहीं न, बटा, तुम सेकरेटर बल के काम नहीं करते हो, बच्छो, company में, जो legal चीज़े बच्छो होते, जो compliance है, उसको follow करना तुमार बटा काम होता है, company में, compliance को बटा, follow करना तुमार बटा काम होता है, option C, option C, option C आएगा, option A कोन बोल रहा है, नाला है, question, ICI कब बना, ICI बटा, कब बना, 1949, ICI कब बना, बटा, 1949, बटा जी, next, ICI बटा, किसके अंडर काम करता है, Ministry of, Corporate Affairs, जार, MC के अंडर बच्छो काम करता है, वो MC के अंडर काम करता है, next, बच्छो क्या रहे के, total number of member in the council of ICI, ICI के council में कितने members है, मुझे नहीं पता, Google पर सर्च करूँ, यह तो अपने में पढ़ाओगा, नाला, तुम्हें पढ़ाओगा, चलो, चलो, बड़ा मॉडूल निकालो, सर, Google निकालो, Google में देखके बता, गूल में देखके बता, अब जारा क्वेशन में बताओ, Google में देखके बताओ, ICI के कितने council member है, 40, 40, पक्का, बहुत सो कर लिया, तुम्हें 40 बहुत खतम हो गया, मुझे क्या करने हैं, वैसे out of seller question है, क्या फरो पड़ रहा है, चो बटा, INSY to top, कॉस अपने इंड़ा बड़ा कब बना, बच्यों कब बना था, I think 1958 में था ना, नहीं नहीं, अरे 19 कब था यार, मुझे याद नहीं आ रहा है, देख लो यार, बूल गया, मैं भी बूल गया, 1959 में था, 1959 में था, 1959 में बढ़ना था, बटा जी, Option बच्छों भी, Option बड़ा भी, Option बड़ा भी आएगा, बुक में दिया, बच्छों, बुक में दिया, ठीक है, Next देखें बड़ा जी, Next बच्छों देखें, Next बड़ा जी देखें, Question 12, IFRS का Long Form का, अमको पता यार, क्या बच्छों होता है, International Financial Reporting Standard, Option C, Question 13, Financial Accounting Standard Board, US का बड़ा जी, यह देखें, यह बड़ा क्या बच्छों देखो, यह कैसे सँचता बच्छों देखो, यह Government सेमी Government है बड़ा जी, चेको रहा, FASB कैसी बड़ा देखो, I think वो NPO तो है, मुझे पता है, लेकिन प्राइवेट या सेमी Government, इत बाद देखना पड़ेगा, FASB कैसी सँचता है, FASB, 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 FASB इस प्राइवेट आपनेट, यह प्राइवेट आपनेट, FASB इस प्राइवेट और्गरेशन, प्राइवेट देखा है बचाएजी, FASB प्राइवेट बिटा जी Question 14 ICPA अच्छे बटँ यह होना चेहते IC क्या बोलते है Issue to Top Chartered मतलब क्या बोलते है ICPA बटँ पी ए रहेत ना कब बनाता मैं ते चाहिए 1987 बच्छे उसका बच्छे नाम क्या था या बच्छे उसका बच्छे बता दिया है, कट करो बचुए, कट करो बटा जी, कट करो बटा जी, Q16, Actual बटा बोर्ड भी सिलाबस से हटा दिया है, बटा जी, FASB, बच्छो, Long Form क्याता है, Financial Accounting Center, बच्छो, बोर्ड, Option A, 17 का बच्छो, Option A, 18, APB, बता है, बच्छो, FASB का नाम पहले upb था बच live, avoid upb ंबश्यों क이식े ? I think accounting profession बुर्था ना ? Upb क्या था ? Accounting में प्ðरिंस्यों पृर्षा ना ? Apb自 the accounting icon Option action , D , Act Abigail 불uan FASB का पहले upb पहले बचाना ? non इ credah back it is accounting board ASB पर आम को Australian accounting center बच्छों board option A अस्दों बच्छों board 19 कह ये 20 European financial reporting advisory group ये accounting group ने बेटा ये advisory group है European financial reporting advisory group option बच्छों BA 21 ICSI की सपना कब होते है ISIS कब बनाता बोलो, बोल नालेक ICS के सपना कब हो थी, तुम CS बनने जा रहे है बोलो नालेक . ICS के सपना कब हो थी Q20, व्यत करें इसए कब बना थी बोलो, जनल नोलग बना चे बीटाजी ICS के सपना कब हो थी सागर मेरे बाई old module का देखने हैं पिटा हमें new module देखने हैं सागर मेरे बाई new module देखने हैं पिटा जी old module में जो चीज़ेती पिटा मत देखना new module पिटा amendment उसको follow करें you have to follow the new module पिटा जी ठीक है कुछ बच्चे बोल रहें option ए कुछ बोल्रे option बी कब बना था ICSI कुछ बोल रहे option ए कुछ बोल रहे ऊपशन ए कुछ बोल ऑप्शन भी क्या कर रहे हो क्या कर रहे हो 1980, 1980, पक्का, ICS कब बना था, 1980 में बना था, बच्छो, 1980 में बना था, चलो, it is the end of the chapter, यहाँ पर बच्छो, national authority chapter बच्छो, खतम हो जाता है, चलना लगा, टटा, बाई-बाई, बाकी हम लोग कल मिलेंगे, कल बेटा हम लोग 7 बजे मिलेंगे, कल वापस बच्छो मिलेंगे, कल topic बटाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-ब जए में बुस्तर, से में बूस्तर ,day 3 का सो हम अब एक काम करना, किसके बास करना, मुझे दे 3 के question बेटा होगा, तो can you share question दो group बेटा जी, एक बार एक काम करना, अब एक दे 3 के question का, एक बार मुझे pdfl group पे share करेंगे ओकी मिल गया, मिल गया, pdfl मुझे मिल गया हाभी अच्छा अब आभी अच्छा हो में अरी वी लोगे Ded 3 ने देखें, बैटा जी, मिन तश्थ अब श्यर्का भेटा सब्न ने दिया था शॉब श्यर का टास्थ मन ले आधा भेटा सर्थ इसच्ष Привет लेडेओ, भेटा सब्न ने दिया था। आपको दिया था issue of share का मेना task आपको दिया था day 3 में okay Day 3 में बच्चों देखो हमने बच्चों टास्क मेन आपको दिया था issue of share का बच्चों टास्क मेन दिया था day 3 मेने आप लोगं को राइड़ना, इसमें रिखे क्या बोला है सबसे पहले देखो जो question 1 था what is the nature of shares or company बच्चों पहले मुझे आता हो, shares का type कितने है फट्टा फट बच्चों थेरी रिवाइस कहते है हम सबको पता है, shares के 2 type होते है equity share or preference share भाईसाब, shares के 2 type होते है एक क्या आता है, equity share, दुसरा बच्चों क्या आता, preference share there are 2 types of share, कौन कोंसे होते, equity share or preference share yes, यह जो भी shares होते है shares का बच्चों को nature पूचा है shares are of the nature of movable property, आपको पता है का बच्चों shares का बच्चों nature क्या आता, shares are of movable property, वही लिए है का बच्चों which are transferable shares बच्चों बच्चों आप 1 person to दूसरे person को transfer कर सकते हो, so they are the movable property, याद आपके exam question आ सकता है, share sa movable हम क्या बच्चों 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 next question 2 में क्या आता, which documents contain amount of share capital with which company is registered मुझे कौन बताएगा, जिस amount के साथ में मुझे कौन बताएगा, जिस amount के साथ में company register करते है, company register करती है ROC के पास, उसे हम लोग क्या बोलते, the various types of share capital जिस amount के साथ company register करती है, उसे हमोग क्या बोलते है बताऊं दो, उसे हम क्या बोलते है जिस amount के साथ company register करती है जा दे कि बेटाँ जी, authorized capital, registered capital, एक नाम क्या होता उसका, authorized capital second नाम क्या होता है, register capital और एक बैटा नाम क्या आता है? Nominal Share Capital. क्या होता बच्छो? बढ़ा पेड़प नहीं होता दर्शन मेरे भाई नालाएक. ROC के पास जितने से आप रेश्टर बढ़ा होते हुसे बढ़ा रेश्टर कापिटर बोलते है, यह Authorized Capital बोलते है या पिर Nominal Capital बोलते है. बच्छो काप रेश्टर होते है? MOE में. तो Memorandum of Association contains the information about the Capital which Company is registered. Company कितने Capital के साथ रेश्टर होते है, बढ़ा जी? उसकी जानकरी बच्छो काप होते? MOE में उसकी जानकरी होते है. काप रेश्टर होते है, बच्छो? MOE में उसकी जानकरी होते है. इसमें MOE में उसकी जानकरी होते है. Yes or No? Next. अगला बच्छो क्ष्चन था, State Types of Equity Share Capital. बच्छो काप रेश्टर होते है, Equity और Preferences Share. इसमें से भी, Equity Share का Type पता है का, बच्छो? बच्छो, इसमें दो बच्छो टाइप होते है. एक तो बच्छो क्या आता है? Equity Share with the Voting Rights. दुसा बच्छो क्या आता है? Differential Right. बच्छो, पहला बच्छो क्या आता है? Equity Share with the Full Voting Rights. दुसा बच्छो क्या आता है? Differential Right. बस इतना धार में रिखे. बारे बच्छो क्या आता है? State in which areas Preferences Shareholders have Preferences Right. आपको पता है, Equity Share के पास Voting Rights होता है. एक बार हम रिवाइस कहते है, Difference Between Equity Share and Preferences Share. आप सबको पता होगा, Equity Share is a Permanent Capital. Equity Share का Redemption नहीं करते हैं. Equity Share हमेशा मेंचेन करना पड़ता है, बच्छो क्या सालों के बाद Redemption करना पड़ता है. पर्ला बच्छो डिफरेंस कहा है, Equity Share need not to be redeem, बड़ प्रिफरेंस शेर का Redemption करना पड़ता है. Second बच्छो डिफरेंस बैटा यह है, Second बच्छा लोग, डिफरेंस से आपे यह है, कि Equity Share के case में, Equity Shareholder को Voting Right मिलते हैं, Equity Shareholder को Voting Right मिलते हैं, Equity Shareholder को Voting Right मिलते हैं, बड़ प्रिफरेंस शेर होलडर को Voting Right नहीं मिलते हैं, बट बट बट, प्रिफरेंस शेर होलडर के पास कुछ Additional Right होते हैं, जिससे हैं बोलते हैं, Preferential Right, प्रिफरेंस शेर होलडर के पास, दो जगा पे preference होता है, जब भी कोई Company, Dividend Declare करते हैं, जब भी कोई Company, Dividend Declare करते हैं, सबसे पहले हम Dividend, किसको देंगे? Preferential, तो प्रिफरेंस शेर को, पहला preference होता है, In the case of Dividend, सबसे पहले दिविडend, हम किसको देंगे? Preferential को, और बचात हो मिलके किसको देंगे? और जब सारे external liability pay करते हैं, asset में से liability pay करने के बाद में, जितना पैसा बचता है, सबसे पहले बैटा, हम पैसा किसको बच्चों pay करेंगे? Preference share को, और बचेगा तो equity share को, तो Preference share have right in the case of the payment, सबसे पहले बच्चों payment किसको मिलेगा? Preference share को, तो Preference share को, दो preferential right होते, in case of dividend, सबसे पहले किसको देंगे? Preference share को, और साथ में बच्चा लोग, in case of बेटा जी, यहाँ पे क्या बोलते? Winding of time पे, पहले पैसा किसको देंगे? Preference share को देंगे. Next question क्या बोला है? Difference between equity share and preference share. मैंना भी बता दिया. Refund मतलब, किसका होता है? Preference share का. किसका नहीं होता है? Equity share. But equity share में buyback के through capital कम कर सकते हैं. Right of dividend. Dividend सबसे पहले किसको मिलेगा? Preference share. बचेगा तो equity share. Equity share का dividend का rate fixed नहीं होता है. Preference share का dividend का rate fixed होता है. Preference share, sorry. Preference share rate बर जो fix होता है. equity share का dividend का rate. Decide करते, board of director कौन भच्छो board of daughter decided करते हैं. बाध में क्या है? Right to vote. Right to, बच्छो vote. बच्छो, voting का rate किसको होता, बच्छो equity share को होता है, preference share को. Voting का right नहीं होता है. Redemption किसका होता बेटा? Preference share का होता है, equity का नहीं होता है. Yes. प्रिफरेंट शेर मतलग क्या होता है एसे शेर जो प्रिफरेंट शेर के तरह भी हो करते है मतलग सम्टाइम कुछ ऐसे शेर होते है प्रिफरेंट शेर जिनको बेटा आप पता क्या डिविडेंट के केस में प्रिफरेंट शेर बट इनकेस वाइंड प्रिफरेंट शेर जिनको बेटा प्रिफरेंट शेर मतलग भले वह प्रिफरेंट शेर नहीं है बड़ प्रिफरेंट शेर की तरह उन्हें राइट मिलता है deemed a preference share, तो preference share के feature, preference share के दो feature है, एक तो voting right, sorry, एक तो बच्चो क्या आता है, dividend उनको सबसे पहले मिलता है, और दुसरा बच्चो राइट क्या आता है, winding up के time पे, पहली priority मिलते है, ऐसा कोई भी share, जिसको ये दो में से, कोई भी एक जगा पे priority मिल रहे, उसे हम बोलते है, deemed a preference share ब what a very preference share, बटाजी, preference share के अलगला type होते है, सबसे पहला, on the basis of dividend, आपको पता होगा, cumulative preference share and non cumulative preference share, अब इसका मतलब के है, देखो जहरी सी बात है, आप equity share holder हो, या preference share holder हो, आप equity share holder हो, या preference share holder हो, आपको dividend बटाजी, का मिलता है, बेटाजी बच्चो देखो equity share हो बेटाजी preference share right now okay मैं आपको क्या बता रहा था बच्चो equity share हो बेटा preference share दोनों को बेटा dividend दोनों को बच्चो बेटा dividend बेटा कम मिलता है profit होने के बाद simple से बात है बेटा profit होगा तो ही dividend मिलेगा बलाएब equity holder हो या preference no partiality but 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 suppose company को पहले साल profit हुआ दोनों को मिलागा dividend company को suppose एक साल loss हुआ एक साल बच्चो लोस हुआ company अबसे चाह अजूम करो एक साल loss हुआ equity share को dividend नहीं मिलेगा preference dividend नहीं मिलेगा second year भी loss होता है equity share को dividend नहीं मिलेगा preference share को dividend नहीं मिलेगा तीसरे साल बच्चो company को profit हो रहा है पहले दो साल loss था तो dividend नहीं देंगे बड़ तीसरे साल बच्चो अगर company को profit होता है dividend दोनों को मिलेगा बड़ सवाल है उटता है हम dividend किसका देंगे previous year का देंगे या फिर उसी साल का देंगे अब देखो भाई लोग अगर बच्छो आपका preference अगर non cumulative है preference अगर non cumulative है तो आपको सिर्फ third year का dividend मिलेगा किसका बच्छों लेगा third year का dividend मिलेगा बड़ा का बच्छों अगर preferential आपका cumulative है तो जो भी dividend pending ता वो जमा होता है जो भी dividend pending ता वो जमा होता है और आप dividend दोगे first year का second year का और third year का बात समझ में रहे हैं इनके सब cumulative preferential dividend का right जमा होता है और जब भी मिलेगा जब भी profit होगा तो आप सभी साल का dividend दे सकते हो बड़ा इनके सब non cumulative preferential जिस साल profit हो है उसी का dividend दे सकते है पिछले का आप दे नहीं सकते है बात समझा बच्छा लोग तो जा पर dividend का बेट आपका right आपका accumulate हो रहा है चो right बेट आपका जमा हो रहा है कोन बच्छो non cumulative है yes or no manala next बच्छो कोने participating and non-participating preferential participating and non-participating preferential भाई साब simple सी बात है सबसे पहले dividend हम किसको देंगे preferential को preferential को dividend देने के बाद में profit बचा है किसको देंगे equity share assume करो यह मेरे पास बच्छो dividend इतना मेरे पास profit जमाए इतना मेरे पास profit जमाए मैंने सबसे पले इस profit में से इतना dividend मैंने preferential को दिया उसके बाद मैं dividend equity share को दूँगा preference को dividend दिया equity को dividend दिया फिर भी profit बच्छा है फिर profit बचा है, तो कुछ preference share holder आते हैं बोलते हैं भाई साब, आपने preference share को dividend दिया, equity share को dividend दिया, फिर भी profit बचा है, हमें उसमें से भी dividend दो, they want to participate, they want to participate in the residual profit, preference share or equity share को dividend देने के बाद भी, जो profit बचता है, उसमें जो लोग participate करना चाहते, उन्हें बोलते हैं participating preference share, तो आप चो देख सकते हो, in addition to the fixed preference dividend, preference share का dividend, तो उनको दिया चे, जो fixed ता, preference share का, 10 तक का rate तो दिया चे, उसके अलावा, equity को देने के बाद भी, कुछ profit बचा है, तो जो बचे कुछे profit हों भी, हिस्सा मांग रहे बच्चो, उसे हम बोलते है, participating preference share, simple example दो क्या, आजूम कर बच्चो, आपका घर में न, दो भाहिये, सबसे बढ़ा बोलते हैं, पहले मैं खाना करूँगा, आप बच्चे कुछे में हिस्सा मंगता है, participating preference share, और जिसको बच्चे कुछे में से कुछ नहीं मिलता, वो कोने non-participating preference share, उसको सिर्फ उसका जो fix rate है, उतनाच मिलेगा, additional नहीं मिलेगा, participating को fix rate का तो मिलता है, plus additional मिलता है, बड़ non-participating को से fix rate का ही मिलता है, क्या आपको सबको समझ में आ रहा है क्या, next convertible and non-convertible, ऐसे preference share, जो equity में convert हो सकते, वो कोने convertible preference share है, और जो equity में convert नहीं होते है, नहीं होते है, वो कोने non-convertible है, yes or no not like, yes or no not like, सबको जीर पर रहा है का बच्छा लोग, okay, these are the various types आप बच्छो, preference share से, दता तरह मेरे बाई, thank you so much, thank you so much बेटा, thank you so much बेटा, thank you so much बेटा जी, बहुर अच्छा लगा बेटा, बस आपका बेटा, बस अच्छे साई साई स्कोर कीजिए, चले बेटा जी, disclosure of share capital, disclosure of share capital, share capital में क्या-क्या बाते disclose करने चीए, simple भाशा में types of share capital, सबसे बच्छों कोन था, authorize, यादे का बेटा, जिस बच्छों capital से, comparison होते होते हो कोने authorize है, उसमें से, पब्लीक को जो share offer के, वो कोने, issued capital है, पब्लीक ने जितने के लिए apply किया, उसे बेटा, बोलते है हम लोग, उसके बेटा, क्या बोलते है बच्छा लोग, उसके बार बच्छों, पब्लीक ने कुछ के बेटा, अपला क्या बेटा, उसे बोलते, subscribe capital बोलते है, जितना पब्लीक ने subscribe के है, उसमें से कुछ पैसा मांगोगे, जो मांगा वो कुन बच्छों होता है, called up capital, और उसमें से जो पैसा मिला वो क्या था, paid up capital होता है, I think यह सब अपको पता यार, अपने foundation में पढ़ा होगा विटाचा अपने, What are the ways to issue the shares? Shares को issue करने के तरीके, बज़े, shares को issue करने के दो तरीके होते, Shares can be issued either for cash or for consideration other than cash, Normally हम share issue करते हैं, पैसा पाने के लिए, और sometime अगर आपको building खरीने का है, machine खरीने का है, आपके पास पैसा अगर नहीं है, you can issue shares, sometimes shares can be issued to generate asset, तो share को issue करने के दो बेटा तरीके थे, issue करके अगर पैसा मिला, तो उसे बोलते, issue for cash, और issue करके अगर asset मिला, तो क्या बोलते, consideration other than cash बोलते हैं, Yes or no, not like, यह सबको बेटा जी पता होगा, Yes, Okay, अगला बेटा question है, state when application money is created to the share capital and when not created to share capital, Okay, please सुना, आप सबको पता है, Shares का पैसा अगर आता है installment में, Shares का बेटा पैसा अगर आता है installment में, चार होते हैं installment, कुन-कुन से, Application, Allotment, First Call, Final Call, Application, Allotment, First Call, Final Call, सबसे पहले बड़ा बार कहते हैं, Application की, सबसे पहले घटना क्या होती, When application money is received, अगर आपको एंट्री बेटा पता होंगे, जब application का पैसा मिलता है, तो entry क्या होती, Bank account debited to share application, यादे क्या, जब application का पैसा मिलता है, तो entry क्या होती, Bank account debited to share application, उसके बाद, जएसे एप्लिकेशन का पैसा मिला, फिर company आरे share hold on के लिए, तो share के लिए apply किया, ज़रूर है क्या, सबको share allot करोगे, हो सकता है कि उसमें से कुछ को company share allot करेगी, कुछ को share allot करेगी, तो जिनको share allot किया है, जिनको share allot किया है, उनका application का पैसा कहा पे जाएगा, share capital में, जिनको share allot किया है, उनका application का पैसा कहा पे जाएगा, share capital में, सबसे पहले बच्चों क्या होगा, application money क्या होगा, received, बच्चों पहले बड़ा पैसा क्या होगा, received, और बाद में वो पैसा transfer कहा पे करेगा, पहर है शेयर क्यापिटल में उनीका पाइसा ट्रांसफर होगा जो शेयर अलॉट किए मतलब जो शेयर अलॉट करते उसी वर्ग एपलीकेशन का पैसा शेयर क्रेडिट होता है और भर शेयर अलॉट नहीं हुआ है तो क्रेडिट नहीं होता है question में वही तो बोला है application का पैसा share capital में कब credit होगा कब credit नहीं होगा application का जो पैसा मिला है अगर share उनको allot किये तो उनका पैसा कहा पर जाएगा share capital में credit होगा और share अगर allot नहीं किया है तो उनका पैसा share capital में नहीं जाएगा topic close सब बच्चों के समझ में आ रहा है का बोलो हा या ना फटा फड़ बच्चे मुझे जॉब देंगे क्या है सब को समझ में आ रहा है पैसा तो मिला है शेर अलोड किया तो पैसा आ जाएगा शेर कापिटल में और share a lot नहीं किया तो पैसा share capital में नहीं जाएगा यस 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 बच्छो स्वाल है जी अगला बटा कॉश्चन कहा है स्टेट वेन एप्लीकेशन मनी इस रिफंडेड इस कॉमन सेंस के बाते बाते बेटा जितने share issue किये ते जितने share issue किये ते उसे जादा अगर application आते उसे हम लोग क्या बोलते बच्छा लोग over subscription क्या बच्छा लोग in case of over subscription हमें application का पैसा refund करना पड़ते है बच्छो पैसा refund करते है in the case of over subscription हम application का पैसा refund करते है समझा के नाला है यस बच्छो बाद में क्या ओला है premium of issue of share is revenue in your capital बटा मुझे आता हो share issue किसके लिए करेंगे short term में long term के लिए share बटा issue किसके लिए करेंगे भाई इसके कोई notes नहीं बेटा जी module में से करा रहा रहा बेटा श्री हरिशा sorry बेटा sorry बेटा अगर मैं कुछ गला बेटा स्पेल कर रहा हूँ बेटा जी ये बेटा सारे बेटा module में से discuss करा रहा हूँ उससे भी कम share सकर आते अगर जितना मिनिममडेद सब्स। नहीं मिनमा बेटा का धाikum चाम बेटा शेर आते तो भी refund करना पडेगा जाई एकeez बेटा yes yes रक्षा जाई एक gustado एगदा बेटा जितना भी minimum बेटा सब्स। aider उसससे भी कम बेटा अगर शेर आते है तो भी रिफर्ण करना पड़ेगा एकदम सही एकदम सही बेटाजी रक्षा प्रतिम एकदम सही बेटाजी मैं दिमाग से पोइंट निकल गया था एकदम करेट है आपका पॉइंट रिफिन टर्य गया रिव आपके निकल से य करेंगे लौटररम के लिए शेयर बेटा इस्व करेंगे लौटरम के ल давно य शेर का प्रोफित फैर नाम on issue of share is capital profit या capital repeat उसको बोलते है, receive बोलते है, yes next question का, what are the restriction on the application of share premium account as per companies add premium का पैसा आप कुछी specific जगा पर उसका सकते हो, आप premium का पैसा कही पर भी यूस कर नहीं सकते है, आपकी जो मर्जी आएगी वो premium के लिए यूस कर नहीं सकते है तो premium के लिए 5 ही condition है, ये 5 ही जगा पर आप premium का पैसा यूस कर सकते हो सबसे पहला, premium का पैसा आप यूस कर सकते हो, तो issue bonus share बचो premium का पैसा आप यूस होते है, तो issue bonus share premium के पैसे से आप bonus share दे सकते हो, चाला उड़े अगर company के कुछ, premium expenditure मतलग क्या है company formation के पहले, company formation के पहले कुछ heavy marketing के है company formation के पहले जो खर्चा आया था, उसे हम बोलते है preliminary expenditure ये सारा हमारा capital expenditure है और इसको write-off करने के लिए, you can use security premium bonus share के लिए allowed है, preliminary expenditure को write-off करने के लिए allowed है साथ में, जब company कोई share issue करते है, shares के टाइम पे अगर आपने कुछ broker को commission दिया है, वो आपका खर्चा है अगर आपने share order को discount दिया है, वो भी आपका खर्चा है share या debenture issue करते वग, आपने जो भी commission दिया है या जो भी discount दिया है, अगर ये भी बेटा आपका capital expenditure है इन सभी capital expenditure को write-off करने के लिए, you can use security premium, okay, next premium payable on redemption of preferential, जब भी आप preferential का redemption कर रहे हो, अगर आप preferential का redemption कर रहे हो और उस time पे अगरा premium देना है, redemption के time पे आपको premium देना है, वो premium का पैसा कहा से ले सकते हो from security premium, याद रखे, preference share के redemption के लिए, preference share के redemption के लिए, preference share के redemption के लिए, security premium allowed नहीं है, अगर आपको याद होगा, ये redemption के premium के लिए, premium on redemption, ये हम preference share chapter में अच्छे से बेटा पढ़ेंगे, और last में बच्चों, अगर company को खुद के share लेने, उसको पर buyback बेटाजी, buyback के time पे, buyback के time पे हम लोग इसका इस्तमाल कर सकते हैं, ये पाच condition के अलावा, आप security premium का और कहीं पे भी यूज कर नहीं सकते हैं, और दिखाते बच्चों कहां पे, balance sheet में कहां पे आता है, reserve and surplus में आता है, बच्चों कहां पे आता है, subscription के 3 type होते, बच्चों subscription बच्चों, 3 बच्चों type होते हैं, या देखिया, full subscription, under subscription and minimum subscription, okay बटाजी, जितने share issue के, जितने बचा share आपने issue के, अगर public ने बचाए, उतने के लिए अपलाई किया, जितने share आपने issue के, अगर public ने इस्चों अगर पॉलीच ने बचाए, उतने के apply क्या तो उसे हम बोलते under subscription और जितने share issue के उसे ज़्यादा application आते उसे हम बोलते over subscription in case of under subscription in case of under subscription याद रखे बच्चा लोग under subscription का बेटा amount mention किया होता है prospectus में दिया होता है मतलब share को subscribe करते वग share को subscribe करते वग कम से कम कितना पैसा भरना पड़ेगा share को subscribe करते वग कम से कम कितना पैसा भरना पड़ेगा बच्चों वो खाप लिखा होता है prospectus में लिखा होता है बाकि बेटा under और और के टिर्पेन तो बच्चों पता हिए बच्चो जितने share issue के उसे कम है तो बड़ा under subscription बेटा जी ज्यादा है तो क्या तो over है over के time पे दो option बनते एक तो over subscription के time पे एक तो जो extra पैसा मिला है उसे एक तो adjust करो against allotment and first call या पर उसका पैसा क्या करोगे refund करोगे I think ये सब पढ़ाओगा अगला question है call scene advance अगर shares का पैसा जल्दी मिलता है अगर first call का पैसा मिलता है allotment के time पे final call का पैसा मिलता है first call time पे अगर पैसा जल्दी मिला तो कोने call scene advance और पैसा नहीं मिलता है तो कोने call scene arrears अगर बच्चों पैसा बेटा जी अगर आपको जल्दी मिलता है उसे बलते हैं कॉल सीन एड़ांस और पैसा रगर नहीं मिलता है तो वो कुने call scene arrears call scene advance का पैसा company को जल्दी मिला है call scene advance का पैसा company को जल्दी मिला है यह company की liability है इस पे company को interest देना पड़ेगा call scene area call scene area company को पैसा मिला ची नहीं है तो इस पे company को interest मिलेगा call scene advance पे interest देना पड़ेगा call scene arrears पे company को interest मिलेगा rate of interest पता है क्या call scene advance का rate है 12% per annum और call scene arrears का बच्चों क्या आता है 10% per annum पर call scene arrears का rate भले 10% है बड़ डायरेक्टर चाहेगा तो ये interest way off कर सकता है तो directors have authority to way off this rate of interest उनका authority बेटा होती है इसका बच्चों nature बेटा पूछा है call scene advance का जो interest का nature है बेटा जो common sense की बात है call scene advance company के liability उसका interest से देना पड़ेगा profit हो या पी ना हो profit हो या पी ना हो interest से देना ही पड़ेगा dividend कब देंगे profit होने के बाद बड़ call scene advance का interest ऐसे नहीं बोलते हैं इस साल मुझे loss हो आए हम interest देंगे नहीं तो company को interest देना चापड़ेगा आपको अगर पता होगा जो बाते profit हो या पी ना हो देनी ही पड़ते जो बाते profit हो या पी ना हो देनी ही पड़ते उसे हम बोलते charge against profit कभी सुनाए कि बेटा जो profit में से देते वो क्या है? out of profit dividend कभ देनते? profit होने के बाद. यस वैशनभी फिर से बता बेटाजी dividend बच्छो प्रावेवाफ का बेटा मतलब रक्षा में आता हो? रक्षा में आता हो? दो मिट्ट की जावाफ रक्षा में आता हो? आपने क्या क्या? application का पैसा समय पे दिया allotment का पैसा बेटा समय पे दिया और first call के time पे आपने first call के time पे first call का पैसा भी दिया और साथ में final call का पैसा भी दिया आपने first call के time पे first call का पैसा भी दिया और साथ में बेटा final call का पैसा भी दिया दुनों साथ में दिये, ये क्या कहला हैगा, call scene advance, आपने advance दिया मेरेको, मुझे tension हैगा, और वे advance दिया, आप बढ़ते कुछ सर, advance दिया ना, छिल मारो, बस interest दो सर, interest दो सर, तो call scene advance पे, मुझे interest देना पड़ेगा, कितना, 12% पर अनम, मैं company हो, मैं आपको interest देने वाल हो, suppose, इस साल मेरेको profit हो है, interest दिया, अगले साल मेरेको loss हो है, मुलता भाई, loss हो है, बहुत गंदी हालत है, बहुत डेंजर हालत है, मैं आपको interest नहीं दूँगा, आप बोले, सर नह नाच पड़ेगा, मैं वोलता भाई, मेरे equity shareholder, preference shareholder, वो adjust करें, तुम की स्खेट की मुलियो, मेरे shareholder को में dividend नहीं दे रहा हो, क्योंकि मुझे loss हो रहा है, तो मैं आपको क्यों दूँगा, वोलता है, सर, equity holder, preference shareholder, यह आपके लोगे, owner से, owners को पैसा कब देंगे, profit होने के बा यह आपे loss हो, interest से देनाच पड़ेगा, जो profit हो, यह loss हो, आपको देनाच पड़ेगा, इसे हम बोलते, charge against profit, क्यालते बच्चो, charge against profit, और जो profit होने के बाद देते, उसे बोलते, out of profit, यह कभी सुना है क्या बच्चा लोग, दो टैप के होते हैं बेटा जी, जो profit होने के बाद देंगे, dividend, tax, कब देंगे, profit होने के बाद, इन्हें बोलते, out of profit, यह पिर, appropriation, कभी सुना है क्या, और जो बाते बच्चा लोग, जो बाते बच्चा लोग, जो बाते बच्चा लोग, बच्चो, profit हो, यह आपी ना हो, आ ना ही पड़ेगा, yes, समझा बच्चा लोग, और call, scene, area, call, scene, area, आपने पैसा नहीं दिये, तो interest मुझे मिलेगा, company को मिलेगा, कितना दोगे पेटा आप लोग, 10%, suppose, मैं company, call, scene, advance, पे, मुझे interest देना च्च पड़ेगा, मैं लोग, obligatory है, but आप shareholder हो, call, scene, address पे, आपको interest देन condition बहुत खराब चल रहे, सम इंट्रेस नहीं भर सकते, उस case में, director have authority to cancel your interest, तो call, scene, area, address का जो interest, जो आप देने वाले थे, director बोलता, भाई, काम कर इस साल interest नहीं दिया तो भी चलेगा, इसे बोलते हम, way off करना बोलते, call, scene, area, address का interest, हम लोग उसको हटा सकते, हम उसको बोलेग आप इंट्रेस पे नहीं क्या तो भी चलेगा, यह authority किसके पास है, director के पास है, authority होती है, याद रखे, director have this authority, okay, next, what is a journal entry when shares are issued, for concession, यह आपको पता होगा, बच्चा लोग, अगर बेटाजी, आपने, एक लाग का building आपने लिया, उसके लिए share issue क्या, क्या लिया बेटा आपने, building, share issue, share issue क्या, other than cash के लिए, क्या मिला, building, building account, debited, क्या issue क्या, shares, यह सारा बेटा, practical बेटाजी, हम बाद में एक बार discuss करेंगे, don't worry, बेटाजी, practical जब लूँगा, okay, बस अभी धन मेरे क्या बेच्चा लोग, आपने issue क्या क्या बेटाजी, अपने share, क्या मिला आपको, building, debit what comes in, credit what goes out, क्या आ रहा बच्चा लोग, building आ रहा है, उसके अपने क्या देए, बेच्चा जी, share, entry क्या होगी, building account, debited to share capital, बाकी बेटा आपने पढ़ा होगा बच्चा लोग, इसमें अगर profit होता है, इसमें what is forfeiture of share, cancellation of a share for non-payment company, share का पैसा ना मिलने से, share का पैसा ना मिलने से, cancellation करना, इसमें बोलते, forfeiture, तो cancellation of a membership of the shareholder, बच्चो, इसका effect, बच्चो, क्या होता है, जब share बेटा forfeit करते हो, तो shareholder का membership cancel होता है, बच्चो, पहले एफट क्या होगा, अगर किसी ने भी share का पैसा नहीं दिया, उसका अगर share forfeit करोगे, first effect क्या होता है, उसका membership cancel होता है, और second बेटा जी, उससे अपना share capital भी कम होता है, समझा कि बच्चो, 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 आपने 1000 share issue के थे, 1000 share issue के थे, 1000 में से 900 ने आपका पैसा दिया, 100 ने पै पैसा नहीं दिया, बच्चो मुझे गुसा आगया, बच्चो मुझे गुसा आगया, मैंने बोला, भाई साब, आप पैसा नहीं दे रहे हो, मैं आपका share cancel कर रहा हो, forfeit कर रहा हो, बच्चा लोग, जैसे मैं आपका share forfeit क्या, उसी वक्से, आपका membership cancel होगा, means you are not shareholder of the company, अब कम होता है, जो पहले 1000 share का share capital था, अब कितना बचेगा, 900 का share capital बचेगा, दो effect होगे, membership better cancel होगा, और share capital कम होगा, that's it, dented end, it is end of the theory of the issue of share, ये topic बच्चो बड़ा था बच्चो, इसने इसको मैंने दो पाटे मैंने ब्रेक करके दिया, ताकि आपकी theory बच्चो effect हो जाए, आज क theory का पूरा point समझ में आ रहा है का बुली है, yes or no, thank you, my arun, thank you, my brother, yes, bachas, लो, आज की बच्चो theory clear discussion, yes, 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 okay, बस बच्चो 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 का तास आपको दिया था, अच्छे से बड़ा करना, कोई FM बुच्चो बच्चो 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 बच्च बश्दी क्वेटा है बच्छोक्षक कल का लेक्षक ज्टर लंबा खो सकत है क्योंकि ईफेर्धियम सब्सक्राइं कि इसी कैश्ट हो के दल बच्छो दर्शन मेरे भाही marathon बेटा पक्का होगा बेटा नोहिम्बर में होगा marathon बेटा आप थेरी में confidence आ रहा है कि ननलायक आप थेरी में confidence आ रहा है किया यास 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 चलो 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 ठीके तो कल बच्छो FM बुष्टर बेटा परते कि आपई प्लीज FM बुष्टर का जो टास्क थीन था बेटाजी अच्छे स बड़ा करते यैस रक्षाजी करता बीॉट काम करो बेटा बस मुझे एक बार INScentral पर बार फिरसे बढ़ा पिंग मुझे करो बेद आना नुस्राग नुक के भार किया उपका जर्ची से मुझे पिंक करो तॉप तो भीटा करो में पक्का रिट रेची करों के इसक्डरा करों अधिमींश नहीं स्मझा नहीं सम्झा संभ़िमी आरा क्या बातने वही अतन रेची रहीए छले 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 क्या बात है,- डबल कंफिटेंस है वेरी गुड FM घचराविशन से क्विशन से गुवस का कि हो सब को बेटा जी FM बुच्टा day 3, FM बुच्टा capital budgeting कोशने मिले ने group पे पलोगंको एक बाँ check को रहार मैंने share किया capital budgeting का part मैंने share किया एक बाँ group पे बच्चो देख लो या फिर वापीस में share का था उसको एक बार yes बेटा SM का भी होगा बेटा FM SM का भी होगा बेटा FM SM दोनों पे होगा don't worry ठीक है चले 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 next बेटास बेटा CMA का next task बेटा आज रात को पकाएगा बेटा आज रात को बेटा सोने सब्स पे लेटास आपके group पे रहेगा आज रात को ही CMA का task okay इसी topic का remaining बेटा part रहेगा रात को बेटा group पे आज जाएगा yes अरे module link बेटा क्यूच ये module link तो नेट से मिल जाएगा बेटा आपको ठीक है चले टेक क्या टेक क्या चलो बेटा जी मिलते कल खल शाम को मिलता कुलो कल संडे बेटा हो सकता कलका lecture बेटा आट फली हो सकता है मैं फिर बी दो फिर बताता बच्छो कल बेटा 90 बसन लेक्षर ले सकता बेटाजी कल बेटा संडे अगर कुछ लेक्षर नहीं होता तो मंडे बेटा में continue करूँगा ठीक है यस प्राटिकल लोंगा दों त्री किने करनेयों था विए यातने बडा मेहन है से स्बच्छे प्राटिकल बड़ा कर र रहे दे बच्छे ठीरी नहीं कर रहे थे इसके Selv बokaście बठीरी में ने पाटा शुरू का बेटा ऑके चलो, बेटा मुझे रहता ही, CMA का जो मैंने आपको टास आपको दिया था, जो CMA का मैंने जो टास दिया था, CMA का टास सब बच्चों ने complete क्या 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 सब बच्चों ने CMA का थेरी टास पूरा क्या क्या बाइबैक, राइट शेर, क्योंकि बहुती बहुती इंपोरण टास था, इस पे एक्जाम में थेरी एमसी क्यों आने के बहुत जाड़ा चांसा से बिटाई जी, Yes, Sartak, मेडि मारतों ना पका होगा, मारतों ना पका होगा, Yes, complete क्या क्या बाते, very good, very good, I am really very very proud of you. Thank you, Arashita Ji, Thank you, Arashita Ji. चले लिटस्तार चले बच्छु का ताम लोग राइच चले बच्छु का ताम लोग राइच का ताम से का ताम करते हैं अब अच्छे रेकिए अब हम लोग देखिए तास आपको बेसिक के लिए ता बॉड़ बाइबक का तास था राइड शेयर का तास था बोनस शेयर का तास था स्वेट इक्विटी शेयर का तास था ओके इस सौब के उपर टास था चलो फटा फट सारी थेरियम डिसकर्स करते हैं क्योंकि इसके उपर क्वश्चन आने के बहुत ज्यादा संभावना है यह सार्तक मेरे बुश्चतर का पक्का डेफेनली यूटूब पे प्लेडिश्ट ट्रेड करूगा आज ही करता हूं यूटूब पे चलो कंटिली करते हैं सबसे भष्चतर को बाइबक क्या होता है लुट सबको पता है किसी बी कमपनी के अगर अपना कैपिटल कम करना है ग áreas के केस में डामिशन का मोड अवेलेबल जय सकती है company अपने खुद के share खरीड सकते है, जिस जरीए से company अपने खुद के share खरीड सकते है, उसे हम बोलते buyback बोलते है, and buyback is one of the mode of capital restructuring प्रयाद रखना बचो क्या हो रही है कहा पर यहाँ यहाँ पर था ओके, तबच्छों में को बता रहा था buyback is one of the mode of capital restructuring क्या हो रहा है ओके, it is one of the mode of capital restructuring ठीके, अब बच्छों रेखो buyback से बेटा आप अपने share capital कम का सब्सक्राइब बच्छों, it is one of the way of reduction of the share capital यस, यस, यस अब बच्छों रेखों, buyback में देखे सबसे आपला concept है, free reserve what is free reserve free reserve मतलब, ऐसा profit जो dividend देने के लिए freely available है, the profit which can be freely distributed as a dividend ऐसा profit या ऐसा reserve, जो dividend के form आसानी से बढ़ सकता है that is called as free reserve okay, तब बच्छों देखो reserve which as per the latest balance sheet are free for distribution or dividend जो dividend देने के लिए available है उसे हम बोलते है free reserve अब ध्यान रखना, MCQ में क्या आएगा free reserve में कोन आ सकता है और कोने, free reserve में security premium का balance आता है free reserve में security premium का balance आता है बड़ free reserve में share application का balance नहीं आता है, यह ध्यान में रखना लागा free reserve में security premium का balance आता है बड़ इसमें share application का balance नहीं आता है यह point ध्यान में रखना, ओके भू सकता है रहा बच्छो काम करो, चब बूश्टर लेक्चर बच्चो देखोगे, आपनो मॉडुल बेटा सामने रखो, तो मॉडुल में, अब साथ में अंड्राइन करो, चारा बेटा रहेगा, अब बाइबाइग के एडवांटेज क्या आता है, हम बाइबाइग करते क्य EPS क्या होता है earning upon number of share common sense की बात है buyback से जब company खुद के share खुद खरते buyback से जब company खुद के share खुद खरते buyback से number of share कम होते buyback से company के number of share कम होते तो EPS क्या होगा बड़ेगा तो buyback से क्या तो if number of share decreases then EPS increases तो buyback का सबसे प्राइडवांटेज क्या होता है to improve EPS second बच्चो अगर आपको return on capital return on network यह बढ़ाना है कैसे क्या भाई साब return on capital का formula क्या होता है return या profit upon capital return on capital return on network क्या होता है return upon capital return upon network अरे buyback करने से share capital कम होता है buyback करने से share capital कम होता है जितना share capital कम जितना नीचे का number कम उतना return भी क्या होगा improve होगा तो buyback से share capital कम होता है return क्या होता है improve होता है यह धान मेरे के ना लाइक next buyback से shareholder को निकलने का और एक तरीका मिलता है redemption के अलावा और एक जर्याय मिलता है बच्छो buyback is the alternative mode of reduction in the capital without requiring approval of the court मतलब क्या है अगर बच्छो कभी आपने concept सुना होगा capital reconstruction बहुत बार क्या होता है किसी company को अगर लगातार loss हो रहा है अगर किसी company को लगातार कुछ साल होता है तो loss के case में एक तो company winding up करेगी अगर बटा कभी पढ़ा होगा बटा आपने in case of loss company बच्छो winding करेगी यह सारा बच्छों पार्ट जब फाइनल में जाओगे तो आपको CRM में पढ़ोगे बटा आप लोग in case of winding up इनके सा winding up एक तो sorry अगर company को loss हो रहा है यह तो company winding up करेगी winding up में क्या है permanent बन कुछ लोग बोलते है भाइस आप permanent बन परने के बढ़े काम करो आप अपना capital कम करो परमन बन करने के बढ़े आप capital आपके liability कम करो बट डिक्कत क्या है आप अपने मर्जी से अपना capital आपके liability कम करने सकते है capital कम करने से आपको code का permission लगता है capital कम करना इसे बोलते capital reconstruction इनके सब capital reconstruction आपको code का permission लगता है बट अगर आपको code के permission के बिना अगर आपको code के permission के बिना अगर आपको code के के परमिशन के बिना क्यापिटल कम करना है कोड के परमिशन के बिना अगर आपको क्यापिटल कम करना है उसका बच्छो बेस जर्या बच्छो क्या था बाइबैक बेस जर्या बच्छो क्या था बाइबैक बच्चा लोग बाइबैक में आप लोग कोड के परिमिशन के बिना भी कापिटल कम कर सकते हो सुरी थोड़ा सा मैं इस पर अनकमफर्टेबल नहीं हूँ अके मिलकी है बहुत है चलो ड़ा एबैक से मैं नमबर आशच कम अधिये है बही है बारे भाई साब क्या हो रही है क्यों आपड़ां कर रही है बिश्य वोक्षा, बिश्य वोक्रना करते हैं get you buyback बेटा करने के तीन बेटा जर्ये,buyback can be made out, आप सुऩ ना buyback करना मतलब है, wise समझ ना, buyback किसमें इसे करते इसका मतलब क्या है, assume करो एक company के balance sheet है, यस right में asset है, left में liability, ये company के share capital है, ये तो बात जाहिर है भाई साब, buyback करने से share capital कम होता है, buyback करने से share capital कम होता है, तो आपके पास कोई फ्री में रिजोर्ड पढ़ा है उस रिजोर्ड में से कुछ पैसा ट्रांसफर करो CRR को CRR मतलब Capital Redemption Reserve तो बाइबैक से अगर आपका देखो में क्या बता रहा है बाइबैक से आपका आपको कॉंपेंसेड करने के लिए पहला रस्ता क्या है आउट आफ रिजर्ड कुछ अमाउंट अब ट्रांसफर करो CRR CR-A बना के भी आप capital रिष्टो कर सकते हो, I hope सबको buyback का practical part आता है, आपको buyback का practical part आता है, इसे मैं assume कर रहा हूं नालाए, ओके, yes, दूसरा बच्चो, security premium, मतलब बच्चो रेको sometime बेटा, reserve के अलावा, security premium का पैसा भी, आप CR-A को transfer कर सकते हो, उसे buyback हो सकते हैं बच्चा लोग, और तीसरा बच्चो देखे, अगर आपके पास reserve या premium sufficient नहीं है, अगर आपके पास reserve premium sufficient नहीं है, तो आप नए share issue करके, आप buyback कर स अगर आपका share capital कम हो रहा है, buyback से अगर आपका share capital कम हो रहा है, तो liability side जितने से कम हो रहे है, उसको वापीस बढ़ाना पड़ेगा, तो liability side वापीस बढ़ाने के लिए, पहला बच्चो रस्ता क्या होता है, out of reserve, क्या बनाओगे, CRR, second रस्ता क्या है, out of premium, क्या बनाओगे, CR CRR, या तीसरा बच्चो रस्ता क्या आता है, उतने चामाउंट के, नए share क्या करोगे, issue करोगे, तो क्या नाओगे, buyback can be created out of, buyback can be made, either out of free reserve, or out of security premium, or by proceeds of issue of share, share issue करके, या security मतलब debenture issue करके भी buyback कर सकते हो, जितने का भी buyback है, उतने face value का, share issue करो, या debenture issue करो, आई हो buyback का practical part आपको पता है, इसे भी buyback आप कर सकते हो, तो buyback can be made out of, free reserve, security premium, and by fresh issue of shares, or security, बट याद रखना, इसमें क्रेश्टिक्षन है, आप buyback के लिए, shares, या security issue कीजिए, buyback के लिए, shares, या security issue कीजिए, बट जो share आपने buyback किये, उसी class के share आप issue कर, नहीं सकते है, या पर restriction है, same class of shares, cannot be issued, मतलब के है, equity share को buyback किया, equity share को buyback किया, तो restore करने के लिए, equity share issue करने सकते, equity share को buyback किया, restore करने के लिए, preferent share issue करो चलेगा, debenture issue करो चलेगा, preferent share को buyback किया, preferent share को buyback किया, you cannot issue again preferent share, preferent share को buyback किया, restore करने के लिए, आप debenture issue करो चलेगा, equity share चलेगा, बट preferent share नहीं चलेगा, बट preferent share नहीं चलेगा, ओके भाही साफ यह इतना भाग क्यू रही है? तो बच्चो देखे हम लोग ये सबको समझा कर बच्चा लोग ये सबको जेपा करना लाएक अगला बच्चो देखे नेक्स बेटा कंसेप को बताना अच्छे सबसें बच्चो इस पर एमस्य को बन सकता है ऐसा बच्छों कहाता है kannay by back आप अप और तभी कर सकते हो झरब के article इसके ब्रोविज़न है इकुछ इसam अगर इफ इस ओ temporary आउठरवाइज बाइवैड्टी क्ल्डाइज अगर अपके ullen बाइब कर प्रोविज़न है तो ही बाइब बाइब कर सकते हो विदाउट प्रोजन दा आर्टिकल आप बाइबैक कर नहीं सकते हैं सेकंड बच्चों कंडिशन के है नॉर्मली बाइबैक करने के लिए आपको जनरल मिटिंग में स्पेशल रिजोलिशन पास करना पड़ेगा ओके एक्जामन कोशन आ सकता है विच काइंड ओप रिजोलिशन मस्ट भी पास बाइबैक के लिए क्या लगेगा जनरल मिटिंग का क्या चे बच्चों स्पेशल रिजोलिशन लगेगा पर इसमें कुछ एक्सेप्शन है यह स्पेशल रिजोलिशन कब नहीं लगेगा नौर्मली बाइबैक के लिए जनरल मिटिंग का स्पेशल रिजोलिशन लगता है बड़ स्पेशल रिजोलिशन कब नहीं लगेगा अगर आप जो बाइबैक करें अगर बाइबैक कम अमाउंड का है इसे कम मतलब कितना आपका जो एक्जिस्टिंग इक्वीटी क्यापिटल है और फ्री रिजोर है एक्जिस्टिंग इक्वीटी शेर क्यापिटल और फ्री रिजोर उसके 10% से भी कम का बाइबैक कर रहे हो अरे भाई साब existing equity share capital और free resort मिला के जितना amount है उससे भी 10% से कम का buyback कर रहे हो तो special resolution नहीं लेगेगा लेकिन 10% या उसके जादा का buyback कर रहे हो आपको special resolution पास करना पड़ेगा तो special resolution के लिए कब नहीं लेगेगा बैटा यह buyback is of 10% or less याद रखिये प्लीज next दूस्ता बच्चों देखो अगर आपने buyback बच्चों सबसे पहले बेटाजी अगर अपने board meeting में board ने अगर उसको authorize किया अगर पहले से ही board ने उसको authorize किया तो यहाँ पे special resolution नहीं लगेगा बेटाजी यह सारी बाते बच्चों आई होब अपने शाय से company law में अपने पढ़े होगे बिटाजी बस बेसिक बेसिक पॉइंट बता रहा हो जो आपको exam के चले आगे बढ़ते हैं वन मोर condition यह रखना बच्चों बाइबैक के लिए बच्चों कंडिशन बच्चों रेखो बाइबैक के लिए बच्चों रेखो debt equity ratio कितना चे बेटा 2S21 इस पे MC को आ सकता है for a buyback debt equity ratio कितना चे बेटा 2S21 debt or equity का ratio मंगता है 2S21 धान में रखना next condition जिन shares का buyback कर रहे हो वो सारे fully paid up होने चे इसका मतलब you cannot make buyback of partly paid share partly paid share का buyback नहीं हो सकता buyback के लिए share का चे बेटा fully paid up हो सकते है buyback के share बच्चों क्या देखे fully paid up होने चाहिए okay बाकी बच्चों देखे हाँ और यह बड़ा condition important देखे लोग देखे एक बार आपने buyback किया उसके बाद अगले एक साल तक वापीस उसी टाइप के share का buyback कर नहीं सकते है तो क्रिश्टिक्शन क्या है आज buyback किया अगले एक साल तक वापीस buyback कर नहीं सकते तो दो buyback के बीच one year का gap होना चाहिए पहले बाइबैक का procedure close होने के बार में second बाइबैक के बीच में एक साल का gyaप होना छे आप एक साल के अंदर एक साल के अंदर बच्छा लोग आप बाइबैक कर नहीं सकते, Оके बच्छो ओके बच्चो चलो बच्चा लो यह बच्चो बाइबैक के बच्चो रहे के basic condition है चलो फटा फट बच्चो के क्लियर करते हैं फटा फट ते जितना बच्चो MCQ के लिए relevant है उत्ता में बता हुरा बच्चा लो बाकि ठेरी बहुत सारी है तो इतना हमें कामकार नहीं है अमारे अब देखो next बच्चो देखे next बच्चो आपने बड़ा कामका बच्चो रहे के ठेरी बाइबैक कितने समय में पूराने चे एवरी बाइबैक शाल भी completed within a period of one year जिस दिन आपने special resolution पास किया जिस दिन आपने special resolution पास किया ओके या फिर board resolution जो भी नहीं condition पिटा ची आधे special resolution और board resolution जिस दिन आपने पास किया वहाँ से लेकर एक साल के अंदर बाइबैक complete होना चे इनीशली यह time limit छे महिने का था पर अभी company जाट 2013 में यह time limit बढ़ा के one year किया गया है पहले कितना था बच्चो छे महिना था बहुत पहले था वैसे तो अभी almost 2-3 साल से हम लोग एक साल ही पढ़ा रहोंगा और आपने company's law में भी one year ही पढ़ा होगा तो जब भी आपका resolution पास होता है वहाँ से लेकर एक साल में buyback का proceeding पूरा होना चाहिए यह time limit है एक साल में अगर पूरा नहीं क्या तो आपको punishment मिलेगा आपको सजा म अगे पढ़ेंगे अब buyback के लिए option क्या है देखो इसके पहले क्या पनाता buyback कम कैसे कर सकते free resort में से premium में से या फिर issue of share security अब buyback किस किस से option मतलब क्या है किस से buyback कर सकते कि मैं आपसे share ले सकता हूँ इससे शेर ले सकते हो, बाइबैक के लिए शेर किस-किस से ले सकते हैं, बाइबैक मतलब शेर खरिदना, शेर खरिदने का तीन ओप्षन है, एक तो चाहोगे तो आप existing shareholder से, अगर आप चाहोगे तो existing shareholder से, आप लोग proportionate basis से बाइबैक रोगे से, proportionate, मतलब आपने सब को बोला, भाई साफ, अगर आपके पास 10 share, मैं 10 में से 1 share buyback करूँगा, आपके पास 20 share, 20 में से 2 buyback करूँगा, 100 share, 100 में से 10, तो हमने बोला, 10 as to 1 के ratio में क्या करेंगे, buyback करेंगे, तो buyback हम लोग existing shareholder से, proportionately buyback कर सकते, इसमें हम लोग सबसे लेंगे, सबस उसके भी share लेंगे, उसके भी share लेंगे, सबको बोलेंगे, भाई साफ, आपको आपके 10 share में से, एक share हमें देना पड़ेगा, तो ये proportion buyback होता है, second बच्चो, अगर आपको सबसे लेने का ने, तो open market में जो, open market में, जिसके भी share मिलेंगे, खरिद लो, first option में, आप सभी, जि ने कर दे हो, specific लोगों से ले रहे हो, जो लोग बेचना चाहते, उनी से लेंगे, और जो बेचना नहीं चाहते, उन्हें जबर रसी नहीं करेंगे, तो second option में क्या है, आप open market से भी share ले सकते हो, third option क्या होता है, ओके, अगर बच्चो, sometime, अगर आपने, अपने employee को ESOP दिया है, या sweat equity share दिया, आप ESOP या फिर sweat equity share को भी buyback कर सकते हो, बात समझदा, buyback आप किसकी से कर सकते हो, exist shoulder buyback कर सकते हो, second बच्चों क्या बता है, या buyback कर condition क्या है, भाई साब, buyback आप लोग open market से भी कर सकते हो, या प अगर किसी employee को अपने ESOP को option दिया है, या sweat equity share दिया है, वो भी buyback कर सकते हो, अब बच्चों, next आपको समझना है, buyback के लिए क्या-क्या form फिल अप करने पड़ते हैं, इम आगे बताऊंगा, next condition आपको, जब भी आप buyback करोगे, buyback के बाद company share physically destroy करते हैं, after buyback, shares must be physically destroyed, कितने दिन बच्चा लोग, साथ दिन के अंदर, buyback का procedure पूरा होने के बाद, buyback का procedure पूरा होने के बाद में, साथ दिन के अंदर, साथ दिन के अंदर, आपको shares physically destroy करने पड़ेंगे, तो shares must be destroyed within seven days, ध्यान रखिए प्लीज, और और एक condition है, आपने एक बाद buyback किया, उसके बाद buyback करने के बाद में, उसी type के share, आप अगले छे महने तक issue करने सकते हैं, अगर आपने equity share buyback किया, अगले छे महने तक equity share issue करने सकते हैं, उसमें exception है, exception है, bonus share issue क्या तो चलेगा, या फिर अगर आपका कोई obligation है, उसके लिए share issue क्या तो चलेगा, इसका मतलब समझना, आज मैंने equity share buyback किया, आज मैंने equity share buyback किया, मुझे रता हूँ, equity share मैं buyback क्यों करूँगा, मुझे equity shoulder से छुटका रहा पाना है, और पता चला, आज मैंने equity share buyback किया, और एक महने के बाद फिर इक equity share issue किया, लोग बुलें, चल क्या रहा है, अगर share issues करने थे, तो buyback क्यों किया, मैं समझना रहा है, share issues करने थे, पहले खड़ी दे क्यों, तो इसके लिए restriction क्या ड़ा लगया, आपने जिस किसी भी class का buyback किया है, अगले 6 महने तक वही share issue करने सकते, समझना, वापीस buyback कब नहीं कर सकत एक साल तक, एक buyback से लेकर, दूसरे buyback के बीच, एक साल का gap होना चे, बड़ buyback के बाद, नए share issue होने के लिए, 6 महने का gap होना चे, 6 महने में, नए share issue करने सकते, इसमें 2 exception है, अगर आपको bonus share issue करना है, bonus share 6 महने के अंदर भी issue किया तो चलेगा, bonus share के लिए, 6 मन का condition अपने कर चलेगा, चार मेने में bonus share issue के लिए चलेगा, पाच मेने में चलेगा, और कोई आपके उपर obligation है, जिसके जरीए, आपको share issue करना मैंडेट है भाई, आपको issue करना चीपड़ेगा, उसके लिए 6 मेने condition अपने के लिए, बाकि सभी case में 6 मेने के अंदर वापिस issue कर नहीं सकते, वेरी गुड बेटा, वन इयर बेटा, राज मेरे भाई, वन इयर तक बाई बैक करने सकते, बाई बैक करने के लिए, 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 एक साल का लिमिट है, और शेर issue करने के लिए, 6 मह का restriction है, समझ में आ रहा है क्या, one year किसके लिए, six month किसके लिए, रिश्टिक्षन के लिए, बेटा जी, buyback करने के लिए, one year restriction है, एक साल तक वापिस buyback करने सकते हैं, और share issue करने के लिए, छे में restriction है, except bonus share or obligation में restriction है, okay, चलिए, punishment for default, buyback के लिए भाई साब कुछ form maintaining करने पड़ते हैं, yes, buyback के लिए form में आगे बताँगा बच्चा लोग, buyback के लिए कुछ form maintaining करने पड़ते हैं, साथ में बच्चा लोग, buyback का procedure एक साल के अंदर पूरा करना पड़ता है, एक साल के अंदर buyback करना पड़ेगा, उसके बार में, साथ दिन के अंदर share physically दिश्टवा करने पड़ते हैं, यह जो भी legal provision है, अगर इसमें कुछ भी default किया, कुछ भी घपला किया, तो बच्चा ल 3 लाग, एक लाग से लिएकर 3 लाग का fine लगेगा, और साथ में आपको jail भी हो सकता है, कितना? 3 साल तक का jail भी हो सकता है, भाई साब आपको यहाँ पे 1 लाग से लिएकर 3 लाग का fine भी लग सकता है, और साथ में आपको 3 साल तक का jail भी हो सकता है, यह buyback के लिए punishment है, बाइबैक करो या रिदमशन करो बले आप शेर का बाइबैक करो या प्रिफरेंशर का रिदमशन करो बाइबैक और रिदमशन से आपका शेर कापिटल कम होता है आपका शेर कापिटल कम होता है As per company Z, आपको जब भी buyback करना होता है, जब भी redemption करना होता है, तो जितने face value का buyback करते हो, उतना ही पैसा आपको एक account में transfer करना होता है, इसका नाम है CRR, I hope आपने practical पड़ा होगा, जितने का buyback करते हो, जितने face value का buyback करते हो, I zoom करो, एक लाग के face value का, मैंने buyback क्या, तो एक लाग का amount, एक account में transfer करूँगा, जिसका नाम क्या है, CRR मतलब क्या है, capital redemption reserve, और आप सबको पता हो, CRR किस किस से बनता है, CRR can be created, either out of free reserve और premium, most of free reserve में से CRR बनता है, अब इस CRR का utilization क्या है, इस पर question आता है, CRR is utilized only for bonus share, What is a utilized CRR बच्चो, यह तो CRR आपने बना है, buyback के time पे CRR बना ना पड़ता है, एक बार buyback हो गया, CRR का काम खतम हो गया, एक बार buyback हो गया, CRR का काम खतम हो गया, after buyback, CRR में जो profit है, उसके bonus share आप दे सकते हो, तो CRR can be used to issue bonus share, अब buyback के लिए कुछ restriction, यह बेटा पड़लो बेटा जी यह तो यह restriction पड़ली जी बेटा, तो जादा काम के ने बच्चो, मैं रिश्रिक्चो बटा रहा हो, buyback कब करने सकते है, इस पर question आता है बच्चो, when any company is prohibited from buyback, कोई भी company buyback करने से कब रोकी जाती है, अगर company आपने कुछ compliance फॉलो नहीं करते, अगर company आपने कुछ compliance फॉलो नहीं करते, हम उन्हें buyback करने से रोकते है, कब-कब अगर company ने section 92 के under आपना annual return file नहीं किया, अगर company ने अपना dividend declare या पिर pay नहीं किया, या dividend pay नहीं किया, या बच्चो, true and fair statement या, अगर इन चारों में कहीं पे भी default होता है, ऐसी company जिसने return filing के मामले में, dividend payment के मामले में, या true and fair statement के मामले में, अगर कुछ default कै, ऐसी company को buyback करने का अधिकार नहीं है, अगर आपने ये चार टाइप के default किये, तो आप buyback कर नहीं सकते, याद रखें बच्चो, अब बच्चो, next बटा जी theory के लिए, जो question आपके लिए important है, next question important है बच्चो, buyback के time पे क्या-क्या form भरने पड़ते, एक्साब में MCQ में ये सारे form पे question आ सकते, देखो भाईसा, अगर आपको buyback करना है, सबसे पहले बटा buyback करने के लिए, एक बार आपने resolution पास किया, उसके बार आपको ROC से permission मागने पड़ेगी, आपको ROC से permission मागने पड़ेगी, भाई-साब हमको buyback करना है करके, वो buyback करने के लिए, आपको ROC को, आपको letter of offer देना पड़ेगा, अगर आपका buyback का resolution पास होता है, resolution पास होने के बार में, आपको ROC को देना पड़ेगा letter of offer, कि हम लोग इतने इतने share buyback करना चाहते, और इस amount पे buyback करना चाहते, वो letter of offer के लिए, आपको form fill up करना पड़ेगा, form number SH8, या दखना, letter of offer, किसको देंगे, ROC को, क्या form है, SH8, please याद रखना, sir ऐसे form number आते हैं क्या भरोसा नहीं भाई, MCQ में कुछ भी आसकता बाबा, please पड़के जाओ, MCQ में कुछ भी आसकता है, initial बेटा जी पर old syllabus में जब ILJL हुआ करता था, वहाँ पर भी बहुत सारे section, form number पूछे जाते थे, trust me, institute कुछ भी question पूछ सकता है, आपको पड़ना पड़ेगा, साथ में बच्चो, आपको, अगर आपको buyback करना, भाई साथ buyback तो करने चले, ये तो बताना पड़ेगा, buyback करने के आपके आपके ओका दे, पता चला, जेब में फूटी कवडी, buyback करने चले, जेब में पैसाज ने, buyback करने चले, तो buyback करने के लापको आपका solvency report fill up करना पड़ेगा, कि हमारी ओका दे, पैसा भरने की, हमारी ओका दे, ये solvency का, जो solvency declaration है, ये fill up करना पड़ेगा, form SH9 में, तो buyback के टाइम पे सबसे पड़े, letter of offer, किसको देंगे, ROC को, किस form में, SH8 में, पर letter of solvency, किसको देंगे, बच्चा लोग, हम लोग, ये किसमें देंगे, SH9 में देंगे, उसके बाद, एक बार आपने ROC को, आपने letter fill up करके दिया, उसके 20 दिन के अंदर, आपको सभी share order को, बताना पड़ेगा, 20 दिन के अंदर, सबको बताना पड़ेगा, हम लोग, buyback करने वाले हैं, ओके, और एक धान रखना, प्लीज सुनना, buyback के लिए, आप offer देना पड़ेगा, कि हम आपके share buyback करना चाहते हैं, अगर बच्चो buyback का offer दे रहे हो, buyback को offer दे रहे हो, तो buyback के offer के लिए, कुछ time निट देना पड़ेगा, offer for buyback, मैं buyback completion की बात नहीं कर रहा हूँ, buyback offer, मतलब मुझे open market से buyback करने का है, open market से buyback करने का है, लेकिन लोगों को ये पता चलना चाहिए, ये company अपने share खरीदने के लिए interested है, क्योंकि अगर किसी बंदे को share कर बेचना है, उसे पता चलना है, कि आप share खरीदने को तयार हो, तो buyback का option आपको open करना पड़ेगा, वो open रखने के लिए, उसे कम से कम 15 दिन open रखना पड़ेगा, और maximum 30 दिन, तो buyback का जो option है, आपको 15 से लेकर 30 दिन open रखना पड़ेगा, मतलब आप 15 दिन से कम समय के लिए open रखने सकते, और 30 से ज़्यादा समय के लिए open रखने सकते, तो बाइबैक के लिए आपको 15 से लेकर 30 दिन तक open रखना पड़ेगा ओके बेटा इशिका जी CMA थेरी का वेटे है जे 100 मार्का बेटा CMA का पेपर है 100 में से 50 मार्क का प्राटिकल हाता बेटा और 50 मार्क का थेरी हाता बेटा थेरी इस वार 50 मार्क थेरी बेटा बोरिंगे 에게 option करना पड़ेगा थेरी बेटा बोरिंगे बेट करना पड़ेगा यह कुछ से करो गया ना वकहाahu निए खुछ से मुझे पटा है इसे मैं करवा के ले रहा हूँ भाइबाएग बाकी सा बड़ पर्सूरी बड़ पढ़ लो बड़ बाद ने बड़ाएब बाकी आप पढ़ सकते हो वो सब टाइम पास है फिर बच्चों देखो आपको जिन शेर को बाइबाएग करना है उनका रेजिस्टर मेंटेन करना है तो buyback के लिए, क्या-क्या फॉर्ण थे, sh8, letter of offer का, sh9, solvency declaration, sh8, 10 में क्या था, register of buyback, और sh11 में, आपको buyback का return फाइल करना पड़ेगा, वैशने वीजेक बुलू क्या, confirm अगर बोलो के न बेटा, अपको एगर ये doubt है सब थेरी 50 mark इस confirm आते हैं, उसे कम mark आते हैं, उल्टा बुलू क्या, थेरी का विटेज, minimum 50 mark है, 50 या उससे ज़्यादा बैता है, sometime थेरी 50 mark इसकते हैं, 60 mark इसकते हैं, 70 बैते हैं, बड़ थेरी 50 स इससे कम mark नहींगी वो guarantee, थेरी 50 या उससे ज़्यादा मार्क के लाएगी, ज़्यादा मार्क के लाएगी, थेरी, सब में वीटेज है, सब में वीटेज है, सब में थेरी का minimum 50% वीटेज है, श्यादा पास अटेम, पिछले अटेम का paper निकाल के देखिए, आपको पता थेरी का almost 50 mark वेटेज है थेरी का, यस, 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 इसलिए booster बिटा ले रहा हो, booster में ले रहा हो, चल बिटा जी, बै टॉपिक, बच्छो, SS10 में क्या करना पड़ेगा, अब शेर का रिष्ट्रम एंटर्ण करना पड़ेगा, यस, Shares के हमारे में जानकर SS10 में देंगे, SS11 में क्या होगा, बाइबैक का रिटन फाइल करना पड़ेगा, बाइबैक हमारा हो चुका है, किसने शेर का बाइबैक किया, किस अमाउन पे बाइबैक किया, यह सारा रिटन फाइल करना पड़ेगा, किसमें SH11 form है, और भाई साब इसका compliance certificate आपको fill up करना पड़ेगा, किसमें SH15 में, तो बाइ SH8 में क्या है, letter of offer, SH9 में क्या है, solvency certificate, declarations of solvency, SH beta G, 10 में क्या है, SH10 में कोने, register of shares, SH11 में क्या है, बोलो क्या है, यहाँ पर return of buyback, SH15 में बच्छा लोग कोने, यहाँ पर compliance certificate, yes, yes, yes. बाकी बेटा, buyback के लिए, बेटा, कुछ आपे days आपको देख बर पढ़ लो, यारे, sab days आपको देख, अरे, क्या हो रहा है, याजी, sorry, नया लेप्टाप, इसके आपको अन्राज नहीं बेटा, इसके ओपर मुझे इतना जादा, hold ने, इसके ओपर. very good, very good, very good, very good, fm बुश्टक कब हो, कल होगा, fm बुश्टक कल होगा, आज cma बुश्टर, कल fm बुश्टर होगा, बिटा, yes, और है बुश्ट एक्जाम में, दोनों पेपर देने, बिटाजी, आपको, रहेट ना, ऐसे ने कि fm में स्कोर किया, तो cma में स्कोर नहीं करना है, आपको दोनों में स्कोर करना पड़ेगा, बढ़े, इस सब जो days एक बार पढ़लो, यह सब duration है, सब बढ़लो एक बार, उस पे बाई बाई की थीरी बेड़ हो चुकिए, अब इनेक समय थीरी पढ़ने, इस वाप की थीरी है, नाम तो सुनाओगा, Employee Stock Option Plan, Employee Stock Option Plan, बहुत बार क्या होता है, बहुत सारी कंपनी, बहुत सारी कंपनी, अपने Employee को रिटेन करने के लिए, बहुत सारी कंपनी, अपने Employee को रिटेन करने के लिए लालश रहती है उन्हें कहलते है भाई साब अगर आप हमारे company में लगातार काम करोगे अगर आप हमारे company में लगातार कुछ समय तक service दोगे हम आप हम आपको हमारे company के share सस्ते में देंगे तो continuous employment में रहने के बाद अगर आप उसे share सस्ते में दे रहो that is called as employee stock option plan shares offered to the employee shares offered to the employee for remaining in the continuous employment is called as ESOP is called as ESOP अब बच्चा लोग देखे सवाल ये उठता है ESOP के टाइम पे employee को ने इस पे question आ सकता है बच्चा लोग ESOP हम लोग employee को देते but who is the employee तब चलो ESOP में employee उसे माना जाता है जो company का permanent employee हो फिर भले वो company के लिए इंडिया में काम करता होगा या इंडिया के बाहर काम करता होगा examen कैसे फसाएंगे and employee examen कैसे फसाएंगे Mr. X Mr. X is an employee of the company Mr. X is an employee of the company working outside India Mr. X is an employee of the company working outside the India is he eligible for ESOP yes भाई employee इंडिया के अंदर काम कर रहा है या इंडिया के बाहर काम कर रहा है तो भी ESOP के लिए वो eligible है तो ESOP में employee के definition में ऐसा बंदा जो इंडिया के अंदर काम कर रहा है इंडिया के बाहर काम कर रहा है यह दोनों भी ESOP के condition में आते है क्या ESOP में employee के definition में director आते हाँ सर जी director also employee the company except independent director independent director are not eligible for ESOP all directors are eligible for ESOP except independent director तो employee के definition में सबी director आते हैं सिवाई किसके independent के और साथ में बच्चा लोग employee के definition में को आते है प्ली सुनना employee मतलब क्या भले वो इंडिया में काम करने वाला हो या foreign वाला हो या director हो और वो अगर उस company के subsidiary का employee हो या उसके holding का employee है या associate का employee वो भी employee के definition में आता है इसका मतलब अगर एक ABC नाम की company ABC नाम की company ABC company आपने इंडिया के employee को इस ओप दे सकते क्या हाँ ABC company आपने foreign के employee को इस ओप दे सकते क्या हाँ ABC company आपने director को इस ओप दे सकते क्या हाँ ABC company आपने subsidiary company के employ को दे सकते क्या हा बाई आप अके सबसीडरी के emparator money के employ को भी 30 सकते हो आपके holding company के employ को भी 50 सकते हो आपके associate company के employ को भी 100 रे सकते हो अब के definition में आप के कंपने की employee ऐएंगे बरारे इंडिया के नि द्धर के बहार निक राएंगे except independent and director और employee के definition में बच्चा लोग, आपके subsidiary company के, holding company के और associate company के भी employee आएंगे, याद रखे, यह सभी पे exam में कभी भी case law बन सकता नालायक, MCT में case law बना के question पूछ सकते, यह सारी theory सुनने के लिए बहुत easy है, बड़ अच्छे से करना पड़ेगा, please revise it once, बड़ इसमें कुछ exception है, कुछ exception है, कुछ exception है, अगर वो employee company का promoter है, या वो promoter group को belong करता है, इसे question आसकता है, if any employee is promoter of the company, if any employee is promoter of the company, is he eligible for, इस वाभी बहुत है, Mr. A is a promoter, Mr. A is a promoter, and also employee of the company, is he eligible for the ESOP, ना ना ना, promoter भले employee है, बड़ वो ESOP eligible नहीं है, और दूसरा, मैंने क्या बुला, सभी director eligible है, except independent, सभी director eligible है, बड़ बड़ ऐसे director, जिनके पास खुद, या उनके relative के पास, या उनके body corporate के through, अगर उनके पास company के 10% से ज्यादा share है, बना ऐसा कोई भी director, अगर उसके पास, या उसके relative के पास, या उसके body corporate, उसके partnership firm के पास, वो जिसमें partner है, उस form के पास, अगर company के 10% से ज्यादा share already है, तो आप उसे ESOP दे, नहीं सब्सक्राइब, इस आप कान बी गिवन तो all the director, except independent director and director holding more than 10% share, exam में a question आ सकता है, Mr. X is a director of the company and he is holding 9% share the company, Mr. X के पास 9% share है, is he eligible for ESOP, yes, 10% से ज्यादा हुआ, ESOP के ले eligible नहीं है, बद 10% से कम के लिए आपको ESOP मिल सकता है, belonging to promoter group मतलब क्या होता है, देखो बहुत बार क्या होता है, promoter बेटा एक बंदा होता है, और sometime promoter can be any body corporate, अगर promoter कोई body corporate है, या promoter group of person है, अगर आप उस body corporate को या group of person को belong कर रहे हो, तो आपको ESOP मिल नहीं सकता, आप बेटा, आउट्स्यांड इक्विजियर का मतलब क्या होता है, गाप सम्प्रोए बस्यांट आइन पर्सेंटेंड the outstanding equation तॉट्स्यांड उस टाइम पे जो इकविजियर मोजू दे, उसका 10% से ज्यादा उसके पास होगा Outstanding मतलब present equity share बड़ Outstanding मतलब कहा है उस time पे जितने share present है अरे राज मेरे भाई, reason मेरा simple, reason मेरा simple है मेरे भाई अगर मुझे आता कोई direct करें, जिसका उल्रेडी 10% से ज्यादा share है तु मुझे आता, एक simple बात है, इस आपका purpose क्या है इस आपका purpose क्या है, एंप्लोई के बीच loyalty लाने के लिए भाई मुझे आता, गर तु किसी company में काम कर, तु किसी company के employee है अगर company ने तुझे अपने company के share offer के, तु company को अपना माने गया औरे, अब मैं company का shareholder बन गया, अब मैं company का मालीक बन गया तो आपको company से attachment होगा बिटा, तो company के लिए और दिल से काम करोगे और ज्यादा दिर तक काम करोगे, इस purpose के लिए employee को return करें, इस swap देते अब बता कोई director है, जिसके पास already 10% से ज्यादा share है घंटा company चोड़के जाएगा, company क्या होता है, भाई सागा, तुमारे पास already 10% ज्यादा share है, मतलग तुमको company से बहुत इस लगावे, तुमको बहुत इस लगावे company से, इतने share लेके बेटे तो और क्यों चाहिए हम तुमको क्या return करेंगे, भाई, तुम already 10% share लेके बेटे हो, तुम चाहोगे ना, हमने निकाला, तुम छोड़ नहीं से थे company को, क्योंकि तुम इतने share लेके बेटे हो ना, तो कहाँ पर चले जाओगे तुम, समझा क्या इसके बड़े उनको हम इसवाप और देते, नहीं है, अरे simple है, जिसका पेट भरावा है ना, उसको और खाना ने खिल लाता है, जो employee भूखे उनको इसवाप खिलाने का, जो director का पेट और भरावा है, उसको आपीस इसवाप देने का, नहीं है, समझा क्या बेटा यहाँ पे clearly बोला होल्स, more than 10%, more than 10 का बतला है, 10 से जादा हुआ तो, 10 से जादा हुआ तो eligible नहीं है, 10 या उससे कम है, तो eligible है, clear है, yes बेटा जी, यह हो गया, इसवाप के लिए मतलब मैंने क्या बता है, इसवाप में employee कुन कुन होगा, employee बच्चे कुन कुन हो सकता है any person, Indian or foreign, next, बोले employee कुन होगा, director employee हो सकता है, except independent, तीसा बच्चों कुन होता है, उसका associated, या पीर, क्या बोलते, subsidiary या holding का भी employee चलेगा, next, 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 अब बच्चों देखो, इसवाप में, separate resolution, ओके बच्चों देखो, इसवाप में, separate resolution का पास करना पड़ता है, भाई साप, अगर आप, अपने किसी भी, अगर आप, आप, normal employee के इसवाप दे रहो, normal employee को इसवाप दे रहो, कुई तकलीफ की बात ने, लेकिन, अगर आपको, आपके, subsidiary company के, या holding company के, employee के इसवाप देना है, subsidiary company, या holding company के, employee को, इसवाप दे सकते हैं क्या, हाँ, दे सकते, पर उसके लिए, आपको, separate resolution पास करना पड़ेगा, उस employee के लिए, आपको, अलग से resolution पास करना पड़ेगा, बस इतना धामर के बच्छो, यास, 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 आगे बढ़ते भाई साब, आगे बढ़ते, next, अब ये बेटा concept बहुत important है, four feature or refund of amount paid by employee under ISWAP, अगर बच्छो आपको, इस आपका accounting पता होगा, बच्छो, इस आपको accounting पता होगा, देखो, जिस दिन company, जिस दिन company, employee को share offer करते, जिस दिन company, employee को share offer करते, that is called as grant date, जिस दिन company, employee को share offer करते, उसे बोलते, grant date, बोलते, बच्छो, उसके बाद कुछ समय तक सर्वीस में रहोगे तो आपको इस वाप मिल सकता है जितने समय तक सर्वीस में रहने के बाद में मान लो आपने बोला दो साल तक सर्वीस में रहने के बाद में आपको इस वाप मिल सकता है तो जितने साल तक सर्वीस में रहने के बाद में आपको e-swap मिल सकता है that is called as wasting period जितने समय तक service में रहने के बाद में आपको share मिल सकता है wasting period क्या wasting period खतम होने के बाद में employee ने share तुन लेना चे अजूम करो आपने बोला 2 साल तक service में रहे तुझे e-swap मिलेगा 2 साल खतम होगे wasting period खतम होगा आपने उसको फोन क्या भाई 2 साल खतम होगे आज शाम तक चुप चाप share खरीद ले यह तो बहुत बुरा होगा बुलता भाई 2 साल खतम होगे मैं share का हगदार बनाओ share खरने के लिए थोड़ा समय तो देना wasting period खतम होने के बाद में शेर खरीदने के लिए इसोब का उप्शन यूज करने के लिए जितना समय देते हो उसे हम बोलते है exercise period आई होब यह सारे definition आपको पता है सारे बढ़ा concept आपको पता है उसे हम क्या लते बचलो उसे हम लोग क्या लते बचलो exercise period हम बोलते है उसको राइट ना अब प्लीज समझना ऐसा कोई employee जो exercise period में भी exercise period खतम होने के बाद में भी अगर शेर नहीं लेता है तो उसका पैसा company four feet मतलब खा जाती है अजूम करो आपने employee को बुला था wasting पर खतम होने के बाद एक साल में शेर खर ले एक साल कुने exercise period है आपने थोड़े पैसे भरे थोड़े पैसे भरे और exercise period खतम होने के बाद भी आपने सारे पैसे नहीं भरे तो आपके share company का गरीगी छीन लेगी आपका पैसा company खा जाएगी four feature but sometime, sometime company के पास कुछ technical issue होता है बैटा वो छोड़ा अभी अपने सलामस का partner मेटा जी अगर company के end से कुछ गरबड हो जाते उस case में refund करना पड़ेगा तो employee का पैसा बच्चो forfeit कप करेंगे? simple से बाते employee की गलती है पैसा खा जाओ, forfeit करो company की गलती है पैसा refund करो simple है, employee की गलती है company पैसा खा सकते forfeit करेंगे, employee ने exercise प्रिड के अंदर पैसा नहीं बारा, company employee की गलती है company पैसा खा जाओ, forfeit करेंगे और company के condition बदलते wasting condition बटा बदलते तो यहाँ पे आपको पैसा refund करना पड़ेगा minimum wasting is one year minimum wasting is one year मैं बोलू के यह जो आगे का part इस पर धान मत दना इस आप का chapter बहुत वास्ते इस आप के कुछ थेरी बेटा आपके module और एक chapter बेटा जी, chapter number 21 chapter number 21 chapter number 21 जब को module का chapter रहे उसमें अगे इस आप पढ़ना है तब मैं ठेरी और डेफ में बता अभी इस पर धान मत दो okay chapter 21 बेटा देखे आपको इन डेस के साथ में इस आप पढ़ना है इन डेस के साथ में इस आप पढ़ना है chapter 21 अगेन इस आप के बारे में डील करता है बहुत आ रहे ना बेटा minimum wasting period is one year normal one year होता है अब में बेरे में डाउट नहीं समझा मुझा आपका आप में आपको क्या मतारी बच्चो देखो अभी इस आप के लिए देखो अभी आपको इतनी थेहरी बड़ नहीं इस आपका थेहरी ठीक है next बच्चो देखे next बच्चो देखे अगला बेटा इस आप को ने sweat क्या हो गया यह रहे हम भड़ा आ अबैटे干ाम करें चाले aside गश्णों बच्छे काम करें, काम करें चाले इसे मह दिन्सक्ताय टो श再 eyeliner freely share, bonus share, और ride share sweat equity share, bonus share, ride share और preference share ये concept में कल बता चले गए बैटाजी में मेर देड़ा niewार्थुन प्रैक्टिकल कपाओगा Histi पकाओगा बड़ प्राइक्टिकल बेटा पकाओगा यह ना मैंने बताना बेटा अमीर मेरे भाई separate resolution बेटा इस आप में कब लेवा बताना बेटा दो किसमे लगे इस आप में अगर आपका कोई employee अगर आप subsidiary company के employee को या पिर बेटा आपकी थेरी बेटा में कल बता चलेगा? अगर अगर हमें अगर Mira इस ऐतला में गदा के अगर अगर थेरी बुट से मैंने बता है उसे कल थोड़ा सा और फास तो चलेगा थेरी बेटा जी कल थेरी के इतने सब ऐसेज पॉइंट बता हो या कल थोड़ा सा फास ले तो चलेगा बता ही क्यों आज एक्षल मुझे सारा बचा पार्ट मुझे खतम कर लेकिन आच अलमस एक घंटे में भी इतना बड़ खतम नहीं है कल तुना सा फास ले सकता हो क्या बोलिये यह साधीका जी मैं टेलेगराम बूर आउन करता हूँ ठीके आये करते हैं चले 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 मुझे मारे हैं जाना है मुझे तो मैं बहलता हूँ और बाकी बाते में कल करेंगे थोड़ा fast लोट चलेगा, थोड़ा fast लोट अब इशिक मेरे बाई, fast चलेगा, yes yes, fast भी चलेगा, done done done, पक्का, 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 अगला task देखा अगला task देखा, पक्का देखा, I will give you next task also, definitely I will next task कूँगा, ठीके, चले, मिटिंग को जा रहा है, मिटिंग से जैसे मैं आजाओंगा, मिटिंग साने के बाद, मैं task बना के देखा, task share करता हम आपके साथ में, definitely share करूगा, ठीके, चले, bye bye, take care, संकिर जी पक्का, definitely पक्का, तो बच्चों देखा, कल का जो lecture था, कल का जो lecture था, मुझे यहाँ तक याद आ रहा है, कल का lecture अपना buyback हो चुका था, अपना e-swap हो चुका था, buyback, e-swap अपना हो चुका था, उसमें भी sweat equity share, right, right share, उसके बाद, preference share, इनी सब का discussion pending था, फिर bonus share क अपना भी, decision pending था, आज उसमें खतम करना है, चले, तो आज अपना ये topic खतम हो चाएगा, चले, let us start with the concept of sweat equity share, okay, yes, पुझा जी पक्का, बिक्राम शालो तो बेटा, क्या बात है, क्या बात है, वेरी गोड़ा भी continue कर मेरे भाई, yes, चले, let us start, चलो बच्चो, अब ये बच्चो हम पढ़ते हैं, आम लोग अभी पढ़ते, sweat equity share हम पढ़ते, yes, मुझा आप सबको बेटा जी, sweat equity share पता है क्या रहे, देखा बच्च क्या होता है, एमपलॉई जादा देर तक कमपनी में रहे, एमपलॉई को रिटेन करने के लिए, एमपलॉई को रिटेन करने के लिए, जो शेर सस्ते में आफर करते हैं, वो क्या है, इस आप होता है, but, sweat equity share का purpose अलग होता है, अगर एमपलॉई ने अपने मेहनज से कुछ का मुकाम अच्यू किया है, उसने कुछ मुश्किल काम अगर complete किया है, उसने अपने मेहनज से कुछ बेटा मुकाम अच्यू किया है, ओक बेटा जी, तो ऐसे बेटा केस में, हम employee को रिवाड जो देंगे, वो क्या आता है, sweat equity share, the sweat equity share is a reward for the employee, ये बच्छो उसके लिए क्या होत मुख़ायरते करते ये योगदान किया है, उसको आप लोग cash में settlement करने के बाधले, अगर आप लोग शेयर में settlement करे, उससे हम बोलते है, sweat equity share बोलते हैं क्या तो बचलो स्वेट एक्विटी शेर उसको बोलते हैं ओके अब बचलो देखें बाकी बचलो देखें स्वेट एक्विटी शेर हम क्यों प्रोड करते हैं बचलो देखें ओके और किसको देंगे अब इक काम करते हैं को एक्विटी शेर issued by the company, तो इस डाइरेक्टर्स और employee, तो sweat equity share, हम किसको देंगे, डाइरेक्टर का पिर, employee को देंगे, कैसे देंगे, discount पे देंगे, okay, discount पे देंगे, okay, for a consideration, other than cash का मतलग का है, sweat equity share, हम कभी cash में देते नहीं, वो other than क्या आता है, cash होता है, okay, चोड़े बटाजी, अब बच्चों देखो, sweat equity share में, employee कोन होता है, हमने कल पढ़ाता है, बच्चा लोग, e-sop में employee कोन होता है, आपको e-sop में employee के definition में, कोन कोन आता आपको पता है, अब देखे, sweat equity share में, employee के definition में कोन आता है, employee मतलब, any permanent employee, okay, वो बच्चों देखे, बच्चों देखे, बच्चों देखे, कंपने के बच्चों डाइरेक्टर है, okay, डाइरेक्टर है, whether whole time or not, बात समझे ना, हम यहाँ पे, e-sop में restriction क्या आता, employee के definition में, independent director नहीं आ रहा था, बढ़ा पर restriction नहीं है, स्वेट इक्विडिशेर में, any director फिर बढ़े whole time और पिर ना हो, okay, और फिर बढ़े बच्चों, वो employee या पिर डाइरेक्टर, उस company का हो, या उसके subsidiary का हो, या पिर उसके holding का हो, तो भी चलेगा, अगर आपने e-sop में, employee के definition पढ़ी होगी, और स्वेट इक्विडिशेर में पढ़े होगी, उसमें देखो, common point का है, और difference के point का है, common point, e-sop हो, yes, इक्विडिशेर हो, employee की definition में, company का कोई भी employee चलेगा, फिर बले इंडिया का हो, या इंडिया के बाहर का हो, चलेगा, yes, it can be any director, फिर उस company का employee हो, या फिर, किसका, उसके holding का है, फिर, subsidy का, वो भी employee के definition में आता है, बस भाई साब, difference के point है, e-sop में, कोई भी director को e-sop मिल सकता आता, except, independent director, but sweat equity share में, independent director के लिए, कोई restriction नहीं है, second बच्चों फरक, अगर आपको याद होगा, e-sop में, employee के definition में, employee उस company का चलेगा, या फिर, उसके holding का चलेगा, उसके subsidiary का चलेगा, या फिर, उसके associated company का चलेगा, बढ़ या पे sweat equity share में, associated company के employee को, associated company को, employee को, उन्होंने employee नहीं बोला है, तो employee में किसका चलेगा, subsidiary company का चलेगा, या फिर, holding का चलेगा, बढ़ associated का नहीं चलेगा, यह सारे point याद रखिया बच्छा लोग, यह या इसके उपर, MCQ बन सकता है, तो employee of the associated company, employee of the associated company, can get isop, but he cannot get the, sweat equity share, याद रखिया, अब बच्छो basic condition पता है, same as isop, sweat equity share के लिए, वो कब हो सब्सक्राइब बच्छो, अगर वो पता क्या, if it is authorized by the special resolution, आपको sweat equity share देने के लिए, special resolution, pass करना पड़ेगा, उस resolution में, कितने share देने है, current market price क्या है, किसको देना है, क्या price पे देना है, यह सब कुछ आपको बताना पड़ेगा, ओके, और साथ में बच्छो, यहाँ पे sweat equity share के case में, आपको lock-in period बताना पड़ेगा, lock-in period कितना बच्छो होता है, 3 साल का, नॉर्म कितना होता है बच्छो, 3 साल का, वाला, एक बार आपको sweat equity share मिले, अगर आपको किसी भी company के sweat equity share मिले, तो उसे 3 साल तक, किसी को transfer, याभी sale कर, नहीं सकते, तो sweat equity share का बच्छो, lock-in period कितना होता है, 3 years का होता है, ध्यान में रखना, क्या सब के पास module है क्या, मैंने कले आपको बताया था, बुष्टर सेशन के टाइम पे, module सामने रखे, आप underline करोगे, फरक पड़ेगा बेटा, ओके, तो sweat equity share, मैं यहाँ पे lock-in पर कितना बच्छो, 3 साल का होता है, 3 साल के अंदर, आप किसी को transfer कर, नहीं सकते, अब इसका quantum, आप कितने sweat equity share दे सकते हो, quantum दे, company, शाल नाट issue, sweat equity shares, for more than 15% of the existing paid-up capital, और shares of the issue value, और प्रुफिस 5 करोड, which is higher, बच्छो, अगर किसी भी company को, sweat equity share देना है, तो limit क्या बोला है, existing share capital का, 15%, existing share capital का, 15% और, 5 करोड, इनमें से, which share is higher, existing share capital का, 15% और 5 करोड, which share is higher, maximum, उतने के ही, sweat equity share आप दे सकते हो, उसे ज़्यादा के दे, नहीं सकते है, इसका मतलब क्या है, अजूम करो, एक ABC company, एक ABC company, उसका equity share capital है, उसका equity share capital है, 40 करोड, कितना बच्छो, 40 करोड, मैरा सवाल है, यह company, मैक्सीमम, कितने का, 100 करोड दे सकते हैं, सरूल क्या है, equity share का 15%, और 5 CR, which share is higher, equity share capital, 40 CR है, 40 CR का, 15%, कितना होता है, 6 CR, 6 CR, और 5 CR, which share is higher, 6 CR, और 5 CR, which share higher कितना आता है, 6 CR, मैं यह company, 6 CR तक, sweat pressure दे सकते हैं, अगर इस company, 6 CR के, ज़्यादा amount के, circuit share दिये, तो allowed नहीं है, 4 CR चलेगा, 5 CR चलेगा, 5 CR चलेगा, 6 CR तक चलेगा, उसके उपर, नहीं चलेगा, अरे ज़्यादा क्या नालाएक, तो बच्चो, sweat equity share के लिए, limit कितना है बच्चा लोग, equity share capital का 15%, और 5 CR, which share is higher, maximum आप, इतने काच, maximum इतने काच, sweat equity share दे सकते हो, not more than that, ओके, सबको ज़्यादा है क्या, बाकी बाकी बच्चो काम की ने, जो इतनी बाती है बच्चो काम की उतनी बता रहा हम आपको, जो MCQ के लिए काम में आएगी, उतनी बता रहा हम आपको, बाकी बच्चो देखो, sweat equity में जादा कुछ काम कर नहीं था बच्ची, अभी देखो, next अपना concept है, अगर किसी भी company को share issue करने, अभी बात समझ ना, bonus share, bonus share हम लोग existing share holder को देते, right share हम लोग existing share बच्चो देते, difference बेटा ये है, right share में हम free में share नहीं दे रहे, right share का मतलग का है, आप अगर किसी भी company को share issue करने, अगर किसी भी company को share issue करने, तो सबसे पहले company, अपने existing share holder को option देते है, बोलते कि भाई साब, सबसे पहले share आप ले सकते हो, आपको right मिलता है, कि हमारे share खरिदने का, और आपने share नहीं लिए, तो हम बाकी market को share देंगे, उके बेटाची, तो right share का मतलग है, existing share holder को, जो share अपने priority में offer के, वो को ने right share है, तो बच्चरे क्या बुला है, right issue means, offering the share to the existing members, in proportion to their existing share holding, मतलब बच्चरे को, right share में देखे, हम proportion में offer करें से, proportion का मतलग है, भाई साब, कभी की ratio होता है, 1 to 10, मतलब क्या है, अगर किसी के पास, 10 share है, उसे हम एक right share देंगे, किसी के पास, 20 share है, उसे हम देंगे, 2 right share देंगे, किसे बच्चों अगर, 30 share है, उसे हम देंगे, 3 right share देंगे, उसे हम लोग, proportion में issue करते हैं, and such shares are offered to, right share, किसको offer करते हैं पहला बच्चों क्या बुला है जो person company के equity shareholder है उन्हीं को हम लोग share offer करते हैं उसके अलावा sometime company के employee को company के एसे employee जिनको ESOP के तहित share मिला है company के ऐसे employee जिनको ESOP के तहित share मिला है उन्हें भी हम लोग ride share दे सकते हैं और ऐसा कोई भी person जिसे अगर हमने special resolution से authorize किया है उसे भी हम लोग ride share दे सकते हैं कहने का मतलब बच्छों देखिए यस बेटा मासूम जी अभी तो बटा मैं बोल सकता हूँ कि अभी तो बोल सकता हूँ ride share और बटा bonus share में price का फ़रग है bonus share में free में देते है और ride share बटा जाम पैसा लेके देते हैं बट दोनों बेम लोग existing लोगों को offer करते हैं अब बच्छों मैं फिर से बतार बच्छों ride share हम किसको देते हैं ride share हम किसको देंगे एक तो सबसे बले किसको देंगे जो existing shareholder है उसको दे सकते हैं second बटा ऐसा employee जिसको ESOP के तहट share मिले उसको दे सकते हैं हा सर जी third party को भी ride share दे सकते पर उसके लिए आपको special resolution पास करना पड़ेगा special resolution से आपने बोला इस इस बंदे को ride share देना चे तो आप दे सकते हैं ride share तीन लोगों को देंगे पहला किसको बच्छो existing shareholder को second किसको देंगे employee was ESOP option और third किसको बच्छो any person who has been authorized by special resolution यह तीन मेंसे किस्यों को भी आप लोग ride share इन मेंसे किस्यों को भी हम ride share दे सकते हैं सबको जेप रहा क्या ना लाइक yes or no ना लाइक ओके आगे बढ़ू yes अब बच्छोरी को next बेटा concept है redemption of preferential यह बहुत जोड़ी बेटा जी redemption of preferential अब बच्छों बात करें issue and redemption of preferential अब बच्छों देखें आप सबको बता है preferential say preferential is not a permanent capital बैटा जी preferential का पैसा कुछ सालों के बार वापिस करना पढ़ता है preferential का पैसा कुछ सालों के बार बच्छों वापिस बेटा करना पढ़ता है कुछ अब बेटा करना पढ़ता है that is called asной that 세ac зов प्र ऐस प्रिफ्रेंशर का पैसा कभी भी वापिस का सकते हैं? ना. जब भी कोई कमपनी प्रिफ्रेंशर इशु करते हैं, उस टाइम पे कमपनी को बताना पड़ेगा कितने साल में रिडम्शन करने वाले हैं. अगर कोई कमपनी बोलते हैं, हम प्रिफ्रेंशर इशु कर रहे हैं, बट हम रिडम्शन करेंगे 25 साल के बाद, is it allowed? ना. ना. प्रिफ्रेंशर के रिडम्शन करें कुछ टाइम लिमेटे, मैक्सिमम टाइम लिमेटे बेटा 20 साल. मतलब, कोई भी कमपनी ऐसा प्रिफ्रेंशर इशु कर नहीं सकती, जिसका रिडम्शन होगा 20 साल के बाद. कोई कमपनी बोली हम रिडम्शन करेंगे 21 साल बाद, 22 साल बाद, नहीं चलेगा, मैक्सिमम टाइम लिमेटे 20 साल. 20 साल चलेगा, 19 साल चलेगा, 18 साल. तो फॉर रिडम्शन, मैक्सिमम टाइम लिमेटे 20 एर, इसमें एक्सेप्शन है, अगर आप इन्फरास्ट्रक्चर प्रोजेट चला रहे हो, उसके ल टाइम कितना बच्चो, 30 साल है. अरे कॉमन सेंस की बात है, इन्फरास्ट्रक्चर प्रोजेट के हो, चलाने के लिए, बहुत सम्मय लगता है, उसके लिए आपको एडिशनल 10 साल बढ़ा के मिलेंगे, जेपा का नाला है, नॉर्मल किसी भी कमपने के लिए, कितना बच्चा लोग, 20 साल का लिमेट है, बर इन्फरास्ट्रक्चर प्रोजेट के लिए, लिमेट कितना बच्चो, 30 साल है, इस मैक बच्चो, अब बच्चो, कैसे करेंगी, जब बाई-बैक के टांप बताया था, जब भी कोई कमपने बाई-बैक करते, बाई-बैक से बेटा आपको share capital कम होता है बाइबैक से जो share capital कम होता है आपको share capital रिष्टोर करना पड़ता है उसी तरह से preference share के redemption से आपका share capital कम होता है प्लीज सुनना बच्चो अभी जो बता चाहरा हूँ अब देहन दो एक company के balance sheet है और प्लीज फोकुस करना एक बच्चो कम क्यों रहे है एक बच्चो company के balance sheet आपके सामने राइट में बच्चो asset है लेफ्ट में liability लाइबीट में बच्चो देखो preference share capital है बच्चो company पास preference share capital है 20 लाग का अगर company बच्चो देखे अगर बच्चो company बच्चो देखे ओके भावना जी FM के question बटा मैं solve नहीं करेंगा भावना जी FM के question आपको खुदी solve करने है खुदी solve करने है because this is a revision section है बटा राइट ना कर सभी question आपे कराते है बटा तो syllabus पूरा नहीं होगा आपको भी effort लेने पड़ेंगे बटा आपके लिए telegram group बना है बटा जी वो telegram group पे आपको जो भी some solve करने है solve किजिए आप सभी बच्चे आपस में discussion कर सकते हो बटा हर चीज बटा मैं बताने सकता क्योंकि को थोड़ा सा restriction बटा है जी time का restriction है क्योंकि हमें बहुत सा topic अतम करने है ठीक है I hope you can understand चलो बट चलो पर हमें आपको क्या बता रहा था अरे क्या हो गई यह अच्छी बात यार अगर कंपनी का शेर कापिटल कम होता है अच्छी बात नहीं मार्केट में लोग कुछ बाते बदाएंगे लोग बोलेंगे भाई साब कंपनी का शेर कापिटल कम हो रहा है क्या कि इस कंपनी की पोजिशन अच्छी नहीं क्या कंपनी का वाइंडिंग अप हो रहा है क्या नहीं तो ऐसे रूमर्स को बेटा अवाइड करने के लिए कंपनी अक्ट ने क्या बुला भाई साब आपको प्रिफरंशेर का रूम्शन करना है करो पर रूम्शन करने से पहले रूम्शन करने से पहले आपको कुछ करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा जितने प्रिफरंशेर का रूम्शन करना है उतना ही क्यापिटल वापिस रिष्टो करना पड़ेगा मतलब अब 20 लाग का रूम्शन करने हो आपको वापिस 20 लाग का क्यापिटल रिष्टो करना पड़ेगा सर जी 20 लाग का capital रिष्टो कैसे करें भाई साब capital रिष्टो करने के capital रिष्टो करने के दो तरीके बताए पहला तरीका अगर आपके पास बहुत सारा reserve पड़ा है बहुत सारा profit पड़ा है अगर आप बहुत ही अमीर लोगो तो उस reserve में से और profit में से 20 लाग का पैसा transfer करो कहाँ पे CRR CRR का मतलब क्या है capital redemption resort पहला बेट option क्या आता है जितने का भी capital कम हुआ है उतने का CRR ले क्या हो 20 लाग का capital कम हो गया 20 लाग का CRR खड़ा करो हो गया काम बन गया सेकंड अगर आपके पास profit sufficient नहीं है या resort sufficient नहीं है तो आप चाहोगे तो 20 लाग के share भी issue कर सकते हो इसका मतलब क्या ना है say that preference share में capital restore करने के दो जरीए बेटा जी capital रिश्टोर करने के दो तरीके पहला तरीका क्या है create a CRR CRR किसमे से बनाएंगे out of profit second बच्चो तरीका क्या है issue of shares तो आप देख सकते हो भाई साब preference share को redemption करने के redemption can be made out of बच्चो redemption किसमे से करेंगे redemption करेंगे मतलब capital restore करेंगे किसमे से करेंगे पहला option क्या है out of profit profit में से क्या बनाएंगे CRR बनाएंगे और second बच्चो option क्या है fresh share क्या करेंगे issue करेंगे ध्यान रखना अगर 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 आपको याद होगा जब मनें buyback के थेरी बताई थी buyback में capital restore करने के लिए भाई साब buyback में भी capital restore करने के दो option थे पहला option क्या था out of profit हम क्या बनाएंगे CRR out of profit क्या बनाएंगे CRR और second option था issue of fresh share and security preference share में difference यह है preference share में क्या बुलाएं issue of fresh share नहीं समझा बाई साब buyback में capital restore करने के लिए share issue करो चलेगा security मतलब debenture issue करो चलेगा buyback में shares और debenture दोनों भी allowed थे बर preference share में only क्या allowed है share है preference share में कहीं पे भी security word नहीं बोला है यहाप only क्या बोला है issue of क्या बोला है fresh shares बोला है तो यहापे debenture allowed नहीं है buyback की theory निकाल के देखो buyback पे शब क्या थे issue of shares and security तो buyback में debenture allowed था प्रबे डिबेंचर allowed नहीं है तो preference share का है जब MCQ आएगा practical आएगा तो practical में कुछ ऐसे भी question पूछेंगे जहापे बोलेंगे company ने debenture issue का है तो debenture हमारे ले applicable नहीं है ध्यान रखना हमने regular बेटा class में ऐसे MCQ solve किये थे if you remember बेटा जी debenture allowed नहीं है ओके next बैचर देखो CRR बनाना है भाई साब CRR का मतलग है profit में से कुछ profit transfer करो सर्जी CRR किस किस में से बनता है भाई साब CRR is created out of distributable profit किस में बनता है जो distributable profit जिनको नहीं पता होगा बता होगा CRR किस किस से बनता है CRR is created out of distributable profit इसमें आता है P&L account आता है general resort आता है and dividend equalization fund आता है all are called as distributable profit इसमें से आप CRR बना सकते हो तो CRR can be created out of P&L, out of reserve and out of dividend equalization fund but CRR cannot be created out of security premium I hope इसका आपको धेरी पता होगा okay yes बच्चो आप सबको पता है redemption के टाइम पे preference share can be either redeem at par or at premium preference share can be redeem either at par or at premium अब बड़ा common sense की बात है आप redemption discount पे तो नहीं करोगे अगर discount पे redeem करोगे लोग preferential language कुना बटा आपके redemption बच्चो क्या आता है add क्या आता है par तो add क्या आता है premium और अगर आपको premium से redemption करना है then premium on redemption premium on redemption अगर आप premium पे redemption करना है this premium on redemption is paid either out of profit or security premium premium on redemption premium on redemption can be paid either out of profit either out of profit or out of security premium तनिशा जी अगर आपने module में से थेरी तरस में तनिशा जी अगर आपने module की थेरी आपने की ना इसके बार exam में कुछ ने आएगा बेटा कुछ ने आएगा ओके next ये आपने थेरी बड़ी पढ़ लिया next अभी आपने थेरी जो में discuss करना है बाकिए entry आपको आते हैं entry में कुछ समझानी की बात नहीं entry में कुछ समझानी की बात नहीं entry आपको आता च्छे अभी देखो underwriting अब देखो what is underwriting yes yes अब अच्छे what is underwriting बहुत सिंपल यार अगर किसी भी company को अपने share बिक्वाने है अगर किसी भी company को अपने share बिक्वाने है तो company को पहले assurance है कि company share बिक्ने चीए आप सबको पता है minimum subscription होता है 90% 90% से कम share अगर public लेती है कर 90% से कम share public लेती है तो सारा का सारा पैसा refund करना आपड़ेगा इसका मतलब company के उपर एक भहुत सारे risk बनते हैं चबो share issue करते हैं इस risk को avoid करने के लिए company दो लोगों को invite करते company के बिहापे दो लोग share बेचते they are called as broker and underwriter company के बिहापे दो लोग share बेचते वो कोने broker और underwriter भाई साब broker जो होता है broker सिप commission के लिए share बेचता है और share नहीं बिका तो broker कुछ कर नहीं सकता broker क्या बोलता है जितने share बिकेंगे उतने बिकेंगे उसके मुझे commission दीजिए बड underwriter क्या बोलता है भाई साब आपके सारे के सारे share बिकेंगे ये मेरी guarantee और आपका share नहीं बिका तो जो share नहीं बिका मैं मेलूंगा तो underwriter will take responsibility of issue of share and remaining shares are taken by underwriter himself अजूम करो एक company का A नाम का बेटा underwriter है A नाम का underwriter है A ने responsibility लिया है 1000 share का जितने share का वो जिम्मेदारी ले रहा है उसे हम बोलते gross liability उसने public को share बेचने के लिए दिये ये क्या हूँ पोनो गया रहे अब बच्चा रहे को उसके response में company के पास application आएगा 800 कितने का risk लिया तो उसने 1000 का कितने application आए 800 कितने नहीं भी के 200 तो remaining 200 share कोन लेगा बेटा underwriter 200 share कोन लेगा underwriter उसे हम लोग क्या बोलते net liability लीजिए वशने वी जी मैं इस session में practical करा नहीं सकता बेटा limitation बेटा I cannot do the practical बेटा जितने भी application आते उनके दो type होते जिनके ओपर underwriter का stamp होता है we call them as a mark application और जिन पे stamp नहीं होता है we call them as a unmarked application जिन पे stamp होता है वो कोने mark है जिन में stamp नहीं होता हो क्या unmarked application what is the formula for net liability gross liability less application received अब types of underwriting भाईस आप underwriting के दो type होते complete underwriting and partial underwriting इसका मतलब क्या है assume करो एक company को बिक्वाने है 100% share एक company को बिक्वाने 100% share company ने A और B इन दो लोगों को appoint किया as a underwriter company A और B इन दो लोगों को appoint किया as a underwriter A बोलता है मैं बिक्वाता हू 60% share और B बोलता है मैं बिक्वाता हू 40% share A बोलता है मैं बिक्वाता हू 60% share और B बोलता है मैं बिक्वाता हू 40% share sir दोनों का total देखे 100 आ रहा है क्या तो जहां पे सभी के सभी share हम बिक्वारे सभी के सभी 100% share बिक्वारे through underwriter that is called as complete underwriting if all the shares are sold through underwriter it is called as complete underwriting yes पूजा जी आप old marathon देख सकते हो कोई दिक्रत ने बेटा जी अब वही देखें A बोलता है में बिक्वाओंगा 50% share और B बोलता है में बिक्वाओंगा 30% share A बिक्वा रहा है 50% B बिक्वा रहा है 30 टोटल 100 आ रहा है क्या ना ना सर सभी के सभी share through underwriter नहीं बिक्रे इसे हम लोग बोलते partial underwriting क्या बोलते बेटा जी partial अब सवाले उठता है complete के case में सारे के सारे share बिकेंगे through underwriter बड़ पार्शल में ये 80% share कोन बिक्वाएगा underwriter बड़ बाकी 20% का जिम्मेदारी कोन लेगा company क्या होते है ये सब बेटा आपको पता होगा partial में क्या होता है remaining share कोन बिक्वाएगा company खुद बिक्वाएगी next underwriting commission underwriting commission बेटा commission underwriter को maximum कितना commission देना चाहिए maximum किसको पता है क्या maximum कितना commission होता है बुलो भाई जब कितना होता है maximum commission is 2.5% और 5% कितना बच्च होता है 2.5% और 5% कौन बताएगा 2.5% commission किसके लिए देंगे और 5% किसके लिए देंगे फटा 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 बताएगे तनुषा जी रामबान सेरी्स मत देखे रामबान के बदले बैटा है कामको रामबान के बदले अगर आपने यह बुशत देखा तो भी चलेगा रामबान मत देखना बैटा अगर शेर बिक्वा रहा है तो कमिशन मिलेगा 5% In case of debenture, commission is 2.5% In case of shares, commission is 5% ऐसा क्यों सर? अरे भाई साब, market में, shares के compare में, debenture बेचना आसान है अरे लोगों को पता है, debenture का पैसा वापीस मिलेगा मतलब मिलेगा debenture से fixed interest मिलेगा मतलब मिलेगा debenture के interest से, tax भी save होता है तब अच्छा लोग, debenture के इतने सारे advantage है तो debenture बेचना आसान है और share बेचना मुश्किल है आरे जो बेचना आसान है, उसके लिए commission भी कम मिलेगा न debenture तो कोई भी बेच सकता है रहे बेटा उसके लिए commission मिलेगा 2.5% बड़ शेर बेचना मुश्किल है, उसके लिए commission ज़्यादा मिलेगा मुश्किल बातों के लिए ज़्यादा commission मिलेगा कितना बच्छो होता है, 5% commission होता है shares के लिए याद रखना, ओके, yes, yes, yes यह हो गया under the commission, अब बच्छो देखो, इसी में बच्छो देखो और एक बहुती बढ़िया concept है, तो इस concept आप कहा पे गया रहो concept हा, firm underwriting, कहा रहे बच्छा लोग, firm underwriting अब यह क्या होता है, कल कुछ बच्छे बोले, sir firm underwriting अच्छे से बता दो, देखो क्या तो, what is firm underwriting, अजूम करो अजूम करो, अजूम करो, बेटा आप लोग ना, आप लोग बेटा जी देखो, आप लोग reliance company के, reliance company के underwriter बोलके appoint हो चुकिया, you have been appointed as a underwriter reliance company congratulations, reliance बोला, भाई साब, आपको हमारे share बेचने के, मैं आपको बोलता हो, आपको हमारे company के one CR share देता हो, one CR share बेचो आप बोलता है, नहीं बेचा तो, reliance बोलते है, भाई, तो underwriter है नहीं बेचा ना, remaining share, तुझे खुद को ले ले पड़ेगी, आप बोलता हाँ जैसे ही, reliance company ने आपको बोला, भाई साब share बेचो, आपने share का marketing करना शुरू किया, जैसे market में news फिलते है, कि you are underwriter of the reliance company, आपके दोस्त का फोन आता है, भाई, बड़ा आदमी बन गया, बड़ा आदमी बन गया, reliance के share बेच रहा है, भाई, काम करना प्लीज, 10-12 share मेरे भी side में रखना, आपके मोसी का होता, मोसी बोलते है, बड़ा आदमी हो गया है, 10 share हमेरे भी रख दे, आप बोलते है, ऐसे कैसे मेरे घर के share है क्या, ऐसे रखो, बोलते है, कुछ ही नहीं कर पब्लीक ने share नहीं ले, तो बच्चोय share मुझे चलेने पड़ेंगे, और जब बच्चोय share है, मैं आप में बाट दूँगा, ऐसे का लेना, ऐसे आपने promise किया, remaining share आपको चलेने के, मैं आपको दे दूँगा, बढ़ होता क्या, मार्केट में लोग, reliance के share पे तूट मोसी का phone आता है, बेटा मेरे 10 share का क्या हो गया, आप बोलते हैं मोसी, मुझे च share नहीं मिले, आपको कहा से दूँगा, आप इस example से आप सीख जाते हो, आपको पता चलता है भाई, कुछ भरोसा ने, लोगों का कुछ भरोसा नहीं है, अगली बार वापिस, मुकेश अंबान साफ, आपको बोलते हैं, भाईया, हमारे share बेचू, आप, आप साउधान हो चो कियो, सतर्क हो चो कियो, आप बोलते हैं, मुकेश अंबानी साफ, मैं इस बार 1 share बेचूँगा, बट मेरे एक request है, एक request है, आप प्लीज मेरे लिए 1000 share side में रखना, वो बलते हैं, भाई, बच मैं दिल से, खुद से बोल रहा हो, कि 1000 share में लुंगा मतलब लुंगा, आप बताओ, ये 1000 share लेने के लिए, आपको company ने, आपको force किया है, ये आप खुद से बोल रहा हो, खुद से बोल रहा हो, तो ऐसे share, जो underwriter, खुद के लेना चाहता है, अपने लिए, अपने रिष्टो दारों के लिए, आपने दोस्तों के लिए, that is called as firm underwriting, firm, आप confirm बोल रहा हो, ये मुझे चाहिए मतलब, चाहिए, तो ऐसे share, जो underwriter, खुद के लेना चाहता है, company उसे, देखो, company जुसको लेने के लगाएगी, वो कोन उसकी net liability, वो उसकी क्या में बेटा, net liability, और जो share, वो इस firm underwriting, बोलते है, बचाहाम बोलते, firm underwriting, yes, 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 के सभी बच्चों को firm underwriting समझाया के, तो aise share, जो underwriter, खुद के लेना चाहता है, तो एस firm underwriting बोलते है, okay, बाकी ये बड़ा प्रैक्टिकल आप कर लेंगे बटाजी धन्टड़न, टॉपिक खतम चलो, it is end of this topic तो कल से बटाप आप नए टॉपिक करेंगे और कल अपना दे होगा FM बुष्टर का, कलम पढ़ेंगे FM बुष्टर डन, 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 डन चलो बटाजी, तो आज हम यही पर रुखते टटा, बाई-बाई, टटा, बाई-बाई, गुड नाइट बाकी आपको लोग कल पढ़ते ठीके, चले बाई-बाई-बाई FM के बटा, प्रैक्टिकल बटा, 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 डिसकेस बटा नहीं करूँगा, बटाजी, प्लीज, मैं आपको जो PDF फाल शेर किया था, आप गूरूप में पर डिसकेस किए, जिनको बटा, आता होगा, आपस पर गूरूप पर डिसकेस करें, यार, मैंने सब सारे बटा, कंसेब नहीं क्लिर करा के दे बटा, FM कितने सारे कोश्चन करा दे बटा जी, प्लीज, आप लोग गूरूप में इसकेस कीजिए, रिक्वेस्टे एफएम का टास रात को आएगा बैटा, एफएम का टास दूँगा पका बैटा, एफएम का टास दूँगा, तो कल उसे डिसकेस करेंगे, एफएम का टास हुगा, नेक्शाप्टर टास हुगा, नेक्शाप्टर का, ठीके, चलो, बबबाई, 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 बबा बहुत पाप लगेगा तुम लोग बहुत पाप लगेगा तुम को एकदम गरम गरम तेल में तलेंगे पकुड़े बनाएंगे तुम्हारे चल बेटा तो अब ये नालेक्श शुरू करते हैं देखो बच्ण अभी इसवाप के लिए ना बटा मुझा तो अभी इसवाप का अपना प्रैक्टिकल कल खतम हो चुका है बुलाआ या ना प्रैक्टिकल बले साथ डिस्केट हो चुके वैटा जब इसवाप के थेहरी पंड एक तो बच्चों देखो आपके मॉडूल में बेटाई ची चाप्टर नमबर 5 आपके मॉडूल में चाप्टर नमबर 5 जो है related aspects of company account उसमें ESOP दिया है और साथ में बेट आपके बड़ा मॉडूल में ESOP दिया है चाप्टर नमबर 21 में चाप्टर 21 में ओके Employee Share Based Payment बच्चों ESOP दो जगाव पे दिया मतलब एक ही चाप्टर ने दो जगाव दिया तो आज आमें एक श्ट्रोक में दोनों भी खतम करने चलो मतलब समझ चलना बेटाजी आज आमें एक तीर में दो निशानी मारने आपने को आज तो चलो बेटा च不會 in going कि तो चलो बेटा सबसे प्रेम लोग ना सबसे प्रेम चाप्टर Mobile को खतम करते आज ने module आभी नी चलो अब नीचे module आभी नीचे module जब बुलूगा तब बुलूगा चल बेटा नोट्स परेसे पड़ते है फिर नोट्स परेसे थेरी करेंगे फिर मॉडू के अहत लगाएंगे चल नाल है शुरू करते है अब दीको बच्चों अभी हम लोग भी पढ़ रहे इस्वाप की थीरी बड़े पढ़ने जा रहे बाके बच्चों इस्वाप का मतलब अपको पताईinned राइड ना जब भी कोई कंपड़नी एमप्लोय को रुटेन करनाइग के लिए अपनी शेर सस्ते में देती है अब बच्चों रखो पहले बच्चों पहले थी देखना इसोप के benefit बच्चों क्या होते है पहले समझ ना प्चों पहले इसोप के benefit कोने देखो इसोप मतलए कि एम्प्लोई stock option बच्चों चूरे कि बच्चों देखो stock option provide and appointed to employ to participate and contribute in the growth of the company बच्चों क्या देखो इसोप से बटा क्या होते है बात समझ ना पच्चों जब employee को आप ESOV दे रहे हो ESOV मतलग कि जब आप उसको अपने shares दे रहे हो तो कहिने के बच्चों employee company का shoulder बन रहे है भाई साब आप company आप employee को company का share holder बनने का मोका दे रहे हो तो बच्चों ESOV का option देखे आप employee को company के growth में हिसा लेने का मोका दे रहे हो बादे बच्चों कहा रहे है कि stock option creates long term wealth in the hands of the employee इसे बच्चों ESOV देने से क्या था employee का हात में क्या आता है long term wealth आता मतलब बच्चों समाझना बच्चों इस option देने से क्या था employee का salary थो मिलेगी च बच्चों EMPLOYE का salary थो उसकी मिलेगी च बट उसके साथ में विटाए जी जब उसको shares मिलते तो share के जरीय क्या था है जैसे company का worth बड़ेगा बच्चों तो employee का वर्थ भी बड़ेगा, उसके हाथ में क्या long term, wealth उसके हाथ में आता है, right now. और ESOP is very, why we issue ESOP, ESOP is very attractive, ESOP is means to attract, किसी भी employee को attract करने के लिए, employee को retain करने के लिए, और employee को motivate करने का best तरीका company का होता है, ESOP is the best way to attract the employee, किसी भी नए employee को attract करना होगा, या पुराने employee को retain करना होगा, या उसको motivated करना होगा, इसका बचा तरीका, कोने है, ESOP है, बटे, काम करू, चलेगा, बटे, मैं lecture बन कर, lecture बन कर रहा हूँ, I am stopping the lecture, या topic नहीं पढ़ा होगा, क्या फालतु चला है, इस तीछे पढ़ारा कमें बोक्स दो, टाइम पास चला है, तो थोड़ी तै तमीजे की तूम लोगो, थोड़ी तो थोड़ी तमीजे की नहीं? थोड़ा तो commonses लगो यार, थोड़ा commonses रखो, टाइम पास कर रहा हो कि में इस यार? कोई मुवी का शो चल रहा है तो हीरो ये नाच कर रहे बता है क्या तुम आराम से पॉपकॉर खाते हैं बैटे तुम लोग थोड़े तमीज दे तुम लोग ग्यार एक लिमीट होती है एक लिमीट होती है और पढ़ाये बिलाए एक्जाम दो मेने पर भाई तुम फेल हो जागे ना तुम्हारे सब चीज नखरे कोई साथ में नहीं देंगे तुम्हारे ले ठीक हासी मजाग पर एक लिए तो ठीक है अतर है मैं भी उस पर आपको सपोर्ड करता हूँ निका पढ़ाते टाइम पर क्या ही के लिए यार कोई जो कोश्त हैं पर एक करो रहे स्पॉंस के लिए तो पढ़ार तुम्हारे कमेंट पर कमेंट चले चैट पर चैट चले तुम लों के एक वाहियाद गिरिगी पर एक लिमिट होती है और बे टाइम पास कल नहीं कर रहा हूँ इतना थेड़ी वगर कर रहाने के लिए क्या जोर दो मेरेको प्रैटिकल चप्टर हो गया मैं चार्टर बन करता हूँ क्या दिक्कते चार्टर बन करता हूँ क्यूं पढ़ा रहा हूँ में इतना किसके लिए पढ़ा रहा हूँ क्या ज़रतों मेरी को पढ़ाने कितने कर दुन क्याम करतें यह थर भी करतें, मुझे तो वैसे पढ़ाने कि अच्या बाई मुझे तो वैसे पढ़ा देका है, मैं टीचर मेरी मैं इसको रेकॉर्ड करता हो कोरेक्स को मैं इसको रेकॉर्ड करने के अपना चलो रेकोडिंग साड़ का देमने अगर बात कर रहे थे दिखो बच्छो क्या कर रहे हैं हम लोग ESOP is a very important means to attract or retain or motivate the employee मतलब बच्छो किसी भी अगर आपको company के बच्छो का अपको अगर आपको अट्राइक करना है existing बटा एक अपको अगर आपको retain करना है उनको बच्छो करना बच्छो का बच्छो क्या होता है ESOP होता है राइट नाप It creates a common sense of ownership between the company and the employee मतलब बच्छो सिंपल सी बात है अगर आप यहाँ पे employee को अपने shares देते हो तो कहने की employee भी company का हिस्सा समझेगा employee भी समझेगा यार मैं company का हिस्सा आओ मैं company के बता मेरे पास ownership मेरे पास आचुके तो कहने की employee यहाँ पे employee की तरह नहीं as a owner की तरह सोचेगा company को अपनी company बानके सोचेगा तो यहाँ पे ownership की भावना भी उनके बिच में आ जाती है यह सारे बच्छों ESOP के benefit है ठीक है next अब अभी देखो क्या है important terms important terms just one minute just one minute just one minute just one minute just two झाल शेलो, साउंड आरे शेलो, साउंड देलो, साउंड आरे शेलो, शुरू काते, आवाज ओके, साउंड ओके शेलो, साउंड ओके, साउंड ओके इस आप में का सबसले शेर्स की बात करते हैं कि इंप्लॉये कम लोग स्टॉक अप्शेन दे रहें इंप्लॉये कम शेर्स दे रहें तो यह पर शेर्स का मतलग क्या है शेर्स केंड़ ऐदर equity share and securities convertible into the liquidity, में ऐसे बताँ दिखो, e-swap में क्या होताँ आप employee को, ऐदर आप shares दे सकते हो, या ऐसे कोई security जो shares में convert हो सकते हो, वो भी दे सकते हो, समझा है बताँ जी, तो e-swap में क्या होताँ, equity share में e-swap में दे सकते हैं, और ESOP में बच्छों कहा रहें कि, ऐसे कोई security जो equity share में convert हो सकते हैं, वो भी ESOP में दे सकते हैं, और उन में American deportation, ADR भी उसमें आते हैं, और GDR भी उसमें आते हैं, तो exam question आ सकता हैं, which of the following can be issued as a ESOP, इन में इसे क्या ESOP का part है, equity share ESOP के तहितम दे सकते हैं, कोई भी security जो equity share में convert हो सकते हैं, वो ESOP में जा सकते हैं, या इसमें ADR भी हो सकता है, या GDR भी हो सकता हैं बच्छों, या other depository, सारे अपने secure law में पढ़ाऊंगे बच्छी, या other कोई भी depository, जो equity share में convert हो सकते हैं, यह सब बेटा जी, यह ESOP में आ सकते हैं, इन सब को आज़ाब ESOP issue कर सकते हो, option, आप ESOP में क्या है, employee stock option, देखो ESOP को long form क्या, ESOP में देखो, ESOP के नाम में, तीन शब्द, पहले employee, second stock, तिसरा option, employee stock option, फिर plan, आप देखो stock मतलब shares के आपने समझ के लिए, stock share में क्या क्या आता है समझ के लिए, आप option का मतलब क्या है, बड़ option मतलब क्या है, आप employee को right, option मतलब क्या है, employee को right दे रहे हो, कि future में, वो हमारे share सस्ते में खरीच सकता है, आप employee को क्या कर रहे हो, right दे रहे हो, आप employee को क्या कर रहे हो, right दे रहे हो, आप उसके लिए obligation है कि उसके लिए नहीं ना आप employee को right दे रहे हो कि तु share ले सकता है लेकिन आपने ICB sum देखे जहाँ पर क्या हता है आपने 2000 employee को अपने option दिये बार मानलो 2000 में से 1500 employee ने option exercise किया 1500 ने option use किया बाकि पास्ट ने option use नहीं किया आपने employee को option दे दिया आप employee चाहेगा उसे use करेगा या पर नहीं करेगा उसकी मर्जी बेटा तो इस swap में क्या है आपने employee को option दे दिया है उसे use करना है कि नहीं करना है वो employee की मर्जी होती है तो इस swap में आपने right दिया है share लेने का बड़ वो obligation नहीं है ग्राइंट मतलग है उसको शेर देना यह आपको पता है वेस्टिंग पर मतलग है कितना समय रहने के बाद में एंप्लोई से अधिकार बनेगा the process by which employees given the right to apply for the share मतलब समझ लो मानल आपने उसको बोला कि दो साल कमपनी में रहने के बाद में तू option ले सकता है टो option लेने के लिए, option waste होने के लिए उसे 2 साल कमपनी में रहना पड़े गा तो company में 2 साल रहना एक ऐसी process से जिस process से उसे isop option मिल सकता है, जिस process से वो option का हगदार बनेगा, option उसेro best होगा भी उस इस रहना, जिस बटा process से उसे बटा option का हगदार मिलेगा, that's called as इस आप उसको बोलते हैं, ठीक है, next, वेस्टिंग पिरिड, मतलब वेस्टिंग पिरिड आप पता है, बिचों, मतलब ऐसा है समय जिसके बाद में, option का हगदार बने को समय बोलते हैं, वेस्टिंग मतलब ऐसी कोन सी कंडिशन है, प्रोसेस है, option का हगदार बनने के जो प्रोसेस होते हैं, उसे वेस्टिंग बोलते हैं, और इस प्रोसेस को जो समय लगता है, उसे बोलते हैं, वेस्टिंग पिरिड हैं, मानलो, option को हगदार होने के मैंने बोला, आपको दो साल तक सर्विस में रहना पड़ेगा, सर्विस में रहना ये वेस्टिंग है, ये प्रोसेस है, और कितने साल तक, दो साल तक, वो वेस्टिंग पिरिड है, सबको जेपान ना लाएक, आप देखो बात समझ ना बेटा, एक बार वेस्टिंग पर खतम हो गया, उसके बाद emploi shares लेगा, चाल बार वेस्टिंग पर खतम हो गया, उसए employ shares लेगा, employee shares लेगा, या employee share के लिए अप्लाइ करेगा, उसे बोलते हैμε, option को exercise करना, what is a meaning of exercise, it is making of application by the employee, oke, मतलब बेटा देखो, company का employ, जो application दे रहा है, company का employ, जो share के लिए application दे रहा है, इसे बोलते exercise करना बोलते company का employee जो share के लिए application दे रहा है उसे हम बोलते exercise करना बोलते है share के लिए apply करना बेटा जी और वो application देने के लिए share को apply करने के लिए जो समय मिलता है wasting period खतम होने के बाद में share लेने के लिए या share को apply करने के लिए जो समय मिलता है उसे हम बोलते एकसरसाइस प्रेड बोलते है यह सारे बाद जो डेफिनेशन हम पढ़के हैं आपको सबको मेनिंग तो बेटा पता है बस exactly to the point जो मतलब डेफिनेशन आपको पता आने ची एकसरसाइस प्राइस मतलब क्या है जो प्राइस एंपलोई को आपने उफर किया है बात समझना मानगे शेर का फेस वाली सो रुपे शेर का फेस वाली बेटा सो रुपे मार्केट वाली बेटा वन सेवंटी फेस वाली कितना बेटा हंडेड है market value बेटा 170 170 का share 170 का share आपने employee को offer क्या 140 में 170 का share आपने employee क्या 140 में तो employee कितने में ले रहे 140 में ले रहे तो जितने में employee लेगा या जितने में employee को offer क्या that is called as exercise price इसका बड़ा और एक नाम होता offer price जिस दाम में the price payable by the employee, employee जो price दे रहा है, या इमपलोय को जो price offer क्या है उससे बोलता एक साथ price बोलते है, market price मतलब बच्चे बच्चे रिखो, जिस दीन आप share, देखो market price decide कै सीखाथ है, how does market price मार्केट प्राइस किस तारी के लेंगे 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 मार्केट प्राइस किस तारी क price market price of a share on a given date मतलब जिस सारी को इसाप दे रहे हो उस दिन बेटा market बेटा price का मतलब क्या होता है closing price of the shares on the date on the stock की मतलब क्या है जिस सारी को इसाप दे रहे हो उस तारी को stock exchange में share का closing price है उस दिन share जिसने में close हुआ था उसे market price बच्चों बोलते है उससे हम ESOP decide करते है बाकि independent director क्या तो यह सब कंपलाओं पड़ते है उसमें discussion नहीं करेंगे अब next हम discuss करेंगे बढ़े एक मिटे पर स्थोरा sound check करेंगे hello hello sound check sound check hello sound check hello sound check ति मच्चों क्या बोला है LEPGT तू partitioned ESOP मतला देखो ESOP में employee stock option plan बोलो या employee stock option scheme बोलो ESOP या ESOS मीनिंग सेम होता है plan बोलो scheme बोलो अई थाप एसोप किसको दे सकते है अब थे हमने क्या điều देखा ESOP क्या होता है ज्यो देते है ESOP के अलग टर्म देखिंगे अभि हमने क्या टेक्षाब अब हम देखेंगे ESOP किसको देते है अभ ये तो ब्यप्लेर है हम नाम में छिस लिए नच 들어e Employee stock option plan ESOP हम किसको देंगे बटा? Employees को देंगे Employees shall be eligible to participate in the ESOP बटा हम किसको देंगे? Employees को देंगे लेकिन कब होगा समझना? उसमें सुन्धा ESOP हम सबको दे सकते है उसमें exception है an employee shall be eligible to participate in the ESOP कोई भी employee ESOP ले सकता except यह पर दो exception है बटा जी यह दो exception बेटा पहले देखो an employee who is a promoter और belongs to the promoter group shall not be eligible to participate in the ESOP बटे समझ दा ESOP हम हर employee को दे सकते बस ऐसा employee जो company का promoter है या जो company के promoter group को belong करता है हम उससे ESOP दे नहीं सकते तब अच्छो ESOP की concept में सारे employ एंगे exception को ने employee एसा employee जो promoter है या जो promoter group को belong करता है उससे हम ESOP में participate करने का मोका नहीं देंगे और दूसरा अच डाइरेक्टर एसा डाइरेक्टर देखो आपको सबको पता है डाइरेक्टर भी company का employee है एसा नहीं बेटा जी अरे executive director company का employee होता है रेसा नहीं बेटा जी तो वह गलता भाई बाई बाई लौ में भी employee company का मुझे भी मिलना ची हम बोलेगा ना तरिको तो इसका मतले इसाम क्रूशन आसकता है कै ESOP director को दे सकते है कि हाँ दे सकते है ESOP can be given to employee also and director also but director में भी एक restriction है अगर ऐसा कोई director है जो खुद himself या उसके relative के through या उसके किसी body corporate के through मतलब बाई उस director के कोई दूसरी company है या उसका कोई भी मतलब other firm है उसका right ना उसके through मतलब मतलब क्या था directly or indirectly अगर ओ company में 10% से जादा share hold कर रहा है हम उसे बुलेंगे भाई साब कितना खाएगा तो already company में 10% से जादा share hold कर रहा है तो और ESOPE के through share मांग रहा है तो इस shares नहीं मिलेंगे तो बात समाज़ना बच्चो ESOPE हम किसको देंगे सभी employee को देंगे दो exception है पहला ऐसा employee जो promoter है या जो promoter group को belong करता है उसे ESOPE option नहीं देंगे दोसरे बच्चे एक्से option क्या बेटा ऐसा director एक तो वो खुद या उसका relative या उसका कोई भी body corporate company में 10% से जादा का stake अगर जादा के share लेके बेटा है उनको में ESOPE नहीं देंगे सब को जब आपच्चो तो MCQ में आ सकता है ESOPE किसको नहीं देंगे ये सारे बेटा फाते प्रतों नेचे एक पार समधना बच्चो बहले बच्चो इस chapter में आप देख सकते हैं मैंने MCQ बहुत कम दिए मैंने यहाँ पे descriptive question में अच्छे खासे दिए प्रेटे question आपको दिए लेकिन आप MCQ में थेरी MCQ नहीं दे लेकिन समझ चलना बचाजी बहले आप MCQ नहीं भी होंगे तो भी अगर आप ये जो concept सारे रिवाइस करोंगे इसके बाहर कोई MCQ नहीं आएगा इसको रिवाइस करना अच्छे साबको अब इस swap में क्या होता है आप employee को stock का option देरो आप employee को share का option देरो अगर आप जब भी किसी employee को share का option आपको देना है तो सबसे पेले existing shareholder का approval लेना पड़ेगा तो बच्चों ESOP के लोगने क्या बहला है no ESOP can be offered to the employees of the company unless shareholders of the company approved by the special resolution general meeting ESOP को देने के लिए ESOP को देने के लिए general meeting में special resolution पास करना पड़ेगा जब तक आप ये पास नहीं करोगे आप ESOP option दे नहीं सकते सबको जेपा नाला है मैं दुबारा बता रहा हूँ तो बता बच्चों तो ESOP के लिए किसका चाहिए बेटा अप्रूल ESOP के लिए बेटा आपको अप्रूल चाहिए किसका बेटा सर जी ESOP के लिए हमें अप्रूल चाहिए किसका shareholder का अप्रूल चाहिए ESOP के लिए हमें अप्रूल चाहिए किसका shareholder का अप्रूल चाहिए वो भी खापे general meeting में अबिस्ती general meeting में होगा वो भी कोई साथ, special resolution, एक्जाम में कुशन आ सकता है, for the ESOP, for the ESOP, shareholders, which resolution required, special resolution is required, pricing, बच्चर दिखो, ESOP का share, किस price पर उफर करना चाहिए, 170 का market price है, उसे 140 पर उफर करना चाहिए, 130 पर, ये बिटा, company के हाथ में होता है, company के हाथ में, company have the freedom to determine the exercise price, company have the freedom, ने तो कुछ बार, exam question आ सकता है, offer price is decided by, option A, employee, option B, director, option C, shareholder, ना बिटा, offer बच्चो, या पर company decided के दे बच्चो, company एक बार offer, देखो, shareholder का काम क्या है था, बसको approval देना, इस आपको approval देना, shoulder काम है, बड़े, किस price पे offer करना चाहिए, और कभी कबर क्या होता है, जिस price पे offer करते है, वो price बड़ा change भी हो सकता है, ये सारा company के हाथ में होता है, clear है, next, lock-in period and write off the option, द box locked,än토, note that morph-in period अमतलख के है, भाईससाब आपको मार आपको किसी employee इसाप option मredit काम काम का consol example का sprint का मार आज असको option म flavor को हो गया, employee खुश हो गया, आज अपने को share मेले गया, इस option मेले का मथ, और कल जाता है या अपने लिए बता है कि अमास इकदम पार्टी के बंदोस करता है वालता है शेयर अपने को क्या फरबड़ रहा है बेचो और आईश्करो अब नहीं चलता है तो यह शेयर अगर मिला ना बड़े महनत से तो यह शेयर दिया है उसमें क्या था बचली को कंपनी शेयल है फ्रीड़म तो स्पेसिफाइ दर लॉक इंपरिड़ फॉद शेयर यह कंपनी को बचली को एक बार एंपलाई ने ओप्शन एकसरसाइस किया एकसरसाइस करने के बाद में वो कितने साल तक शेयर बेच नहीं सकता option exercise करने के बाद में वो कितने साल तक share बेच नहीं सकता, वो lock-in period decide करने का freedom company के हाथ में वो lock-in period decide करने का freedom company के हाथ में होता है every company has a freedom to specify the lock-in period, but भाई साथ अब देखो बच्चे अगर आपने देखा होगा हमने इसौप को question देखे थे इसौप में देखा हमें दो टेप में सम पड़े थे, एक सम में क्या था मानलो आज आपने share grant किया, आज आपने share grant किया wasting period एक साल था, मतलब share का हगदार बनने के लिए एक साल था service रहना पड़ेगा हमने कुछ ऐसी भी question देखे थे wasting period धाई साल का था, कुछ आदा रहा बेटा जी एक साल धाई साल का कुछ दो बोलें sir, क्या wasting period 6 मेंने को सकता है का मतलब आपने बोल थे employee के बोला, तो 6 मेना तक काम कर 6 मेना तक service रहने के बाद में भी तो श्रे ले सकता, ना बेटा, इस आप के लिए granted date और wasting period के बीच में कम से कम, मतलब जिस दिन option grant करोगे और wasting का जो deadline है बेटा उसके बीच में एक साल का gap होना चाहिए, इसका मतलब क्या है, there should be minimum one year wasting period, ओक बेटाजी employee को option का हगदार बनने के लिए, wasting period के लिए कम से कम, एक साल तो होना चाहिए, यह आसका है बेटाजी, time gap between granted and wasting condition में यह minimum wasting period कितना बच होता है एक साल का होता है, lock-in period, company के हाथ में होता है, lock-in period एक साल का नहीं होता है, मैं कितने साल तक तो share बेच नहीं सकता, वो company के हाथ में होता है और भाई साब, यह point बहुत जो रही है employee shall not have the right to receive any dividend employee shall not have right to receive any dividend or to vote or in any manner enjoy the benefit of the shareholder in respect of the option granted to him till the share is issued on exercise price, मतलब क्या, exercise date, sorry मान लो 1 April 2001 को मान लो, 1 April 2001 को आपने employee को option grant किया 1 April 2000 employee option grant किया grant date 31 March 2002 यह wasting period था बेटा और wasting period के बार में यहाँ पे employee option exercise कर रहा है एक साल खतम होने के बार में option exercise करेगा, अब बताओ employee को share कब मिलेगा wasting period में, exercise period में success period में मान लो क्या होता है एक April को अप्शन grant किया आपने employee को बोला भाई employee, तो एक साल तो company में रहे तो एक साल तो company में रहे हम तुझे हमारे company का share देंगे मतलब देंगे guarantee देंगे तो हमारे company का shoulder बन चुका है एक में को company के general meeting होती है एक में को company general meeting होती है employee घुशाता है general meeting में employee meeting घुशाता है बोलता है मेरे को word करने का है आपने मुझे M.E.Soap को option दिया मैं तुमारा future shoulder हो आरे मैं company में रहने चवाला हो मुझे share मिलने चवाला है मुझे आरीच वोट करने का है हम बहुत नहीं मिलेगा भाई हम बहुत नहीं आप अभी share order नहीं बने हो आपको अपने सिप option दिया जिस दिन आप option exercise करोगे तब आप share order बन जाओगे एक बार आपने option exercise किया एक बार share order बन गे फिर आप बिंदास meeting में आओ वोट करो हम कुछ नहीं बोलेंगे बढ़ जब तक आप option exercise नहीं करोगे मतलब grant date और exercise time के बीच में employee को share holder के कोई भी right नहीं मिलते मतलब क्या है एक normal share holder को dividend का right होता है एक normal share holder को voting का right होता है बढ़ ऐसा कोई भी अधिकार employee को नहीं मिलता है कब तक तिल exercise date एक बार उसने option exercise किया एक बार officially वो share order बन गया तो बिंदास बेटा जी बिंदास बेटा जी वो यह सब right यूज कर सकता है समझा क्या बेटा मिनिंग समझा क्या उसे dividend कब तक नहीं मिलेगा जब तक option exercise नहीं करेगा exercise करने के बाद dividend मिलेगा voting right कब तक नहीं मिलेगा जब तक option exercise नहीं करेगा exercise करने के बाद में उसे voting right मिलेगा सबको जेपा बच्चा लोग तो हमने क्या देखा lock-in period and right of the employee lock-in period में क्या देखा grand date और wasting period में एक साल का commission gap होना चाहिए lock-in period एक company के हाथ में होता है company कितना भी रख सकती है और next बच्चों हमने क्या देखा grand date और exercise period तल employee को share order के कोई right नहीं मिलते है उसे ना कोई dividend मिलेगा ना उसे कोई भी voting का right नहीं मिलेगा non-transferalty मान लो में एक company employee मान लो में company employee मुझे eSwap को option मिला मुझे option मिला है मुझे option मिलता है मेरे को share नहीं लेने कहा मैं दोस नहीं मुझे option मिला है मैं तुरे को देता हो ऐसा होता है अपने इंडेय में चलता है यह इसको देता है वह उसको ऐसको जैदा है eSwap cannot be transfer eSwap is non transferable okay के बाद में क्या है disclosure in the director report भाई साब जब भी आप किसी को इस्वक option देते हो तो director को आपने report में disclose करना पड़ेगा किस option दिया है तो director report में क्या disclose करेंगे हमने कितने option ग्रैंड किये क्या price पे ग्रैंड किये कितने option waste हुए मतलग कितने employee रहे कितने employee ने option exercise किया कितने option lapse होगे अगर को condition vary हो रहा है कुछ condition change हो रहा है कितना पैसा company को मिला कितने option रहे एंड तक ओक बेटा और employee की सारी details ये सब जो normal है बेटा जी ये सब director को report बताना पड़ेगा किसको दिया कितना दिया कितना पैसा आया ये सब बाते बताने पड़ेगी बाकी बच्छा accounting आपको पता ही है accounting बड़ आपको पता ही है यादे क्या इस ओप में जो loss अबसे पहले क्या करेंगे जितना भी loss होगा loss क्या करेंगे बटाजी अब जो loss होता ना जादे क्या market price 170 का है आपने offer क्या 140 में तो 30 का क्या loss हो गया इस loss का बच्छा और एक नाम होता है value of the option बच्छा value of the option का मतलब क्या है loss how to find loss जितना market price हा और जितने में offer क्या है उनका difference into number of option कितना option दे उसे loss मिलेगा loss का बच्छा नाम क्या है value of the option कब एक्जाम में पूछेंगे what is the value of the option value मतलब क्या बोलेंगे loss का मौन बताएंगे बात किया रहे सारे entry आपको पताईए entry हमने कल डिसकस किये थे इसमें time waste नहीं करेंगे अब एक काम को नाला है अब एक काम करो फट्टा और बटा एक काम करो ये सारे बटा point पड़के निकालो मैं आपको बच्छो time दे रहा बच्छा आपको 2 से 3 मिर करने में दे रहा क्योंको अभी हमने जो पड़ा था ना almost वही बेटा point है बहर सारे तो इसे करिवीजन होगा issue of the employee stock option यहाँ से 0.123 up to 0.6 त 1.26 चलो बटा फट्टा फटे काम करो 1.26 यह point पड़के निकालो fast fast notes पे से 0.126 पड़के निकालो यह 6 तक पड़के निकालो अपका time है 3 मिर का hello hello sound check sound check चलो पड़के होगा सबका done सबने पड़के लिए चलो बटा देखते है क्या है almost same वही दिया बेटा जी राइट ना वहापर कहा रहे कि employee के लिए को employee में क्या आएगा सबसे प्लेपाइट में employee definition देने बेटा इस आप किसको देंगे employee को देंगे employee में बच्छे कोन आएगा company का कोई भी permanent employee आएगा फिर भले वो इंडिया में रहता होगा या इंडिया के बहार रहता होगा company का बटा कोई बेटा permanent employee आएगा भले वो employee फिर बटा इंडिया में रहता होगा या पिर इंडिया के बहार रहता होगा company को कोई भी director हो बले वो वोल टाइम हो या ना हो वोल टाइम है पार्टाइम उसको भी दे सकते all our employees but except कोन कोन है independent मतल़ देखो बच्छो e-swap can be given to all directors except independent director में तो exception थे यादी बटाजी एक तो independent director को दे नी सकते दूसरा ऐसा director जिसके 10% ज्यादा share उसको भी दे नहीं सकते बटाजी हर डाइटर हो दे सकते whole time part time को भी इस ओप दे सकते except कोन independent है और इसमें उसके बटाइब अलावा अब देखो अब employee हो याप डाइरेक्टर हो भले वो हमारी company का हो या हमारी subsidiary company का हो या हमारी holding company हो मतला हमारी company का employee हो हमारी company का director हो या हमारी subsidiary company का employer director हो या हमारी holding company का उसको भी इस ओप दे सकते बट exception कोने ऐसा employee जो promoter group को बिलोंग करता है या ऐसा director जो खुद या किसी और के तुर 10% से ज़्यादा share बिलोंग करा है उसको दे नहीं सकते सबको जेपाक नाला है कि आपको employee में कोन आएगा कोन नहींगा इस पेमसी को बनता है बिटाजी अब अचले को company जो exploiter node बनाती है अब अचले को company को क्या पास करना पड़ेगा resolution पास करना पड़ेगा इस ओप के लिए क्या करना पड़ेगा special resolution पास करना पड़ेगा कितने option हम दे रहे प्रापर स्कीम क्या है किसको दे रहे क्या दे वेस्टिंग प्रेड क्या है यह सब डिटाइस आपको पताने पड़ेगे यह सब टाइम पास है यह पढ़े लिजेए यह पढ़ की निकाल आपने अब देखो आपको पता है जो भी company पास इस ओ option देते है उस company पास freedom होता है एकसे समझाता हूँ की मजँ आता इस साब का exercise period कितना होना चीए वो decide कौन करेगे company decide करेगी exercise period मता कितने समय में उसे exercise करना चीए decide कौन करेगा company तो exercise period is decide by company only अब बच्चे देखो और क्या बोला है approval of the shareholder by way of separate resolution shall be obtained by the company in the case of अब मतला देखो हमने बच्चे क्या बोला भाई साब ESOP के लिए shareholder का special decision रखता है yes sir sir ESOP हम लोग company employee को दे सकते है क्या हा sir क्या ESOP हम लोग company के subsidiary company के employee को दे सकते हा sir क्या ESOP हम लोग company के holding company के employee को दे सकते हा sir but भाई साब याद रिखे अगर आप अपने company के employee को मान सब्ली समझना अगर आप अपने company के employee को ESOP दे रहे हो तो आपने सबसे पले special resolution पास किया उसकी अलावा अगर आपको आपके subsidiary या holding company के employee के ESOP देना है ओके या फिर बच्चो या फिर बच्चो देखना अगर आपको अगर आपको एक परसेंट से ज्यादा बच्चो समझना भीटा जी अगर आपको आपके existing share capital के 1% से ज्यादा का ESOP देना है उस case में आपको अगेन अलग से separate resolution पास करना पड़ेगा बात समझ भाड़ी क्या आपके normal employee को जो दे रहे उसके resolution पास करे वो तो ठीक है उसके अलावा अगर आपको बात समझना बेटा बात समझना अगर आपको आपके subsidiary company के या holding company के employee को ESOP देना है तो सबसे पहले यह resolution पास करो कि subsidiary और holding company के employee को देना पर नहीं देना है देना या पर नहीं देना है yes or no उसका resolution पास करो उसके बाद उसको देने के लिए किसको देना है कितना देना है उसके लिए again हम क्या करेंगे special resolution पास करेंगे इसका मतलग क्या है अगर आपके subsidiary company या holding company के employee को ESOP देना है उसके लिए special अलग से resolution पास करना पड़ेगा उसके बेटा अलाव अगर आप 1% से आपके existing capital के 1% से जादा के swap अगर आपको देना है उसके लिए अलग से resolution पास करना पड़ेगा एक्जाम पूँख सकते है बेटा separate resolution कब लगेगा और भाई साब देखो अगर आपको इस swap के कोई भी condition vary करेंगे इसे बतलो wasting पर चेंज करना है exercise पर चेंज करना है offer पर चेंज करना है तो उसके लिए आप special resolution पास करके यह condition बदल सकते हो आपको पता है यह condition company के हाथ में होते है यह condition company बदल सकते है by passing special resolution only फिर आपको next पर चेंज पॉइंट पता है आपको कि भाई साब grand date और wasting में कम से कम एक सार के क्या पहना अच्छी यह आपको पता ही है इससे time pass हो लोगे कुछ का जारा काम करें बटा लॉकिन बटा पिड़या दे company decide करें आपको पता ही है और आपको पता है बच्छो जब तक आपको share नहीं मिलता है जब तक option access नहीं करेंगे तब तक कोई भी dividend बोलो या voting अगर आपको नहीं मिलता है आपको सब point पता ही है यह हमने सब discuss किया थे point चूपर ते वही point बटा जी आए बड़या सब को थेरी में conference आ रहा है अब point no.78 कितने point बटा है इसमें बचे चलो थोड़ी change जारा थेरी नही आगे तो वही चे सब बस खतम हो गया बस दो तिन बचे बचे फिर सब के थेरी खतम चब रहा है काम कुरों फटा बचे काम कुरा आपना पहला पर point no.9 पड़के निकल चो फटा फड़के निकल एक मिन के अंदर काम काम झाल झाल चो पड़ा पका देखो भी क्या बूले देखो क्या बूले देखो क्या बूले देखो क्या बूले पहला पन क्या बूले आपको सबको पता है option granted to employee shall not be transferred आपको पता है बच्चो यह मैंने पढ़ा था कि भाई साब कोई भी employee जिसको option मिला है वो किसे और को transfer करने सेकता option cannot be transferred option is non transferable option is non transferable आपको पता है orphan transfer नहीं होता है सिकन बच्च आपको यह बी पता है देखो second part में क्या बूले option granted to the employee shall not be pledged हाइपोटिकेटेड और mortgage और otherwise क्या बोलते है encompassed by the company इसका मतलब बच्चो क्या रेकिए please समझ दा मानलो मुझे company मुझे इसको option दिया यह option बद भारी चीज है मुझे पता यह option है इस option के जरिए मुझे company का share बहुर ससे में मिली सकता है इस option के बहुरी चीज है मैं किसी और ट्रांसफर कर सकता हूँ ना अलाउड नी पिर मैंने कहता हूँ इस option है मैं किसी और को देता हूँ और उसके बदले न मैं उसे उधारी पैसा लेता हूँ इस option मैंने बोला भाई साब तुम उधारी पैसा दे और मैंने इसी और पैसे उधारला और बोला कि ऑफाँ irsak तू भी यह शिरू को option ले मैंने मैंने बाइसा को बढुआ से load लिया बाइसा को बलान बैंक को नहीं चले हैं भाई साप इस option तुमको मिला है तुम उसको ऐसा प्लेज हाइपोतिकेशन उसको रख नहीं सकते बिटा जी तुम ऐसा गिर भी रख नहीं सकते हैं उसको समझा है क्या है तिक साप बच्छों क्लॉज बेटा क्या बोल रहा है जिस employee को यह option मिला है इसके अलावा कोई और उसे exercise कर नहीं सकता मतलब वो employee उसे transfer भी नहीं कर सकता या उसके अलावा कोई और exercise कर नहीं सकता मतलब मेरा option है तो मैं ही उसे use कर सकता और को exercise कर नहीं सकता उसे exception है बेटा, मान लोकर employee मरिज गया तो क्या करेंगे, अरे employee को option दिया, exercise करने पर दे मर गया तो क्या करेंगे, उस बेटा case में क्या होता है, उसके जो भी option है, तब तक बच्चे उसका जो legal hair से या उसका nominee नहीं है, उसको मिलेंगे, बेटा normally बेटा, इस option transfer नहीं होता है, ना किसी और को exercise करने का right मिलता है, पर exception बेटा क्या था? In the death of the employee, गया मरी गया तो कुछ नहीं होता है, उस बेटा case पर उसका legal hair या उसका nominee उसका exercise कर सकता है, उसको option transfer हो सकता है, ओके, दिख लिए आपोले, in case of the employee, next बेटा point क्या बेटा है, in the case employee suffers a permanent incapacity permanent incapacity मत लगा भी employee काम करिश नहीं सकता, all the option granted to him as on the date of the permanent incapacition shall waste him on the dead day, इसका मत नहीं समझना बेटा जी, यह पौर्ण पर important है, मान लो अपने employee को बोला, भाई साब, तो दो साल तक company में रहे, तो दो साल तक company में रहे, हम तुझे अपना option, सब अपने share सस्ते में देंगे, बहुता है ठीक है रहा लूँगा दो साल तक, कोई रिक्कत नहीं, वह इमांदरे से विच्छारा काम कर रहा है, बोलता है, मैं अगर यह physically पता क्या, मैं अगर incapable में काम कैसे करूँगा, तो company बोलता है, तो अगलते, तुझे promise किया था, दो साल तक रहेगा, अगर तो दो साल तक काम करेगा, तो ही तुझे option देंगे, अब तो एक साल के बाद तू बोल रहा है कि तू काम करने पार रहा है, वह तेरा अगर incapable नहीं है, अगर incapable तो इस केस में जब तक वह काम कर रहा था, जिस दिन उसे कुछ physical बेटा issue हो गया, उसी दिन उस का option क्या होंगे, waste होंगे, मतलब मान लो, wasting बेटा आपने दो साल दिया था, दो साल, लेकिन एक साल के बार में उसे कुछ paralysis का attack आ जाता है, तो उसी एक साल के बार, एक साल में उसका wasting पर खतम हो, ऐसे assume करेंगे, हम उसे बुलेंगे, भाई साब, आपको दो साल काम नहीं करना है, एक साल में आपका wasting पर खतम हो चुका है, अब आप आप आराम से share आप ले सकते हो, समझा के बेटाई जी, तो जीस दिन बेटा, employee को physical disability आ जाते, उसी दिन उसका wasting पर खतम हो जागा, मतलब उसी पल, उसी समय, उसे option का अधिकार मिल जाता है, बले उसने दो साल complete नहीं किया, तो भी, समझा दालाए, और वही बच्चों देखो, अगर मानलो, employee ने अगर resignage किया, बहुत मस्ती आगी, employee को बच्चों, हमने उसको contract ने पर ज उसके जो भी option, फिर तो क्या होगा, उसने resign किया, हमने उसको निकाल दिया, कुछ फरक पड़रा है क्या ने, फिर क्या होगा, उसके जो भी option है, सारे क्या होगे, expire होगे, सारे बच्चों क्या होगे, lapse हो जाएंगे, बस इतना है बच्चों देखो, उस समय तो जितने option waste हु यह ESOP के लिए, एक form maintain करना, जिसका नाम क्या था है, form number SH6, example सेलते, ESOP का form क्या है, form number SH6 में, form number SH6 में ESOP के बारे में data maintain करना पड़ेगा, okay, और यह सारा बच्चों रइश्टर कहां पर maintain करना पड़ेगा, कंपनी का रइश्टर ओफिस से maintain करना पड़ेगा, कंपनी का करें, they shall be authenticated by the company secretary of the company and by any other person authorized by the board, इसका मतलग है, आप ESOP का जो भी accounting करें, जो रइस्टर आप maintain करें, उसके ओपर company secretary का sign होना चाहिए, या पिर ऐसा कोई बंदा, जिसको director ने authorize किया है, उसका stamp होना चाहिए, ऐसा sign होना चाहिए, जा मज़र पूशकते है, इस ओप शुडब इस ओप बेटा, ऑथरिंटी कोन करेंगा बेटा, मतलग इस ओप का जो डॉकुमेंट है, ऑथरिंटी कोन करेंगा, sign कोन करेंगा, एदर company secretary और any other person authorized by the director बेटा, जो ऑथरिंटी करेंगे, सब को जीपा, clear है, अगला बच्चों कंसेव्टे बेटा जी, equity shares with the differential right, मानलो बेटा अगर, simple मतलग क्या आता है, आप सबको पता है, normally क्या आता है, हर company में, एक employee, हर company में, एक equity shareholder को, एक share के पिछे, एक voting right मिलता है, एक share के पिछे, मानलो, company decide क्या, हम एक 9% का dividend देंगे, तो एक share के पिछे, नो टक्का क्या आवा dividend मिलेगा, पर सम टाइम क्या आता है, आप shares को is кил Christian Re Além को अलग right देना चाहते है, मतलग क्या है, इन share के लेए अलग right है, उन share के लेए, अलग right है, अगर अप हर एक share को अलग right देना चाहते है, इसक उलहे है, differential right, normally क्या आता है, सभीे के right, से में, सबको A की वोटिंग का अधिकार मिलता है, सबको पेटा, उतना dividend मिलता है, पर इसमें कुछ आपको बदलाव करना है, उसे हम बोलते, differential, equity shares with differential right, उसमें क्याल है, section 43 के तहट, section 43 के तहट, कोई भी company, कोई भी company, differential right वाले share, इसमें कोई भी बदलावाले, मतलब, इसमें कोई भी बदला तुझे मिलेगा 9%, तुझे मिलेगा 4%, तुझे मिलेगा 6%, differential right है, हो सकता है, मैं बोला, तुझे एकी voting card मिलेगा, तुझे दो vote का ready मिलेंगे, ऐसे differential right हम लोग दे सकते हैं, ओकी बच्छो, लेकिन उसके लिए कब कैसे रिस में चले सकते हैं, अगर किसी भी company को, differential right के share देने ह वैसा article को authorize करना पड़ेगा बेटा, आपके article of association में वैसा provision होना चाहिए, बड़ा ये differential right के share इश्यू कप कर पाएंगे, अगर article में ऐसा provision किया होगा तुझे, साथ में बच्छरी को, ये share issue बेटा करने के लिए, आपको general meeting में एक ordinary resolution पास करना पड़ेगा, अगर आपको differential right क share आपको issue करने, तो आपको general meeting में ordinary resolution पास, इस आप के लिए क्या था, special resolution था, differential right के लिए क्या ordinary resolution है, ओके, और वही बच्छों देखो, ये किसकी लोगा बच्छों देखो, normal company के लिए, और अगर कोई listed company, अगर listed company, तो listed बटा company के लिए, postal ballot को थूँ अपरो लेना पड़ेगा, मैं दुबारा बता बच्छाओ, differential right के share issue करने के लिए, आपको सबसे पहले बच्छों, आपके article में, आपके AOA में ऐसे प्रोजन होना चाहिए बटाईजी, दुसरा बच्छों क्या देखे बटाईजी, सिकने बच्छों, condition क्या देखे बच्छों, ये आपका जो भी है, differential right ह उसको अगर आपी unlisted company, तो shareholder का normal resolution पास करो, और listed company, तो postal ballot की तुरू, आप अप रोल ले सकते हो, और इसमें एक limit है, कितने share हम लोग, differential, क्या आप differential right के सभी श्रत दे सकते हैं, ना बटाजी, आपके total share capital में से 25% से जादा आप देने सकते हैं, मतलब maximum limit for shares with differential right, आप maximum 25% share ऐसे रख सकते हो, विचाओ differential right, आपके existing capital में से 25% से जादा differential right के share हो, नहीं सकते हैं, और लेकिन भाई साब, ये differential right के share, कोई भी company दे रही सकते हैं, आपने बना चलो, हमारे article में provision है, हमने orderization पास किया, अब differential देते हैं, ऐसे नहीं ची लग बैटाजी, differential right के लिए company जाड़ बहुत strict है, उसके लापे company बहुत ही, ethical उने चीए, ethical मतलब क्या है, company का आपका, पिछले तीन साल का profit distribute करने का consistent record चीए, मतलब क्या है, company पिछले तीन साल से लगातार dividend distribute करना चीए, एक साल डिविंडिया, एक साल नहीं दिया, differential right नहीं मिलेगा, तो differential right के लिए क्या आता है, आपको पिछले तीन साल से आपने dividend distribute होना चीए, financial statement के filing में, annual return के मामले में, आपका पिछले तीन साल में, कोई भी default नहीं होना चीए, साथ में बच्छों रिखो, company के dividend declare के मामले में, dividend repayment के मामले में, company के deposit repayment के मामले में, redemption के मामले में, debenture के मामले में, कोई भी default नहीं होना चीए, dividend payment के मामले में, इंटेबल है, simple बात है, बच्छो, company एकदम पता क्या clean होने चीए, बच्छों, okay, मतलब अगर आपने इस में से किसी भी type का default किया, आपने annual return properly file नहीं किया, financial statement में, filing में जोल किया, बच्छों, dividend declare proper नहीं किया, या फिर आपने interest proper pay नहीं किया, proper redemption नहीं किया, इनमें से पिछल आपने तीन साल में कोई भी जोल किया होगा, तो आप differential right के share दे नहीं सकते, okay, बच्छों, पिछले तीन साल मेटा बच्छों देखो, company को कोई भी penalty लगने नहीं चीए, बच्छों, RBI ad-cated, या CB ad-cated, okay, या Fema kated, या किसी और ad-cated, आपको penalty लगने नहीं चीए, अगर आप के दामन में अगर दागे, बचा, तो इसका मतलग क्या है, आप differential right issue कर नहीं सकते, जेपा के नालाइक, तो differential right issue कब कर पाएंगे, अगर article में provision है, और साथ में normal resolution पास किया, पर उसके लिए exception कब कर नहीं सकते, कुछ भी default, कुछ भी जोल किया आप, तो आप resolution पास कर नहीं सकत बाकिये सब टाइम बाइस कुछ काम करने है, बैटा, कुछ काम करने, इस कुछ काम करने है, और हाँ, देखो, ये point में पोर रहे, company shall not convert its existing equity share with the voting right into equity share with differential, याद रखना बैटाईजी, अगर आपको, मानलो, आपके पास को existing share से, मानलो company पा existing share से, company or source share issue करे, with the differential right चलेगा, आपके पास कोई share है, और नए share issue करो, with differential right चलेगा, बद ऑलरेडी जो share से, उसको अगर आपको, differential right में, convert करना है, नहीं चलेगा, आप differential right वाले, नए share issue करो, चलेगा, but already the share 1 MINUTE let me check the sound hello sound okay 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 okay मैं को बता देखो क्या बता रहता बाइसे में बच्छो company बच्छो रीखना existing share को differential कर नी सकती है बढ़ नए differential share issue कर सकते या फिर वाईस पर से का मतलग का है एक बार आपने differential share issue के बाद वे उस नॉर्मल में convert करना ही सकते मतलब सिंप्लिल बाट है आपके कोई normal share existing उससे differential convert करना ही सकते रिक cały differential वाले share से उससे normal reg aik convert कर नहीं सकते बाद नए differential share issue कर सकते हो, बाद में क्या है? और इन सब के बारें बच्छो, डारेटर करिकपड़ बताना पड़ेगा, कितने share issues किARते, किसको issue किARते, सारे बच्छो, डारेटर बताना पड़ेगा. बाकी बेटा देखो, और और अंधर राइट पिंवाच पिसे निन तो पोर पिंख के पर बारे बांच पो पोर अधिकार प्पर तरह, कि में रेक्डी विड़ानों अग्डार सब्सक्राने कि अट्रिकार दिपलार सब पासाले और इन सब द्रränी विखनाए जए नेधिसे को बांच अधिकार के 3 डिफरेंशल राइट को रेकॉर्ड करना पड़ेगा ठीक है नालेक? चलो बेटा, it is all about the theory of the ESOP chapter कि सभी बच्चों को ESOP chapter के theory में बटो conference आ रहा है किया कोई तक्लिफ इसमें? आए हो बेटा, सबको बज़े ESOP के theory बच्चों पूरी समझोगी इसमें बड़ा अच्छे से बच्चों revise करना इसके बड़ा बद theorem, I think ज़्यादा MCQ नहीं है, 13 MCQ को पड़ लेते as per company's ad ABC limited shall pass dash dash resolution तो इसमें इसमें के लिए क्या रगता है? special resolution ESOP में क्या? grand data wasting में time gap कितना हो चाहिए? कम से कम एक सार का time पर पूना चाहिए बाकिस पर जारे MCQ को पड़ा दिये नहीं मेने लेकिं फिर भी जो थेरियम ने पढ़े बटा, उसको अगर revise को लोगे न MCQ के exam में आराम से बनेंगे बटा आपसे और बच्चों आपने पहले बता दे दिखो, जिस वन मिनिटा, जिक्वा मॉडू उपन करके दिखा रहे exactly मॉडू में chapter 5 में क्या दिया है, तब आइडे आ जाएगा पच्छे साब को दिखो भाई साब, मॉडू का दू chapter 5, अभी जो मने पता है मिटा जी, वो मॉडू में chapter 5 में दिया है, with the name of related aspect of company, related aspect of company account, अभी जो मॉडू में इसमें बहुत सारी बात है दिया, कुछ नाले बारे बारे बोसर से अपने पढ़ा हिच ने, चूनी पढ़ा है बतारो मैं आपको, दिखो अभी मैं आपके सामने मॉडू का chapter 5 में उपन कर रहा हूँ, यह मॉडू का chapter 5 है, दिखो मॉडू का chapter 5, किस नाम से बेटा है जी दिखो, नाम कहा दिखो, बच्छो, related aspect of company account, related aspect of company account, यह chapter 5 मॉडू में, अब दिखो उसमें, सबसे पले क्या दिया है, buyback दिया है, क्या हमने buyback पढ़ाता है क्या, हा सर जी, chapter 3 में पढ़ाता है, वही थेरी copy paste के, अब chapter 3 की 3 देखना बच्छो, same to same है, chapter 3 में जो buyback में पढ़ाता है, exactly same है, एक एक line by line same है, बस institute में copy paste के, अभी क्यू डाला copy paste के मुझे नहीं पता, फाल तो पेजिस बढ़ा दिये, वही थेरी बच्छो अब इस सर आप बोलोगे सर डिबेंचर अपने नहीं पढ़ा है, आपका जो chapter number 4 है, chapter 4 में डिबेंचर है, तो chapter 4 में डिबेंचर बहुत है, यहाँ पे ऐसे बच्छो डिबेंचर थेरी बटा है जी, chapter 4 में डिबेंचर का, पूरा थेरी practical, सब बच्छ बच्छ होने वाला है, यह सर डिबेंचर है, यह chapter 4 में होने वाला है, बार में इस आप, हाँ, इस आप यह मैंने पढ़ा दिया, इस आप की जो भी थेरी है, इस आप की बच्छो जो थेरी है, मैंने अच्छी सब पूरी पढ़ा दिया बच्छो, इस आप की सारी बच्छो थेरी मैंने पढ़ा दि पला बच्छो कुन था, bonus share था, निया bonus नहीं था, क्या था वो, buyback था, second बच्छो, debenture था, third is swap था, और fourth कुन था, बच्छो, underwriting था, इसमें से, buyback chapter 3 में हो था, underwriting chapter 3 में हो चुका था, इसे वापश में नहीं पढ़ा है, debenture chapter 4 में होने वाला है, इसे यहाँ पर नहीं पढ़ पूरा मैंने cover कर दिया, और इसवाप का और एक वर्जय ने, इसवाप अपके module में और एक जगाँ पर दिया है, chapter 21 में, आप लोगे, sir अगर, यहाँ पर इसवाप cover हो गया, chapter 21, skip करना है क्या, ना, chapter 21 में, इसवाप में कुछ और नए पॉइंट दिये, इसके लिए chapter 21 में को पढ़ना पढ़ेगा, ठीक है बटाई जी, तो अब एक काम करते हैं, हम एक छोटा से 10 मिन के ब्रेक लेते हैं, और 10 मिन के ब्रेक के बार में हम लोग, इसवाप का जो मौडू का chapter 21 से शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है ना लाइक, I hope यह समझाओगा बटा, बस अच्छे से जी, वाइस करें इसको, चलो बच्छो, ठीक है बच्छो, आज देखें बेटा, CMA 3 booster का second day बच्छा लोग, आज CMA 3 booster का बच्छो, second day, और आज हम second day में, सबसे पहले, CMA का task 1 था, उसका हम discussion करना है, बच्छो, CMA का task 1 था, उसका बच्छो, हम लोग discussion करना है, क्या बात है, बच्छो, पहले मुझे बच्छो, अच्छी बच्छो, अच्छी है, तेंक्यू सो मच बच्छो, बच्छो, बच्चो, बच्छो, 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 आपने task complete किया, क्या लगा, दो दिन, मतलब, CMA का day 1 का task, और FM का day 2 का task, शेर करके, कैसा पूरेंन लग रहा है कुछ अच्छी पढ़ाई हो रही है, कुछ हो रहा है कुछ लग रहा है मतलए यह जो हम कर रहे हैं, is it worthwhile ? क्या बात है? असीच्गों को मजा रहा है! क्या बात है, very good, very good, very good एकदम मस लगा नूतन, क्या बाते, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, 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 अगर बढ़िया, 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 बढ़िय लो बदा 30 दीन तक फिर इया जर्णी बडाh continue करेंग बच्छा लोग अगले 40 दिन तक इया जर्णी बडाh continue रेगा अगले 40 दिन तक very good very good definitely but definitely but, अगशे से करेंगे, very good चल बच्छा लोग, तो नालायै कि शुरू करेंगे तो सबसे पहले बच्छा लोग CMA के day 1 के task discussion करेंगे, CMA के day 1 में मैंने आपको introduction to financial accounting जो CMA का first chapter था, उसका मैंने आपको task दिया था, आज उसके answer discuss करेंगे, I hope that आप सब लोगों ने answer धूंडे होंगे, आपको सभी के answer मिल भी चुकोंगे, बड़े मेरा यहाँ परपस, आज मेर परपस, सिर्फ answer बताना मेरा परपस नहीं है, उस answer के बहाने आपके theory के concept clear भी करवाना मेरा फरज है, चला बच्छो, तो अगले आदे घंट के लिए, 30 minutes के लिए, सब बच्छे एकदम attentive रहेंगे, पूरा अच्छे से दान देंगे, अगले 30 minutes के लिए, yes, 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 तो देखो, आपके असान पर पहला question था, what is a definition of accounting by AICPA, AICPA, MCQ point office है, यहाँ पे सबसे पहला बटा जरूर है, what is a long form of AICPA, what long form of AICPA, बच्छा लोग, yes, AICPA का long form क्या आता है, American Institute of Certified Public Accountant, you never know, exam में बेटा, long form वाले भी बेटा, question आते है बच्छा लोग, इसका बच्छा लोग बच्छा लोग क्या, American Institute of Certified Public Accountant, AICPA के अनुसार, accounting का मतलग क्या, accounting is the art of recording, classifying, summarizing in a significant manner, in terms of money, transaction, events, which are in part, at least of financial character, यह बेटा definition है, देखो यार, मेरा बेटा purpose जो टास्क दिया था, उसके बचे मेरा purpose, आपसे definition, रटवाना मेरा purpose नहीं था, आपने definition लिखिए, अब समझ के लिए उसको, accounting मतलब क्या है, बच्छो basically, accounting में, बच्छो accounting में क्या करते, हम accounting में transaction record करते, और record मतलब क्या है, जब आप journal बनाते हो, तो journal में आप transaction record करते हो, तो याद रखे, transaction सा record, कहां में बच्छो record करेंगे, जर्नल में record करेंगे, बाद में बच्छो उसको classify करेंगे, अरे classify का मतलब क्या आता है, जो भी transaction आपने record किये, जर्नल में जो entry पास किये, जो entry similar nature किये, अगर कोई entry, जैसे आजूम करू, मुझे राम से पैसा आता है, मु क्या होगी, cash account debited to sham, yes, जर्नल में दो entry पास कि, अब इसमें दोनों में cash नाम common था, तो मैं क्या करूँगा, जितने भी transaction में, जितने भी entry थे, cash थे, उसका मैं अलग से लेजर बनाऊगा, जहाँ जहाँ पे भी, राम का नाम था, उसका अलग से बनाया मैं लेजर, जहाँ ज type के transaction को एक सा जोड़ना, इसे हम बोलते, classify करना बोलते हैं, बच्चो, क्या बोलते हैं, classify, तो accounting में सबसे पर हम क्या करेंगे, recording करेंगे, recording कहाँ पर होता है, जर्नल में होता है, उसके बाद classify करेंगे, तो classification is the process of combining transaction of similar nature, similar transaction, एक जगा पे लिखना और classify करने के लिए, हम help किसक लेजर का हम लोग help लेते हैं, और classify करने के बाद में, उन्हें हम क्या करते हैं, बच्चलो, summarize करते हैं, summarize करने के लिए, हम try balance बनाएंगे, balance sheet बनाएंगे, हम P&L बनाएंगे, उसे summarize करेंगे, yes or no, तो recording भी करेंगे, classify भी करेंगे, and summarize भी करेंगे, और नालायक, यह सब करते है accounting की definition क्या बोलते हैं, हम वही transaction record करेंगे, जो पैसे में गिन सकते हैं, और जो financial character के, ध्यान मेरे के बच्चो, जो पैसे में गिन सकते हैं, और जो financial character के, जो transaction पैसे में गिन नहीं सकते हैं, आज रासर ने lecture लिया, आज रासर ने थेरी बुष्टर का lecture लिया, general entry pass होगे, नहीं होता बेटा थेरी बुश्तर क्या है? ये बेटा पैसे में गिन नहीं सकते ये effort से बेटा इन्हें पैसे में गिन नहीं सकते ये बेटा money में गिन नहीं सकते ना ये financial nature का है तो इसकी entry pass नहीं होगी तो जो पैसे में गिन सकते और जो financial nature के उनी को accounting में record कर सकते हो तो सबको ये accounting की definition समझ में आ रही क्या या सोनो बेटा, recording, classification, summarizing का meaning समझा क्या और क्या हम record करेंगे, जो पैसे में गिन सकते और जो financial nature के होते है ओके बेटा, और यहाँ पर बचो इस definition में दो और word आपे, transaction and event इस पे exam में MCU क्या आ सकता है, exam में कभी कबार कुछ example देंगे, और बोलेंगे, is it a transaction or is it event short में बोलूँगा, जिसके दो effect होते जिसके दो effect होते, वो ता transaction जिसके बचों दो effect होते, वो ता transaction जैसे, में बोलूँगा, 100 rupees paid to RAM 100 rupees paid to RAM, entry क्या होगी RAM account debited to cash, RAM account debited to cash तो क्या इसके दो effect जाड़े क्या, हाँ सर जी एक क्या हो रहा है, debit, RAM account क्या हो रहा है, debit और cash क्या हो रहा है, credit, तो यह transaction है जिसके दो effect है, वो क्या transaction और जिसका एकी effect निकलता है, अरे year के end में, year के end में building के account में 1,00,000 रुपे single effect, year के end में capital में 2,00,000, आपने बच्चों देखा होगा बेटा बहुत बार नहीं क्या, हम closing balance लिखते by balance carried on, closing balance का single effect होता है, opening balance का भी single effect होता है, ओके बच्चों, इसे बोलते है बच्चों, event बोलते है, मतलब क्या है year के end में, building में 500,000,000 के balance है, घटना है, आरे, building में 500,000,000 के balance है, year के end में, bank में 200,000,000 का balance है, event है, घटना है इसे ही बोलते है, जिसका single effect है, वो क्या event होता है, और अगर कोई entry, year के end में पास होरे, ऐसे होता है, अगर कोई entry, event year के end में पास होरे, 31st मार्च को पास हो रहे तो बच्चा लोग sometime it can be transaction also and event also बच शौट मैंने समझा रहे बटाजी exam में कॉश्चन आ सकता है इन में से क्या transaction है क्या event है simple मैंने क्या बता है जिसके दो effect होंगे debit और credit वो ता है transaction और जिसका single effect है all closing balance and opening balance have a single effect so they are called as event yes or no बच्चा लोग yes कि सब नालायक लोगों को यह फंडाज समझा क्या यह था बच्चो अपना first question यह अपना first question का discussion हो चुका है second बच्चो question था अपना accounting और bookkeeping में से कोन art है कोन science और क्यूँ बच्चो accounting is a art यादखे accounting is a art whereas bookkeeping is both bookkeeping art भी और science भी बच्चो accounting क्या होता है art accounting art है क्यों सर जी देखो art का मतलग क्या है आपके दिमाग में कुछ बेटा होता है आपका कुछ expectation होता है उसके लिए जो effort लेते art अरे artist कोई अच्छा painter है उसके दिमाग में मुझे अच्छा printing बनाना है तो अपने effort से वो art बनाता है अच्छा singer है अपने effort से बेटा गाना गाता है बच्चो यह सुन बच्चो तो बच्चो ऐसे बच्चो accounting में कुछ क्या करेंगे accounting में हम लोग यहांपर record करेंगे classify करेंगे और summarize करके हम हमारा financial objective achieve करने की कोशिश करेंगे ओके यहां पे हम उन्हारा financial objective achieve करने की कोशिश करेंगे तो जहां जहां पर हम कुछ achieve करने कोशिक करते हैं, वह क्या था? आठे बच्चा लोग, ता accounting को ने आठे, bookkeeping दोनों भी है, this art also and science also, जहां पर कुछ explanation जरूर यह वह में दूंगा, जहां पर नहीं उस वह में फट्टा-फट आगे बढ़ूँगा, yes? What are the functions of accounting? Accounting के function क्या है, यह simple है, ज्यादा discuss नहीं करना है, shorter बताऊंगा, आपको बस इतने main point लिखने हैं अगर किसी बच्चे ने paragraph आपके form में लिखा होगा, मुझे वह expected नहीं है, मुझे बस इतने key point, discuss करते हैं, accounting के function क्या है, accounting में, जो भी transaction है, जो financial घटना है, उन्हें major करते हैं, अरे क्या होगा है, forecasting, बच्चों accounting में, पहले measurement, बच्चों accounting में, last year का जो data था, उसे चेक करते हैं, और उसे बच्चों हम लोग, business की financial position, measure करेंगे, what we measure, financial position of the business, by preparing balance sheet and profit and loss account, क्या accounting में सिप, पास का सर्वे करते, ना सर जी, हम future के लिए भी, accounting में, हम future का भी, estimate कर पाएंगे, इस साल की balance sheet बना के, इस साल का penal बना के, हम future का भी अंदाजा ले सकते, उसे मोलते, forecasting, accounting में, जो भी information, collect करेंगे, उसका हम लोग, decision making के लिए, इस्तमाल कर सकते है, yes or no not like, okay, accounting में, accounting में, जम अपने accounts बनाते, हम दूसरे business के साथ, compare करके, हम growth कर रहे, हम grow कर रहे, हम picture, you can compare, accounting का function, compare करना भी उसका purpose होता है, and control, भाई साथ, business के खर्चे, income control कर सकते हो, और accounting का जो data होता है, उसे government, tax की policy, decide करेगी, आपको कितना tax भरना है, यह आपका penal से decide होता है, okay, यह सार बटा function है, इसमें ज्यादा पढ़ने की बात नहीं, बस आपको, की point अपको ध्याद में रखना है, इसमें ज्यादा दिमाग मत लगें बच्छा लोग, और बटा, पहले बटा बता रहा हो, don't expect, इस session में बहुत जादा, मैं detail में explain करूंगा, right now, because बच्छो, these are the summary session, इस यहाँ पर task का answer, बताते, बताते, थोड़ा बहुत थेरी बटा में explain करूंगा, मैं बटा पहले बता रहा हो, मैं यहाँ पर deaf में नहीं जाओंगा, chapter बहले कोई बहुत, जितना regular class में हम deaf में जाते, यहाँ पर deaf में नहीं जाएंगे, चलो, सबसे पहले मुझे आता हो, कौन नालाइक मुझे बताएगा, बड़ा कोन होता है, accounting या bookkeeping, चलो, फटा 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 मुझे आता हो, बड़ा कोन होता है, accounting या bookkeeping, कोई बता सकता है accounting में क्या आता है bookkeeping में क्या आता है चुला फटा फटा मुझे comment करके बताएंगे बड़ा को ने accounting या bookkeeping accounting बड़ा accounting बड़ा अरे अमीर बोला bookkeeping नाला है थेरी ठीक से पढ़ा नहीं क्या सिर्फ कॉपी क्या क्या बच्छो accounting के definition क्या थे बच्छो अकाउंट में एक तिंगे मां लोग record भी करते classify भी करते हैंड हम बच्छो उसे summarize भी करते bookkeeping में हम सिर्फ transaction record करते हैं चैपे सिर्फ record किया और classify क्या है record मतलब क्या है journal बना है classify मतलब ledger बना है यहां तक का पाड़ को ने bookkeeping है accounting में उसके आगे जाके accounting में उसके आगे जाके हम financial statement भी बनाते हैं इसका मतलब क्या simple भाशा में बेटा बोलना चाहूंगा accounting is nothing but accounting is nothing but bookkeeping plus preparation of financial statement कोई दिकत ने मेरे अमित कोई दिकत ने बेटा bookkeeping में आप सिर्फ transaction record करते हो और classify करते हो इसमें आप लोग financial statement नहीं बनाते हो तो bookkeeping plus a preparation of financial statement both together is called as accounting अरे जेपा क्या ना लाइक बचा accounting में क्या आता है bookkeeping भी होता है financial statement में लोग बनाते हैं हाँ या ना कैसा इससे comfort है बचा लोग यस accounting is a wider concept because इसमें statement बनाना होता है bookkeeping छोटा concept है output बेटा मुझा आता हूँ सबसे पहले क्या करेंगे bookkeeping record किया classify क्या फिर बनाएंगे statement तो bookkeeping के बात क्या आता है accounting होता है तो bookkeeping का output को ने accounting output of bookkeeping is accounting और accounting का output क्या है preparation of financial statement बेटा मैं module में जो exact 3 उसकी बात नहीं कर रहा हो या पर मैं concept की बेटा बात कर रहा हूँ याद रहेगा bookkeeping का output को ने accounting है yes या फिर bookkeeping का output accounting बोलो या accounting का input को ने bookkeeping तो भी चलेगा yes और accounting का output को ने financial statement बनाना summarize करना उसका output है yes purpose अकाउंटिंग बेटा क्यों करते डेटा को proper classify sorry bookkeeping क्यों करते डेटा पर classify करने के लिए ठीक से record करने के लिए classify करने के लिए हम bookkeeping करते बड़ अकाउंटिंग का purpose क्या है financial statement बना के उसको interpret करना interpretation is the purpose of book accounting बाके बेटा objective भी से में बेटा जो या पे purpose है वही बेटा objective होता है रहुल मेले भाई definitely बेटा में speed बेटा बराबर mentoring करोगा बेटा जी क्योंकि हर बच्चे का concept strong नहीं होता है में बेटा जी यहाँ पे सबके से में चलना पड़ेगा बेटा रही नहीं यास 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 नेक्स बच्चों देक्या हम पढ़ने वाले what are the steps of accounting cycle accounting cycle मतलग क्या है business में घटना transaction होने से लेकर उसका पूरा analysis करने तक का जर्नी यह वो क्या है accounting cycle बच्चों accounting cycle में सबसे पहला बच्चों step क्या होता है देखो याँ फ्रंगली बता रहो जो बच्चे बेटा commerce वाले बच्चे commerce वाले बच्चे के लिए यह सारे बड़ा концept बहुत easily बटा पता होंगे बड़ यहाँ पे में थोड़ा सा बच्चो नउन commerce वाले ओंग्या से थोड़ासा रूपरू के चल रहा बच्चा क्या लोग first we'll record the transaction record करेंगे बच्छो record बच्छो कहाँ पर करेंगे journal में करेंगे बच्छा लो बच्छो पहले बच्छो हम क्या करेंगे record करेंगे record हम बच्छो कैसे करेंगे chronological order मे कहाँ पर बच्छो करेंगे journal में record करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे बनाएंग के बैट्चाम क्या लाइंगे लेजर बेटा मुझे आता हो हो जरनल में ट्राज्यक्शनरेकर्ट करने उसे क्या बोलते कोन बताएंगा मेरेको जरनलमें ट्रार्ज ENнять wishat रॉक उससे क्या बोलते हैं? Process of recording the transition journal is called as इसे हम बोलते हैं, जर्नलाइज करना बोलते हैं क्या लदा बच्छो? जर्नलाइज एक बाद जर्नल में आपने हैं रेकॉर्डिंग किया उसके बाद में, लेजर में क्या करते हैं? पोस्टिंग करते हैं तो लेजर में जो हम रेकॉर्टिंग करते हैं उसको हम बोलते हैं, जर्नलाइज करना जर्नलाइज करना बेटा लेजर में जो लिखते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? पोस्टिंग करते हैं और लेजर में जो पोस्टिंग होता है उसके बाद क्या है? balancing होता है, आपको इस सारे steps पता होने चाहें बचा लोग, yas? बचौ जर्नल में हम क्या करेंगे? जर्नल में जो record करते हैं, उसे हम क्या है? juniorize करेंगे, एंट्री record करने के बाद में उसको ledger में अलगिलन account में post करेंगे, cash के transaction, cash के account में, sale के सेल में building के building में capital के capital लिखेंगे उसे बोलते posting करते हैं ledger में posting करने के बाद में ledger में posting करने के बाद में ledger में हर account का debit side और credit side check करते हैं अजूम करो building account में debit का सम्में 8 लाग बिल्डिंग account में building के account में debit का सम्में 8 लागे और credit का सम्में 5 लागे debit का सम्में 8 लागे credit का सम्म कितना बच्चो 5 लागे तो difference कितना आ रहा है 3 लागा debit का सम्म कितना रहा है 8 लाग credit कितना बच्च लागा रहा है तो difference कितना रहा है तीन लाखा फरक आरा भचो, यहाँ पर जो difference आरा है, इसे बोलते है balance निकालना बोलते है, तो ledger के बाद, ledger में posting करने के बाद, next step क्या आता है, balancing, balancing का मतलग क्या है, comparing debit side and credit side, हर account का debit side का total, check करना, उसे कालते है, balancing बोलते हैं, बच्चा लोग, balance के दो type होते हैं, one is called as debit balance and second is called as credit balance Balance के दो तयपे one is called as debit balance and second is called as credit balance जर सो यहाँ पर देखिए Debit का total 8,00 लागे, Cred का 5,00 लागे कौन बताएगा यहाँ पर 3,00,00 का जो बैलन्स आ रहा है 3,00,00 का जो बैलन्स आ रहा है इसे हम लोग क्या बुलेंगे Is it debit balance Or credit balance चलो कोन बताएगा जो 3 lakh का balance है Is it debit balance Or credit balance Any guess बोलो भाई लोग यह 3 lakh कोन है debit balance है यह credit balance है क्या बात है Very good, very good मेरे बच्चे बोल रहे यह कोन है debit balance है बहुत शांदार क्योंकि यहापे debit side बढ़िए credit छोटिए debit बढ़ा है credit छोटा है debit बढ़ा होगा तो balance क्या होगा debit balance और अगर if debit is greater than credit it is called as debit balance और credit अगर बढ़ा है उसे हम बोलेंगे credit balance और short में अगर बोलूँगा जो दिखता है credit में जो दिखता है credit में वो होता क्या है debit balance और जो दिखता है debit में वो होता का credit balance आई हुब आपको पता होगा बच्छा लोग debit balance is always shown on credit side and credit balance is always shown on debit side यह सारे आपको fat पता होने चाहिए एक बार balancing किया पिर जितने भी debit balance है और जितने भी credit balance है यह हम लिखते है trial balance पे all debit balance and credit balance return trial balance और trial balance अगर tally नहीं हो रहा है तो आपको कुछ adjustment करना पड़ेगा या आपको कुछ और अगर entry books of account close करने के बाद में कुछ और घटनाई पता चल रहे है उसके लमें adjustment करते उसके लमें pass करना पड़ेगा adjustment entry पास करना पड़ेगा उसके बाद सभी account हम लोग close करेंगे और उससे हम लोग बनाएंगे financial statement समझा क्या तो first step क्या है recording in the journal second step क्या है posting in the ledger process का नहीं हम आपको third step balancing and preparation of trial balance next step बोलो क्या होता है passing the adjustment entry next बच्चों step क्या होगा closing entry बनाओ और last में बच्चों क्या करेंगे financial statement मतलब P&L and balance sheet बनाएंगे that's it question number 6 current asset बोलने के लिए किसी भी asset को current asset बोलने के लिए क्या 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 कंडिशन सेटिस्फाइ कने पड़ते हैं किसी इसेट को current asset बोलने के लिए क्या condition करने बढ़ते हैं, when asset is said to be current asset, आप सबको पताओगा, ऐसी asset जिनसे within year पैसा आने वाला है, वो current asset है, और ऐसी asset जिनसे एक साल के बाद में पैसा आने वाला है, वो कोने non current asset है, जिनसे within year पैसा आने वाला है, वो कोने current asset है, और जिनसे एक साल के बाद में पैसा आने वाला है, वो कोने non current asset है, तो current asset के लिए सबसे पहला बच्चों रूल क्या है, वो बेटा business में sale के लिए या consumption के लिए रखा होना चाहिए, या वो trade के लिए रखा होना चाहिए, इसका मतलब तो, आपके business में जो raw material है, raw material हम used to करेंगे consumption के लिए, वो current asset है, मतलब यार उसको इससाल consume कर देंगे, वो current asset है, suppose, अगर कोई ऐसा asset है, जो आप consume नहीं करो, first condition क्या है, within a year consume करो, raw material, oil, condition two क्या बोलता है, अगर आप within a year consume नहीं कर रहे हो, for example, building, आप बतें, building क्या है, current asset या non current asset, maximum बच्चे बोलेंगे non current asset, but building दोनों बह सकते हैं, बच्चों, अगर आपने कोई घर खरीदा, अगर आपने कोई घर खरीदा, building आपके लिए क्या है, non current asset है, but एक builder है, उस builder ने building बनाए, builder के लिए building क्या है, current asset या non current, current ना, builder building क्यों बनाता है, रखने के लिए या बेचने के लिए, बेचने के लिए, building consume नहीं हो रहा है, but building बेचने के लिए, ट्रेडिंग के लिए रखा है, कस्टमर ने बिल्डिंग लॉंग टर्म के लिए खरिदा है, तो कस्टमर के लिए बिल्डिंग क्या है, नौन करंट असेट है, बड़ बिल्डर ने बिल्डिंग क्यों बनाए, बेचने के लिए, विदिन ए यार, शौटर में बेचने के लिए तो उसके लिए वो कोने current asset है तो जेपा क्या एक तो वो consume होना चे oil, raw material तो वो current asset है वो consume नहीं हो रहा है लेकिन वो trade के लिए रखा है तो भी current asset है या फिर उससे अगर 12 महिनों के अंदर अगर पैसा आने वाला है तो भी वो कोने current asset है जेपा क्या ना लाइक yes or no ये तीनों condition current asset के लिए satisfy होने चाहिए बोलो सबको समझा के इतना अब मुझे बताओ पहले 6 question के answer आपने सही में धुंडे थे क्या बताओ, पहले 6 question के answer किस-किस के सही थे चलो फट्टा आफ़र बताओ पहले 6 के answer किस-किस के सही आरे थे सही आरे बताओ, very good, very good, very good क्या बते क्रेल के 10 minutes क्या पहले 6 विएलिटा पैर 我लो को भूह vist अब मॉन्हीं पहल्टा बताओ, प्चानागो पूचन मुझे पूचोए पताओ, बदला मुझे COMMON अब को फूचन बसी-लना कंचना-क्रिपर AchOL आप मुझे बस लेक्षरी सेशन के बार बेटा मुझे आप मेसेज करो मैं आपको रिप्लाइ कर दूगा बेटा कोई दिक्कत निया Yes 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 Question No.7 में मैंने कुछ एक्जामपल पूछे थे From Module पहला बच्छो था Internal Liability बच्छो देखे आपने मॉडूल में से सब के एक्जामपल दो लिखोंगे मैं जी आप मैं एक्जामपल डिस्कस करते हैं नहीं बेटूँगा बस शौड़े मीनिक बताऊँगा What is Interliability? आप सबको बताए Liability के दो टाइप होते जो पैसा बहार वालों को देना है उसे इम बोलते एक्स्टर्नल Liability जैसे बैंक को ड्राफ Creditor Outstanding Expense Okay बच्चा लो Outstanding Interest यह सब किसको देना है Outsider को They are called as External Liability और जो पैसा Owner को देना है That is called as Internal Liability इसका मतलग का है Amount Pable to Owner Owners को क्या देंगे Business का जो Capital है आप सबको बता है Capital Invest किसने की है Owner ने बेटा अगर आपको पता होगा अगर आपको पता होगा एक Concept है Business Entity Concept Business Entity Concept क्या बोलता है Business अलगे और Owner अलगे Business अलगे और Owner अलगे Owner ने जो पैसा Invest क्या है Business उसे क्या मनेगा Liability Owner का जो पैसा है Business उसे क्या मनेगा लाइबिटी और लाइबिटी मान के वो क्या बोलके लेखेगा capital तो capital किसका पैसा है owner का है पर business को वापिस लोटाना पड़ेगा तो क्या capital को पैसा owner को देना है क्या yes तो जो owner को देना है वो हमारी को ने internal liberty reserve बिजनेस में आप हर साल profit पड़ा कमाते हो हर साल profit कमाते हो उस profit में से कुछ आप as a dividend distribute करते हो कुछ profit आप as a salary बातो के प्रोप्राइटर है partnership फर में salary में बातो company बातो इसको बातने के बाद भी कुछ profit बचा है undistributed profit और कुछ profit side में रखा है reserve भले profit नहीं बाता होगा या पिर वो reserve में रखा होगा लेकिन पैसा किसको मिलेगा owners को मिलेगा तो जो owners को देना है वो को ने बचे internal liability तो capital reserve and undistribute profit यह किसका बचे पैसा है owners का पैसा है यह हमारी को ने internal liability कही जाएगी contingent liability जो पैसा देना या पिर नहीं देना शूर नहीं है अजूम करूँ आपके ओपर किसी ने मुकदमा किया भाई मुझे मेरे एक लाक रुपे लोटा दे आप बोलते कौन से पैसे मैंने कब लिये बोलता मैं तरे पास case करूँगा बलतो जा case करूँगा उस आदमी ने आपके खिला case किया अब केस का फैसला आपके अगेंस निकला आपको एक लाक देने पड़ेंगे कहा प्लिकते हैं कौन बताएगा मेरे को Contingent Liability Yes, बेटा जी शीफा ली बेटा वही बता रहो I am contingent बता रहो कोई बता रहो मुझा आता हू Contingent Liability Balance Sheet में कहा प्लिकते हैं फटा फट मुझा आता ही ये Contingent Liability Balance Sheet में कहा प्लिकते हैं Where we write the contingent liability मासूम बोल रहे हैं कि depend upon event happening or not मेरा सवाल क्या है in the books of account or in the balance sheet contingent liability is written on which side या पर कहा पर कुण से हेड में हम लिखते है क्या बात है very good बच्चे एक दम सही बता रहे बेटा यह मत बोलना कि contingent liability liability side में आता है बच्चो अगर confirm liability नहीं है जब confirm होगा तो ही balance sheet में आएगा वो confirm है क्या बेटा नहीं है contingent liability देना पड़ भी सकता है या पर नहीं भी पड़ सकता है बच्चा लोग तो अगर confirm नहीं है तो हम कहाँ पर लिखेंगे balance sheet के नीचे notes में लिखते हैं हम लोग आपच्चो footnote में लिखते हैं तो contingent liability is not written in the balance sheet written in the footnote note में लिखेंगे कि ऐसा ऐसा case चल रहा है अगर इसका फैसला अपने against हुआ तो हम यह पैसा देना पड़ सकता है यह सिर्फ हम note में mention करेंगे याद रहे के contingentivity is always written in the footnote अपने note में लिखते हैं यस यस अगला है fictitious acid चलो मेरा सवाल है बच्चो fictitious acid fictitious acid balance sheet में कहा आप लिखते हैं चलो फटा फट बताइए fictitious acid balance sheet में कहा पे आता है very good बड़ आप एकदम सही हो सब लोग सही इकदम है बच्चों जगते है fictitious acid balance sheet में कहा पे आते है asset में या liability में liability में आएगे तो कि sait में asset में आएगे तो कि sait में आएगा और गर कहीं नहीं आता तो कहा हप आएगा बताइगा fictitious acid कहा पाएगा चलो फट्टाफट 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 फट्ट आलाई टाइम कमें अपने पास अब हम सिफ कोशन 7 पर चल रहे है फट्टाफट बताईये वह असेट ही किने मेरा सवाल ने रहा है मेरा सवाल के है बैलेंश इन में कहा पर लिखते असेड में पर असेड में किद़र असेड में कहा पर असेड में कहा पर not in the balance sheet रुत्वी एकदम कले तो रुत्वी कलेता बेटा contingent liability balance sheet में नहीं आता है but fictitious balance sheet में आते shipali ji that is the asset वह asset है अब सुनो बेटा what is fictitious asset देखो आप सबको पताओगा asset के दो टैप होते है real asset and fictition, जो असल में है जो असल में है फिर भले वो tangible या intangible हो देखो, जो छू सकते हो tangible है, building, machine छू सकते, tangible asset है copyright, patent छू नहीं सकते, intangible है भले ये tangible है, या intangible है ये असल में है, building असल में है, machine असल में, patent असल में लिया है, copyright असल में लिया है, these are real asset these are real asset, but but, but, assume करो मैंने 100 रुपए का share 90 में शू किया है, मैंने 100 रुपए का share 90 में शू किया, 100 का share 90 में शू किया, कितना मिला 90 कितना नहीं मिला 10, 10 का लॉस हो गया 100 का शर 이렇게 90 में इ्शु का है 10 का लॉस हो गया 10 का जो लॉस है Revenuely Loss या Capital Loss नशेर इशु क्या है long term के लिए या 10 का लॉस हमारा कोने Capital Loss है 10 का लॉस हमारा कोने Capital Loss है अगर 10 अगर हमारा Capital Loss है Revenue Loss आता है Balance Sheet में स्वारी रिवी लोस पर चू कहा पर आएगा पीनल में आता है क्यापिटल लॉस कहा पर बैलन शीट में तो आसा फास कंसे बता रहा है आई होप आप स्पीड से मैच कर पारें बिटा सो का शेर नबे में शुक है दस का लॉस है डिसकाउंट और इशू अपशेर डिसकाउंट पर शेर दिया दस का लॉस हो गया यह लॉस कोने हमारा चैपिटल लॉस है यह लॉस हमारा कोने क्यापिटल लॉस और क्यापिटल लॉस कहा पर आएगा बैलन शीट में आएगा बैलन शीट में आएगा बैलन शीट में कहा पर एगा asset में आएगा कि देए लायविकी जैशाता में वह combinations हमाऊज होँ और यकापिल लॉसक्वार का नेचर भी क्यों दियर डिविटे आएगा तो discount on issue of share, discount on issue of share being the capital loss, यह balance sheet, asset में आएगा, under current asset, कहाँ पहेगा बच्छो, current asset में, यह भले current asset में आ रहा है, लेकिन मुझे बताओ, क्या discount, यह अच्छल अपना asset है, asset का मतलग क्या, अरे simple भाशा मुझा, ऐसे asset, जो बेच सकते है, यह जिनसे कुछ पैसा realize हो सकता है, वो real asset है, building को बेच के, पैसा मिल सकता है, real asset है, patent को बेच के, पैसा मिल सकता है, real asset है, but discount आप बेच नहीं सकते, discount on issue, loss, मतलग P&L का debit balance, miscellaneous expenditure, okay बच्छा लोग, यह सारे बच्छा हमारे को ने, fictitious asset है, because, इनको बेच नहीं सकते, and all fictitious asset, are return on the, return under the current asset, अरे समझा का ना लाएक, yes or no? next, wasting acid, ऐसे acid, जिनका कीमत कम होने वाला है, और ऐसे acid, जो eventually zero होने वाले, wasting acid है, minus, minus, हर बच्छों minus में से, खुदा ही करेंगे, तो minus बेटा, कम होते जाने वाला है, okay, minus को ने बेटा, wasting acid, capital expenditure, revenue expenditure, example लिखेंगे बच्छा आप लोगोंने, example लिखेंगे, meaning बता रहा हूँ, ऐसा खर्चा, ऐसा खर्चा, जिसका benefit मिलेगा, सालो साल, ऐसा खर्चा, जिसका benefit मिलेगा, सालो साल, capital expenditure, ऐसा खर्चा, जिसका benefit मिलेगा, within a year, revenue expenditure, salary pay की, benefit एक महने तक मिलेगा, एक महने की salary pay की, worker एक महने काम करेगा, दो महने की salary pay की, वकर दो महने काम करेगा, तो benefit क्या है एक साल के अंदर मिलेगा revenue expenditure है yes repair क्या short term के रिपेर क्या benefit मिलेगा 4-5 मेनों के लिए वो कोने बेटा हमारा revenue expenditure है बड़ अपने नया machine लिया machine चलेगा सालों साल computer लिया चलेगा सालों साल ये कोने capital expenditure है yes or no next नाला है अगला question question 8 बहुत important है चले मैं group के chart पढ़ रहा था मुझे दिखाई दिया कि question 8 में majority बच्चे confused है चलो बताईए कि आपको पता है क्या discount के दो टापों से होते है लिखा चले बैसे trade discount और cash discount बताईए कोन सा discount bookshop account में लिखते है bookshop account में लिखते है मतलब जिसकी journal entry पास होते है कोन सा discount bookshop account में लिखते है या किसकी journal entry पास होते है बताउ ना लाएग फटाफ़ बताउ ना लिखते है यह सिस्प्रेड डिस्काऊंट बुक्स अ रिखते है Trade Discount Books center Account में Record नहीं होता है Cash Discount Books में Record होता है funding Cash Discount की Entry पास होते Cash Discount की Entry Pass होते Trade Discount की Entry Pass नहीं होते बच्चो precious entry पास होगी Cash Discount की FM का क्तலास कल लगेगे Do Ngay求 FM near G Yes Focus करेंग है promoting तो फोकस करेंगे बचलो, trade discount books में record नहीं होता है cash discount book में record होता है इसका मतलब क्या है तो ऐसा बटा अच्छे से बता बता चांगा अब यह होता है क्या, प्लिस सुनना और आगे question में पूछाता, how to calculate trade discount cash discount इस बटा concept पे exam में theory MCQ भी आ सकता है और साथ में practical MCQ भी आ सकता है sir कैसे क्या अब प्लीस समझना मेरे एक wholesale के दुखाने मेरे पास ना बेटा एकदम बहुत सा बेटा माल मुझे मिलता है मेरे wholesale के बच्छो दुखाने और बेटा आपका एक छोटा सा दुखाने चोड़ा सा बेटा मेरे दुखाने करामाल का दुखाने मेरे पास ना बच्छो मेरे पास क्या होता है बहुत सारे बेटा मेरे दुखान में बहुत सारे टुथपेस थे टुथपेस कोलेट का एजंसी मेरे पास है बच्छों मेरे पास दुकान में बहुत सारे टूथपेस के बॉक्स पड़े है, आप आते हो, आप बोलते है सर मेरे को ना सर टूथपेस लेने का है, मैं बुछता कितना, बोलते है एक टूथपेस लेने का है, कितना डिस्कों मैं बलता बहुता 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 मालक में ले रहा है कि बलक में ले रहा है तो discount मेलेगा बलक में लेने के लिए जो discount मेले का वो को आरता है trade discountra पुरकिन बहुडनीं कशुञत के 10 पैसे इस जा में कि ओंक है इसकाמעएमर्प एक मोर्पी से 50 रुपए एक मोर्पी 50 रुपए अगर तोषयक को बोन प्रिया MRP Listed price, Printed price MRP 5,000, लेकिं भाही तु दुकान दा रहे तु मुझे वोलसेल में ले रहे तो तु तेक काम करते हैं, यह जो पाचशार का जो माले मैं तुझे बेच रहाओ 4500 में बेचा हुआ, 4200 में, दुकान अब बीक, काम करता हुआ, मैं कली जाके अपने दुकान के पचासु का टूटपेस 45 में बेचा तो, मैं बागए ले क्या हुआ, आबने 50 पिशा, तू इन 45 न दिया, तू बलक में ले रहा है, तू कमा है। तूने अगर 45 बेचाएगा, त discount दिया या सोनो तो कितने मिलिया 45 तो customer को जाके कितने बेच कया 50 तो उसे तुझरे क्या मिलेगा profit मिलेगा इसका मतलब Trader discount is used to earn the profit trade discount is used to earn the profit अब मेरा सवाल यह है मेरा सवाल यह है नीक कि लिस्टिंग प्राइस पाच शारता देंगे और सवाल दुकांदार दुकांदार अपने बुकसों अकॉण में दुकानदार अपने bookshop account में जब stock maintain करेगा तो stock का price कितना लिखेगा 5000 यह 4500 यह MC को एक्जामे बनेगा एक्जामे पूछ सकते हैं at what amount at what amount shop owner will show the stock in his balance sheet shop owner अपने balance sheet में asset में stock कितने में show करेगा 5000 यह 4500 में खुछ बच्चे बोले 4500 वेरी गुड़ बेटा वेरी गुड़ बच्चो दुकानदार दुकानदा क्या लेगा जितने में मैंने purchase क्या है जितने में जितने में परिचेस क्या है उसी दाम में stock record करेगा तो इसका मतलब क्या है stock किस पर record किया listing price पे या net value पे किस पे net तो trader discount बच्छो हम कैसे बच्छो निकालेंगे how to fund बच्छो trade discount trade discount के time पे goods are shown at net value goods are shown at net value JPA के बच्छा लो तो trader discount के time पे goods are shown at net लो गर बच्छो exam में बच्छा लो तो गर question आता है, at the time of trade discount, गुर सा directly shown at net value, हम डाड़ी 4,500 के entry pass करेंगे, हम 5,000 और 4,500 की दोनों के entry pass ने करेंगे, दोनों amount अगर शो करेंगे, तो पासो का discount दिखाना पड़ेगा, तो अगर हम दोनों amount दिखाच ने रहे, अगर हम directly 4 पासो लिख रहे, तो पासो का discount लिखने की ज़रोद नहीं पड़ेगी, तो यह पर शो किस पर करेंगे, आपको सबको समझा क्या, चो model में क्या लिखाता, at the time of trade discount, गुर सा recorded at net value, net का मतलब क्या है, discount काट के, और discount की कहीं पे भी चर्चा नहीं होते, उसका कहीं पे भी entry pass नहीं होता है, याद रखिए, वह cash discount, एक्जा कैसा हैगा, लिस्टेड प्राइस देंगे, पाच अजार, ट्रेड डिस्काउंटे पासो, जो अभी के एक्जाम ता बेटा, लिस्टे बच्चो प्राइस पाच आरे, ट्रेड डिस्काउंटे पासो, और cash discountे, cash discountे 3%, and what is the amount of cash discount, what is the value of cash discount, कौन बताएगा, cash discount की value कितने आएगे, रक्षा जी, मतलब बेटा, जितने में shop वोले ने खरीदा, बेचा ने बेटा, खरीदा बेटा, shop वोले, दुकान दार ने जितने में खरीदा, परचेस किया, उस पे लिखते है, at the time of trade discount बेटा, जितने में खरीदा, बेटा, बेटा, इस example में, cash discount कितना, what is the value of cash, बताओ, cash discount की value कितना है कि बताओ, cash discount 3%, बेटा, बेटा, वोलसेलर के लिए, बेटा, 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 बे डिसकाउंट आएगा 135 कुछ नालाइक बोल रहे है 4365 बोल रहे है दीप कैसे क्या आए बेटा देखो हाउ टो फाइंड क्याश डिसकाउंट मुझे आता हिए भोल सेलर ने प्रैस कितना दिख्या था पाच शार ट्रेट डिसकाउंट कितना ओफर कर रहा है 500 का अपने हाथ में कितना आ गया 4500 का आपने कस्तमर को बेचा कस्तमर को अपने बोला कस्तमर को अपने बोला भाया भाया अगर यह माल आप जल्दी लोटा होगे इसका स्वारी इसका पैसा अगर आप जल्दी दोगे तो हम आपको को देंगे additional discount, डेटर से पैसा जल्दी पाने के लिए, जो discount दिया है, वो क्या होता है, cash discount, फ़रक समझना, गुर्जब बल्क में लेते, बल्क में लेते वग, जो discount मिलता है, उसे बुलते है, trade discount, और जब customer को माल बेचा है, customer से जल्दी पैसा आने के लिए, आपने किसी को अच्, बल्क में लेते हैं, जल्दी पैसा नहीं दे रहा है, आप बलते हैं भाई, एक काम कर, पाच आर तुम्हें देने वाल है, मन्नी मनों बोलेगा भाई, तू कमीना मुझे बता है, आप उसे बलते हैं, काम कर, कल के कल में पैसा लाके दे, पासो का डिसकांट दूंगा lifted price में से trade discount less करने के बाद में जो amount आएगा उस पे निकालेंगे cash discount Lister Price Forー shares trade discount प्रासो यह less करने के बाद जो आएगा उस पे बच्चा लोग आएगा आपका cash discount तो cash discount is always calculated on net value, याद रखे, इस पर exam में MCQ बन सकता है, how to find cash, मैं जारो, detail में नहीं जारा रहा बच्छो, मैं से exam बच्छो, पॉंट है बता रहा बच्छो, how to find cash discount, listed price, मैं से trade discount, less करो, जो amount आएगा, उसके उपर निकालेंगे cash discount, I hope, सबको calculation clear है, यह discount कैसे निकालना चाहिए, सबको समझा होगा, क्योंकि सबको इसकी थेरी तो बटा समझी होगी, बर calculation अभी clear है, कि आपको, बोलो हा या ना, और यह 135 का discount है, इसकी books में entry pass होते, यह discount अगर आपने दिया है, अगर आपका loss है, तो balance sheet, asset में आएगा, जो भी या फिर, discount बटा जो भी, asset में बोलो, या पिर debit में आएगा, sorry, पीलर के debit में बच्च आएगा, discount जो भी रहेगा, yes, डिपेंड करें, case में डिपेंड करें के बच्च आएगा, जो, yes, question number, sorry, question number nine, name the scientist who invented, single entry, जहापे एक ही साइड हो क्या है, single entry, और debit or credit, दोनों वो कोने, double entry, single entry was invented by Kohler, कोने बच्चो, Kohler, and double entry was invented by, look up, pass early, यह बच्चा लोग बेटाजी, आपने 11, 12 में पढ़ा होगा, बच्चा लोग, yes, double entry के feature, बहुत simple नाला है, double entry में क्या है, हर चीज के हम, दो aspect लिखेंगे, पैसा आया, यह इस से आया, इसको गया, double effect लिखेंगे बच्चो, एक side क्या होता है, debit, एक side क्या credit, एक होता है, receiver, तो एक क्या होता है, giver, एक क्या होता है, credit, और इहां पे, जितना debit है, उतना क्या credit, टोटल अब डेबीड is the total of credit, debit क्या पासो, credit भी क्या होगा, पासो, तब डेबीड क्रेड का total क्या match होता बचलोग, और साथ में यहाँ पे जल्दी fraud detect होते है, बिकास, double entry system में, जितना debit है, उतना credit आना चाहिए, अगर debit और credit का total match नहीं हो रहा है, तो कुछ ना कुछ जोले, यह समझ सकते हैं, तोटल चेक करके भी, आप fraud detect कर सकते हो, yes or no? ओके, सबको जेपना बचलोग, yes, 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 अब बच्चो अगला बच्चो देखे, accounts के example बच्चो इसको बटाने के लिए मैं आपको बूलना चाहूँगा, सुनिए, यहाँ पे दिया ना बच्चो, अपने बच्चो इलें टेल में पढ़ा होगा, तीन अकांट होते हैं, परसनल अकांट, रियल अकांट, नॉमिल अकांट, this is a classification as per British approach, यह बटा बच्चो अमर को ना चाहूँगा, यह हमारे बिटीश शापीर, ट्राइडिशनल अप्रोच है, अरे बिटीश लोगोंने, अंग्रेजोंने क्या क्या, अंग्रेजोंने अकांट के तीन टाइप बने परसनल अकांट, रियल अकांट और नॉमिल अकांट, जो अकांट इनिसान के लिए वो परसनल अकांट है, जो चीजों के लिए वो रियल अकांट है, अंग्रेजोंने बोला, परसनल अकांट के तीन टाइप होते हैं, नाचरल परसन, आर्टिशल परसन और रिप्रेजेंट To personal account Ramka account shamka account natural person जो लोग मा के पेड़ से पईडा होते वो होते natural person Ramka account, shamka account आपका account, میरा account हम लोग को ने natural person Artificial person आरे जिनको law जनम देता है जो act से या law से जनम लेते they are called as artificial person, अपना ICSI है, artificial person है, किसी बेटा partnership firm का account, artificial है, company account क्या है, artificial account है, जे परहा का नालाइक, तो जो by act बेटा जो नाम मिलता है, उसे बोलते, artificial person बोलते, और sometime, ऐसा नाम, जो group के लिए दिया है, उसे हम लोग बोलते, representative personal, इसका मतलब क्या है, बच्चो, मेरे factory में 15 employee है, मेरे factory में 15 employee है, राम, शाम, सीता, गीता, जो भी बेटा मेरा employees है, राम को में 1000 उपे देने वालो, राम की 1000 उपे salary pending है, शाम की 2000 salary pending है, सीता की 3000 salary pending है, गीता की 4000 salary pending है, और एगर मैं हरेक का लिखूँँगा, राम salary account outstanding, सीता salary account outstanding, बोट टाइम जाएगा, तो मैं क्या कुणगा, इन सबके बिहापे एक account बनाऊँगा, जिसका नाम क्या है, outstanding salary account, राम, शाम, सीता, गीता, इन सबको जो salary outstanding है, उससे हम क्या रोते है, outstanding salary account, तो group के बिहापे जो बनाते, वो क्या रता है, outstanding expense, outstanding rent, prepaid salary, prepaid rent, all outstanding and prepaid are representative, personal, all outstanding and prepaid are representative, personal, yes or no बच्चा लोग, yes or no बच्चा लोग, yes or no, real account, real account बच्चो, दो टाइपो ते बच्चा लोग, yes, कुण सा था, tangible or intangible, building, machine, जो छू सकते, वो tangible real account है, patent, copyright, छूने से वो कोने, intangible real account है, बाकि बच्चा लोग, nominal में क्या आता है, income और expense होते है, इन सब के रूल आपको पताईए बच्चो, personal का बच्चो रूल क्या आता है, debit the receiver, credit the giver, yes, real account का रूल का है, debit what comes in, credit what goes out, और nominal का रूल का है, debit the expense and losses, and credit the income and gain, yes or no नालाएग, बच्चो ये था as per British approach, American ने account बनाने के लिए, कुछ अलग फंडा है उसके है, British लोग account तिन अभी है, American ने क्या बोला, account बनाने के लिए, हम लोग capital, liability, asset, expense, और income, ये पाच का है समाल, income और रिविडियो का है समाल करेंगे, British ने क्या बोला, debit what comes in, credit what goes out, debit the receiver, credit the giver, उन्हेंने सोचा from, personal, real and, nominal point of view, American ने बोला, भाई साब हम ऐसा नहीं करेंगे, हम सोचेंगे, from capital liability point of view, उन्हेंने क्या बोला, asset, asset बढ़ा, तम लोग करेंगे, debit, asset कम हुआ, तम लोग करेंगे, credit, खर्चा बढ़ेगा, तम लोग करेंगे, debit, खर्चा कम होगा, तम करेंगे, credit, capital बढ़ेगा, तम लोग करेंगे, credit, और capital कम होगा तो हम करेंगे debit यह क्षू यह बेटा एक्स्प्लेन करते नहीं बेटूंगा I hope इतना तनसे बेटा पर clear होगा एक्स्प्लेन करते हैं बेटोंगा logic तो बहुत टाइम जाएगा बच्छा लोग मैं short में बेटा बता रहो please फिर बहुत टाइम जा रहा बेटा जाएज अपना liability बढ़ेगा तम लोग बोलेंगे credit और liability बच्छो कम होगा तो क्या होता है debit income मतला revenue के लिए revenue बच्छो बढ़ेगा तो होगा credit और revenue कम होगा तो क्या debit I hope इतना basic fund आपको पता होगा yes or no बच्छा लोग तो यह capital liability asset के साब से जो rule बनता है यह बेटा कोन हमारा American तरीका बेटा और real person से जो बनता है बच्छो वो हमारा कोन है बच्छा लोग British तरीका कहलाता है ओके यह accounting के दो तरीके American and British तरीके है आपको knowledge होना चाहिए बच्छा लोग एक्जाम आसा है British तरीका कोन सा है और American कोन सा है accounting question बहुत ही simple है balance sheet में right में क्या होता है asset left में क्या होता है liability और profit तो asset equal to liability plus profit liability में profit add करो या liability से loss less करो profit क्या होगा add या loss क्या होगा less तो asset is equal to liability plus profit या asset equal to liability minus loss यह हमारा accounting equation है तो accounting equation से you can find profit also and loss also asset ज़ादा है, liability कमे तो profit होगा asset कमे, liability ज़ादा है तो हमें loss होगा journal क्या है journal is a book of original और primary अरे सबसे पहला entry कहाँ पहोता है journal में, सबसे पहला बच्चो entry बच्चो कहाँ बच्चो जर्नल में होता है तो journal is a book of original और primary entry कहलाता है बच्चो journal में जो entry होते है प्ली सुनना राम को सो रुपे दिया राम को सो रुपे दिया entry क्या होगी राम account debited to cash शाम को सो रुपे दिया, entry क्या होगी शाम account debited to cash अगर ऐसे दो अलग अलग entry पास किये तो इसे हम लोग बोलेंगे simple entry दोनों में cash है कोई दिमाग क्या लगाएगा कोई क्या लगा सर ऐसा लिको राम account debited शाम account debited to cash अगर दो entry अलग अलग अगर single single entry पास किया तो इसे हम लोग बोलते simple entry बोलते और जब दो entry combine करते वो compound entry simple भाशा में बोलूँगा simple entry में debit में होता है एक account और credit में होता है एक account debit में होता है एक account credit में होता है debit और credit में एक-एक account है उसे हम बोलते simple entry बोलते जहापे debit में दो account है credit में एक है या debit में दो sorry credit में दो है और debit में एक है उसे हम बोलते, compound entry बोलते, I hope आप understand कर पारें बच्चा लोग debit में एक account, credit में एक है तो simple entry कहा ले जाए, simple journal बोलते हैं बच्चा लोग, जहाँ पे debit में दो account है credit में एक है, यह credit में दो है, और debit में एक है इसे हम बच्चों बोलते हैं, हम लोग compound journal हम बोलते है yes or no फिर बच्चों, जर्नल के बच्चों आगे दो टाइप बच्चों, general journal and special journal बच्चों आप बड़ा सबको बड़ा पता होगा, cash book sales book, purchase book, यह सारे बटा को ने special journal होते हैं, and special journal are also called as subsidiary book, पता है special journal are also called as subsidiary book, अरे journal में, सबी के transaction record होते हैं, अगर बच्चों, journal में, सबी के सबी transaction record कोरोगे, बहुत तकलीफ होगी इसके हमने क्या क्या जो transaction sale वाले, उनका अलग book बना है जो transaction बड़ा, purchase के, उसका अलग book बना है जो cash वाले, उनका अलग book बना है उसे हम लोग बोलते है special journal या फिर subsidiary book बोलते हैं, समझाए के बटा जब सारे entry एक साथ लिखे, वो journal है, simple journal और जहाँ पे cash entry cash book में, sell की sales book में, purchase की purchase book में, bills का bills book में लिखा, उसे बटा हम लोग बोलते है, special journal या फिर subsidiary book बोलते हैं तो there are various types of subsidiary book cash book में ऐसे transaction जिन से cash आ रहा है जिन से cash जा रहा है जिन से cash आ रहा है, regarding cash transaction जब रेकॉर्ड करते हैं, वो होता है cash book राम को पैसा दिया शाम से पैसा आया, building cash में purchase क्या है building, cash में sale क्या है, जो cash में होता है ये सारे cash book मारते हैं sales book में सारे sales आएंगे बर किसका, goods का sale sale of goods but on credit side sale of goods but on credit basis अरे सुनना, goods cash में बेचा, तो cash book में आएगा, goods credit में बेचा, तो कहां पैएगा sales book, sales book के दो रूले, क्या बेचोगे goods, asset नहीं क्या बेचोगे, goods बेचोगे वो भी कैसे, बच्चो, credit में बेचना चाहिए I hope आपने ये पढ़ाओगा बच्चा लोग यस और नो यस यस अजयर से बेचा, बच्चो आपने के क्या आप आपने का लोगुत, अपनेक क्या पैसे में बेचोगे ये का बेचाओगा बुक में नहीं आते, जो cash book में नहीं आता है, यह आपको पता है कि ऋना लग, यह है सहाय से अपने foundation पढ़ा होगा," or no, cash book के type, पता है क्या, single column cash book, double column cash book, three column cash book, petty cash book, single column cash book में, एक इच column है, amount, amount, double column cash book में क्या होता है, cash bank, cash discount, या bank का discount, ऐसे बड़ा दो column होते हैं, three column cash book में, cash, bank and discount, ये तीनो बच्चों कॉलम होते हैं, cash, bank और discount, ये तीनो column होते हैं, petty cash book, business के छोटे छोटे transaction, जहाँ पे होते हैं, बच्चों वो क्या आता है, petty में, sorry बच्चों, business के छोटे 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 खर्षे निभाने के लिए, जो बटा, books, जो cash book होता है, वो क्या, petty cash book, आरे हर रोज बटा, चाई पीन आपको, चाई का बड़ा बिल देना, बटा, छोटे मुड़ा बड़ा बिल आपको देने, उसके लिए, जो गल्ले में जो पैसा रखा, बच्चों वो क्या, petty cash book होता है, yes or no बच्चा लोग, how balance of real, personal and nominal account is close, हर nominal account का balance transfer होता है, हर nominal account का balance transfer होता है, profit and loss account में, nominal account में इसे जो खर्चे, बेटा, actual में बुलू क्या, actual में बुलू क्या, real and personal account are close, nominal account is not a close, it is a transferred nominal account, हम कभी close नहीं करते, जो बच्चे बच्चों, बच्चों, बच्चों का प्ठोचों, बच्चों। multiple column cashbook डिया है शपाले जी लेकिन वो जादब बच्चा काम कहते है, यह तीन चार बटा काटेग्री बटा मैंने multiple column cashbook ज्यादा काम करिया बटा यह चार बटा काटेग्री मैंने बटा जो मैंने में बता हो बटा जी Yes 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 चलो बटा जी मैं आपको बतार था बचलो देखो ऐसा काज़त है real and personal account real and personal account are always close मतलब क्या building real account debit का total credit का total बच्चो किया इसका जो balance है वो transfer तो real and personal account का balancing करते है याद रखिये इसका balancing करते है इसका जो real हो या पि personal account हो इसका debit balance जाता है balance sheet asset में और credit balance जाता है balance sheet liability में तो real and personal account are close they are balance and their balance is transfer in the balance sheet तो real and personal account का balance कहा जाएगा बच्चो balance sheet में जाता है वो कि बच्चा लो अगर उसका debit balance है तो balance sheet asset में जाएगा वो कि बच्चो बच्चो balance है balance sheet लाविट जाएगा but nominal account are never close उनका totaling किया जाता है उनका totaling किया जाता है और अगर इंकम है इंकम का total जाता है P&L के credit में और अगर expense है expense का total जाता है P&L के debit में मैं जादा बच्चो डेफ्ट में बटा नहीं बताऊंगा बच्चा लोग बस याद रखे मैं आपको short में बता रहा हूँ totaling किया जाता है और इंका total transfer किया जाता है P&L अकॉड में ट्रांसफर किया जाता है याद रखे याद रखे याद सौर नो इतना बच्चो आपको मॉडू में नहीं मिलागा बच्चा लोग राइट ना? इतना बच्चो ये मॉडू में सोचा नहीं होगा आप लोगों ने बाकी ledger के बड़ा sub type इसमें जारा कुद दिमाग मत लगा बच्चो बस याद करो बच्चो personal ledger जो किसी नाम के ledger किसी इंसान के नाम के ledger है personal बच्चो ledger उनके दो टाइप बच्चा लोग इंसान दो ही टाइप के होता है एक तो उनसे पैसा आने वाला होता है या पैसा देना होता है चिनसे पैसा आने वाला है उन्हें बोलते data ledger जिनसे पैसा देना बच्चो creditor ledger बाकि impersonal जब इंसान का नाम नहीं है वो impersonal ledger के दो टाइप होते है personal, impersonal personal के दो टाइप होते है data ledger और credit ledger और impersonal में क्या आता है cash और general बाकि दिमाग मत लगा इसमें feature swap, trial balance trial balance के बच्चों feature आपको पता होगे बच्चा लो जैसे अपने धुंडा होगे बटा जी यह simple है बस model में इसे देख के लिए कि totaling के आ जाता है arithmetic accuracy मिलती है इसे यह सारे बच्चों feature आप देख के रहे कि उसमें कुछ दिमाग ने रगाएंगे trial balance को बनाने के method कल बच्चों गुरूप में कुछ बच्चों ने बोलाता इसके method explain करो मैं shorter बना रहे बच्चों बच्चों trial balance में क्या आता है we always compare debit balance और credit balance assume करो assume करो assume करो एक building account है एक बेटा capital account है building account में debit में है 100 रुपे 200 300 credit में है 200 capital में debit में 500 300 और debit में 100 पहला बच्चो total balance matter total balance में हम क्या करेंगे बच्चों क्या करेंगे building के debit का total total बच्चों balance matter में क्या करेंगे हम बनाए tribalance उसमें क्या करेंगे column बनाएंगे debit और credit building debit का sum कितना रहा है 600 लिखेंगे credit का sum कितना रहा है 200 लिखेंगे ठापीटल डेबिटके वा रहा है सौट घोछीट का समी समितो बच्छ आरहा है 800 जहांपै सब का बच्छो आप टोटल रहाल लीखा डेबिटका टोटल लिखा इसे मैं में बोलते लृRO numerous defined किस्झों के हर अकाउन के डेबिट का टोटल ट्रेट टोटल डाइरेक किले पोस्टिंग करते हुआ है वही बच्छो बैलनसिंग में तोड क्या होता है इसा मत करो भाई बिल्डिंग में डेबिट का सम 600 है क्रेट का सम 200 है नेट कितना हैगा बिल्डिंग का नेट डेबिट बैलनस लिख को 400 यहाँ पर हम लोग नेट बैलनस लिखे रहे है संजा क्या ग्रॉस में एंटर डेबिट का बदले, balance बच्चों लिखेंगे, debit का total 600 है, credit का बच्चों 200 है, कितना बच्चेगा बच्चेगा बच्चेगा, वो लिखेंगे, capital में, credit का total 800 है, debit का 100 है, net कितना आएगा, 700, अरे समझा क्या, जब एंटार टोटल लिखा, वो हमारा को ने, total balance मेथड है, और जब नेट लिखा, वो balance या फिर net method कहलाता है, और जहाँ पर थोड़ा total और थोड़ा बच्चों आपने balance लिखा, वो हमारा को ने compound method है, इतना बस ध्यान में रखिए, yes, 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 this end of the discussion of first booster, बच्चेगा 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 इसमे, हमें बच्चेगे था, 30 मिनी से बच्चेगे था, और नालाइक, second बच्चेगा, second बच्चेगा, okay, CMA का जो बच्चों, second बच्चों बच्चों देखें, इसका टास्क, मैं त मैं त पिले गगरूप टालूँगा, CMA का second booster, day two का जो टास्क के, मैं आपी YouTube पर नहीं publish करूँगा, वो मैं थोड़ी दर बच्चों, देर के बद मैं राट को समचल ना amte telegram बढ़ा भुप दो बित आज राट को शूर कर खंट ठीके चल भच्छा लो चले ठीक्यर हवो नैसे दे बच्छा लो बस बच्छ लेको आज के बिटा बुस्टर में आपको जो भी बिटा आपको लगाओगा अच्छा लगा Hauga Bura Leaga, What Am your suggestion? सब भॉतर फास्ट हो गया, सब बहुत भॉतर हो गया सब बहुत अच्छा लगा, सब बहुत कहा यह हमारा first day PE discussion ता, इससे मुझे ideaEEP कि आपका feedback कैसा है, आपका expectation कैसा है, जिससे मुझे आगे के booster lecture plan करने के में अच्छा रहेगा बटाजी, तो जरूर बेटा feedback share केजिए, अच्छा लोगा तो भी मुझे बताईए, तो और मैं उसे अच्छे से करूँगा, कुछ improvement चाहोगा, तो बेच्छो बोलिए, तो बिंदा एकस lecture में उसे इंप्लीमेंट करेंगे, ठीके, चले, तता, बाई-बाई-बाई Yes पैटा kilogram मॉनिग में उपन रखेんなा, रात को बेठा रात को 2 गंटा, मॉनिग में 2 गंटा इसे उपन रखेंगे चलेगा बिच्छा, चलो, टेक केर, टेक केर, टेक केर, चलो बद चलो